गुट अपर नून फ्रेंड्स सो ऐसा है आज हम वन डे रिविजिन के बारे में चर्चा करने वाले हैं एक दिन में अपन पूरा का पूरा जो कंपनी लौ है यह पूरा करने का ट्राय करेंगे तो सुबह वैसे नौ बजे से शेडियूल था अपना यह लेक्चर बट ड्यू टू टेकनिकल रिजन्स अपने नहीं ले पाए उसको बरबर टाइम पर ठीक है कोई बात नहीं अभी अपन टाइम पर अभी चालू करते हैं थोड़ा बहुत ब्रेक जो है वह में छोटा कर दू ते वह सबसे पहले तुम्हें आपको बता दू अमेंड्मेंट की पीछे आपको नहीं बहागना है क्योंकि और वैसे बीश कि रहते हैं उसके लिए आपको अलग से पूरी क्लास करने कीया कुछ करने की दोरत होती है आप सिर्फ sheet पढ़ लेते हैं तो आपको समझ जाते हैं बट ultimately आपके जो batch है आप इस batch के हैं इसके पहले के batch के हैं कोई फरक नहीं पड़ था for both the batches दोनों batches में आपको जो books अगरे दी गई है वो पूरी अमेंडेट थी जितना आपको applicable है लगबग उतना पूरा उसमें covered है तो almost 99% चीज़ें उसमें covered है कुछ amendments ऐसे हैं जो कि institute ने नहीं बताए हैं वैसे बदलाव हुए हैं बट institute ने वो नहीं बताए हैं तो वो मैंने भी अपने book में incorporate नहीं किया था वैसे बट फिर भी आज में पढ़ाते पढ़ाते आपको थोड़ा बहुत इसके बारे में भी बता दूंगा तो let's see तो corporate and other laws में आज हम corporate law के उपर discussion करेंगे और in the next class हम other laws के उपर discussion करेंगे आपके पर मेरे short notes already हैं एक सबसे पहले आपको यहां पर बताया गया है कि हम कैसे क्या पढ़ेंगे तो सबसे पहले आज जो हमारा topic है वो corporate laws का है इसके उपर आज हम discussion कर लेंगे फिर contract act के जो गिंती के topics हैं तो special types of contract यह अपन कल देखने वाले हैं वैसे negotiable instruments act general clauses act और interpretation of statute यह तीनों चीज़ भी हम अगली class में यहने के कल देख लेंगे तो चालू करते हैं एक आपको short notes में weightage दिया हुआ है शुरवात के अगर आप chapter देखेंगे तो आपको इसमें weightage दिखता है सो यह जो weightage है अगर आप वह देखते हैं तो वैसे अगर आप देखें तो बहुत wide range रखा है institute निए institute के module से या institute की website से निकाला गया है सो बहुत wide range है 25 to 14 percent यहने बहुत जादा wide range है यहने हो सकता है 20 mark का भी आ जाए 25 mark का भी आ जाए और 40 mark का भी आ जाए तो उसी प्रकार से हर जगे जो range है आपको बहुत wide दिखती है और इसलिए मैं आपको बोलता हूँ कि बहुत जादा ऐसा focus नहीं करना कि किस से कितने marks का आता है क्योंकि ऐसा कोई rule institute generally रखता ही नहीं है तो कौन से topic पर क्या आएगा यह बताया नहीं जा सकता है कुछ लोग सोचते हैं चलो general clauses act छोड़ दें बट हो सकता है कि general clauses act पर आपको 10 mark के question आ जाए तो वैसे जनरले 4 mark के आते हैं बट 10 mark 12 mark के भी आ गए तो आप कुछ बोल नहीं सकते हैं तो वेटेजिस तो दिये गए हैं बट फिर भी आपने 100% पढ़ाई करना चाहिए पहले के जो topics है इसके उपर से अपने discussion चालू करते हैं थोड़ा मैं यह speed up करूँगा यह speed up इसलिए करूँगा क्योंकि अल्रेडी आपको बहुत अच्छे से पता है क्योंकि आपने foundation level पर भी पढ़ चुके हैं so सबसे पहले तो मैं आपको बता दू हम बिलकुल पूरा पढ़ने वाले हैं जो पहले पढ़ भी चुका आपने वो भी हम देखेंगे सबसे पहले तो company का क्या मतलब है जितना काम का इतनी देखेंगे अपने बेसिक चीज़ें नहीं देखेंगे company का मतलब क्या है तो company means company incorporated under this act और under any previous company law यह आपकी definition है जो इस act में आप पुराने law में incorporated है इसके characteristics आपको बहुत अच्छे से पता है तो मैं इसको भी बहुत डीप में नहीं बताऊंगा so characteristics क्या क्या है limited liability आपको पता है यह चीज़ फिर perpetual succession incorporated association यह सब चीज़ें अच्छा screen available नहीं है आपको एक सेकिंड देख लेता हूँ मैं हाँ है सो अभी screen दिख रही होगी तो मैं आपको शुरुवात से ही बता देता हूँ मैं क्या बता रहा था आपको कि कि वहा यहां से अपनाने चालू किए थे और event ये कि एक पेज दिया है यह अभी कि यह चीज Carson पर UX के बारे मैंने आपको बताय है तो न यह वेटेज बताया गया है आपको यह वेटेज आपको एकदम जादा ऐसा झाण नहीं दिना है बढ़ हाँ एक बार आपको पता होना चाहिए बढ़ अल्टिमेटली ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ वेटेज देखके ही पढ़ाई करें ठीक है देन कंपनी के बारे में अपन डिस्केशन चालू कर रहे हैं सो कंपनी जैसा कि आप जानते हैं कंपनी एक ऐसी कंपनी जो की कंपनी जैक्ट में रिजिस्टर्ड है और इसके जो फीचर से यह भी आपको आल्रेडी पता है सो जैसे limited liability है सबसे important feature incorporated association है एक register होने के बाद ही बनेगी separate legal entity है यह अलग व्यक्ति विशेश बन जाती है इसके उपर की cases भी आपको पता है Solomon versus Solomon in Company Limited का case था boot manufacturer था उसको मैं repeat नहीं करने वाला हूँ क्योंकि यह already foundation में हो चुका है सो इस पर आपको ऐसा नहीं है कि बहुत जादा questions पूछे जाएंगे बट फिर भी पता होना चाहिए इसके अलावा ली versus ली air farming का भी आपको case याद होगा फिर separation of ownership from management यहाँ पर इसको बनाने वाले लोग अलग होते हैं और इसको चलाने वाले लोग अलग होते हैं जैसा कि आपको पता है company को बनाते हैं बहुत सारे लोग इनको हम क्या बोलते हैं इनको हम बोलते हैं members जिन लोगों ने company को बनाया हैं यह owners of the share capital है फिर company को incorporate करके फॉर्म करके यह लोग इसको चलाने का पूरा जो कार भार है यह दे देते हैं to the directors individually हम इनको directors बोलते हैं और collectively इनको हम board of directors बोलते हैं company separate entity है उसका perpetual succession है members जो है इनको हम owners of the share capital बोलते हैं और जो directors हैं उनको management बोलते हैं यह आपको पता है तो मैं पूरे के पूरे background भी यहां पर नहीं बदाने वालों तो perpetual succession आ जाएगा क्योंकि यह अलग व्यक्ति बन गई तो इस खुद के एक पहचान होगी यह खुद के नाम से contract करेगी इसके उपर case file किया जा सकता है और यह case file कर सकती है और इसकी एक signature भी होगी तो यही सब चीज़ें बताएगे common seal, separate perpetual succession, separate legal entity, separate property, can be sued, transferable shares और it is not the property of the shareholders तो company अलग है, company एक व्यक्ति है और व्यक्ति किसी की जागिर नहीं होती और इसलिए company is not the property of the shareholders फिर body corporate is a wider term, body corporate means हर वो चीज़ जो कि एक separate entity है वो body corporate में आती है जो perpetual succession रखती है एक separate entity and having a perpetual succession इसको हम बुलते है body corporate ठीक है, so body corporate is a wider word जैसे कि banks हो गया, SBI, it is a body corporate, but it is not a company because it is not registered under the company's act, ठीक है वैसे ही आप LIC की बात करो, it is a body corporate से भी हो गया, तो यह सब body corporate है, Reserve Bank of India, यह सब body corporates है फिर जैसा कि आपको पता है कि company अलग है और उसको बनाने वाले लोग अलग है, so इसको हम बोलते है fictional wheel of incorporation, यहने company अलग वेक्ति बन गई और उसको बनाने वाले लोग अलग है, so this is called as separate legal entity concept is also called as the wheel of incorporation, corporate wheel concept, अब वैसे तो दोनों अलग हैं, बट फिर भी कुछ cases में आपको पता है कि wheel lift की जाती है, इसके कुछ cases हैं, मैं आपको ये भी पूरा detail में नहीं बताने वाला हूँ, क्योंकि ये point मैं सिरिफ आपको touch करके छोड़ दे रहा हूँ, क्योंकि ये जो है already आपके foundation level पे हो चुके अपनी पूरे investments transfer कर देते हैं to the companies, जो भी interest ये dividend आता है वो company के हाथ में आता है, और जो दिन्शा है वो अपनी tax liability कम कर लेते हैं, court ने बुला नहीं यहां पे हम company को और दिन्शा को अलग नहीं मानेंगे, और पूरी के पूरी income जो है, ये सर दिन्शा के हाथ में club की जाएग transfer कर देता है, अब मकान transfer कर दिया, तो यहां पे, एक second, blur हो रहा है, one second, हाँ, एक second, ये internet के करने, hold करो, एक minute, ये फिर आपको blurness भी नहीं लिखेगी, तो चलिए, चालू करते हैं अब आज की class, थोड़ा जादा ही late हो गया, ultimately अभी चालू हो रही है, बता है आपको, lifting of corporate wheel के बारे में बता रहा था, जादा आपको ध्यान रखने की जरुरत नहीं है, क्योंकि already आपका ये topic हो चुका है, in the foundation level, जिसमें आपने tax evasion का एक case पड़ा था, दिन्शा माइनिक जी पतीत, जिसमें sir, दिन्शा माइनिक जी पतीत, अलग-अलग companies बनाते हैं और पूरे अपने investment transfer कर देते हैं to the companies, in order to reduce the tax liability, और court ने लेकिन यहाँ पर बोला कि हम company को अलग नहीं मानेंगे, company की corporate wheel lift की गई, फिर avoid legal obligations, जोन सोसर्स लिपमें, इसमें एक व पर कर देता है, जब मकान खरीदने वाला आता है, तो यह बोलता है, मकान मेरे नाम से तो है यह नहीं, वो तो company के नाम से है, तो मैं कैसे बेचूँ, जब पता किया जाता है, तो company उसी ने बनाया था, तो यहाँ पे company को separate न मानते हुए, जबरदस्ती contract perform करने बोला गया था फिर enemy character जानने के लिए वैसे तो company दुश्मन या दोस्त नहीं होती, बर अगर उसको बनाने वाले लोग, दुश्मन country के हों, enemy country के हों, तो ऐसे case में company को enemy माना जा सकता है, avoid welfare legislation, जैसे कि आप bonus, gratuity इस प्रकार के अगर payment करने से बचना चाहते हैं, एक अलग company बना के, तो यह नहीं किया जा सकता, the corporate will will be lifted, और technical competence जानने के लिए भी corporate will lift की जा सकती है, kinds of company कैसी कैसी प्रकार की company हो सकती है, एक एक करके देखेंगे, वैसे section 3 के हिसाब से, it can be a private company, public company, और even OPC, वैसे OPC is also a private company, so private या public या even OPC हो सकती है, and limited by shares, guarantee और unlimited हो सकती है, types of company में ज़्यादा कुछ है नहीं, थोड़े बहुत एक जगे में amendment आपको जरूर बताओंगा, वो amendment फिर से मैं बता दूँ, पहले तो अपने mics बंद रखें, हाँ, तो amendments के बारे में जो मैं बता रहा था, तो amendments जो है, आपको मैं बता दूँ, यह जो amendment है, जो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ, यह आपको institute ने नहीं बताया है, यह amendment हो चुका है, बट institute के तरफ से अभी तक नहीं आया है, बट फिर भी मैं आपको बताओंगा, जो amendments है वैसे तो आपके book में जितना दिया है that is all amended आपके exam के हिसाब से that is perfect बट फिर भी कुछ छोटे-छोटे ऐसे amendments है जो institute ने अभी तक नहीं बता है RTP में भी नहीं आए so basically as per institutes के जो regulations है उसके हिसाब से that is not applicable to your exam पर मैं उसको हलका से touch कर दूँगा आप note में यह लिखके आ सकते हैं exam में इससे आपका जो paper है वो थोड़ा और ज़ादा enhance हो जाएगा so कहा amendment है मैं बताता हूँ पहले तो आपको associate company already पता है कि यह क्या होती है associate company यह एक ऐसी company जिसमें 20% या उससे ज़ादा significant influence किया जा रहा है by another company ठीक है so associate company आपको पता है guarantee पता है shares पता है foreign company पता है foreign company एक ऐसा topic है जिसके उपर आपको exam में question आ सकता है in the form of case study foreign company क्या होती है तो foreign company एक ऐसी company या कोई ऐसी body corporate है which is registered outside इंडिया जो भारत के बाहर बनाई गई है पर वो भारत में business कर रही है अब business कर रही है इसका किया मतलब है so business कर रहे है इसका मतलब है वwhå किसी प्रकार से business करे भले वो Physically and present हो या ना हो भले वो यहां के business करे या agent के थ्रूओ कराए किसी भी प्रकार से आगर बारत में business कर रहे है तो that is called as foreign company अब यह 조 ब बिसनस activity है यह अगर भारत में कर रहे है तो कौन-कौन से activity cover होती है क्या हर चीज cover हो जाएगे business में the answer is yes लगभग हर चीज आप जहां जहां तक सोच सकते हैं वो सब चीज में business में cover हो जाती है जैसे even online आप अगर चीज बेच रहे हैं जैसे एक Alibaba Limited है that is registered outside India that is registered in China और वो भारत में business कर रहे है but it does not have any office उसका ना physical यहां setup है ना इसका कोई agent है ना कुछ है वो सिर्फ online website चलाती है और उस website से भारत में भी वो order लेती है that means it is having a business in India और अगर वो भारत में business कर रही है तो that will be considered as a foreign company so foreign company means basically it is a company which is incorporated outside India और any body corporate body corporate includes even a LLP which is incorporated outside India but which has a place of business in India whether by its own or through electronic means किसी भी प्रकार से ठीक है and it conducts any business activity in India भले वो physical place ना हो तो भी चलता है फिर government company यहां पर एक amendment है again बता दूँ यह जो amendment है यह amendment आपको institute ने नहीं बताया है बट मैं बता रहा हूँ ध्यान से सुनो अगर कभी आया question तो ध्यान रखना आपने देखा है holding और subsidiary company की जो definitions होती है उनको amend किया गया है और उसमें total share capital के जगे total voting power डाला गया था क्या government company में भी ऐसी ज़रुरत थी तो yes government company में भी बोलना तो चाहिए था उन्होंने की total voting power है बट उन्होंने बोला नहीं था उन्होंने अभी भी क्या लिखा था वहाँ पर government company means एक ऐसी company जिसमें minimum 51% of the paid up share capital is held by government central government, state government या फिर मिलके या फिर a subsidiary of a government company अब यहाँ पर बोला गया था paid up share capital paid up share capital includes equity as well as preference but that is not correct क्योंकि जब आप control की बात करते है government अगर control करेगी तो it should be a government company तो यहाँ पर paid up share capital को बाद में define किया, explain किया गया in fact explanation के द्वारा डाला गया paid up capital का मतलब यहाँ पर देखा जाएगा फिर से total voting power so यह जो voting power बोला गया है मैं आपको फिर बता दू यह ICAI ने अभी तक के recommend नहीं किया है ठीक है बट फिर भी कभी एकात बार ऐसा होता है कि institute ऐसा question पूझ भी लेता है so अगर question आया तो आपको confusion हो सकता है so आपने वहाँ पे दोनों लिखना चाहिए पहले तो यह बट यह amendment हो चुका है और यह पहले ही हो चुका है तो इसको 6 मैने के उपर हो चुके है यह amendment होके बट फिर भी institute ने notify नहीं किया है बट फिर भी यहाँ voting power word अब आ चुका है so आप क्या लिखेंगे एक्जाम में आपको तो confusion हो गया कैसे लिखेंगे so आप पहले तो यह लिखोगे government company के अगर definition आई तो आप लिखोगे 51% of the paid up share capital is held by central government, state government या फिर दोनों मिलके वगर है अगर hold करते हैं तो that is a government company and a subsidiary of a government company is also considered as a government company लेकिन अब note में लिख देना कि बट अभी change हो चुका है और total paid up share capital के जगे total voting power word use किया है paid up capital बोला तो preference भी cover हो जाता है बट preference cover नहीं होना चाहिए, क्या sir preference कभी cover नहीं होगा, तो कभी कभी cover होगा, कभी cover होगा preference, तो आपने एक rule पढ़ा था अब आपने आगे का पढ़ चुके है न तो गया है दो साल तक, तो वो लोग इसमें cover होते हैं क्या, तो yes, जब total voting power हम word use करते हैं, तो preference share capital भी आ सकता है, बहुत कम cases में बट आ सकता है, कौन से cases में, जब उनको preference dividend जो है वो नहीं दिया गया है for a period of two years, it is in a year, तो ऐसे cases में आप बोल सकते हैं कि preference share capital भी जो है वो इसमें आ जाएंगे, ठीक है, तो ऐसा है, so voting power word use किया है, बट अब मैं आपको बता दू, ये institute ने अभी तक recommend नहीं किया है, RTP में आपको ये amendment नहीं दिखेगा, निधी company अल्रेडी पता है, आपको इसके उपर अपन ज़्यादा detail में चर्चा नहीं करते हैं, तो निधी company हैं जो members स पैसा लेती, members कोई पैसा देती है, वो, unlimited company already पता है, dormant company, dormant company का क्या मतलब था, एक ऐसी company जो की बनाई गई है for a future project, या तो future project के लिए, या to hold any asset और intellectual property, और उसका कोई significant accounting transaction नहीं है, ठीक है, and या फिर वो inactive company है, तो ये दोनों ही dormant में आती है, ये सब definitions आपके पिछले साल वाली है, तो कोई tension वाली बात नहीं है, आपको ये सब चीज़ें पता है, private company important definition है, आपको पता है, already words वोगरे ध्यान रखना है आपको, private company में, जब restricts word लिखा है, तो restricts से आप ध्यान रखोगे, जब limits लिखा है, तो limits, जब prohibits लिखा है, तो prohibits, तो तीन चीज़े रहती है जो, which has a paid up share capital as may be prescribed and which by its articles restricts the right to transfer the shares, limits the maximum number of members up to 200, except in case of OPC, जब 200 लोगों को count करेंगे, तो आप past or present employees को count नहीं करते हैं, और जो joint holder से उनको एक count करते हैं, और prohibits public to subscribe to any of its securities, तो ये इसकी basic definition है, एक बहुत important definition है, from your exams point of view, तो एक्जाम में आपको ये आ सकती है, ध्यान रखो, private company की definition, भले ही आपने foundation level पे भी पढ़ा था, बट intermediate level पे भी it is again an important definition and it will be asked along with other question, ऐसा नहीं आएगा, सीधा सीधा define private company, आपको ऐसा आ सकता है, define private company and state the procedure to convert a company from private to public, और public to private, as the case में भी, इस प्रकार का question आ सकता है, ठीक है, तो ध्यान रखो, private company is an important definition, direct definition भी आ सकती है, और आपको case study बना के भी पूछी जा सकती है, फिर public company क्या है, public company means a company which is not a private company and which has a minimum paid up share capital as may be prescribed, जा फिर एक subsidiary of a public company will be deemed as a public company, ये एक word है, public company, ठीक है, बाकी points आपको पता है, इसमें कम से कम साथ लोग रहेंगे, private company में दो लोग रख सकते हैं, एक second, हिमान शुका बुलना है कि sir full screen पर नहीं दिख रहा है, attendee में lecture दिख रहा है, so मैंने आपको जैसा बताया है, आप शायद late join हुए, आपको pin up कर देना है, आप मेरे screen के उपर अगर click करके रखोगे, दो second तक, तो एक pin का option आएगा, तो आप वो pin कर दोगे, औ और फिर आप उसको landscape में देखोगे, तो पूरा lecture आपको एकदम normal प्रकार से देखने को मिलेगा, ठीक है, so ऐसा है, फिर again the next definition, which is again an important definition from your exams point of view, examination में ये भी definition आ सकती है, small company, small company याने एक ऐसी company जिसका minimum paid up, sorry, minimum जिसका maximum paid up share capital, should not exceed, it should not exceed 50 lakh रुपे, 50 लाग के उपर नहीं होना च for the immediately preceding financial year, ये एक important amendment था, ये amendment वैसे पुराना हो चुका है, बट फिर भी अभी तक इस पर question नहीं आया है, so ये point पर question आ सकता है, ध्यान रखो, मैं आपको ये बताते जा रहा हूं, देखो, आपको चीज़ें तो पता है, मैं आपको ये बताते जा रहा हूं, खास तोर पे definition है, इस पर ये वाले point पर question आ सकता है, for the immediately preceding financial year, so turnover कपका देखना है आपको, अगर एक company है, उसका ये financial year था, और उसने यहां भी एक quarterly financial statements बनाई है, उसने profit and loss account बनाई है, so आप turnover यहां का नहीं देखोगे, आपको turnover देखना है यहीं का, ठीक है, so for the immediately preceding financial year, पूरे साल का turnover दे particular amendment, आपको मैंने पूरी class में ये detail में बता चुका हूँ, so वैसे मैंने देखा हूँ कि सभी लोग मुझसे पढ़े वाली है, इस class में, तो ऐसा कोई भी नहीं है, जिसने मुझसे नहीं पढ़ा है, so इसलिए मैं उस हिसाब से पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि almost 100% बच्चे जो ह holding और subsidiary company कभी भी small company की definition में नहीं cover होगे, ठीक है, फिर holding and subsidiary definition क्या है, तो holding और subsidiary बहुत हा relative definitions, दोनों एक दुसरे के relation में हम बात करते हैं, दोनों एक दुसरे के संदर्भ में हम देखते हैं, जब हम बात करते हैं holding company की, तो holding company वो है जिसकी कुछ subsidiary company या companies है, और वैसे ही subsidiary को define करते वक्त इन्होंने बताया है, कि subsidiary company एक ऐसी company होती है, जिसको control किया जा रहा है, एक company दूसरी company को control कर रही है, तो holding subsidiary relationship आ जाता है, जो control कर रही है, वो holding, जो control हो रही है, वो subsidiary, control दो प्रकार से हो सकता है, जैसा कि आप जानते हैं, तहला, या तो आप share capital या total voting power, control क का क्या मतलब है, total voting power का मतलब है, जो भी equity shares है, बट कभी-कभी preference भी आ सकते हैं, जैसा कि मैंने अभी थोड़ी दर पहले बताया है, बट वैसे basically ये total voting power का मतलब है equity shares, क्योंकि उनको voting का अधिकार है, means they can control the company, तो पहली चीज, दूसरी चीज, या तो आप voting power control कर लो 50% से तो अगर आप board of directors को control कर लेते हैं, that means you can control the management of the company, so दोनों प्रकार से आप या तो ownership या management control करके company को control कर सकते हैं, तो अगर आपकी company दूसरी company को control कर रही है, तो ऐसे cases में आपकी company holding company हो गई, दूसरी company subsidiary company हो गई, यहाँ पे मैं आपको एक diagram से और आगे की भी थोड़ी सी बात बता देता हूँ, B limited के shares, so A limited holding company हो गई, B limited subsidiary हो गई, कितने 50% से ज्यादा shares होना चाहिए, so यहाँ holding subsidiary का relationship आ जाता है, फिर B limited अगर C को control कर रही है इसी प्रकार से, so C is also the subsidiary company of A as well as B, B, क्योंकि control किया जा सकता है, यहाँ पे control का मतलब है, it need not necessarily be the direct control, अगर indirectly भी control किया जा सकता है, तो that will be considered as a control, ठीक है, तो control word यहाँ पे बहुत wide है, control does not mean only the direct control, बट यह कहां तक आएगा, only two layers तक, यहने इसके बाद again C limited अगर D limited को control करती है, so क्या D limited subsidiary बन जाएगी, of A limited, the answer is no, D limited will not become the subsidiary of A limited, क्योंकि यहाँ पे दो layer complete हो गई, first layer, second layer, third layer तक के control नहीं चलता, फिर दूसरा तरीका मैंने आपको बताया था कि A, B को control कर रही है, A, C में समझो 30% control करती है, और B, समझो 30% control करती है, तो यह भी चलेगा, क्योंकि यहाँ पे control किया जा रहा है, भले आप पूरा खुद नहीं कर सकते, खुद के तरफ से 30% और through B 30%, so इस प्रकार से भी control यहाँ पे बन सकता है, ठीक है, So basically, holding और subsidy relationship ताब आता है, जब एक company, दूसरी company को control करती है, control can be of two types, either through composition of board of directors, और through total voting powers, फिर क्या-क्या cover नहीं किया जाता, So, ऐसी चीज़ें जो कि खुद के अधिकार में हम hold नहीं कर रहे है, as a trustee hold कर रहे है, those shares will not be counted, यह एक important rule, ध्यान रखो, यह rule ध्यान रखना है, आपको section number 19, section 19 बोलता है, कि subsidiary अपनी holding company में shares hold नहीं कर सकती, क्योंकि subsidiary के already shares hold किया है, holding, hold कर रही है shares of subsidiary company, समझो, A limited, B limited के shares hold कर रही है, now B limited cannot hold shares of A limited, ठीक है, तो subsidiary cannot hold shares of holding company, ठीक है, तो यह एक important point है, पर कर सकते हैं कुछ cases में, कप-कप कर सकते हैं, पहली चीज़, जब वो hold कर रहे हैं as a legal representative, तब कर सकते हैं, और as a trust, तब भी कर सकते हैं, यहने खुद के नाम से hold नहीं कर रहे हैं, दूसरे के बिहाफ पर hold कर रहे हैं, या फिर, prior to becoming subsidiary, पहले से वो hold कर रहे थे तो, तो ऐसे cases में आपको बेचना नहीं पड़ेगा, तो यह ध्यान रखो, यह भी एक important point है, क्या आपको बेच देना पड़ेगा, समझो, बी लिमिटेड एक company है, जो की ए लिमिटेड की subsidiary है, अब ए लिमिटेड इसमें समझो 70% shares hold करती है, और बी लिमिटेड सबसीडरी बनने के पहले से समझो 30% shares hold करती थी, पहले से, बाद में ए लिमिटेड की subsidiary बनी, सो क्या ये 30% shareholding बेचना पड़ेगा, the answer is no, बेचने की कोई आवशक्ता नहीं है, पिर public financial institution, simple से definition है, आप एक बार read कर लेंगे इसको, बाकी ये भी एक बार read कर लेंगे तो आपको समझ जाएगा, voting power कब मिलेगा, कब नहीं मिलेगा, वन पर्सन कंपनी, simple सा concept है, मैं थोड़ा speed up इसलिए कर रहा हूँ, क्योंकि आपको ये चीज़ें पता है, तो वन पर्सन कंपनी में एक अकेला member होगा, और एक नॉमिनी होगा, एक मेंबर, एक नॉमिनी, नॉमिनी से consent लेना पड़ेगा, उसकी consent वो withdraw कर सकता है, और हम भी चाहें, तो उसको change कर सकते हैं, यहाँ पर खुद अकेला वेक्ती जो member है, वही director भी रह सकता है, तो there can be even one director, और maximum 15 director हो सकते हैं, without passing special resolution, फिर small company के case में, sorry, OPC के case में, natural person ही member और nominee रहेगा, resident of India होना चाहिए, Indian citizen होना चाहिए, resident भी होना चाहिए, and major होना चाहिए, minor नहीं होना पिर एक वेक्ती एक ही जगे पे member बन सकता है, और एक जगे पे nominee बन सकता है, वो दो जगे पे member नहीं बन सकता, दो OPC नहीं बनाया जा सकता, OPC कभी भी non-banking financial investment activity नहीं करती, पहली चीज़, दूसरी चीज़, वो कभी भी charity वाले काम नहीं कर सकती, इस पे भी question आ सकता है, कि एक वेक्ती है जो कि OPC बनाना चाता है, और वो OPC बनाना चाता है for charitable purpose, वो business नहीं करना चाता, वो charity करना चाता है, COVID के कारण जो लोग बिचारे बिमार है उन लोगों को, मदद करने के लिए वो company बनाना चाता है, तो क्या ये OPC करके चला सकता है, the answer is no, so OPC यहाँ पे नहीं type of company, yes, पर कौन सी company में हो सकती है, वो section 8 नहीं होना चाहिए, so ना वो section 8 बन सकती है, ना वो convert हो सकती है, बाकी जगे हो सकती है, कब हो सकती है, पहली condition है, दो साल अगर बीद गए तो हो सकती है, दो साल के बाद आप convert कर सकते हैं, दो साल नहीं बीते लेकिन आपको convert करना है, तो क्या करोगे, आप बस small company की definition के बाहर आ जाओ, means आपको या तो paid up share capital 50 लाग के उपर ले जाना पड़ेगा, या turnover दो करोड के उपर, तो turnover कपका देखना है यहाँ पर, for the relevant period word use किया है, relevant period का क्या मत्तरब है, जिस साल आप convert हो रहे हैं, उस साल का turnover, ठीक है, so इसके उपर question आता है आपको, conversion के उपर खास दोर पे, so important point है, आपके पास question bank है, question bank में यह question दिया हुआ है, ठीक है, that is important, ध्यान रखना है आपको यह, फिर, provision of act not applicable, कौन-कौन से act के provision नहीं लगते हैं, यह आपके लिए फिलाल काम का नहीं है, meeting वाले provision, meeting में मैं आपको बताऊंगा, passing of resolution कैसे होता है, general meeting है, so general meeting में, member बता देगा company को कि मैं resolution पास करना चाता हूँ, company उसको minute book में रख देगी, और that will be filed with the register, पास हो गया, directors में भ वाले जो provisions है, जो आपने आगे पढ़ेते, section number 96, section number 100, AGM, EGM, वो वाले provisions अपलाएं नहीं होते हैं, advantages क्या है, तो simple से advantages हैं, आप एक बार यह देख लेंगे, एक important topic जिसके उपर question आ सकता है, आपको illegal association, हाँ, अमेका बुलना है, यहाँ पर average annual turnover नहीं रहता, क्या, तो यहाँ पे turnover of the, for the relevant year बुला है, relevant year का क्या मतलब होता है, relevant year नहीं वो period, relevant period होड है, even year भी word यूज नहीं किया, तो relevant period का क्या मतलब हो जाता है, तो relevant period का मतलब हो जाता है, for that period, जिस साल आपको turnover है, जिस साल आपको conversion करना है, उस साल का turnover आपको देखना पड़ेगा, ठीक हैं, so इसके पर भी questions है यह जो बिल्कुल आपने point पड़ा है उस point पे भी question है ठीक है तो आप एक बार इसके बाद question जरूर देख लेंगे अपने एक बार one day revision जल्दी जल्दी quick revise कर लेंगे उसके बाद आपका काम रहेगा कि आप घर पे एक बार question देखें अब आज के आज तो नहीं हो पा association यहने क्या जो illegal काम के लिए बनाया गया है नहीं जो illegal काम के लिए बनाया है उसको illegal association नहीं बोलते अगर 50 के उपर होगे तो it is compulsory to register अगर आपने register नहीं किया और आप business कर रहे हो तो that is illegal क्यों क्योंकि जो लोग है अगर ये लोग contract करते हैं समझो किसी बाहर वाले से तो तीन लोग है चार लोग है दस लोग है तब तक तो चल जाएगा क्योंकि इसको पता है कि किसके उपर case file करना है और किस से recovery करना है इसको पता है लेकिन समझो एकदम 2000 लोग है तो 2000 लोगों से मिलके इसने contract किया है तो ये किस पर case file करेगा इसके लिए तो दिक्कत हो जाएगी किस के पास जाए 2000 तो बहुत जादा होगे समझो 100 लोग भी है तो 100 लोगों ने मिलके अगर contract किया था इस विक्ति के पास इस विक्ति के साथ, तो इसके उपर सवाल आ जाएगा कि यह कहां से किस्से क्लेम करें, सव लोगों के पास एक एक करके थोड़ी जाते रहेगा है, और इसलिए यहाँ पे रूल बना दिया, कि जब भी एक prescribed नंबर से जादा इन व्यक्तियों के संख्या चले जाए तो इसको हम एक अलग association करके register कर देंगे ठीक है अगर आप इसको अलग association करके register कर देते हैं तो यहाँ पे अब इस व्यक्ति की दिक्कत समाप्त हो जाती क्योंकि यह अब जाके claim करेगा from this association and not from the individuals ठीक है बट अगर आप उसको register नहीं करते हैं किसी भी कानून में जरूरी नहीं company बनाओ कोई भी कानून में आपको उसको register करना पड़ेगा अगर आपने उसको register नहीं किया तो it will be considered as illegal association and हर एक member की individual personal liability हो जाती है साथ में एक लाख रुपे तक की penalty लगती है हर एक member की उपर ठीक है तो यह आपको ध आपने specifically सिर्फ intermediate level पर पढ़ा है जो आपने foundation level पर नहीं पढ़ा था conversion of company actually this is section no.18 red with section no.14 so section no.18 plus 14 यह दोनों अपने को देखना है यहां पर so section no.18 सिर्फ इतना बताता है कि company convert कर सकते है from a private to public और public to private from one type of company to another type यह बताते हैं लेकिन 14 बताता है उसको actual में कैसे convert किया जा सकता है so section 14 basically यह बताता है कि उसको अगर आप convert करना चाहते हैं so आपको process कौन सी follow करना है so देखो अब यहां पर अगर private से public में जा रहे हैं यह important topic है आपको और काफी time से आया नहीं है आपके exam में so maybe इस बार आ जाए तो ध्यान रखो so खास तोर पर आपको यह वाला topic आने के चांस जादा रहते है public to private ठीक है so private से public यह हो रही है अगर company छोटी company दी private भी बड़ी हो रही है तो कैसे कैसे हो सकती है so private से public होने में तीन प्रकार से हो सकती है पहली है by default वो number of members को 200 के उपर नहीं ले जा सकती so इस प्रकार के कुछ limits थी public से पैसा नहीं ले सकती अगर यह तीनों में से एक भी चीज़ कर दिया so it will be converted into a public company it will be deemed as a public company of course इसके जो नाम वगरे हैं वो ऐसे लिखा होगा private limited होगा तो इसका यह मतलब नहीं कि यह public जैसा हर कुछ काम कर ले बट यह default हो गया और default हो गया तो यह default से convert हो जाती है मान ली जाती है कि यह public company बन चुकी then subsidiary बन जाए तो जैसे एक holding company थी Reliance Industries Limited उसने Caps Learning Private Limited को acquire किया so यहाँ पे यह थी वैसे private limited but since यह holding company बन गई और यह subsidiary company बन गई so Caps will be treated as again the public company so अगर वो subsidiary बन जाती है तो और तीसरा जो सबसे important point है तीसरा point by choice अपने इच्छा से अगर आप convert करना चाते है एक company को from private to public और public to private तो कैसे कर सकते है पहली चीज़ तो है private से public करना है तो क्या करोगे board meeting होगी कोई भी बड़े decision होने होते हैं तो सबसे पहले तो board meeting बुलाई जाती है board of directors जो होते हैं उन लोग decide करेंगे हमको यह करना है वो करने के बाद general meeting बुलाई जाती है shareholders को बुलाना पड़ेगा बड़ा decision है यह सिर्फ directors नहीं ले सकते हैं इसके लिए बड़े लोगों को जो owners of the share capital है उनको बुलाना पड़ता है और उनको बुलाके आप एक खास काम करोगे articles बदलोगे क्योंकि यह कहां दिया है जब हम section 14 की बात करते हैं तो section 14 actually deal करता है with the alteration of articles of association so आपको यहाँ पे articles बदलना पड़ेगा क्योंकि आपके articles में लिखा है कि यह company private है इसमें यह तीन restrictions लगे है private company के definition specifically बोलती है section 2 clause 68 specifically बोलता है कि private company के articles में लिखी है यह तीन चीज़े लेकिन अब आप public बनना चाह रहे हैं आपको यह तीन चीज़ हटानी पड़ेगी तो वही चीज़ यहाँ पे आपको करना पड़ता है आप remove करते है restrictions mentioned intersection 2 clause 68 और इसके अलाबा आप private word को भी हटा देंगे क्योंकि आपके नाम के साथ जो private word लिखा था अब वो नहीं होना चीए फिर 15 दिन के अंदर आपको यह resolutions होगर है फाइल कर देना है altered AOA, MOA और copy of resolution यह फाइल कर देना है और कुछ procedural formalities अगर आपके members कम थे तो आप उसको कम से कम साथ लाओगे, directors कम थे तो कम से कम दो लाओगे, नया certificate दिया जाएगा, MOA, AOA दोनों बदले जाएंगे, और यह public बन जाएगे from the date of यहाँ लिखा नहीं है, आप लिखके रख लो passing special resolution तो from the date of passing of special resolution यह public company बन जाएगे, ठीक है तो ऐसा है अब public से private होना है तो क्या होगा, देखो है वैसी चीज, लेकिन यहाँ पे थोड़ा गडबड दिखरी है हमको, बड़ी company थी छोटी हो रही, कुछ तो गडबड हो सकती है और इसलिए यहाँ पे आपको एक खास permission लेना पड़ता है from the central government, तो आपको central government से approval लेना पड़ेगा, और इस approval की भी एक filing होगी ठीक है, तो यहाँ पे बहुत meeting, board resolution, same, general meeting, special resolution, same, लेकिन यहाँ पे आप add करोगे restrictions और add करोगे private word आप approval लोगे from the government and 15 दिन के अंदर सबकी filing हो जाएगी, नया certificate मिल जाएगा यहाँ पे कब conversion होता है यहाँ conversion तब होता है जब order आएगा, ट्रिबिनल की जगे, टीजी का ठीक है, तो government का order आएगा और वो भी file होगा, दोनों चीज होना चीए, ठीक है तो दोनों चीज हो जाएगी, तब जाके convert हो जाएगी company from the public company to a private company अब उससे भी जादा important, क्योंकि यह नया है नया है वह, this is nothing but section number 3 A, यहाँ लिखा नहीं है आप लिखके रख लो, section number 3 A section 3 A क्या बोलता है, क्या बोला गया है, minimum कितने लोग चाहिए आपको अगर private company है तो 2 और public company है तो minimum 7 लोगों के आवशकता है अगर कम हो गए तो क्या होगा तो वो चीज बताया गया है in section number 3 A, so section 3 A क्या बताता है, section 3 A बोलता है कि आपकी company में होना चीए minimum members 7 समझो आपने 7 members से company चालू कर दिये थे कोई दिक्कत नहीं, but at this point of time, 2 members की death हो गई, अब कितने बचे, 5 members अब आपकी company है, समझो public company, हम example यहां ले रहे है public company का, तो public company है, 7 members चीए थे, 2 members की death हो गई, और अब बचे सिरफ 5 members, अब क्या करना है तो आपको तो 7 होना चाहिए था, आप तो 5 हो गए, तो क्या किया जाएगा क्या तुरंद इनको अपन penalize कर देंगे, इनके उपर अपन सीधे-सीधे penalty लगा देंगे, तो नहीं, एकदम ऐसा तो नहीं कर सकते हैं, और इसलिए इनको time दिया गया है कि 6 महने का time है तो within the 6 months तो 6 months का जो time है, उसके अंदर आपको ये फिर से बढ़ा देना है और बढ़ा के इसको 7 तक ला लेना है, at least 7 तक ला लो, अगर नहीं किया, तो क्या होगा, ये चीज़ बताता है, section number 3A, तो section 3A बोलता है, अगर नहीं किया, तो इसके बाद, सब व्यक्तियों की liability हो जाएगी, personal in usual personally liable येने जो basic rule बोलता है, कि company की liability तो limited होती है company में आपने जितना shares लगा दिया उतना maximum liability होती है लेकिन यहाँ पर वो rule fail हो जाता है अगर कम हो गए थे और आप business 6 मैने के बाद भी carry on कर रहे हैं, उतने ही लोगों से, कम लोगों से, और आपको पता है, लोग कम हो चुके हैं तो फिर आपके उपर personal liability आ जाती है for all the debts जितना भी पैसा है, सब पैसा सब व्यक्ति individually liable हो जाएंगे पै करने के लिए ठीक है, अफकोर्स बाद में आपस में ये members settle कर लेंगे कि किसने ज़्यादा दिया, किसने कम दिया वो आपस में adjust कर सकते हैं पर basically यहाँ पर liability हो जाती unlimited, personal liability ठीक है, तो यहाँ पर अगर पांच members से कम हो गया, sorry 7 members से कम हो गया, तो पता हुआ तभी liable होते हैं, ये एक चीज़ ध्यान रखो, ये चीज़, ये point पे भी question आ सकता है, क्योंकि institute आज कल एक-एक point पे question पूछ रहा है और basically मैं इसलिए आपको बोलता हूँ आप खुद ही देखो, आज के दौर में जो questions आ रहे हैं, mcq-based कैसे questions आ रहे हैं, तो पूरे के पूरे वो theoretical question है, पूरी एक case study दे दिया है, और उसके उपर फिर आपको 4-5 mcq दे दिया है, कितने भी mcq आपने solve किये होंगे, ये mcq आप तब तक नहीं solve कर पाएंगे, जब तक कि आपका concept clear नहीं होता, तो इसलिए concept पे ध्यान दो, mcq वगर है, रटने के पीछे मत जाओ, या उसको even solve भी मत करो, मैं तो बुलूँगा, आप basically यही जो चीजे हैं, जो provisions है, provisions पढ़ो, उसको revise करो, time बच रहा है, तो भी मत solve करो, time बच भी रहा है, तो यही करो, ठीक है, so यहाँ पे personal liability हो जाती है, लेकिन जिसको पता था, समझो, मैं एक member हूँ, बट मुझे पता ही नहीं था, मैं तो बाहर रहता हूँ, US में रहता हूँ, मुझे पता ही नहीं था कि इसमें कम लोग हो चुके हैं और business चल रहा है, दो जनू की death हो गई, तो क्या मैं भी liable रहूँगा, तो नहीं, मैं फिर liable नहीं होता, so वही व्यक्ती liable होगा जिसको पता था, who is conversant of the fact that the number is so reduced and the business is being carried out carried on, even after six months, then all such members will be responsible, जिनको पता था, जिनको नहीं पता था, उनके उपर कोई जिम्यदारी नहीं आती, तो ऐसा है, यहाँ पर आपका chapter number one, जो है, वो main chapter complete होता है, chapter number two पर आते हैं directly, in fact chapter number one ही है, unit number two, formation of company, तो मैंने थोड़ा speed up किया, वैसे काफी time लगा, कुछ चीज़े मैंने skip भी किया हूँ, जैसे illegal association में कौनकोन से illegal नहीं हो सकते, नहीं माने जाते वो सब है, बट simple से point से इसलिए वो skip किया हूँ, फिर भी अगर आपको कोई doubt है तो पूछ लो, कोई भी doubt रहा तो पूछ सकते हैं, यहाँ पे देखो illegal में, मैंने कुछ skip किया हूँ, छोटे मोटे topic, बट वो simple है, self-explanatory, जैसे अगर आप not for profit कर रहे हैं, तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, फिर जादा भी लोग होंगे, तो illegal नहीं माना जाता, वैसे ही professionals का association है, CA लोगोंने firm बनाए है, फिर H.E.F. मिलके काम कर रही है, तो S.E.K.S. में, H.E.F. मिलके मिल्ट एक family, अगर दो H.E.F. मिलके काम करेगी, तो फिर 50 वाली limit लगने लग जाएगी, ठेक हैं? हाँ, तो शिक का एक बोलना है, hold date के लिए कहां से liable होंगे? यहने, six months के बाद, हाँ, six months के बाद से, यहां से liable होंगे. ठीक है? इसके बाद से. वहाँ तक तो time ही दिया है, वहाँ तक क्या आपको time दिया है कि आप बढ़ा लो? अगर नहीं बढ़ा है, तो इसके बाद से liability होगी. चलो, आगे बढ़ते हैं, तो मैं, वैसे तो doubts के लिए मैं time देने वाला सोच रहा था, भी दिया भी था, बट फिर भी अगर आपको doubts आ नहीं रहें, तो अपन एक काम करेंगे, पूरा का पूरा conclude कर लेंगे, पूरा topic, और उसके बाद आखिर मैं मैं आपको doubt के लिए time देता हूँ, क्योंकि वैसे ही अपन late हो चुके हैं, due to power failure, so आज light नहीं थी, तो कुछ option ही नहीं था मेरे पास, चलो, आगे बढ़ते हैं, formation of company, ये भी एक simple सा topic है, मैं इसको भी थोड़ा speed up करूँगा, जितना आपको already पता है, foundation level पे बोचीज में फिर से deep में नहीं जाओंगा, उपर-उपर ज़रूर बताओंगा, so formation level में वैसे promotion stage होती है, promotion stage में एक promoter विक्ती होता है, ये अकेला विक्ती भी हो सकता है, और it can be a group of persons जिनके मन में idea आया था कि हमने कुछ business करना चाहिए, और उन्होंने company form करने के लिए पूरा प्रयास किया, so company form करने के लिए वो decide करेंगे company का नाम कैसा होना चाहिए, यहाँ पर एक amendment है, again मैं बता दू, amendment पूराना है, 2019 में आ चुका है, पर फिर भी institute ने अभी तत के ये amendment नहीं बताया है, और इसलिए मैंने भी यह अभी तत के आपको नहीं बताया, तो 1920 में यह आ चुका था amendment, बट फिर भी मैं आपको अभी बता देता हूँ, क्या amendment है, क्या change है, वैसे मैं पढ़ाते पढ़ाते एक अदबर बोल दिया हूँगा, लेकिन मैंने आपको बताया नहीं था change करने, और अभी भी मैं नहीं बोलूँगा change करने, क्योंकि institute ने अभी तत के यह amendment नहीं बताया है, ठीक है, तो क्या amendment है, मैं बताता हूँ, सबसे पहले तो promoter decide करेगा उसको क्या बनाना है, company कैसी बनाना है, private, public, फिर private बनाना है, तो दो लोग public बनाना है, तो साथ subscribers की उसको आवशक्ता होगी, नाम कैसा होना चाहिए, कैसा नहीं होना चाहिए, तो name should not be identical to, or closely resembling to any of the existing company, it should not be undesirable in the opinion of central government, और इसमें ऐसे words भी नहीं होना चाहिए, जो कि company के, याने, ऐसे words नहीं होना चाहिए, जो prescribed है, इसके अलावा, नाम में object आई, यह जरूर ही नहीं, पर अगर object आ रहा है, तो काम फिर वही होना चाहिए, जैसे Tata Suns Limited, इसके नाम में कहीं object नहीं आता, Reliance Industries Limited, नाम में कहीं object नहीं आता, तो कोई दिक्कत नहीं, पर caps, learning, private, limited, learning, teaching, इस प्रकार का कुछ object आता है, तो basically हमारा जो aim है, वह ही होना चाहिए, हमारा main object, learning, teaching, इससे related होना चाहिए, ठीक हैं, तो ऐसा है, procedure for availability of name, नाम आप available है या नहीं, यह check करते हैं, नाम कैसे check करते हैं, अभी तक के run form में check किया जाता था, आज भी आपको institute run form बता रहा है, बट यह run form बदल चुका है, यहाँ पे availability of name जो आप spice में ही जाती है, spice plus नाम है actually उसका, तो एक spice plus, सिर्फ plus लगा देना आपको, यह form में जाता है, फिर से बता दूं, institute ने यह amendment अभी तक नहीं बताया, पर यह ध्यान रखो, अगर question आया तो spice plus का नाम लिखके आना, अलग ही impact पड़ेगा, तो वो जादा beneficial रहेगा, तो आप पहले यह लिखोगे कि run form है, बट यह बता देना कि amend हो चुका है, बट institute ने अभी तक के spice plus form नहीं बताया है, ठीक है, बट यह पूराना हो चुका है अभी, तो अभी आज आना चाहिए, ठीक है मैंने latest batch में पढ़ाते पढ़ाते, यह कदबर बोला भी था कि यह spice plus आ चुका है अभी यहाँ पे, हाँ, existing company अगर name change करेगी तो run form लगेगा, बट एक new company अगर name reserve करना चाहती है, तो spice plus नाम का एक form है, उसमें name reservation किया जा सकता है, कैसे होता है electronically, fees देना पड़ता है इसमें, fees कितनी लगती है, 1000 रुपे की fees लगती है, ठीक है, spice plus, actually spice plus अब दो पार्ट में बाट दिया गया है, spice plus part A जिसमें name reserve होता है, और part B जिसमें बाकी का incorporation होता है, ठीक है, तो यह एक change है, name जो है वो 20 दिन के लिए आपके लिए available होता है, 20 days तक के available रहेगा for the approval, for the formation of company, 20 दिन में आप अगली stage पे जा सकते हैं, और 60 days for existing company, 60 days for existing company means क्या, जो existing company अपना नाम बदलना चाहती है, उनके लिए 60 दिन तक के reserve रहेगा name, ठीक है, बट इनके लिए run form ही हैं अभी, अगर existing company है तो run form लगेगा, जो नाम change करना चाहती है, जो section number 13 और 16 में आप देखोगे, बट अगर नई company आप फॉर्म कर रहे हैं, तो आपको run form अब नहीं लगता, नई company का नाम देखना है, तो आपको spice लगता है, ठीक है, तो ऐसा है, तो मैं आपको साथ साथ में amendment बताते जाओंगा, अगर आपने RTP उठा के देखे होंगे, तो इससे अलग impact पड़ेगा, क्योंकि देखो, क्या होता है न, institute जो paper देता है, check करने को किसको देता है, CA को, CS को, इन लोगों को दिये जाते हैं, तो professionals को, और उनको पता है कि क्या हो चुका है, क्या changes आ चुके हैं, जैसे हम लोग company form कर रहे हैं, तो अब spice plus form लगता है, सो हम लोग को पता है, सो हम लोग को अगर आप वो जानकारी भी लिखके दे देते हैं, तो उससे अलग impact पड़ेगा, सो बाकी लोगों ने run form लिखा, आपने run लिखा, साथ में spice plus भी लिख दिया, तो that will have an additional impact, और marks पे एक-एक marks से बहुत फरक पड़ता है यहां पे, ठीक है, तो ऐसा है, फिर अगर आपने नाम reserve किया था, बट गलत जानकारी दे के reserve किया था, तो दो चीज़ हो सकती है, या तो company बनी नहीं थी, और company बन गई थी, अगर company बनी च नहीं थी, तो कोई दिक्कत नहीं है, नाम cancel कर दिया जाएगा, और हर एक वेक्ति पे जो भी apply कर रहा है, applicant पे एक लाख रुपे की penalty है, वैसे ही अगर company बन चुकी थी, तो बन गई थी तो तीन मेने के अंदर नाम change करने बूला जाएगा, bypassing of ordinary resolution, ध्यान रखो, वैसे नाम change करने को special resolution लगता है, because it is covered under section number 13, alteration of memorandum, तो आपको याद होंगे अभी ये sections, मैं ऐसा मान के चल रहा हूँ, क्योंकि आपने अच्छे से पढ़ें, और जब भी मैंने ये पढ़ाया हूँ, मैंने आपको sections बोल बोल के पढ़ाया हूँ, तो section number 13 में, alteration of memorandum होता है, जहाँ पे नाम बदला जाता है, और वहाँ पे लगता है special resolution, बट यहाँ पे अगर नाम बदला जाएगा, यहाँ पे लगेगा ordinary resolution, और तीन मैने का वक्त है, उसके अंदर आपको change करना पड़ेगा, ठीक है, और company का नाम हटाया भी जा सकता है, from the register of companies, फिर MOA और AOA बनाए गए, हम क्या पढ़ रहे है, promotion stage, so promotion में व्यक्ति क्या करता है, नाम reserve करता है, और इसके बाद वो MOA और AOA बनाता है, MOA AOA क्या है, यह अब आपको बहुत अच्छे से पता है, मैं इस पर time waste नहीं करूँगा, ठीक है, so थोड़ा बहुत आगे जब अपन पढ़ेंगे, तो मैं हलका पुलका बताऊंगा, बट उस पर बहुत ज़ादा time waste अपन नहीं करेंगे, ठीक है, अपने को basically time ज़ादा देना है, meetings के topic पे, फिर dividend के topic पे अपने को अच्छा time देना है, उसके अलावा अपना जो auditor वाला chapter है, वैसे वो आपका दोनों जगे आता है, audit में भी आता है, यहाँ पे भी आता है, तो उसमें आपका पूरा cover हो जाएगी चीज़ है, incorporation stage, अगले stage आती है, incorporation stage, incorporation stage में, अब आपको filing करना है, 20 दिन तक के reserve हो गया था नाम, इसके पूरे diagram साब के पास बने हुए है, मैं फिर से diagram इसलिए नहीं बनाऊगा, तो 20 दिन के लिए reserve हो गया था, इसके बाद आपको file करना है spice में, अब ये भी spice plus हो गया है, तो spice plus नाम आ गया है, ये उसका बस और कुछ नहीं है, बाकि form वैसे ही है, पहले ये जो form होते थे, इनको download करके आप भरते थे spice को, अब spice plus को download करके नहीं भरते हैं, आप भर देते हैं उसको online, जैसे आप exam form भरते हैं, online भरते हैं, फिर print लेते हैं, उस प्रकार से यहां पर होता है, पहले आप online भरेंगे spice plus का form, और फिर आप उसपे digital signature लगा के upload करेंगे, पहले आप fill करते हैं, फिर download होता है, पहले उल्टा होता था, पहले आप download करते थे, फिर आप उसको fill करते थे, फिर upload करते थे, तो अभी पहले फिल कर देते हैं अपन website पी, और फिर वो download करते हैं, उस पे digital signature लगाते हैं, सबकी sign करते हैं, और फिर उसको अप्लोड कर देते हैं So Incorporation stage Spice Plus नाम के form में आपको filing कर देना है क्या-क्या file होते हैं important documents ध्यान रखना है आपको हर एक document साथ document है section number 7 है section number 7 के साथ documents आपको ध्यान रखना है So MOA, AOA यह दोनों document sign किये हुए होना चाहिए by the subscribers declaration by CACS CWA in practice या advocate and first director की पूरे law वगरे की compliance हुए है declaration by the subscribers and first directors की उनको पिछले 5 साल में कोई भी company से related fraud वगरे में नहीं गुनेकार पाया गया है यह सब चीजें then address for correspondence particulars of first subscribers and first directors of the company along with their interest in the other companies and consent to actors directors जैसे आप यह सब चीजे form वगरे file कर देते हैं तो इसके बाद आपको certificate of incorporation दे दिया जाएगा जिसमें SIN number होता है corporate identity number यह company के पहचान होती है अब साथ में एक और चीज होती है मैंने आपको वैसे बताया था पढ़ाते time revise करा देता हूँ यहाँ पे अब company को अलग से बाकी pan, tan यह सब की भी application नहीं करना पड़ता है pan भी साथ में बन जाता है permanent account number, pan number, tan number आ जाता है अगर आपको GST चाहिए तो GST number भी ले सकते हो आप इसी के थूप अगर आपको अभी के अभी चाहिए तो वैसे ही आपको अगर professional tax है तो professional tax का registration यह सब अलग अलग taxes है PF का registration अगर आपको apply होता है तो आप वो भी अभी के अभी apply कर दोगे तो application साथ में हो जाती है but number will not be activated जब तक आपको ज़रुरत नहीं है ठीक है so pan or tan तो रहेगा but बाकी चीज़ें जो है जैसे GST आपको लगता है हमको नहीं लगेगा हमारी company को GST नहीं लगेगा दो-चार सार so आप GST के application मत करो ठीक है उसका एक अलग form है वो form में option होते हैं आपको कौन से application करना कौन से नहीं करना ठीक है एजाइल करके एक form है तो एजाइल में होता है वो A-G-I-L-E एजाइल प्रो आगया है भी तो वो form याद रखने की जरुरत नहीं है ठीक है फिर maintain all the documents जब तक के company है तब तक यह document रखना है क्योंकि यह documents आपने physically फाइल नहीं किये है आपने सब electronic copies फाइल किये है तो physical copies आपके पास है तो आपको रखना पड़ेगा जब तक के company है तब तक फिर अगर कुछ गलत जानकारी देते हैं कुछ गडबड करते हैं तो सब जगे 447 है ठीक है और company का नाम वगरे हटाया जा सकता है उसको alter करने बुला जा सकता है wind up किया जा सकता है ये सब actions ली जा सकती है ये simple से points है आपको पहले भी पता थे raising of capital raising of capital ये सिर्फ public company करती है क्योंकि private company के case में आपको capital raise करना ही नहीं बड़ता commencement of business एक important point है ध्यान रखो नया section आया है section number 10A पहले section 11 हुआ करता था 11 हटा दिया फिर उनको लगा यार नहीं हटाना था पर जो चले गए वो वापस नहीं आते तो वो तो चला गया अब वापस तो लाना है लेकिन वो आने को तयार नहीं है तो 10 के बाद आपको एक section डालना था तो क्या डाला जाएगा तो 10A ध्यान रखो 10A का 10 से कोई लेना देना नहीं है 10 is a separate section 10A is a separate section 10A क्या बोलता है important है case study बना के आपको पूछा जा सकता है कैसी case study आ सकती है simple 10A यह बोलता है दो चीज़ बोलता है 10A पहली चीज़ आपकी company यहाँ पर बन गई incorporate हो गई समझो at this point of time आपने company बना लिया अब incorporation तो हो गया incorporate होने के बाद आप business चालू नहीं कर सकते जब तक कि आप declaration नहीं फाइल करते एक declaration फाइल करना है declaration कौन फाइल करेगा by the directors director declaration फाइल करेंगे कि जो memorandum में subscribers है जिनों ने subscribe किया है अब ये चीज़ें आपको पता है अब आपको ये doubt नहीं होना चीज़ें subscriber यहने कौन promoter यहने कौन तो मैं आपको definition नहीं बता रहा हूँ अभी promoter की definition भी थी बट मैंने नहीं बताया आपको लेकिन ये short notes में पूरी चीज़ें दिखेगी ये जो short note है ये पूरे के पूरे comprehensive है तो आपको पूरे definitions वगरे सब चीज़ें इसमें दिखेगी जो जो चीज़ें आपको ज़रूरी है for the exam वो आपको यहाँ पे दिखेगी so commencement of business में incorporate होने के बाएड declaration फाइल करना पड़ता है कि जो memorandum में लोगों ने sign किया है कि हम इतने shares लेंगे उतने shares का उन्होंने पैसा दे चुका है ये आपको फाइल करना पड़ेगा ठीक है ये पहली चीज़ so पैसा दे चुका है ये लिखना पड़ेगा और ये फाइल करना पड़ेगा within a period of 180 days ये कौन करता है हर एक subscriber नहीं ये director करेगा जो भी director है वो declaration देगा ये पहली चीज़ है दूसरी चीज़ आपका incorporation हो गया आपका registered office है क्या होना चाहिए उस time नहीं होगा तो चलेगा जब आपने company बनाये थे क्योंकि यहाँ पे आपको सिर्फ correspondence का address देना था जब company बनाया था बाद में आपने registered office बना लिया तो registered office की detail फाइल करना पड़ता है तो वो भी फाइल हो जाना चाहिए as per section 12 section 12 बोलता है 30 days के अंदर यह फाइल हो जाना चाहिए तो यह दोनों चीज होने के बाद ही आप business का कारिय चालू कर सकते हैं तिरिफ इतना ही नहीं आप borrowing powers भी exercise तभी कर सकते हैं जब यह दोनों चीज होगी so company cannot exercise any cannot commence the business और borrow जब तक के following conditions पूरी नहीं होती पहली चीज डिकलेरेशन फाइल करो by the director within a period of 180 days that जो भी subscriber to MOA है उन्होंने पैसा दे चुका है for the shares they have agreed to take and इसके अलावा company ने verification of registered office फाइल कर दिया है जो की section number 12 में आता है so यह आपको ध्यान रखना है और साथ में क्यूंकि यहाँ पर यह एक नया section है और इस पर अभी तक सवाल नहीं पूछे गए यह भी ध्यान रखो यहाँ की penalty भी आपको ध्यान रखना है company पर 50,000 की penalty लगेगी और officer पर 1000 रुपे पर डे की maximum up to 1 lakh ठीक है और ROC नाम हटा सकता है वो अलग ठीक है अब company ने declaration file ही नहीं किया था तो यह ऐसा लिखा ही नहीं होगा declaration सिधा सिधा बुला जाएगा company बनी और तुरंट दो दिन बाद directors ने जाके borrow करके ला लिया पैसा वगरे लेके आ गया अब उन्होंने और कोई process follow नहीं किया इसका first transaction यह यह जाके borrow करके ला लेना क्या company ने सही किया the answer is no company का काम था पहले तो लोगों से पैसा लेंगे लोग यहने subscribers और declaration file करेंगे अगर यह नहीं किया है और directly borrowing कर लिया आपने so that is in contravention of section number 10A and the company will be liable for the penalty of rupees 50,000 and every officer who is in default shall be liable for a penalty of rupees 1,000 for each day during which the default continues subject to a maximum penalty of rupees 1,000,000 on each director ठीक है so यह आपको ध्यान रखना है so यह point पे question आ सकते हैं आपको borrowing power word पे भी आ सकता है क्योंकि देखो आपको यह याद रहेगा कि business नहीं comments करना पर यह भूल जाएंगे कि borrowing नहीं करना है तो वो भी ध्यान रखो borrowings exercise नहीं कर सकते जब तक दोनों condition पूरी नहीं होती हाँ आपने declaration फाइल कर जया लेकिन अभी तक registered office नहीं है तो भी आप यह नहीं कर सकते registered office का भी verification फाइल करना पड़ता है 15 दिन के अंदर registered office होना चाहिए 30 दिन के अंदर उसका verification file होना चाहिए with the registrar that we have a registered office at this place फूरा address उसमें बताया जाता है ठीक है so ऐसा है so section number 10A is again an important section आपको ध्यान रखना है फिर कुछ contracts ऐसे होते हैं जो कि promoters पहले कर लेते हैं company बनने की थी company यहाँ पर बनी इसके पहले से ही कुछ contracts किये जाते हैं इनको हम बोलते हैं pre-incorporation contracts कौन करेगा हैं जाहिर से बात है क्योंकि company तो बनी ही नहीं company तो at this point of time form हो रही है so इसके जो promoters थे उन लोगों ने एक आम किया जैसे कि जो लोग हैं उनको पैसा देना है जो CEO बगरे हैं उनलोग को पैसा देना कोई furniture खरीदना था so ये सब promoter ने करके आये अब इसके बाद company को अगर समझो इस contract से बाद नहीं होना है तो क्या किया जाएगा company इसको adopt नहीं करेगी अगर adopt करेगी तो company liable अगर adopt नहीं करेगी तो company liable नहीं होती so adoption of contract what does this mean adoption means आप उसको accept करते हैं meeting बुला के उसमें बोलते हैं कि हाँ हम जो transactions हुए हैं भले ही वो before the formation of company थे बट इनको हम adopt करते हैं अगर वो adopt करेंगे तो it will be binding on company and third parties अगर adopt किये तो और promoter पे अब कोई जिम्मेदारी नहीं आती पर अगर adopt नहीं किया तो यहाँ पे promoter और third parties पे यह bind होते हैं और यहाँ पे फिर company जो है वो liable नहीं होती तेक है so अगर adopt किया तो promoters पे जिम्मेदारी नहीं है adopt नहीं किया तो company पे जिम्मेदारी नहीं है तेक है so advise the company you should advise that company should not adopt this transaction and hence company will not be liable to pay the price of the goods promoters will be liable फिर वैसे आपको ऐसा पूछा जा सकता है कि adoption हो गया था but promoter से claim करना चाहर यह third party क्या कर सकती है the answer is no once the contract has been adopted then it is deemed that it has been entered into by the company with the third party and company and third party are bound together but not the promoters ठीक है तो यह है सिर्फ ratify करने से काम नहीं होता because these transactions cannot be ratified because यह जो transactions है यह transactions company के बनने के पहले के है ratification के लिए एक important point होता है कि the company should be in existence तभी ratify कर सकते आप यह principle पढ़ चुके हैं जब आपने agency contract पढ़ा था ratification तभी हो सकता है when the principle was in existence entering into contract but यहाँ पर company was not in existence at this point of time and hence these contracts cannot be ratified it can only be adopted or it can be या तो आप adopt कर लो या फिर आप इसको novate कर दो novation हो सकता है पुराने को हटा के नया contract कर लिया ठीक है तो यह हो सकता है तो वही चीज़ इसमें लिखी हुई है पूरी आप एक बार read कर लेंगे मैं आपको पूरी यह चीज़े read करके नहीं बता रहा हूँ ठीक है क्योंकि अपने को थोड़ा speed up करना है और उससाब से मैं आपको पूरी चीज़ read करके नहीं बता हूँ बट वही चीज़ें पूरी की पूरी यहां पर दी हुई है कि अगर adopt नहीं हुआ तो it does not bind the company even the contract अगर बोलता है हाँ ये भी point ध्यान रखो अगर contract में पहले ही बोला था promoter ने बोला था देखो company मनने के बाद company से पैसा लेना तो भी company is not liable adoption is important अगर की सब कोई काम का ने ठीक है वैसे if the company takes the benefit तो भी it is not bound फिर a company cannot ratify and cannot enforce a pre-incorporation contract वैसे pre-incorporation contract can be enforced against the company if the promoters entered into contract on behalf of company before incorporation फिर for the purpose of the company and it is warranted by the terms of incorporation now what is the meaning of warranted by the terms of incorporation warranted by the terms of incorporation का मतलब होता है कि ये इसके MOA में लिखा था ठीक ये लिखा ही आगे objects में होना चाहिए and यहाँ पे एक point और gap दिख रहा है लिख लो यहाँ पे warranted by the terms and adopted by the company ये थोड़ा बहुत इसके करण editing के करण ये छुप गई है चीजे ये चीजे हैं यहाँ पे बट आपको दिखा ही नहीं दे रही है होता है कभी-कभी ठीक है अब promoter की actual definition आपको दीए गई है promoter means एक ऐसा वेक्ती who controls directly or indirectly the affairs of the business यहाँ पे भी एक word आगे दिया है named in the prospectus or identified in the annual returns under section 92 और controls directly or indirectly the affairs of the business of the company और on whose advice, instructions or directions the board of directors are accustomed to act but if he is giving advice only as a professional then he will not be regarded as a promoter ठीक है यह चीजें आपको पता है promoter होने के नाते उसकी एक जिम्मेदारी होती है क्योंकि उस पे भरोसा किया गया है promoter क्या कर रहा है promoter इन लोगों के बिहाफ पे subscribers के बिहाफ पे काम कर रहा है of forming a company so एक हिसाब से देखो तो इसकी जिम्मेदारी है to act only as a trustee so promoter यह क्योंकि इसके उपर भरोसा किया गया है तो इसका काम है कि भरोसे का कतल नहीं करना इसका काम है he should not make any secret profit out of promotion वो promotion करते time कोई secret profit नहीं कमा सकता जैसे CA को दे दिया उसने 10,000 रुपए और आके बोलता है कि मैंने 15,000 रुपए दिया हूँ ऐसा नहीं किया जा सकता he should not make any secret profit and disclose any interest in the transactions he has entered अगर उसका कोई interest है जैसे कि promoter है वो और उसका एक interest है कोई particular transaction में उसके भाई के नाम से एक property है वो खरीदना चाहता है वो company के लिए so ऐसे case में he should disclose that ये जो property है मेरे relative की है उसको बताना पड़ेगा ठीक है what is important is the disclosure ये नहीं बुले आप कर नहीं सकते you can enter into such contract but ये disclose करना important है कि इसमें मेरा interest है financial और otherwise किसी भी प्रकार का अगर interest है तो it should be informed ठीक है so ये बताना जरूरी होता है बताया कैसे जाएगा it can be disclosed to the independent board और by way of mentioning it in the prospectors अगर नहीं बताया तो तो ऐसे cases में contract can be cancelled recession या secret profit recover किया जाएगा और suit for breach of trust भी डाला जा सकता है फिर responsibility of company in relation to promoter disclose in the prospectors annual return return with register and explanatory statement ये एक एक करके अपन आगे आगे पढ़ेंगे अभी ये आपको फिलाल नहीं है वैसे आपको पता है आगे पढ़ चुके आपने कि promoter के बारे में क्या के चीज़े कहां कहां बताई जाती है तो ये आपको आगे और पता लगेगा section 8 company कैसे बन सकती है कोई भी company अगर charity के लिए बनाना चाहते है आप तो it can be registered in section number 8 इसको ही हम और भी नाम देते हैं कई बार ऐसे question भी आते हैं जिसको आपको समझ में नहीं आता है कौन सा question है तो आपको ध्यान रखना है इसको ही हम licensed companies भी बोलते है because license is issued by the central government ये company बनाने के लिए license दिया जाता है कि license है तभी आप section 8 में register होपाओगे it is not for profit company जिसमें आपको profit का माना main aim नहीं है and इसमें limited word या private limited word add नहीं किये तो चलता है in fact नहीं करना पड़ता है ठीक है so central government will issue the license and you can make the you can form the company without the words limited or private limited added to your name आपको ये नाम जोडने की जरुरत नहीं है अगर तीन condition satisfy होती है तीनो condition important है दिहान रखना पहली condition इसके objects जो है वो charitable है जैसे कि promotion of science, commerce, arts इस प्रकार के objects है दूसरी condition इसको profit कमाना aim नहीं है so it does not intend to make profits और अगर हो गया तो और profits if any अगर कमा लिया तो it should again be used for the objects of the company वो सिर्फ charity के लिए कर सकते हैं और तीसरी important condition it prohibits declaration of dividend ये छोटे छोटे point है लेकिन इस पर questions आ सकते हैं आपको direct question आ सकता है, बड़ा question आ सकता है MCQ आ सकते हैं या फिर आपको इस पे किसी भी प्रकार का आपको case study पूछी जा सकती है so आप in fact अभी का RTP उठाके देखोंगे तो आपको इसके उपर question है एक कोई तो भी ज्यान foundation है और वो dividend declare करना चाह रहा है that is a section 8 company so छोटा सा point है लेकिन उस पर question आ गया so इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि आपको concept समझने पर ध्यान देना है आपको एकदम चीजों को से वरटना नहीं है या सिर्फ MTQ solve नहीं करना है तो आपको concept समझने पर जादा जोर देना है तो ऐसा question है ज्यान foundation करके कोई तो भी question है MTP में या RTP में है पता नहीं दोनों में से एक कोई तो भी चीज में है जहां तक के RTP में ही है ठीक है तो एक question ऐसा आया हुआ है मेरे खेल से आपके वो test series में भी आया था इस बर ज्यान foundation वादा question ठीक है आगे बढ़ते है हाँ तो conditions ध्यान रखना है आपको important है तीनो conditions फिर registration हो गया तो यह company भी एक company है तो इसको वही सब points applicable हो जाएंगे जो एक company को लगते है artificial person separate legal entity यह सब चीज है इसको apply होने लगेगी फिर यह अपने memorandum को नहीं बदल सकती articles को नहीं बदल सकती जब तक government approval नहीं देगी क्योंकि उस basis पे इसको license मिला है और अगर वही बदल देगी तो और इसलिए यह नहीं बदला जा सकता पिर यह convert हो सकती other type of company में तो वहीं दिया है existing company आ सकती है कि इसमें yes existing company भी अगर यह तीनो condition उसकी पूरी होती है पहली चीज़ object जो वो specified वाले होना चाहिए दूसरी चीज़ profit अगर हो गया तो फिर से reuse कर लो for the purpose of the object तीसरी चीज़ आपका dividend जो है वो dividend prohibited होना चाहिए इसको भी आपने यह actually तीन पॉइंट अलग अलग है यहाँ पे दो ही पॉइंट दिख रहे हैं आपको purpose not for profit तो purpose तो यह है objects दूसरा है यह दोनों अलग पॉइंट है apply its profits और other income for objects और यह third point है prohibits यह third point है prohibits is the payment of dividend to its members ठीक है तो ऐसा है फिर अगर इन्होंने contravention किया तो क्या होगा क्योंकि इनको license दिया गया था और इनको बोला गया था कि आप काम कर सकते हैं सिर्फ charity का आप पैसा कमाने के लिए नहीं कर सकते आप dividend नहीं बाठ सकते लेकिन समझो इन्होंने dividend बाठ दिया यह सिर्फ अपने खुद के लिए फायदा के लिए काम करते हैं यह भलाई के दिया गया है to the registrar यह सब आपके पूरे बुक में दिखेगा ठीक है बट यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ उपर उपर तो अगर कंपनी कॉंट्रमीन करती है कोई भी condition या फिर उसके affairs जो है वो fraudulently काम में fraudulently use किया जाते हैं तो ऐसे cases में central government उसको बोल देगी कि तुम्हारा license हम रिवोक कर रहे हैं after giving an opportunity of being heard और उसका license रिवोक किया जाएगा उसको बोला जाएगा तीन चीज इसके बाद तीन चीज हो सकती है पहली चीज सिर्फ limited या private limited नाम जोड़ लो और काम चालू रखो यह पहली चीज हो सकती है दूसरी चीज उसको बोला जाएगा wind up करो winding up करने बोला जाएगा wind up करने के बाद हो सकता है उसके पास या तो assets बच रहे हैं या तो हो सकता है उसके पास money बचाए cash अगर asset बचे हैं तो asset will be given to another company registered under section 8 and having a similar object similar object ठीक है important है ध्यान रोखो और पैसा बचा है तो it should be credited to rehabilitation and insolvency fund ठीक है उसमें वो जमा कर दिया जाएगा फिर license अगर revoke किया गया है तो दूसरी एक चीज़ हो सकती है amalgamate कर दिया with another section 8 company having the similar object और इसके पूरे rights, privileges, obligations, limitations, liabilities सब अधिकार और जिम्मेदारिया वैसी होगी जैसे कि government बताएगी so इसको amalgamate कर देंगे with another company having the similar object and registered under section 8 और यह कैसे जलाना है फिर पूरा government बताएगी तो दोनों को merge करके उसको चलाना कैसे यह government बताएगी अगला point है memorandum in articles of association इसको भी थोड़ा मैं speed up करता हूँ break की जरुरत होगी तो आप बोल सकते हैं जब भी आपको break लगे तो आप मिरे को बता देना तो मैं आपको break दे दूंगा जैसे lunch ओगरे के लिए आपको जब भी time लगेगा तो अभी तो जरुरत नहीं है अभी तो आपन एक और chapter complete करी लेंगे बट फिर भी जब भी आपको ल week में समझा के बताया उसी प्रकार इस chapter में एक entrenchment provision का topic है that we'll be discussing in detail बट हर चीज अपन यहां पर बहुत detail में नहीं जा पाएंगे तो जैसे अब memorandum क्या है तो यह सब आपको पता है यह already आप foundation level से पढ़ते हुए आ रहे हैं तो इसलिए आपको पता है तो इस पर अपने को बहुत जादा time देने में कोई मतलब नहीं है इस chapter में हमको क्या पढ़ना है alteration of memorandum क्या होता है alteration of articles कैसे होते हैं यह चीज़ों पर main जोर देना चाहिए हमको memorandum क्या है इस पर question नहीं आएगा in fact doctrine of ultrawires होगरे पर भी आप question आने के संभावना कम है क्योंकि that has already been covered in CA foundation level आपक चांस कम है ठीक है so memorandum of association memorandum is the charter of the company it is the basic document on which on the basis of which the incorporation of the company has been made it defines as well as confines the powers of the company company के powers बताता है company क्या कर सकती और क्या नहीं कर सकती है यह बताता है फिर every person dealing with the company is presumed to have sufficient knowledge of its contents so इसमें क्या दिया है यह चीज़ हर एक विक्ति ने पढ़ा है यह मान दिया जाएगा purpose दो purpose होते हैं इसके अगर मैं एक निवेशक हूँ मैं अगर company में पैसा लगाना चाता हूँ तो मुझे पता होना चीए company क्या काम करती है उस हिसाब से मैं decide करूँगा कि company आगे अच्छा काम कर पाईगी या नहीं कर पाईगी so मेरे काम का है किसके निवेशक के investor के काम का है for making any investment decision दूसरा है outsiders के काम का है अगर कोई contract कर रहे है company के साथ so outsider को पता होना चीए company क्या कर सकती है और क्या नहीं कर सकती so outsider के भी ये काम का है कि company क्या काम कर सकती क्या नहीं कर सकती क्योंकि मैंने कुछ काम किया company के साथ कोई contract किया so यहाँ पे company अगर वो कर सकती थी तो मैं recover कर पाऊंगा लेकिन अगर वो ultra wires था तो मेरे को कोई अधिकार प्राप्त नहीं होते so यह void ab initio हो जाता है so मेरे को कैसे पता लगेगा so it is a public document यह मैंने पढ़ा हूँ मान लिया जाएगा ठीक है इसको हम दूसरे शब्द में बोलते है doctrine of constructive notice it is implied that I have the knowledge of the contents of the memorandum and articles and I have read them and understood them in their true perspective यह मान लिया जाएगा ठीक है फिर form क्या होता है it is printed divided into paragraph signed by the members in fact subscribers subscribers sign करते है और यह format में होते है table a,b,c,d,e ठीक है of schedule one इसमें क्या क्या होता है सबसे पहले तो name clause होता है name clause में क्या क्या होता है ध्यान से सुनो मैं बताते जा रहा हूँ भले ही simple से points है बट mcql के लिए बहुत काम की चीज़े में यहाँ पर आपको बताने वालो यह जो नाम है it should be in legible characters देख के समझ में है proper language में होना चीए अगर local language में नहीं है आपका नाम English में आपने नाम register किया है so you should also have it in the local language local language में भी आपको रखना पड़ेगा ठीक है फिर अगर नाम change हुआ है पिछले दो साल में जैसे आज मैंने नाम change किया so मेरे को आगे के 2 साल तक के पुराना नाम भी बताना पड़ेगा साथ साथ में new नाम के तो जहाँ जहाँ मैं new नाम लिखुँँगा जैसे मैंने नाम लिखा तो नाम के साथ साथ नीचे में लिखना पड़ेगा formerly known as पूराना नाम मेरा क्या था यह bracket में मैं लिखके दूँगा ठीक है यह compulsory है कि मैंने अगर अभी अभी नाम बदला हूँ तो मेरे को दो साल तक बताना है यहने मैंने पिछले साल बदला था तो भी इस साल मुझे बताना है कि मेरा पहले यह नाम था तो यह दो साल तक आपको बताना पड़ता है ठीक है फिर OPC में OPC word होना चाहिए यह simple है situation clause होता है second clause basically इसमें 6 clause होते है name, situation, objects, capital, liability and subscription situation clause situation clause में लिखा होता है सिर्फ कि आपका जो state है वो कौन सा है ध्यान रखो यहाँ पे सिर्फ state लिखा रहता है exact address नहीं दिना है सिर्फ state only, सिर्फ state बताया जाएगा exact address तो बाद में आप देते हैं within 30 days 30 दिन के अंदर और verification भी 30 दिन के अंदर वो होगा ठीक है, तो verification इन्हें आपको भेजना पड़ेगा फिर liability liability clause होगा liability clause में लिखा होगा whether the company has the liability limited or unlimited तो वो लिखा होगा, फिर limited by shares है या limited by guarantee है तो वो लिखा होगा फिर object clause सबसे important जो होता है कि company कौन-कौन से objects कर सकती है कौन-कौन से काम कर सकती है और क्या नहीं कर सकती है, यह सब चीज़े object clause में बताई जाती है capital clause capital clause में लिखा होगा आपको authorized capital कितना है होता है कि मेरा नाम क्या है मैं कहां रहता हूँ, address, occupation फिर मैं कितने shares लेने को तयार हूँ और मैं आखिर में sign करूंगा तो यह जो किया जाता है this is called a subscription clause फिर अगर एक OPC है तो OPC के memorandum में एक extra नाम रहता है nominee का, यह लिखा है nominee in case of OPC, ठीक है तो आप देखो के 100% cover होता है आपके short notes में, even if it is short but it is comprehensive, it covers almost 100% of the things, ठीक है except 2-3 topic इसमें मैंने skip किया हूँ, वो 2-3 topic को इतना short में summarize मैंने नहीं किया हूँ, बढ़ हां मैंने जब exam में sorry, जब मैंने class में आपको पढ़ाया था, तब मैंने आपको यह summarize करके दिया हूँ, इसके charts या इसके short में notes बना के दिया हूँ but इसमें नहीं बना पाया है, क्योंकि वो थोड़ा editing वगरे को time लगता है तो 2 topic इसमें सिर्फ नहीं आये है एक है NFRA का topic तो NFRA जो आपको एक नया topic है, उसके लिए मैंने आपको specifically बोलाओं कि NFRA आपको पूरी book से पढ़ना है आप उसके लिए short notes रिफर नहीं करेंगे और सिर्फ questions नहीं करेंगे NFRA आपको पूरी book से पढ़ना है ठीक है, दूसरी चीज़ CSR, corporate social responsibility इस बार 100% आपको CSR पे question आने वाला है 100% मैं जब 100% बोलता हूं तो 100% आता है 99 नहीं होता हूं तो मैं generally बोलता नहीं बट कभी कभी बोलता हूं मैं 100% तो वो जरूर आता है CSR पे इस बार 100% question है तो आपको ध्यान रखने है corporate social responsibility section 135 100% question आने वाला है तो हाँ आगे बढ़ते है alteration alteration करना है अब आपको अगर memorandum का तो alteration कैसे होता है alteration can be done under section number 13 section 13 deals with the alteration of memorandum of association and it says that अगर आपको memorandum change करना है alter करना है तो it can be altered by passing special resolution for all clauses सब clauses के लिए special resolution होता है जब जब section 13 रहेगा अगर section 13 में नाम बदल रहा है object बदल रहा है खुछ भी बदल रहे تو it should be always by special resolution ठीक है तो section 13 अगर section 13 में नहीं बदल रहा है तो sir क्या alug जग़े भी बदल सकता है क्या तो yes जरूर जी नहीं section 13 में नाम बदले नाम section 4 में भी बदल सकता है अभी हमने देखा था गलती से ऐसा नाम दे दिया जो existing था तो ऐसे cases में या जूट बोल के नाम reserve कर लिया तो ऐसे cases में register बदलने बोल सकता है अभी देखा हमने section 4 और कहां बदल सकता है section 16 ये दोनों जगे क्योंकि 13 में नहीं आ रहे both are ordinary resolution section 16 ये भी compulsory change of name पे है देखेंगे अभी आगे उसी के बारे में हमको चर्चा करना है बट ध्यान रखो जब जब section 13 apply होगा तब तब special resolution आना ही है लेकिन अगर 13 apply नहीं होता मैं ये नहीं बोल रहा जब जब नाम बदलेगा special resolution आएगा ये जूट हो गया दलत हो गया क्योंकि नाम बदलता है और भी section में section 4 में बदलेगा section 16 में बदलेगा बट अगर 13 में बदला तो SR लगेगा special resolution जैने कम से कम 75% लोगों की सहमती लगेगी हमको कोई भी चीज़ चेंज करने के लिए so special resolution और file करना है within 30 days of passing of special resolution बाकी की जो procedure है वो भी आपको पूरी करना पड़ता है directly alteration of name पे चर्चा करते हैं पर नाम बदलना है तो कैसे बदला जाएगा so name alter कैसे किया जा सकता है दो प्रकार से एक या तो आपको खुद को अपने इच्छा से नाम बदलना है तो section number 13 में आप बदल सकते हैं अगर आप अपने इच्छा से नहीं बदलना चाते हैं लेकिन जबरदस्ती आपको नाम बदलने बोला जा रहा है that will be under section number 16 जब government को लगता है कि गलती से ऐसा नाम दे दिया गया है जो की existing company से मिलता जुलता है तो ऐसे cases में नाम बदलने बोला जाएगा compulsory और जब जब compulsory आएगा तो क्या होगा तो वहाँ पे लगेगा ordinary resolution ठीक है section 13 आपको पहले जब भी देखो जब भी resolution पास करना है means क्या करना पड़ेगा आपको members को बुलाना है shareholders को बुलाना है और उनसे resolution पास कराना है पर shareholder को कब बुलाना कहां बुलाना नाम क्या रखना है ये सब decide दरने के लिए क्या करना है इसके पहले होगी board meeting जब भी general meeting होगी जब जब general meeting होगी हर case में तब तब उसके पहले board meeting होना ही है ठीक है भले आपको लिखा हो book में या नहीं लिखा हो ये deemed है जब जब general meeting होना है तो board meeting होगी यहां भी सबसे पहले तो होगी board meeting under section 13 फिर special resolution pass करना है और approval from central government लेना है आपको नाम बदलने के लिए approval लगता है आप अगर नाम change करना चारहे आज तक कुछ और नाम था आज के बाद आपको अपनी कमसी का नाम बदलना चारहे you need the approval from the central government बट यह approval नहीं लगता है ध्यान रखो important है फिर से अगर आप सिर्फ private word को add या delete कर रहे हैं so this approval will not be required ठीक है इसकी बिलकुल आवशक्ता नहीं होगी फिर इससे नाम बदल दिया तो इससे कोई फरक नहीं पड़ेगा ऐसा नहीं हुआ कि company change होगी आपने जो contract किया था payment करना था वो तो करना ही पड़ेगा नाम बदल दिया that does not mean कि आपकी liability खतम होगी so it does not have any effect on the legal rights and liabilities but आपको नया certificate जरूर मिलेगा क्योंकि आपका नाम बदल गया और आपके नाम पे आपका certificate पे आपका नया नाम होना चाहिए ठीक है फिर आप नाम नहीं बदल सकते important है नया point है ये भी अगर आपने filing नहीं किया है of annual returns या financial statement या कोई भी document which is required to be filed under this act और आपने वो file नहीं किया और दूसरे case में अगर आपने deposit या debentures repay नहीं किया या उसके उपर का interest ब्याज repay नहीं किया तो आप नाम नहीं बदल सकते compulsory में ये नहीं लगता compulsory में तो बदलना इच पड़ेगा आपने payment नहीं किया था कोई दिक्कत नहीं आपको बदलना पड़ेगा ध्यान रखो अगर आपको question आता है alteration of name के बारे में आपको section 16 नहीं लिखना है जब तक specific नहीं पूछेगा आप लिखो के section 13 अगर दिया जा सकते हैं अब आपको यहाँ पर mix करके question दिया जाता है कैसे आपको mix करके ऐसा दिया जाएगा कि एक company है जिसका नाम है समझो abc infrastructure private limited यह उसका नाम है अब आपको बताया जाएगा यह अब नाम बदलना चाहती है x y z chemicals private limited तो क्या ऐसा कर सकती है the answer is no जब तक उसका object वो नहीं है तब तक नहीं कर सकती है जैसा कि मैंने आपको बताया था नाम में object हो यह जरूरी नहीं पर अगर आप नाम में object रख रहे हैं तो it should match with your object clause अगर आपका object infrastructure है तो आप फिर chemicals का काम नहीं कर सकते हैं आप नाम में भी chemicals नहीं लिख सकते हैं फिर compulsory change of name में क्या आता है compulsory change section number 16 के हिसाब से होता है यह तब होता है जब central government को पता लग रहा है कि एक existing company है और वैसे के वैसे नाम से एक दूसरी company ने बना लिया है अपनी company को तो ऐसे case में section 16 लगता है या फिर एक company बनी है बट उस नाम से पहले से कोई एक व्यक्ति ने अपना trademark register किया है एक proprietor ने trademark register किया है तो ऐसे cases में नाम बदलने बोला जाता है compulsory और जब-जब compulsory आएगा ordinary resolution हो जाएगा ठीक है ordinary resolution और यहाँ पर time limit भी दी गई है दोनों जगए अलग है अगर government बोल रही है directly तो तीन मेहना और अगर trademark वाला case है तो 6 मेहना समझा के बताता हूँ direction to change name compulsory change of name by central government पहला case एक company है already registered और वैसी के वैसे नाम से मैंने एक company बना लिया government देखेगे अरे तुमने गलती से ऐसी company मेंना ली गलती से हो रहा है यहाँ पर इसलिए देखो penalty नहीं दिखती आपको section 16 में यह गलती से हुआ है by oversight by slip गलती से ऐसा नाम दे दिया जो नाम से already company थी तो ऐसे cases में मुझे बोला जाएगा शर्मा जी अब क्या कर सकते वो है ना पहले से है तो आप एक काम करो आप नाम बदल लो तीन मेने का time है ordinary resolution पास करो नाम बदल लो मेरे को करना पड़ेगा ठीक है यह पहला case ordinary resolution 15 दिन के अंदर filing करना है दूसरी चीज़ अब मैंने company register किया बट वो नाम से कोई और business कर रहा था company नहीं थी उसकी बट वो registered trademark था उसने वो नाम रेजिस्टर किया था कि यह नाम से मैं business करूँगा तो उसने वो registered trademark करके रखा है तो यहाँ पर उसको पता लगा रही यह शर्मा जी ने तो मेरे नाम से company बना लिए यह तो मेरा business है तो वो गौर्वर्मेंट को बताएगा गौर्मेंट को बोलेगा देखो वो शर्मा जी को बोलो मेरा नाम है मेरे नाम से कैसे business कर सकते हो उनको बोलो company का नाम बदले so proprietor will appeal to the government इसके लिए तीन साल का वक्त है तीन साल के अंदर यह कर सकता है तीन साल बीद गए तो registered trademark cannot ask me to change my company name so यहाँ पर registered trademark owner government को बताएगा government check करेगा अरे हाँ यार यह तो है government फिर क्या करेगा government वो मुझे direct करेगा कि शर्मा जी नाम बदल दो छे मैने का time है नाम बदल दो ordinary resolution है कर दा लो so मेरे को यह करना पड़ेगा ठीक है this is the second case under section 16 only so 161, 162 यह दोनों ही cases में आपको नाम बदलना है अब यहाँ penalty लगती है बट यहाँ penalty यह नहीं है कि तुमने ऐसा कैसा नाम ले लिया यहाँ penalty है अगर तुम हमारे directions नहीं सुनोगे तो penalty है ठीक है तो section 16 में कभी भी आप यह नहीं देखोगे कि गलत नाम के कारण penalty मिल रही है क्योंकि यह specifically start होता है when by oversight a name has been given to the company by which another company is already registered तो वहाँ specifically बुला है oversight oversight का क्या मतलब है means गलती से ऐसा नाम दे दिया जो already registered और इसलिए यहाँ पर penalty नहीं दिखते आपको of course अगर direct किया है और आप नहीं काम करोगे तो penalty है लेकिन normal penalty नहीं है कि आसकर से नाम ले लिया उसकी penalty नहीं है ठीक है यही चीज़ अगर आप section 4 में देखोगे तो वहाँ penalty है क्योंकि वहाँ लिखा है कि fraud करके नाम reserve किया जूट बोलके नाम reserve किया तो वहाँ penalty है यहाँ penalty नहीं है ठीक है तो ऐसा है so this is the change of name alteration of name clause alteration of registered office देख लेते हैं थोड़ा slow चल रहे हैं अपन अब फिर से slow हो गया यह particularly यह topic slow ही चलेंगे अपन और इसके बाद कभी topic है prospectus वाला वो भी थोड़ा slow चलेंगे इसके बाद फिर जो share capital adventures है वो थोड़े आसान topics है तो उसको अपन थोड़ा speed up कर सकते हैं ठीक है और फिर आखरी में फिर से अपन थोड़ा सा slow हो जाएंगे और audit वाले chapter में अपन थोड़ा अपन की एन audit पे ठीक है ये दोनों को speed up करेंगे उसमें मैं आपको ये जरूर बता दूंगा क्या पढ़ना क्या नहीं पढ़ना जो नहीं पढ़ना बुला वो मत पढ़ना एक्जाम के टाइम बिल्कुल मत पढ़ना आप शुरू में पूछते थे ना मेरे से सर ये नहीं प कोई मतलब नहीं है MCQA ने waste of time है waste of time and efforts आपको concept समझने पे जाधा जोर देना चाहिए ठीक है चलो आगे बढ़ते है alteration of registered office RO बदलना है आपको तो RO means जहां से पानी जो है वो साफ होता है that is called as RO so RO जो है वो आपने बदलना चाहिए ताकि पानी जो रहे अच्छा रहे और आपकी तब्यत खराब ना हो so वो RO की अलग बात हो गई वो भी बदलना चाहिए बट यहां पर जो हम RO की बात कर रहे है that is the registered office of the company so यह registered office अलग चीज है वो RO अलग चीज होती है so registered office कैसे कैसे बदल सकता है और कब-कब section 13 लगता है और कब-कब section 12 लगता है section 12, 13, 12, 13 जैसे उपर भी दो section थे 16, 13, 16, 13 यहां क्या लग रहे है 12, 13, 12, 13 so दो section कब आपको memorandum बदलना पड़ेगा थोड़ी देर पहले मैंने बताया था memorandum में लिखा है state state उसमें लिखा है महारास्ट्र उसमें लिखा है दली उसमें state लिखा है उसमें यह नहीं लिखा है exact address कहा है आपका so memorandum तभी बदलेगा जब आपका state change हो गया क्योंकि उसमें तो सिर्फ state mention किया है आपने full address mention ही नहीं किया so इसलिए आपने जब state mention किया है तो जब state बदलेगा तभी section 13 apply होगा तभी memorandum change होगा section 13 deals with change of memorandum but अगर section 13 के अलावा आपको registered office बदलना है यहने within same state तो क्या कर सकते हैं yes but कौन सा section लगेगा section number 12 will apply in such case 12 लगेगा वहाँ पे ठीक है क्या है 12 पहले 12 बताता हूँ फिर 13 पे आते हैं गलते से भी यह मत लिखना कि 12 में memorandum change होगा नहीं होगा memorandum change नहीं होता 12 में क्या है तेको चार प्रकार से registered office बदल सकते हैं पहला case आप एक शहर से दूसरे शहर गए लेकिन उसी state में हो उसी रजिस्टरार के पास हो जैसे कि समझो आप नाकपूर से अमरावती चले गए नाकपूर में business करते थे आप चले गए अमरावती तो ऐसी cases में यह एक होगया दूसरा सेम शहर में, एक सेम शहर में नहीं है, शहर बदल गया, दूसरा सेम शहर, आप नागपूर में एक जगे बिजनस कर रहे थे, रामदस पेट में वहाँ से धरम पेट चले गया, यह दूसरा केस हो गया, ठीक है, तो पहला केस, एक शहर से दूसरे शहर, दूसरा केस, एक जगे से दूसरे जगे शहर बदल रहा है आरोसी बदल रहा पर स्टेट नहीं बदल रहा है यह कहां-कहां हो सकता है याद है किसी को मैंने बताया ता सिर्फ दो स्टेट है दो स्टेट सिर्फ दो स्टेट जहां दो आरोसी है सिर्फ दो स्टेट कहां-कहां है तो पहला है म मुंबई में दूसरा है पुने में ठीक है जो भी रेजिस्टर जो भी कम्पीज रेजिस्टर होती है वैसे तो आरोसी मुंबई में होती है अपनी नाखपूर के भी जो होंगी आरोसी मुंबई में होगी जो मराठवाडा एरिया की होती है वो बेसिकली इधर होती है पुने म यह तमिल नाडू में हो सकता है तमिल नाडू में दो cities में ROC है, पहला है चन्नई, दूसरा है कोईंबटूर दो जगे यहां पे ROC है सिरफ यह दो state में दो ROC है, बाकी हर state में एक ROC है, तिक है, तो एक ही जगे आप company register करते हैं उस ROC के पास जहाँ पे आप काम कर रहे हैं ठीक है, सो यह तीसरा case हो सकता है, जहाँ पे आपके city तो Change हो रही है साथ में ROC Change हो रहा है, बट state Change नहीं हो रहा है, और चौथा case जहाँ पे आपका state Change हो रहा है, आप सीधा-सिधा हमारास्ट्र से बिहार चले गए ठीक आपने सोचा चलो UP चले जाते हैं तो आप पहले नाखपूर में बिजनस कर रहे थे अब आप सोचते हैं चलो धनबाद में बिजनस किरा जाए धनबाद में अपना अलगी रॉब है तो वहाँ पे आप बिजनस करना चाहते हैं तो धनबाद जैसे एरिया में, वहाँ बिजनस करना बच्चों का खेल नहीं, बट आप चाहते हैं वहाँ बिजनस करना, सो यहाँ पर पूरा स्टेट चेंज हो गया, सो यहाँ पर बहुत जादा दिक्कत आ सकती है, और इसलिए हर जगे अलग-अलग प्रसस बताई गई है, पहला केस, सेम सिटी, डिफरेंट प्लेस, जैसे मारास्ट में, नाकपूर में, आप रामदा स्पेट से धरम पेट चले ग यो पास दी बोर्ड रेजलुशन, बोर्ड रेजलुशन से काम हो जाएगा, दूसरा केस, ध्यान रखो गलतीन मत करना है यहाँ पर, बोर्ड रेजलुशन लगता है, कभी एकाद मार्क को MCQ में पूछा जा सकता है, कि एक कंपनी थी, उसने एक सिटी में, एक जगे से दू दूसरे जगे जाते हैं, ordinary resolutions, special resolution, board resolution, none of the above, तो आपको वहाँ पे लिखना है, board resolution, गलती होगी, ध्यान रखना गलती नहीं होने देना है, board resolution is required, क्योंकि छोटी सी बात है, एक शहर में अगर मैं एक जगे से दूसरे जगे जा रहा हूँ, तो कोई बहुत बड़ी बात हो गया, मेरे को दूसरी जगे देखना पड़ा, तो मैं इसके लिए क्या पूरे देश भर से अपने members को बुलाऊंगा, तो नहीं, तो बोर्ड ऑफ डिरेक्टर्स resolution पास कर लेंगे, that will be sufficient, पहला case, दूसरा case, different city, same ROC, तो different city, आप नाकपूर से अकोला चले गया, अकोला से गमरावती चले गया, ऐसे cases में, आपका same state है, same ROC है, बट city बदल गई, तो ऐसे case में अब आपको resolution लगेगा, special resolution, ठीक है, अब direct special resolution है, ordinary नहीं लग रहा, direct special resolution, ठीक है, special resolution, और बात खतम हो जाएगी, filing कर दो, बस, simple, section 12, then, तीसरी चीज, different city, same state, बट another ROC, जैसे आप मुंबई से गये पुना, या फिर चन्नेई से गये कॉइमबटूर, दो ही जगे ऐसा हो सकता है, दो ही state में, ठीक है, तो मुंबई से पुना या पुने से मुंबई, वैसे ही चन्नेई से कॉइमबटूर या कॉइमबटूर से चन्नी, ध्यान रखो, आपको दोन होना चाहिए यह वाली process है आपको यह नहीं पुछेगा specifically ROC change हो रहा है आपको ध्यान रखना पड़ेगा मुंबई से पुने जा रहा है पुने से मुंबई जा रहा है यह process है ठीक है ROC change हो रहा है जिसको हम मोलते है regional director क्योंकि ROC को आप बोलोगे हम जा रहे है तो वो तो मना करेगा उसका जो senior है regional director बट regional director पहले ध्यान देगा तुमने बराबर सो filing किया है क्या पुराने ROC में तुमने बराबर पुरी fees भरी है क्या पुराने ROC में अगर सब चीज सही है तो हम तुमको जाने की अनुमति देते हैं तो मुंबई से पुने वाले ROC में shift हो सकते है तो यह चीज regional director confirm करता है पहली चीज सेम है special resolution general meeting regional director का confirmation आता है अब यह सब मैं आपको नहीं बताओंगा regional director कौन है ROC कौन है बाबू कौन है फिर MCA कौन है यह सब अब आपको पता है यह मैं मान के चलूँगा ठीक है तो regional director confirmation देगा यह confirmation 30 दिन के अंदर देगा from the date of application और इसके बाद आप file करोगे company will file the approval with ROC within 60 days of the date of confirmation और ROC इसको register कर देगा within 30 days और certify कर देगा कि तुम अब हमारे ROC में register हो चुके हो और different state हो गया अगर तो अगर two states हो गया एक state से दूसरे state हो गया तो यहां तो और दिक्कत बढ़ सकती है क्योंकि पूरा का पूरा शहर तो बदली गया पूरा का पूरा state बदल गया राज्य बदल गया तो ऐसे case में तो दिक्कत हो सकती है हो सकता है आपने महाराष्टर में कोई taxes भरे नहीं होंगे और भाग गए GST नहीं भरा होगा भाग गया तो और इसी लिए अगर आप state change करते हैं तो यहां बड़ी problem हो सकती है वहां रहने वाले creditors को आप धोका दे के भाग सकते हैं आप वहां की सरकार को धोका दे के भाग सकते हैं और इसी लिए यहां पे process बढ़ जाती है यहां पे आपको central government से permission लेना पड़ता है ultimately it has been given again delegated to the regional director बट फिर भी आप लिखोगे central government को permission मंगना पड़ता है कि हम जाना चाते हैं क्या central government ऐसे ही permission दे देगी हां भई जाओ नहीं central government ध्यान रखेगी भई आप जातो रहे हो इस शहर से इस देश से नहीं इस राज्य से पर यह जो creditors हैं इनकी list दो हमको पहले तो company will provide the list फिर government क्या करेगी government list देखेगी उन लोग को पूछेगी देखो भई यह company को जाने देना क्या वो लोग बोलेंगे हाँ हाँ जाने दो तो जाने दे सकते पहली चीज़ टेक the consent from the creditors पहली चीज़ दूसरी चीज़ कंपनी को लगता है कहा consent लेते बैठते एक काम करो company को बोलती है इतने से तो creditors है pay off कर दो इनको सबको payment कर दो और फिर जाओ so either पहली चीज़ या तो creditors को pay off कर दिया दूसरी चीज़ उनसे resolution उनसे consent ले लिया कि भई जाने देना है कि नहीं वो बोलते हाँ जाने दो तो जाने दे सकते तीसरी चीज़ अगर government को लग रहा है central government को यार यह जा तो रह है लेकिन यहां के जो creditors है इनको तुरंट पे तो नहीं कर पाएंगे बहुत सारे creditors है और इनसे एक-एक से consent लेना भी possible नहीं है तो वो बोल सकते है एक काम करो company तुम जाना चाहते हो जा सकते हो पर पहले यह जो creditors है इनके नाम से एक जमीन secure करके जा कि अगर हम पैसा नहीं देते हैं तो यह जमीन बेच के पैसा लिकाला जाएगा और creditors को pay किया जाएगा the ultimate aim is to secure the creditors creditors की रक्षा करना यह ultimate aim है इसके लिए भी time limit दी गई है अपने mics बंद रखेंगे अपने आगे की बात करते हैं देखो special resolution general meeting same point approval from central government central government का भी काम है 60 दिन के अंदर यह काम करें यह जो मैंने बताया है 60 दिन के अंदर काम करें क्या करना है उसको consent from the creditors ले लो दूसरी चीज़ provide for provision for discharge यहने security रखा लो provision for discharge इन्हें provision कर लो payment करने का अलग amount निकाल लो that is called as provision और adequate security रखा लो यह तीसरी जीज़ तीन चीज़े की जा सकती है और जैसे ही हो जाएगा उसके बाद approval मिल जाएगा that approval should be filed with the registrar within 30 days of change और नया certificate of registration आपको मिल जाएगा ठीक है so this is the process simple से points है कोई doubt यहां तक है कोई भी doubt यह चैप्टर conclude करके आपन फिर एक break ले ले लेते हैं और फिर lunch होगरे करके आप लोग आ सकते हैं ज्यादा बड़ा break नहीं लेंगे क्योंकि यह already अपनी class late चाले हुई थी और थोड़ा मैं speed up करना चाहूंगा और बट यह points ऐसे हैं मैं उसको speed up नहीं कर सकता हूँ चलो ठीक है आगे बढ़ते हैं तो देखेंगे अपन resolution होना चाहिए special resolution बड़ी चीज़ है ठीक है आप object change करना चाहते हैं तो simple चीज़ है resolution पास कर लो यह एक general rule हो गया लेकिन कभी-कभी ऐसा होगा आपने पैसा raise करके रखा है लोगों से public से पैसा ले लिया सब जोगों से पैसा ले लिया आप यह पैसा आपके पास रखा है आप ने अभी तक इसको business में लगाया है नहीं आपने बोला था कि हम इसको business में लगाएंगे hardware के hardware नहीं जो आपन furniture अगरे सब बनाएंगे और यह सब चीजों के लिए अपन लगाएंग में पैसा लगाएंगे अब बिचारे लोगों ने तो ये देखके दिया था कि आप hardware का business करोगे और अब आप object change कर रहे हो तो क्या करना पड़ेगा पहरी चीज तो आप special resolution path करोगे दूसरी चीज आप ये चीज बताओगे newspaper में कि हम अपने objects बदल रहे हैं ये चीज newspaper में publish होना चीए and also on the website if any और जो लोग नहीं बोल रहे हैं जो dissent कर रहे हैं dissent यहने जो मना कर रहे हैं नहीं नहीं हम तो electronic के लिए पैसा नहीं दे रहे हम तो hardware के लिए दे रहे थे तुम electronic goods में पैसा लगा रहे हो तो हमको पैसा नहीं लगाना हमें हमारा पैसा वापस कर दो तो यहाँ पे पैसा वापस करने बोला जा सकता है this is called as an exit option so exit option मिलेगा एक to the dissenting shareholders यह exit option कहां से मिलेगा opportunity कहां से मिलेगी by the promoters and shareholders but as per SEBI regulations SEBI का role क्यों आता है क्योंकि मैंने यहाँ पे specifically बतलाया कि यह unutilized money का case है अगर simple case था तो सिर्फ special resolution पास करो आप object बदल सकते बट यहाँ पे unutilized amount है जो आपने public से raise करके रखा है so यह पैसा तो public से raise किया था और जब-जब public issue की बात आ जाती है तो as per section number 24 specifically बोला गया है जब-जब public issue की बात आती है तो SEBI के regulations follow करना पड़ता है तब-तब SEBI आता है rule ने तो SEBI के rules इसलिए आप follow करना है क्योंकि यहाँ पे public issue की बात थी public issue से पैसा आया था और वो पैसा आप लगाने के पहले अपना object बदलना का रहे है तो SEBI के rules के हिसाब से आपको price मिलेगा और वो price देने के बाद आप बाहर जा सकते यहने जो भी वेक्ति descent कर रहा है उसको पैसा मिलेगा पैसा कितना मिलेगा क्या rate से मिलेगा that will be decided by the SEBI ठीक है तो ऐसा है और फिर simple है register के पास आप register कर दो within 30 days और वो 30 days के बाद 30 days के अंदर वो certify करेगा simple liability clause alter नहीं किया जा सकता बिलकुल भी नहीं कभी भी नहीं ध्यान रखना तेक है हरशित का एक question है sir in some cases name clause भी change करने के लिए SR pass होंगा ना तो yes मैंने वही बताया name clause के लिए SR ही लगता है वैसे name clause के लिए SR ही लगता है सिर्फ section number 16 में और 4 में ordinary resolution लगेगा लेकिन अगर आप normal name change कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको special resolution लगेगा अच्छा हरशित का बोलना है अगर object के साथ इनका समझ गया मैं question उन्होंने properly put up नहीं गया बट मुझे समझ गया अगर object change कर रहे है इनका ऐसा question है कि object के साथ अगर name change हो रहा है कभी-कभी ऐसा भी question आएगा आपको देखो tricky question आते हैं institute कभी-कभी ऐसा खेलता है institute आपको question देगा एक company है जिसका नाम है ABC realities private limited private या public limited realities नाम में realities word है या real estate है ऐसा नाम में word है यह company काम करती है buildings का building construction वगरे इसका काम करती है now this company wants to change the object from building to restaurants restaurant में जाना चाती है यह question अब इस बार ज़्यादा आ सकता है आने के chance बहुत है आपको ऐसा question देगा कि एक company है जो company काम कर रही थी restaurant का उसका नाम बता दिया जाएगा यह यह नाम है और वो restaurant के काम से अभी ऐसा लग रहा है उसको कि covid की चलते restaurant नहीं चलेंगे तो अब वो electronic के काम में आना चाती है तो उसके नाम में लिखा रहेगा कि ABC restaurant या जो भी नाम है तो वो restaurant का नाम रहेगा या hotels ऐसा नाम रहेगा और वो अपना नाम अपना काम चेंज करना चारी जैसे यहाँ पर मैंने realities word यूज किया और वो building बनाती थी building से वो restaurant के काम में आ रही तो आपको question रहेगा state the process to change the objects सिर्फ object change करने का पूछा रहेगा पर वहाँ पर एक छुपा हुआ question है कि आपको नाम भी बदलना पड़ेगा या ऐसा पुछा जा सकता है can the company change its object the answer is no अगर एक शब्द में मैं पुछू तो answer is no the company cannot change its object क्यों? क्योंकि नाम में object था तो जब तक नाम नहीं बदलेगा आप object नहीं बदलोगे साथ में बदलना पड़ेगा तो ultimately अगर आप काम बदल रहे हो तो साथ में नाम बदलना पड़ेगा जैसा काम वैसा नाम तो ऐसा है हाँ, alteration of liability clause नहीं हो सकता capital clause alter हो सकता है capital clause में ordinary resolution लगता है ध्यान रखो क्योंकि capital clause alteration होता है as per section number 61 यहाँ पर section number 13 नहीं लगता ठीक है, so ordinary resolution लगता है capital clause change करने के लिए sections नहीं दिये आपको book में, इस short note में क्योंकि मैंने आपको बुलाओ sections याद रखने पर ज़्यादा focus मत करो क्योंकि मैं अगर sections लिख दूँगा तो आप पिर ज़्यादा उस पर focus करना अच्छे से बताया था, कि आपको पूरे line से section होते हैं, कैसे याद रखना क्या याद रखना, कोई-कोई sections आप sequence में याद रख सकते हैं, जैसे promoter की definition, prospectors, public company, private company, यह सब आप line से ध्यान रख सकते हैं फिर अगला point है doctrine of ultra-wires यह हम नहीं देखते हैं, क्योंकि already आपको पता है doctrine of ultra-wires का क्या मतलब है, हाँ, एक question आया, America in such cases, पहले नाम बदलने की पूरी process complete करने पड़ेगी, या दोनों साथ-साथ कर सकते हैं, practically both are done together, आप ऐसा थोड़ी करोगे कि पहले नाम बदल रहे, फिर से meeting बुला रहे, general meeting, फिर आप object बदल रहे, ऐसा नहीं होगा, you can change both the things in one go, एक ही बार में आप सब चीज बदल सकते हैं, ठीक है, तो practically आपको दोनों एक साथ कर देना पड़ता है, हाँ, और नाम बदल रहे, तो यहाँ एक और चीज आएगी, वो भूलना मत, क्या भूल जाते है अपन, यहाँ पर permission लगेगी from central government, ठीक है, तो ऐसा है, so basically object clause बदलने को permission नहीं लगती central government की, but because you are changing the name, and therefore there will be a requirement for taking the permission from the central government, ठीक है, doctrine of ultra-wires, simple है, ultra-wires का मतलब है, essay acts which are beyond the powers of the company, अगर essay कोई कार यह कर भी लिये गये हैं, तो that will be void of initial, और उसका कोई एहमियत नहीं होती, इसके उपर question नहीं आएगा, 99% chance इस पर question नहीं आएगा, because it is already covered in CA foundation level, then articles of association, इतना सा पढ़के अपने एक break लेंगे, मैंने जैसा कि आपको वादा किया था, बस यहाँ तक पढ़ना है, और फिर अपने एक break लेंगे, articles of association, articles जैसे कि memorandum होता है, हाँ प्रेम का एक question है, sir, इसी case में अगर public company है, बट private करनी है, तो approval लगेगा, नहीं, अगर सिर्फ नाम में private add या remove करना है, तो then approval will not be required, यहने आप अगर पूरीच company बदल रहे, शायद आपका ऐसा question है कि आप object भी बदल रहे, नाम भी बदल रहे, और public से private भी कर रहे, तो क्या होगा, तो अगर नाम बदल रहे, वैसे permission लगती है, बद सिर्फ private word add या remove होगा तो नहीं लगेगा, इसके अलावा कोई भी अगर छेड़ छाड़ हो रही है नाम के साथ, so there will be requirement of approval from central department, ठीक हैं, तो ऐसा है, articles, जैसा कि memorandum होता है, memorandum में मैंने आपको बता है कि memorandum is the basic main document charter of the company, and memorandum में जितना लिखा है, पर उसको कैसे करना, that will be written in the articles of association, articles are the internal rules of the company, articles में लिखा होता है, जैसे memorandum में लिखा है कि company property बेच सकती है, तो articles में लिखा होगा कैसे बेच सकती है, क्या अकेला वेक्ती बेच सकता है, क्या डिरेक्टर अकेला बेच सकता है या मिंबर से पूछना पड़ेगा या डिरेक्टर्स की मीटिंग होगी यह सब चीज़ें आर्टिकल्स में लिखे होती है सिंपल से पॉइंट्स है मैं इस पर सिर्फ एक ही पॉइंट पर जोर देना चाहूंगा difference between तो पता है आपको entrenchment provisions entrenchment provision का क्या मतलब है entrenchment का मतलब होता है to save यह बचाने के लिए लगाए गए to save the minority investors यह actually entrenchment provision का जो role लाया गया है यह जो छोटे निवेशक है उनको बचाने के लिए जैसा कि आप जानते हैं कि अगर आपको articles बदलना है so articles बदलने के लिए भी आपको special resolution required होता है बाकी कोई permission नहीं लगती बट सिर्फ आपको special resolution required होता है अब special resolution से articles बदले जा सकते हैं बट मैं नहीं चाहता कि articles इतने आसानी से बदले जा सके हैं मैं एक छोटा निवेशक हूँ जिसके पास सिर्फ 50,000 shares है समझो मेरे पास सिर्फ 0.5% shares है अब जादातर जो shareholder है वो लोगों ने बोल दिया हाँ हमको ये करना है तो वो तो हो जाएगा लेकिन मैं नहीं चाहता था ये होना तो मेरे पास एक तो option होता है कि भई exit option वाला point आ चुका है लेकिन दूसरा option है मैं तो bind हो जाता हूँ जो majority कर रहे उससे बट हम नहीं चाहते कि ऐसा हो और इसलिए हम entrenchment provision रख सकते हैं अपने articles में ध्यान रखो entrenchment provision सिर्फ articles को बदलने के लिए रख सकते हैं memorandum को बदलने के लिए नहीं रख सकते हैं entrenchment में मतलब यह होता है कि अगर articles का कोई particular point हमको change करना है सो हम तब तक नहीं कर सकते जब तक ज़्यादा लोग ना बोलें ज़्यादा strict procedure follow ना हो as mentioned in this special resolution तो special resolution तो लगता है बट हम नहीं चाहते हैं कि सिर्फ special resolution से यह pass हो जाए हम चाहते हैं और strict रखना इसको कि अगर हमको articles बदलना है तो 100% लोग बोलेंगे तब ही बदलेगा सो हमने अगर ऐसा लिख दिया that is an entrenchment provision हमने लिख दिया 80% that is also an entrenchment provision because 75% कानून बोलता है हम उससे और strict provision लगा रहे हैं then it is an entrenchment provision हम save कर रहे हैं minorities को या कभी ऐसा बोला कि हम लोग इसका resolution पास कराएंगे और उसके बाद minority investors की अलग meeting बुलाके उनसे भी resolution पास करवाना पड़ेगा this is also an entrenchment provision कानून से रिभ बोलता है special resolution उसके अलावा छोटे shareholders को बुलाके resolution भी पास कराएंगे हम आप entrenchment provision कब रख सकते हैं अपने articles में आप entrenchment provision या तो शुरुवात में रख सकते हैं शुरुवात में जब आप company बना रहेते या बाद में alter करके भी रख सकते हैं बाद में alter करोगे तो अगर आपकी private company है तो 100% लोगों से सहमती लेके ही alter किया जा सकेगा अगर आपकी public company है तो special resolution पास करके आप entrenchment provision include कर सकते हैं in your articles alteration of articles same चीज है जो मैंने already conversion of company में बता चुका हूँ तो we will not repeat it again here so आप एक बार यह read कर लेंगे copies बगर यह देना पड़ता है within 7 days यह section number 17 है sections याद रखने की ज़रूरत नहीं है limitations to alteration आप क्या change नहीं कर सकते हैं ऐसे change नहीं कर सकते हैं जिससे minority पे fraud हो जाएगा जो कानून के खिलाब जाएगा जो memorandum के exceed हो जाएगा तो ऐसे changes नहीं कर सकते हैं doctrine of constructive notice simple एक word में अगर मैं बोलू तो जो विक्ति company से deal कर रहा है उसने पूरे memorandum और articles पढ़ा है और उसको उसके सहीर अर्थ में समझ चुका है यह हम मान लेते हैं this is called as constructive notice doctrine of indoor management indoor management का मकलब होता है कि अगर internal कुछ गड़बड कर रहे हैं तो उसके लिए हम बाहर वाले को जिम्मेदा नहीं ठहरा सकते और इसके कुछ exceptions है बट फिर से मैं बता दूँ यह तीनों चीज़ें हम यहां नहीं read करेंगे this is in your course but I will not revise it because आपने foundation already कर चुके हैं और foundation में already यह पूरा points cover हो चुके हैं तो आप यह एक बार घर पे देख लेंगे अपने पास actually वक्त बहुत कम है और मेरको वैसे ही पहले ही बच्चों के कुछ मेसेज आ गए सर अगर अपन क्लास बारा बजे चालू करेंगे तो भी फिर तो दस ग्यारा बजे तक चलाना पड़ेगा तो मैंने बुला नहीं अपन स्किप करेंगे क्योंकि बहुत सारी चीज़ें आपने पड़े हुए हैं तो बच्चे लोगों का वही बुलना था सर इतने देर तो नहीं बैठ सकते तो साथ साड़े साथ या आठ तक कर दो ऐसा बोल रहे थे तो मिरको तीन जनों के मैसेज आये थे तो अपन ट्राइव ही करेंगे कि साथ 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 आठ तक मेक्जिमम कंक्लूड जाए और अगर बचता है तो कल का दिन है ही कल तो अपन देखने वाले हैं तो कल अपने पास क्योंकि कम चीज़े हैं देखने को तो अपन कल भी बाकी की चीज़े देख लेंगे तो कल का भी दिन है अपने पास और अगले चैप्टर पर अपन अगले क्लास में चर्चा चालू करेंगे प्रॉस्पेक करेंगे इसमें भी थोड़ा टाइम लगेगा तो अपन अभी थोड़ा एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद अपन ये चीज़ पढ़ेंगे तो ब्रेक ले लेते हैं और आप लोग लांच ओगरे कर लो बहुत जादा मत करना तो फिर नींद आएगी तो ठीक है ब्रेक लेते हैं और और प्रेक के बात जाधा ब्रेक की मेरे ख्याल से दरुरत नहीं है अभी साड़े बारह साड़े दो बज़े ठाइब भज़ी रहे सो अपन तीन बज़े वापस असेंबल होते थे थे ठेंट बज़े फिर से यही मीटिंग में अपन μεनें थे तो मिलते ब्रेक के बाद, चलो, थेंक्यू अगर आप्जेक्ट चेंज करना है और वहाँ पे अगर वो रेजलिशन पास कराती है तो क्या वहाँ भी एक्जिट आप्शन जो दिया जाएगा तो नहीं, वहाँ पे ये रूल अप्लाय नहीं होता प्राइविट कंप्नी में इनफेक्ट वह अप्लाय ही नहीं होता क्योंकि जब पैसा प्रेस किया है प्रॉम पब्लिक और फिर आप अबजेक्ट चेंज करना है तब वो रूल अप्लाय होता है नहीं तो आपको सिंपल स्पेशल रेजोलुशन पास करना है ते के कोश्चन था अब आगे की बात करते हैं नेक्स चैप्टर से चालू करते हैं नेक्स चैप्टर जो है protocol प्रॉस्पेंट चैप्टर पास फालोिवर आ को कषंच ये और के शंप्त शार्वर औह 중요 जिसके जरीए पैसा मांगा जा रहा है रेस किया जा रहा है from a public that will be called as a prospectus जब जब आप public से पैसा रेस करना चाहते हो तब तब आपको prospectus issue करना पड़ता है तो prospectus कैसे कैसे होते हैं ये भी देखेंगे हम पहले हम देखते हैं issue कैसे कैसे होते हैं issue या तो public company करेगी या private company करेगी अगर private company कर रही है तो right issue bonus issue और private placement ये दो ही चीज़ हो सकती है अगर public company issue करने जाती है तो या तो public issue कर सकती है जिसमें prospectus की आवशकता होगी या फिर private placement या right और bonus issue तो public offer येने क्या है, ये कहीं define नहीं किया है, public offer येने क्या, तो public offer means सिर्फ IPO और FPO ये दो चीज़ इसमें include होगी, बस इतना बोला गया है, बट what is public offer ये कहीं define नहीं किया, तो हमको समझना है, अगर public offer क्या है, तो इसके लिए हमको पहले जानना पड़ता है, कि private placement क्या नहीं है, जो private placement नहीं है, that is a public offer, simple rule, तो private placement क्या होता है, private placement में company पहले से ही, कुछ लोगों का नाम लिख लेती है, तो company पहले से ही एक list बना लेगी, और कुछ लोगों का नाम लिख लेगी, कि हमको इन लोगों को securities issue करना है, तो यह selected group of person को ही securities issue करती है, इनको offer letter भेजा जाता है, जिसको हम बोलते है, private placement offer letter, यह private placement offer letter नाम से जाता है, जिनका नाम लिखा है, उनको ही जाना चाहिए, और इनका record रखा जाता है, that will be filed with the register within 30 days, फिर private placement offer letter दिया जाएगा, maximum 200 लोगों का आप दे सकते हैं in a financial year, एक साल में आप 200 लोग, maximum, लेकिन जब 200 लोगों की संक्या count करेंगे, तो qualified institutional buyers और employees को इसमें count नहीं करते हैं, फिर जब तक कि आपका पुराना private placement complete नहीं होता, जब तक आप दूसरा private placement नहीं कर सक है, या तो पुराना आप ख़दम कर दो, by allotment या फिर by withdrawal, फिर आप दूसरा private placement offer चालू कर सकते हैं, जितना भी पैसा आएगा, पूरा का पूरा, banking channel से आना चाहिए, और ये पैसा एक अलग account में रखा जाता है, फिर ये पैसे को आप use कर सकते हैं, only for, separate account में रखेंगे, only for all allotment और refund, refund कब करना है, अगर आपके पास पैसा आया, लेकिन आप allotment नहीं कर पा रहें within 60 days, तो उसके बाद के 15 दिन के अंदर आपको refund कर देना है, तो आपके पैसा आया था, तो within 60 days आपका allotment हो जाना चाहिए, नहीं किया, तो within 15 days आपका पैसा इस period में refund हो जाना अगर नहीं किया, तो 12% interest लगेगा from the 61st day, at this point of time, from this point of time, interest लगना चालू हो जाएगा अनने company, फिर जब भी allotment होता है, तो return of allotment फाइल करना पड़ेगा, simple है, limitations on making private placement, अब ये simple है, इसमें वही कुछ और additional points बता है, पहले तो prior approval लेना पड़ेगा, आपको shareholders का special resolution पास करना पड़ता है, लेकिन अगर आप convertible debentures issue करना चाहरे है, sorry, convertible नहीं, non convertible, तो ऐसे cases में एक ही बार आपको साल में resolution पास करवा लिना है, explanatory statement लगता है, इस पर section number 102, ये आगे आएगा आएगा आपके meeting वाले chapter में, फिर maximum, minimum एक वेक्ति को 20,000 की securities खरीदने ही पड़ता है, of the face value, minimum 20,000, ये जो selected group of person है, minimum 20,000 of the face value, ठीक हैं, फिर इसके record रखा जाएगा, अब ये, अगर ये सब चीज़ें इसमें मौजूद है, तो it will be considered as a private placement, ये सब चीज़ें अगर मौजूद है, इसमें, सब चीज़ें, so ये private placement है, अगर इसमें से एक भी चीज़ नहीं है, हाँ, एक और point शुट गया, कि advertisement नहीं कर सकते हैं, अगर कोई भी चीज़ नहीं है, तो that will be considered as a public issue, जैसे 200 लोगों से जादा लोगों को दे दिया, आपने, that will be a public issue, advertisement कर लिया, that will be a public issue, कोई भी condition पूरी अगर नहीं हो रही है, so that will be considered as a public issue, so simple definition के हिसाब से देखे, तो private placement जो नहीं है, that is a public issue, ठीक है, so public issue कहीं define नहीं किया है, so prospectors कब-कब issue करना जरूरी होता है तो हर case में जब-जब public को issue किया जाएगा, तो क्या कभी-कभी नहीं भी issue किया तो चलता है, yes, कुछ cases हैं जैसे कि private company कभी prospectors issue नहीं करेगी, because वो कभी private, public से पैसा रेस नहीं करती, prospectors announcement, private placement, offer letter, SOPS, underwriting, simple से point से, right issue, bonus issue, sweat equity shares, अब, power of SEBI, section number 24, जो अभी मैंने बताया था कि SEBI को क्यों power दिया था पिछले chapter में, कि अगर exit option देना है, तो exit price SEBI क्यों decide कर रहा था, because public issue से related, अगर कोई powers है, तो that will be decided by the SEBI, SEBI, so SEBI can regulate the matters by listed company, or which intends to get listed, related to the issue or transfer of securities, ठीक है, and also payment of dividend, but अगर और कोई प्रकार की चीज़ है, तो central government will make the rules, ठीक है, जैसे कि unlisted public company या private company के, या listed company के भी इनके अलावा rules, ठीक है, listed company के other than issue or transfer, या dividend से related rules है, so that will be as per the government, average prospectus एक important definition है, जो कि आपको exam में पूछी जाएगी, जब भी average prospectus आएगी, आपको साथ में, उसके साथ, section number 33 भी लिखना पड़ेगा, दोनों जब आप लिखोगे, तब जाके आपको पूरे उसमें, 4 या 5 मात मिलेंगे, तो average prospectus यह नहीं क्या, average का मतलब होता है, short form, average prospectus means a memorandum containing such salient features of a prospectus as maybe specified by SEBI by making regulations, so SEBI regulations बनाएंगी, और mics बंद रखेंगे, SEBI regulations बनाएंगी, और वो बताएगी, average prospectus में क्या चीज़ें देना है, आपको क्या चीज़ें नहीं देना है, यह क्यों आया था, क्योंकि prospectus बहुत ज़्यादा bulky document हो जाता है, और हर एक application के साथ prospectus भेजना संभव नहीं होता, और इ इजर amendment हुआ था सन 2000 में जब यह concept आया था, old act में, अब new act में तो यह directly पहले सही है, सबसे पहली definition of the company's act अगर आप देखोगे तो section 2 clause 1 define करता है average prospectus को, so average prospectus means a memorandum containing such salient features of a prospectus as maybe specified by SEBI by making regulations, अब यह average prospectus की यह तो definition हो गई, यह memorandum है, जिसमें कुछ ऐसी detail है, जो कि SEBI ने बताय है, वो लिख दिया है हमने, but क्या यह definition sufficient है तो नहीं, इसका काम क्या है, so इसका काम है, कि यह हर वेक्ति को बताये कि क्या-क्या prospectus से company के, prospectus issue करके हम बताना चाते हैं कि हम आपका पैसा ले रहे हैं, तो हम कौन से project में लगाएंगे, कितने साल बाद वो profit देना चालू हो जा और इसलिए short form, जो important चीज़ें उतनी उसमें लिख दी जाएगी, it is compulsory as per section number 33, that जो भी prospectus, जो भी application form भेज रहे हैं आप उसके साथ prospectus लगा होना चाहिए, and that can be an average prospectus, so average prospectus should be accompanied by every application form, हर एक application form के साथ यह लगा होना चाहिए, इसके अलाबा, अगर आपने नहीं लगाया है, त 50,000 रुपे तक की penalty लगीगी, फिर अगर कोई वेक्ति को average prospectus दिया था, but वो बुलता है नहीं, मुझे तो पूरा ही prospectus देखना है, तो क्या वो पूरा prospectus मांग सकता है, the answer is yes, क्या company को भेजना पड़ेगा, yes, company को यह देना पड़ेगा, जब तक offer चालू है तब तक, so copy of prospectus, useful prospectus should be given, before closing of the subscription list, और offer, ठीक है, जिसने मांगा उसको, फिर offer for sale by certain members of the company, यह offer for sale, यह पढ़ने के पहले मैं आपको direct section 25 पढ़ाऊंगा, उसके साथ directly यह भी समझ जाएगा, section 28, ठीक है, similar है, section 26, section 26 सिरफ यह बताता है, matters to be stated in a prospectus, amendment है कुछ, वैसे amendment आपको मैंने बता चुका आपके book में already included है, कुछ amendments यहां पे आपको दिख रहे हैं, जो red में दिखेंगे, filing word उसकिया है, पहले यहां registration word उसकिया था, अब registration हटा के filing word लाया गया है, so, क्या मतलब है इसका, तो देख लेते हैं एक बार जल्दी-जल्दी, सबसे पहले तो section 26 क्या बताता है, section 26 बताता ह और SEBI बोल रहे है, इसमें कुछ matters होंगे, कुछ informations होंगे, कुछ reports होंगे, कुछ declaration होंगे, पहले यह आपको रटना पड़ता था, अब रटने के आवशक्ता नहीं है, क्योंकि बहुत आसान कर दिया, अभी सिरफ यह बोल दिया, जो भी SEBI बताता है, उसके साब से उसमें च प्रोस्पेक्टर हर एक डिरेक्टर को साइन करना कंपल करें, या तो खुद करें, या तो खुद के एजेंट के थू करा है, issue only after filing, within 90 days, 90 days की इसकी life होती है, आपने एक बार फाइल कर दिया, उसके बाद 90 days तक ही यह जीवित रहता है, अगर आपने नहीं किया है इतने में issue तो आपको अगले बार फिर से नया prospectors file करना पड़ेगा, ROC not to register unless requirement complied with or accompanied by the consent of named, यह तब तक रेजिस्टर नहीं करें, ROC जब तक के requirements नहीं पूरी होती, कौन से requirement यह पूरे detail में चीज़ें उसमें होनी चाहिए, और दूसरा, इसके साथ consent लगी होना चाहिए, जो लोग उस पर sign कर रहे हैं, directors की consent लगे हो राची है, तो यह दोनों चीज़ें जब पूरी होगी, तभी register will register the prospectors, क्या आप इसके terms को बदल सकते हैं, the answer is yes, as per section number 27 आप बदल सकते हैं, बिल्कुल same copy paste process लगती है, जो हमने अभी देखा था, object clause change करने को, बिल्कुल same process लगती है, अगर objects देए थे, वो objects बदलना चाहरे हो, बिल्कुल same, एकदम copy paste, फिर experts statement, एक important point, क्या expert का statement आप लिख सकते हैं, इन्दी prospectors, तो general rule है, आप नहीं लिख सकते हैं, पर लिख सकते हैं, अगर expert से आपने consent लिया था, कि हम आपका statement लिखने वाले हैं, देखो, prospectors में आपन बहुत सार prospects बता रहे हैं, हम बता रहे हैं, बिजनस में हम पैसा कहा लगाने वाले हैं, उससे कब return आना चालू हो जाएगा, अब इसके लिए कई बार हमको कोई expert के उपर निर्भर होना पड़ता है, जैसे कि engineers हो गए, जैसे कि architects हो गए, जैसे कि chartered accountants हो गए, company secretaries हो गए, advocates हो गए, इ यह सब जो report दी जाती है, यह report को कभी आप चाहें तो include कर सकते हैं in the prospectors, वैसा का वैसा statement from the experts report, you can include in the prospectors, बट इसके लिए important यह है, कि expert should not be engaged in formation or management of the company, वो जुड़ा हुआ नहीं होना चाहिए, he should be unconnected with the company, दूसरी चीज, he should have given the written consent before the issue of prospectors, तो उसने पहले consent दे दिया लिख के दिया है, written consent, कि हाँ मेरा statement आप include कर सकते हैं and he has not withdrawn it, before the issue he has not withdrawn the consent, फिर statement to the effect is included in the prospectors, means इसमें लिखा हुआ है, prospectors में लिखा होता है कि expert ने statement दिया, उसने consent दिया और he has not yet withdrawn the consent, यह चीज़ आपको prospectors में mention करना पड़ता है, कि उसने consent दिया है and he has not withdrawn it, फिर expert कौन है, the expert can be engineer, valuer, CA, CS, हर एक वो vaccine जिसको कोई ना कोई चीज़ certify करने का अधिकार है, is called as an expert, validity 90 days from the registration, 90 दिन के इसके validity होती है, उपर भी मैंने बताया आपको, 90 दिन के validity होती है, average prospectors लगा ही होना चीज़ हर एक application firm के साथ sample तरी है, और face of the prospectors पे लिखा होता है, कि हमने ROC के पास filing कर चुके हैं, deliver कर चुके हैं, prospectors के copy, ठीक है, पहले आप ROC के पास deliver करते हैं, उसके बाद आप ये बाहर public को दे सकते हैं, जब तक के ROC के पास इसके filing नहीं होती, तक you cannot issue a prospectors to the public, ठीक है, तो पहले filing होगी, उसके बाद issue होगा, पहले draft stage में होता है, SEBI अगर ये filing होने के पास, फिर provisions related to content of prospectors not to apply if issue of shares or debentures, जो existing members को दिया जा रहा है, यहने right shares के बाद हो रही, और uniform securities and quoted or recognized stock exchange, यहने rights में नहीं लगेगा, prospectors और bonus shares में नहीं लगेगा, यह दोनों में आपको prospectors साथ में लगाने की आवशकता नहीं होती है, deemed prospectors क्या होता है, तो क्या होता था, पुराने जमाने में, company क्या करती थी, company issue करती थी, securities to the issue house, एक intermediary, intermediary को दे देती थी, और intermediary फिर यह public को issue कर देता था, और ऐसा बोलके, company बोलती थी, देखो जी, मैंने तो public issue किया ही नहीं, तो मैंने public issue नहीं किया, तो prospectors की आवशकता नहीं है, मैंने तो इसको issue किया था, इसने फिर public को issue किया, तो court ने बोला, कुछ cases में कि हाँ, बहुत सही बोल रही है company, company ने तो public issue नहीं किया, तो government को लगा नहीं, यह तो गलत हो गया, हमको यहाँ पे कुछ बदलाव लाना पड़ेगा, और government ने इसलिए लेके आया था, concept of deemed prospectors, government ने बोल दिया, जो भी document है, जिसके through public को securities issue की जा रही है, that document will be deemed as a prospector, तो यह जो document है, इसको prospectors मान लिया जाएगा, और issue house को, intermediary को, मान लिया जाएगा, कि he is an officer of the company, तो यहाँ दो contract होते है, contract होता है between the company and the intermediary, जिसमें company और intermediary agree करते हैं, कि हम आपको इतने इतने रुपए में shares देंगे, और intermediary बोलती है, हम इसको आगे इतने इतने रुपए में base देंगे, तो यह वाला जो document है, this is deemed as prospectors, इसको हम prospectors बोलेंगे, यह जो document है, जिसको हमने prospectors मान लिया, इसमें क्या क्या चीज़े होनी चाहिए, जैसे कि मैंने बताया, यह prospectors है, तो इसमें हर वो चीज़ होनी चाहिए, जो एक prospectors में होती है, तो इसमें section 26 के हिसाब से हर एक मौझूद चीज़, हर एक essential element मौझूद होना चाहिए, इसके अलावा, इसमें additional detail रहेगी, additional detail कौन सी, तो कितने रुपए में securities issue की गई थी, company के द्वारा intermediary को, और intermediary वो कितने रुपए में हमको भेज रहा है, यहने ultimately net consideration received by the company, यह उसमें mention होता है, ठीक है, और वैसे तो उसमें इन लोगों के sign भी रहेगी, intermediary की, अगर intermediary एक individual है, तो वो sign करेगा personally, अगर वो company है, तो उसमें दो डिरेक्टर साइन करेंगे, अगर वो partnership firm है, तो majority of the partners उसमें साइन करेंगे, ठीक है, कब-कब हम मान लेंगे यह document prospectus है, दो case में हम जरूर मानेंगे, पहला case, जब company ने securities issue किया था इसको, और इसने within six months issue कर दिया to the public, then this document will compulsorily be treated as a prospectus, दूसरा case, जब company ने issue किया था intermediary को, और intermediary ने पूरा पैसा नहीं दिया था to the company, तो वहाँ पे भी मान लिया जाएगा कि intermediary इसको बाहर बेचेगी, और फिर जो पैसा आएगा, that will be given to the company, तो इस प्रकार से यहाँ पे deemed prospectus का concept काम करता है, तो वही चीज़ आपको यहाँ पे पूरी detail में बताए गई है, ठीक है? तो एक और point, यहाँ पे contents वाला देहान रखना से, requirement of deemed prospectus, एक तो section number 26 के साब से contents होना चाहिए, फिर net consideration जो company को मिला है वो, and time and place for inspection of the document, contract, यह देखने के लिए अनुमती रहती है, जो भी वेक्ति देखना चाहिए, वो जाके उसको देख सकता है, अब यही बिल्कुल similar चीज़ है, section number 28, सिरफ फरक यह है, section number 28 में यह जो intermediary है, intermediary के जगे होता है, कोई member of the company, ठीक है? तो बाकी सब वैसा कब वैसा रहेगा, सिरफ यहाँ पर intermediary के जगे एक member रहता है, वो member ने agree किया है company के साथ, कि मैं जो security से खरीदूँगा आपसे, और मैं आगे इसको public को बेज दूँगा. फिर, shelf prospectus, shelf prospectus एक ऐसा prospectus होता है, जिसके एक shelf life होती है, एक उमर होती है, उतने तक के वो valid होता है, कई बार क्या होता है, company क्या करती है, बार-बार, एक साल में वोक्त, समझो, तीन बार उसने public issue किया, तो तीन बार उसको prospectus issue करना पड़ रहा है, यह तो जबरदस्ती का खर्चा हो गया, और इसलिए एक नया concept लेकर आया, shelf prospectus का, shelf prospectus का मतलब ही है, जैसा कि आपको उसके नाम से समझ में आता है, it will have a shelf life, इसके एक उमर होती है, आप पहले बार जब issue करना चाहते हैं, उसके पहले एक prospectus issue कर दो, समझो, आपने यहाँ पे prospectus issue कर दिया, और इसको shelf prospectus बोलके issue करो, है वही, पूरा का पूरा एक prospectus है, बट इसका नाम आपने दिया shelf prospectus, इसमें सिर्फ फर्क इतना होता है, इसमें एक period of validity होगी, इसमें लिखा होगा कि यह एक साल के लिए valid है, maximum validity can be one year, तो एक साल के लिए valid है, इसमें लिखा होगा, अब one year के maximum validity है, means इतने साल तक, एक साल तक, इतने time तक, आप जब अगला issue करोगे, पहला issue तो ठीक है, यहाँ के लिए prospectus था, इसके बाद का जब second issue होगा, आपको फिर से prospectus issue करने के आवशक्ता नहीं है, आपको इस period में जो भी changes हुए है, यह changes आपको बता दिना है, through a document called as the information memorandum, information memorandum करके एक document है, उस document के थुर आप यह बता देंगे, कि क्या के changes हुए in the financial position of the company, from the previous issue up to this issue, जब आप फिर से अगले बार issue करना चाहते हैं, समझों, यहाँ पर आप issue करना चाह रहे हैं, तो यहाँ पर जो भी changes है, that will be informed through the information memorandum, this information memorandum along with the shelf prospectus will be deemed as a prospectus, ठीक है, तो यह बताया गया है, then, book building, book building और red hearing prospectus, red hearing prospectus क्या होता है, red hearing prospectus एक ऐसा prospectus होता है, जो हम तब use करते हैं, जब हमारे को जानकार ही नहीं होती, कि हमारे share के price क्या होने वाले हैं, क्योंकि हम पहली बार issue कर रहे हैं, और इसलिए इसको book building process भी बोलते हैं, क्योंकि इससे book build होती है, so book building process का मतलब है, Red hearing prospectus is basically a prospectus in which there is no full particular of either price or quantity or both. या तो आप उसमें price नहीं लिखते हैं, या तो आप quantity नहीं लिखते हैं, या तो दोनों भी नहीं लिखते हैं. तो यहाँ पर बाती सब चीज़े रहेगी उसमें, लेकिन सिर्फ price या quantity नहीं होती हैं. फिर क्या होता है, फिर prospectus हम issue कर देते red hearing बोलके, लोग बोली लगाते हैं, लोग बोलते हैं मैं खरीदूँगा 5000 में, कोई बोलेगा 5500, ऐसे बोली लगाएंगे, बहुत जादा हो गया, 500 रुपे हैं, कोई बोलेगा 530 रुपे हैं, कोई बोलेगा 520 रुपे हैं, ऐसे बोली the that is called as the red hearing prospectus. So red hearing prospectus का basic aim है to elicit the price and demand of the commodity. Commodity means यहाँ पे share. यह कब use किया जाएगा? जाहिर सी बात है क्योंकि आपको price और demand नहीं पता है. यह कब होगा? जब आप पहली बार shares issue करने जा रहे हैं. So ऐसे cases में जब आप पहली बार shares या कोई भी securities issue करने जाते हैं और आपको इसकी demand नहीं पता है, उसका price नहीं पता है, तो ऐसे case में you can use the red hearing prospectus. इससे जो गुमरा है company, company को समझ नहीं रहा कि उसको कितने रुपे में share issue करना चाहिए, वो उसको रास्ता मिल जाएगा, क्योंकि लोग बोली लगाएंगे तो उसको अंदाच लगेगा कि हाँ, ये भाव में लोग खरीद लेंगे. तो ताकि subscription fail ना हो जाए. तो इसलिए red hearing prospectus use किया जाता है. इसके बाद red hearing prospectus पे बोली आने के बाद भी आपको final prospectus issue करना पड़ता है, फाइल करना पड़ता है, जिसमें पूरे details, particulars of the price and quantity of the security is mentioned की हुई होती है. तेक है? So this is basically the red hearing prospectus. Simple सा point है, तीन दिन पहले ये देना पड़ता है, issue open होने के, फिर bidding process होती है, बोली लगाते हैं लोग. Generally इसमें price band दे देते हैं, क्योंकि price भली आपको नहीं पता है, पर एक अंदाज रहता है price band का, कि अपने shares हम 500 रुपे से 550 रुपे के बीच में अगर बेचेंगे तो लोग खरीदने को तैयार रहेंगे, so that is called as a price band, ठीक है, तो generally price band दे दिया जाता है, तो ऐसा है, section 27 वही already जो मैंने बताया, कि अगर आपको बदलना है, कोई भी terms of the prospectors जैसे objects वोगरे बदलना है, तो आप ये कर सकते हैं, बिल्कुल similar है, जैसे हमने object clause का change करना पड़े थे, तो ये change of object जैसा section 13 में होता है, उसी प्रकार से बिल्कुल same process यहाँ पे चलती है, ठीक है, section 29 में एक छोटा सा amendment है, यहाँ पे भी amendment था, मैंने बताया है, वैसे आपको रेड में जो है, वो amendment था, यह filing word डाल दिया है, पहले यहाँ पे filing word नहीं था, हाँ, गुंजन का अच्छा question आया है, sir, वो लोग bidding जब करते हैं, तो application money के साथ करते हैं, कि yes, पैसा आपको देना पड़ता है, जब आप application करते हैं, तब ही आपको पैसा देना पड़ता है, और वो पैसा फिर बाद में वापस कर देना पड़ता है, अगर fail हो जाता है, समझ यही ध्यान रखेंगे, compulsory for companies making public offer, public offer जो कर रहे हैं, उनके तो DMAT form में होना ही चाहिए, securities, वो तो आम बात है, फिर other prescribed company के भी DMAT form में होना चाहिए, और यह prescribed companies में अब लगबग सभी companies को इन्होंने prescribed कर दिया है, DMAT form में रखो share form, ठीक है, even private company को बोला जा रहा है, कि आपको भी पूरे जो share से securities है, उनको DMAT form में convert करना है, ठीक है, फिर, liability for misstatement in prospectors, again an important topic, इस particular chapter में आपको दो ही चीज़ पर question आने की संभावना जादा है, पहली चीज़ है, जो types of prospectors है, वो, दूसरी चीज़ है, civil liability, मैं यह नहीं बूल रहा, बाकी पर question नहीं आएंगे, बाकी पर question आ सक होना है, तो यह दो चीज़ पर जादा संभावना है, तो यह दो चीज़ पर जादा आएंगे, बाकी जो चीज़े हैं, उस पर आपको छोटे मोटे MCQ वगरे या इस प्रकार के question जरूर आ सकते हैं, तो civil liability का क्या मतलब है, civil liability का simple मतलब यह होता है, कि अगर कोई नुकसान भरपाई कर दो, that is the civil liability, जब हम बात करते हैं, civil liability की, तो क्या हम civil liability क्लेम कर सकते हैं, अगर कुछ गडबढ हो जाती है, प्रॉस्पेक्टर्स में, समझो, डिरेक्टर्स ने कुछ चीज़ नहीं लिखेते हैं, और उससे मेरा नुकसान हो गया, तो मैं क्या क्लेम कर सकता आपको ध्यान रखना है, पहली चीज़, जब प्रॉस्पेक्टर्स में मिस्स्टेटमेंट है, दूसरी चीज़, व्यक्ति ने सब्सक्राइब किया है सिकुरिटेस को फ्रॉम दी कंपनी, कंपनी से खरीदा है, ओरिजिनल अलॉटी है वो, उसने कंपनी से सिकुरिटेस खर सिदा है, प्रॉम दी कंपनी, तीसरी चीज़, उसका नुक्सान हुआ उसके कारण, क्योंकि गड़बड थी प्रॉस्पेक्टर्स में, और इसलिए शेयर के भाव एकदम से गिर गए, और उस वेक्ति का नुक्सान हुआ, अगर उसका नुक्सान हुआ है, तो नुक्सान की जो लिखा है, उसके हिसाब से हमने शेयर्स नहीं खरी देते हैं, हमने ओपन मार्केट से शेयर करे दे, हम ओरिजिनल अलोटी नहीं है, सो हम यहाँ पे भी क्लेम नहीं कर सकते, तो कॉम्पेन्सेशन की बात हो रही है, कॉम्पेन्सेशन तभी किया जा सकता है, जब गढ़ बड़ थी prospectus में गलत information थी मैंने shares directly company से खरीदा हूँ on the basis of prospectus तीसरी चीज मेरा नुकसान हुआ है अगर तीनों चीज होगी तब ही मैं claim कर सकता हूँ फिर दो-तीन इसमें immunity भी मिलती है पहली चीज अगर मैंने consent दिया था बट मैंने बात में withdraw कर लिया क्योंकि मेरे को लगा गड़बड़ कुछ तो भी तो ऐसे cases में मैं reliable नहीं रहूँगा मैं director था consent दिया था या दिया ही नहीं तो ऐसे cases में मैं जिम्मेदार नहीं रहूँगा दूसरा case जहां यहां पर expert के इसमें कुछ गड़बड़ थी expert के statement में कुछ गड़बड़ थी और हमने expert से पूरी detail मांगे थे उसने detail दिया हमको उसने लिख के दिया मैं expert हूँ मेरा detail आप लिख सकते हैं अपने इसमें अपने prospectors में और हमने वो include किया बट expert की रिपोर्ट में गलती हुई तो हम वहाँ जिम्मेदार नहीं है तो हम वहाँ पर बच सकते हैं तो यह एक और important point है यह भी ध्यान रखो यह भी एक नया point है कि expert की गलती है तो यहाँ पर directors बच सकते हैं पहले यह नहीं था यह अभी दो साल पहले amend करके डाला गया कि अगर expert की गलती होती है तो ऐसे case में बचा जा सकता है by the directors criminal liability criminal liability में कुछ नहीं है सिदा सिदा अगर कुछ भी गलत information दी गई जिसकी बारे में पता था तो ऐसे cases में सिदा सिदा लगेगा 447 447 is a penalty for fraud तो अभी याद रखने के वैसे ज़रुरत नहीं है यह आपको 447 दोनों जगे आता है audit में भी आप पढ़ोगे तो वहाँ पे भी 447 आपको पढ़ने को मिलता है ठीक है तो 447 के लिए आप पूरी बुक भी प्रेफर कर सकते है सो इसके अलावा और चोटे मुटे section से बट वो मैंने यहाँ पे include नहीं किया हूँ तो जैसा मैंने बताया है यह almost सब चीज कबर करता है बट कुछ छोटी छोटी चीज़े छोड़ दिया हूँ मैंने जिससे penalty for personation हो गया class action suit हो गया सो ऐसे कुछ section से वो मैंने यहाँ पे छोड़ दिया हूँ ठीक है 36, 37, 38 सो यह तीन section से यहाँ पे मैंने नहीं दिया हूँ छोटे छोटे से section है अगर मैं एक से जादा application कर रहा हूँ मैं अलग-अलग combination में application कर रहा हूँ ताकि मुझे जादा securities a lot हो जाए, जादा shares a lot हो जाए तो ऐसे cases में I will again be liable under section 447 ठीक है और यह चीज़ लिखे होती है in prospectors कि अगर कोई वेक्ती ऐसे combination of names यूज़ कर रहा है या किसी को उकसार आया shares खरीद लिए तो ऐसे cases में he will be liable under section 447 यह specify किया जाता है in the prospectors ठीक है तैसा है फिर share capital अगले chapter पर आते हैं बहुत ही आसान सा chapter है जल्दी जल्दी करेंगे थोड़ा मैंने speed up किया हूँ आपको realize हुआ होगा but फिर भी that is sufficient कर सकते हैं अपर इतना speed up so share capital वाला chapter share capital कैसे कैसे हो सकते हैं basically there are two types of share capital equity and preference so kinds of share capital दो ही हो सकते हैं equity और preference share capital equity में भी फिर दो प्रकार से हो सकते हैं caring normal voting rights या फिर differential right with respect to dividend voting और otherwise याने differential rights वाले shares DVR shares ठीक है so normal shares या DVR shares DVR shares वो होते हैं जिसमें आपको voting थोड़ी अलग होती है जैसे समझो मेरे पास अगर 10 share हैं तो वो 10 share पे वैसे 10 vote मिलते हैं पर अगर मैं DVR shares hold करूँगा तो मुझे हो सकता है 10 share पे सिर्फ 2 vote मिले या सिर्फ 1 vote मिले this is the differential voting rights याने सिर्फ 10% voting right मिल रहा है 100% नहीं मिल रहा जितना मिलना चाहिए ठीक है so that is called as the DVR shares preference share capital means ऐसा share capital जिसमें preference दिया जाता है in dividend and in repayment during winding up जब assets वगरे बेच के पैसे दिये जाएंगे तो उसमें उनको preference मिलेगा पहले उनको पैसा मिलेगा बाद में equity वालों को मिलेगा हो सकता है इनको और मिले बाद में they are participating but still they will be called as a preference shareholder कौन-कौन से capital होते हैं जब भी हम company की बात करते हैं इस किस प्रकार के capital यूज किये जाते हैं nominal capital या authorized capital या registered capital जो memorandum of association में लिखा होता है that is called as the nominal authorized or registered capital ये वो amount होता है जिसके उपर stamp duty pay की जाती है फिर issued capital issued capital याने जितना आपने issue किया तो आपका registered capital है एक करूड रुपए का आपको ज़रुवत नहीं थी आपने सिर्फ 10 लाग के share से शुगे so your issued capital will be 10 लाक रुपे जहां पे भी आप authorized capital दिखाते हैं लिखते हैं it is compulsory कि आपको वहां पे ये भी बताना पड़ेगा कि आपका issued capital कितना है क्योंकि आप सिर्फ authorized capital बताओगे तो लोग धोका खा सकते हैं लोगों को लगेगा और ये तो बहुत बड़ी कंपनी है एक करोड का capital है बट अल्टिमेटली शायद आपने सिर्फ एक लाक रुपे लगाया हूँ so इसलिए जहां जहां आप authorized capital लिखते हैं वहां-वहां आपको equally prominent जगे पे आपको लिखना पड़ता है what is the issued capital and the paid up capital subscribed capital याने कितना लोगों ने subscribe किया हम से खरीदा that is subscribe capital called up कितना हमने पैसा मंगाया paid up कितना हमको actual में आया and reserve capital reserve capital वो amount होता है जो आप reserve कर लेते हैं by passing a special resolution कि ये पैसा हम तभी मंगाएंगे जब company wind up होगी this is called as a reserve capital this is not the same as the capital reserve फिर आगे दिया है share की definition और basic point shares और stock के बीच के difference देखते हैं share की definition एकदम simple share means the share in the share capital of the company and include stock but share की definition कोई खास काम की नहीं है आपके exam के इसाब से आपको वाइवा में पूछी जाती है जब आप college में वाइवा देने जाते हो अब share भी movable property है transferable रहती है generally generally क्या always भली हो सकता है freely transferable हो या restricted हो but it will always be transferable अब share और stock के बीच का कुछ difference बताया गया है share और stock में फरक क्या है share in usual जो shares होते हैं उसको बोलते है stock यहने it is a bundle of share बहुत सारे shares को एक साथ जोड दिये और उसको हमने बुला stock ध्यान रखो it is not consolidation जैसे stock में convert हो गया अब यहाँ पे उसकी कोई nominal value नहीं रह गी हम यह नहीं बुलते एक stock है share में हम बुलते एक share है दस share है, सव share है लेकिन stock में ऐसी कोई nominal value नहीं होती मैंने समझा 5 लग के shares लिया था उसको company से stock में convert करा दिया अब इसकी कोई nominal value नहीं है company बुलेगी कि शर्मा जी के पास 5 लग का stock है अब वो shares नहीं माने जाते उसको one to one divide नहीं किया जा सकता ठीक है बेच सकते हो आप वैसा का वैसा stock और आप इसको even fraction में बेच सकते हो कल चलके जब वो re-convert होंगे into shares तो फिर fraction के बदले आपको cash मिल जाएगा तो simple points है सिर्फ fully paid up shares को यह आप stock में convert करा सकते हैं तो shares can be fully paid as well as partly paid but stock will always be fully paid stock को आप fractions में बेच सकते हैं shares को नहीं बेच सकते हैं shares originally issue होते हैं stock originally issue नहीं हो सकता है it can only be converted यह सिर्फ convert किया जा सकता है इसको section number 61 share की nominal value होते है face value होते है 10 रुपे का 5 रुपे का 1 रुपे के 2 रुपे के stock की कोई nominal value नहीं होती share का अलग number होता है stock की कोई number नहीं होते share की denomination होती है equal denomination के होते हैं 10 रुपे के सब share stock के ऐसे denomination नहीं होते मेरे पास हो सकता है पांच लग के स्टॉक है आपके पास हो सकता है पंदरा लग का स्टॉक है तो एक स्टॉक है तीन स्टॉक है ऐसा नहीं बोलेंगे हम ठीक है सो यह फरक है section 51 एक important section है भली एक line का है छोटा सा section है बट ध्यान रखना कि section 51 बोलता है कि अगर dividend देना है हमको तो हम on the basis of paid up share capital दे सकते हैं articles में अगर हमने यह लिख दिया तो ठीक है then classes of preference shares कोई खास स्काम के नहीं cumulative, non-cumulative, participating, non-participating, convertible, non-convertible and redeemable preferences directly सिर्फ redeemable पर बात करेंगे हम बाकी की चीज़ों पर हम चर्चा नहीं करेंगे already आपको यह चीज़ें पता है, अब उस पर अपने को बहुट detail में नहीं जाना है जितने भी shares होंगे, यह सब ही redeemable होंगे आप irredeemable preference shares issue नहीं कर सकते, all the preference shares shall be redeemable only redeem कब तक किये जा सकते, maximum up to 20 years but अगर आपकी company infrastructure में deal करती है, तो you can issue shares, preference shares which are redeemable even after 20 years but उसमें कुछ condition होगी कि आपको हर साल थोड़ा-थोड़ा redeem करते जाना पड़ेगा पिर यह कब issue किया, कैसे issue किया जा सकता है redeemable preference shares? यह issue किया जा सकता है by passing a special resolution in the general meeting and authorized by articles articles में होना चाहिए, articles में कोई भी point नहीं है तो आप वो कर ही नहीं सकते और जितने भी शेयर्स हैं, अब जितने भी preference shares हैं सब redeemable होंगे आप अब irredeemable या perpetuity तक चलने वाले preference shares issue नहीं कर सकते after the commencement of the new company is that फिर आप redeemable preference shares तभी issue कर सकते हैं जब आपका कोई default ना हो subsisting word यूज़ किया है यहापे, subsisting default नहीं होना subsisting का मतलब होता है अभी default नहीं होना related to redemption of dividend of preference shares यह अलग word है, or dividend on preference shares तो अगर आपका कोई भी default हुआ है, आपने पुराने preference shares redeem नहीं किये या आपने उनका dividend नहीं पे किया है तो ऐसे cases में you cannot issue again preference shares अगर subsisting default है, subsisting means अभी default चल रहा है अगर default हुआ था पिछले साल आपने ठीक कर दिया तो कोई दिक्कत नहीं फिर आप issue कर सकते, बट अभी चालू है अगर default अभी आपका payment due है बट आप नहीं कर रहे हैं तो ऐसे cases में you cannot issue further preference shares फिर 20 years का मैंने आपको time बता दिया था 20 years के उपर आप नहीं रख सकते बट अगर आप infrastructure projects में deal करते हैं तो ऐसे cases में आप 20 years से ज़्यादा के भी preference shares issue कर सकते हैं फिर redeem कैसी किया जाएगा जब आप इसको वापस लोगे वापस shares लोगे और पैसे दोगे तो आप कैसे क्या दोगे कहां से पैसा लाओगे so आप उसको redeem कर सकते हैं out of profits profits भी available for distribution of dividend free वाले profits और आपको जब आप redeem करते हो तो आपको बनाना पड़ता है CRR capital redemption reserve जब आप इसको redeem कर रहे हैं from the profits profits से अगर redeem कर रहे हैं तो तेक है अब इसका aim क्या है CRR बनाने का आप अगर balance sheet imagine करते हैं आपके equity shares थे preference थे और आपके पास profit था अब आपका समझो reserves लिखता हूँ है profit के बदले reserves था अब समझो आप अगर preference shares redeem कर रहे हैं उसके बदले कोई और issue कर रहे हैं दूसरा issue कर रहे हैं तो ऐसे cases में कोई दिक्कत ही नहीं है क्योंकि आपका share थोड़ी कम हो है लेकिन अगर आप preference shares redeem कर रहे हैं याने ये खतम हो जाएंगे और आप reserves यूज करके उसको खतम कर रहे हैं reserves utilize हो जाएंगे तो ultimately आपका capital base बिगड़ जाएगा और इसलिए बोला जाता है जब आप इसको profit में से use कर रहे हैं तो आपको CRR बनाना है याने आपका यहाँ पर preference अगर 100 का था तो यह 100 का preference share capital हटेगा और यहाँ पर CRR बन जाएगा ultimately आपका जो reserves है वो capital वैसा का वैसा रहेगा यह CRR को आप use कर सकते हैं only for the purpose of issuing the fully paid up bonus shares CRR का और कोई भी use नहीं है सिर्फ एक ही use है उसको सिर्फ bonus shares दो आप bonus shares दिया means ultimately it is again converted into equity only so यह equity का ही हिस्सा मान सकते हो आप CRR इसके उपर आपने question solve भी किया होंगे accounts में और अब आपको इसका फायदा दिखेगा जैसा कि मैं आपको कई बार cheek cheek के बताता था कि अगर आप law अच्छे से पढ़ लेते हैं तो आपको इसका फायदा दिखता है accounts में so यहाँ पर दिए गई है चीज़ें और वो चीज़ें आपको वहाँ पर accounts में apply करना है so आपको इसका benefit जरूर दिखा होगा so ऐसा है so अगर आपने profit यूज करके redeem किया है then you will have to make this CRR और अगर आपने already new issue करके अगर redeem किया है समझो आपने equity बढ़ा लिये थे आपने profit यूज करके नहीं किया है आपने equity बढ़ा लिया था है ऐसे cases में फिर कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि आपका already capital base बढ़ चुका है तो already आपने उतना capital raise कर चुके हो फिर fully paid up share सी issue redeem किये जा सकते है premium अगर देना है आपको at the time of redemption अगर आप premium pay करने वाले हो तो premium कैसे pay करोगे depend करता है दो प्रकार की companies में इसको divide किया गया है पहली चीज before act दूसरी चीज after act और उसमें भी फिर दो प्रकार की companies so अगर आपकी company before this act के कोई preference shares थे उसको redeem करने जा रही है so पूराने preference shares थे आपके वो redeem करने जा रहे हैं so ऐसे cases में आप का ऐसे redeem कर सकते हैं उसका premium का ऐसे दे सकते हैं from profit और securities premium account securities premium account के गिंती के use है ये use आपको accounts के paper में पूछे जाते हैं आपको याद रखना है accounts के लिए ठीक हैं यहां भी आ सकते हैं but accounts में पूछने के जाधा chance होते हैं फिर अगर after this act है तो prescribed company और other company prescribed company सिरफ profit यूज़ कर सकती it cannot use securities premium account और बाकी की सब companies securities premium account और profit दोनों यूज़ कर सकती हैं in simple terms अगर मैं एक शब्द में बताऊ तो सिरफ prescribed companies जो है वो profit यूज़ करेगी बाकी सब companies जो है वो profit और securities premium account सब यूज़ कर सकती prescribed यहने new act में जो prescribed किये पुरानी वाली सब companies दोनों यूज़ कर सकती नई वाली other companies दोनों यूज़ कर सकती पर अगर prescribed companies है after the commencement of this act तो it will use only profits for the redemption of premium on the redemption of preference shares अगर redeem नहीं कर पारे तो जैसा कि हो सकता है कि आपके पास profit नहीं है यह profit तो है लेकिन cash नहीं है जरूरी थोड़ी है कि profit है तो cash रहे आपके पास redeem करने के लिए और इसलिए अगर नहीं कर पारे आपके पास पैसा नहीं है तो आप क्या करोगे then आप बुलाते हैं meeting of the preference shareholder preference shareholders को बुलाते हैं और उनको बोलते हैं कि देखो भई हम पैसा नहीं दे पा रहे हैं एक काम करो आप हमको पैसा मांगो मत आप हमको दूसरे हम आपसे वो वाले shares ले लेते हैं preference share पूराने वाले और उसके बदले नए shares issue कर देता है तो आप अगर तयार हो तो consent दो अगर 75% लोग तयार हैं इस चीज़ के लिए तो आप पूराने shares लेके नए shares दे सकते पैसे कहीं आए नहीं गए नहीं आपने सिर्फ पूराने shares ले लिया और उसके बदले नए shares issue कर दिया preference shares मान लिया जाएगा जो पूराने shares थे वो खतम हो गया वो redeem हो गया और new shares चालू हो गया actually it is only a book entry ना पैसा आरा ना कुछ सिर्फ बुक में आपने कहा किया पूराने shares को redeem करके नए shares को issue कर दिया यह तब ही किया जा सकता है जब 75% of the members consent करते है members means preference shareholders यहाँ पे फिर अगर कोई consent नहीं कर रहा तो तो उसको उसका पैसा देना पड़ेगा फिर वो अगर वो बोल रहा नहीं ने मेर को मेरा पैसा चाहिए तो उसको पैसा देना पड़ेगा कि एक company है वो preference share redeem नहीं कर पा रही है उसको पैसा चाहिए था preference share redeem करने को बट वो नहीं कर पा रही क्योंकि वो loss में है तो वो bank के पास जाती है और bank को बोलती है हमें loan दे दो हम loan लेके यह preference shares को redeem कर देंगे तो क्या यह किया जा सकता है तो answer is no यह नहीं किया जा सकता यह mode तो बताया ही नहीं है क्या करना पड़ेगा company को आपका advice करना पड़ेगा कि company ऐसा नहीं कर सकती कि loan ले लिया और preference share redeem किया company अगर नहीं कर पा रही है preference share redeem तो preference share holders को बुलाओ उनकी meeting करो उनको समझाओ कि हम आपसे पुराने shares लेंगे और नए shares देंगे 75% लोग अगर हाँ बोलते हैं तो आप यह कर सकते हैं और जैसे ही आपने यह transaction किया मान लिया जाएगा पुराने preference shares खतम हो गया और उसके बदे नए shares issue कर दिये गया इसके अलाबा जो वेक्ति नहीं बोल रहा था नहीं मुझे पैसा चाहिए उसको उसका पैसा पहले चुपताना पड़ेगा उसके बाद ही आप यह कर सकते हैं तो यहाँ पर ट्रिबिनल को पावर है यह ट्रिबिनल करेगा यह with the approval of ट्रिबिनल है ट्रिबिनल अप्रूबल देगा तब ही आप यह कर सकते हैं फिर आगे बढ़ते हैं काइंस अप्राइवेट कंपनी प्राइवेट कंपनी को सेक्शन 43 बिल्कुल अपलाए नहीं होता और इसलिए प्राइवेट कंपनी जैसे चाहे वैसे शेयर्स इशू कर सकते हैं without following any of the above set provisions सब जैसा चाहे वैसे शेयर्स इशू कर सकते हैं founder shares, deferred shares ऐसे अलग अलग प्रकार के shares होते हैं deferred shares या founder shares ऐसे क्यों कहलाते हैं deferred क्यों बोलते हैं हम उसको founder क्यों बोलते हैं क्योंकि वो control बनाने के लिए रखे गए दे दूँगा, एक share पे एक लाख वोट लेकिन क्योंकि मैंने voting जाधा रखा हूँ बाकी लोग को एक share पे एक वोट है पर मेरे पास एक share पे एक लाख वोट दिया मैंने so ऐसे case में it is called as a deferred share deferred share क्यों बोला है क्योंकि इसमें फिर मैंने क्योंकि voting right जाधा रखा हूँ तो मैं dividend right को defer करता हूँ यहने पहले बाकी लोगों को dividend दूँगा बाद में मैं लूँगा this is called as deferred deferred यहने बाद में लेना so deferred shares भी issue किये जा सकते है एक काद बार कभी question आ सकता है deferred shares क्या होते है founder shares क्या हो सकते है यह आपको कहीं नहीं दिया है सिर्फ अपने book में मिलेगा और इस पे लेकिन एक बार question आ चुका है ठीक है और आ सकता है फिर से यह कहीं भी नहीं है आपको module वगरे में भी deferred shares का संसेप नहीं मिलेगा so ऐसा है further issue of capital another important section section number 62 एक बहत ही important section है further issue of share capital further issue कैसे हो सकता है further issue shall be always in proportion जैसे hold कर रहे थे हम shares उस proportion में होना चेश should be in the form of right shares further issue of share capital should be in the form of right shares अगर board of directors करना चाहते हैं तो कैसे कैसे हो सकता है देखते हैं के करके तो issue अगर equity share को कर रहे हो आप तो it should be in the form of right issue without following any special resolution अगर आप करना चाहते हो board resolution से करना चाहते हो it will always be in the form of right issue फिर कैसे होते right issue right issue में भेजा जाता है letter offer letter जिसमें बोला जाता है तीन दिन का notice के पहले जिसमें बोला जाता है कि ये तारीक से ये तारीक तक समझो 15 दिन आप bid कर सकते है minimum 15 दिन देना पड़ता है और maximum 30 दिन देना पड़ता है इतना time होता है हमारे पास कि हम इसमें decide करें कि क्या हमको right share subscribe करना या नहीं करना और ये जब open हो रहा है इसके at least 3 days before हमको notice आ जाना चाहिए notice इने offer आ जाना चाहिए कि शर्मा जी आपको हम offer दे रहे है आप ये तारीक से यहां तक या यहां तक कहीं तक भी maximum यहां तक आप shares खरीद सकते हैं in the form of right ये क्यों किया गया ये इसलिए है ये rule इसलिए है section number 62 इसलिए बनाया गया है क्योंकि जब further issue of share capital होता है तो share holding dilute हो जाती है मैं पहले समझो 100 shares hold कर रहा था और company ने और shares issue कर लिए तो मेरे पास तो 100 ही share है तो मेरी share holding dilute हो गई क्योंकि company का total share बढ़ गया और मेरा share तो कम हो गया तो मेरा हिस्सा कम हो गया और इसलिए मेरे को अधिकार है कि मैं बोलू कि नहीं नहीं पहले मुझे पूछो this is called as the right of preemption, preemption बोलते हैं पहले मुझे पूछो हाँ मैं नहीं खरीदूंगा तो तुम बाहर बेचो नहीं तो पहला अधिकार है मेरा जो existing shareholder है I have a right that you should ask me और इसलिए हम इसको right shares बोलते है तो rights खरीदे जाते हैं कि नहीं यह मेरा right है मैं खरीदना चाता हूँ तो मुझे पहले पूछो अगर मैं मना करूँगा तो तुम बाहर बेच सकते हो therefore it is called as a right share क्योंकि right है मेरा अगर company का कोई resolution नहीं पास कराया directors direct issue करना चाह रहे है तो it should always be in the form of right नहीं तो दूसरी चीज़ ऐसा करो हम लोग को बुलाओ हम लोग को बोल दो कि शर्मा जी हम shares बाहर वालों को issue करना चाहते हैं आप लोग तहीं आ रहे हैं क्या अगर हम लोग हाँ बोल देते हैं तो फिर आप कर सकते हैं तो basically directors अगर खुद issue करते हैं तो it should always be in the form of rights पहली चीज़ दूसरी चीज़ वो rights issue नहीं करना चाहते हैं special resolution पास करो हमको बुलाओ हम बोलेंगे ठीक है right shares नहीं किये तो चलेगा तो फिर वहाँ पे वो normal दूसरे लोगों को भी shares दे सकते हैं तीसरी चीज़ आप employees को shares दे सकते हैं यहाँ पे SOPS अगर देना चाहते हैं तो ordinary resolution से काम हो जाता है फिर further issue convertible debentures का है अगर debentures आपने issue कर दिये थे और वो convert हो रहे हैं अभी shares में समझो आपने debentures issue किये थे कब समझो 2006 में यहाँ debentures issue किये थे और अब वो debentures convert हो रहे हैं into shares SO यहाँ पे भी क्या हमको special resolution लगेगा क्योंकि shares दे रहे हैं shares देंगे इनको debentures लेके SO नहीं यहाँ नहीं लगेगा subject to आपने यहाँ पे जब यह issue किया था यहाँ पे 2006 में आपने अगर special resolution pass कर लिया था at the time of issue of debentures तो फिर आपको यहाँ पे फिर से special resolution pass करने की कोई आवशिप्ता नहीं है तो यह भी इसमें बताया गया है फिर अब वो private company को एक exemption दिया गया है कि उसमें अगर 90% लोग हाँ बोलते है तो उसमें यह जो time limit है इसको कम किया जा सकता है राइट issue का तो वो कोई खास काम का नहीं है और employee stock option क्या होता है वो आपको समझाया है फिर section 62 आगे और भी बात करता है कभी कभी क्या होता है गॉधाया है loan लिया है loan debentures या loan ऐसा पैसा हमने लिया है अब हम वो पैसा नहीं चुका पारै deal government को so ऐसे cases में अगर हम पैसा नहीं चुकाएंगे तो government का तो nुकसान होगा government नुकसान नहीं होने देती government बोलेगी company को देखो जी आप हमें पैसा नहीं दे पा रहे न, कोई बात नहीं, आप डिवेंचर्स या लोन को खत्सम करो, हमको शेर्स दे दो आपके, तो शेर्स मांग लेगी वो, अब यहाँ पे कंपल सरी रहेगा, कंपनी के उपर, यहाँ पे गौर्रमेंट ओर्डर पास करेगी सिधे, कि आप हमा लोन नहीं चुका रही है न, हमने मान लिया लोन नहीं है, शेर्स से, ओनर है हम, शीधा ओनर्शिप मांग ली हुझा, तो इन लोग डिरेक्ली ऑॉर्डर पास करते है, गौवर्मेंट सीधा-सीधा ओरडर पास करेगी और बोलेगी कि हम इस पूरे के पूरे जो लोन है, ड venture को हम directly मान ले रहा है share अब यहाँ पे जैसे उसको share मान लिया share capital company का बढ़ गया और loan खतम हो गया तो government के पास यह अधिकार है government consider कर सकती है बोल सकती है कि हम यह पूरे loan को shares मान रहे है company यहाँ पे कुछ नहीं करेगी और यहाँ मज़े की बात यह है कि यह जो conversion के rules है कितने convert होंगे, कितना shares होगा कितने interest रहेगा, interest का कैसे क्या conversion होगा, यह पूरा government खुद ही decide करेगी एक तरफा, तो यह पूरा एक तरफा rule है और इसलिए यहाँ सिर्फ एक ही अधिकार मिलता है company को, वो सिर्फ ट्रिबिनल जा सकती है इसके अलाबा और कोई अधिकार नहीं प्राप्त होते है so it is also section number 62 section 62 में पहली चीज़ बोलते है, right issue होना चीज़ अगर directors issue कर रहे है, without passing any resolution of the general meeting, resolution in the general meeting दूसरी चीज, SOPS दे सकते हो by passing ordinary resolution तीसरी चीज, आप special resolution pass करो, फिर किसी को भी shares दो, फिर कोई दिक्कत नहीं है चौती चीज, government के conversion, government ने जो loan दिया था company को, अगर company वापस नहीं कर पा रही है, तो government can compel the company to treat it as a share अब यहाँ पे लेकिन एक दिक्कत आईगी है समझो, company का उतना authorized share capital ही नहीं था अब authorized capital नहीं था तो कैसे क्या issue कर सकती है company share, नहीं कर सकती तो rule में यह भी लिख दिया section 62 में यह भी लिख दिया मान लिया जाएगा जितने से share बढ़ा है government का उतने से अपने आप authorized share capital भी बढ़ गया यानि it will be deemed to have an increase तो यह भी rule में बताया क्या है पूरे terms भी यहाँ पर government decide करेगे सिर्फ एक चीज है कि government जब भी terms decide करे, so government will take into the consideration the financial position of the company, issue of the shares debentures or loan, rate of interest in the loan and other such matters, और फिर वो decide करेगी, अगर फिर भी अगर company नहीं मानती है, company को लगता है यह बहुत गलत कर रही है government सरकार हमारे साथ बहुत जाती कर रही है तो इसको ट्रिबिनल जाने का अधिकार है within 60 days, 60 दिन के अंदर वो ट्रिबिनल जा सकती है ठीक है, this is again further issue of share capital bonus share, section number 63 section 63 deal करता है bonus shares है, bonus shares is nothing but the capitalization of reserves or profits, so जो profit or reserves से उसको आप capitalize कर रहे है it is nothing but a book entry, आप सीधा सीधा एक book entry मार रहे है जो आपके, समझो, reserves है reserves को debit कर दिया और share capital को credit कर दिया, ultimately कोई पैसा नहीं आता है bonus share इस issue करने में सिर्फ जो dividend वगरे था dividend नहीं बाटा हमने उसके बदले bonus दे दिया, ultimately कोई फरक नहीं पड़ता है, पर फिर भी psychological फरक पड़ता है market में, market में लोगों को लगता है, अरे ये company bonus दे रही है means बहुत अच्छा profit कमा रही है company, ultimately कोई profit से इसका लेना देना नहीं, profit जमा है, मैं ये नहीं बुल रहा profit नहीं है profit जमा है, तभी तो bonus issue कर रहे है bonus काई से issue कर सकते है, सिर्फ ERR का एक ही use है, सिर्फ bonus shares issue करना, तो bonus issue करने से कोई फरक नहीं पड़ता है ultimately, समझो मेरे पास एक share था, 1000 रुपे का अब company ने bonus shares issue कर दिये, तो मेरे पास अब 2 share हो गए, लेकिन 2 share की value तो 1000 रुपे ही है यहने price हो गया 5500 रुपे ultimately फरक नहीं पड़ा 1000 रुपे का एक share था अब 500 के 2 हो गए, और कुछ नहीं हुआ so this is bonus ठीक है, so bonus shares simple है free reserves से आप issue कर सकते है securities premium account और capital redemption reserves से, फिर conditions दी गई है, authorized by articles होना चाहिए, ordinary resolution, ordinary resolution, ordinary resolution कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ordinary resolution से हो जाता है recommended by board of directors यह एक important point, कोई default नहीं होना चाहिए of principal और interest on deposits or debt no default of statutory dues of employees and fully paid up shares ही आप issue कर सकते है, issue होने वाले भी fully paid up होना चाहिए, और जिसके against bonus देर है, वो भी fully paid up होना चाहिए, ठीक है तैसा है एक और important section prohibition on issue of shares at discount अब discount में issue नहीं कर सकते है, prohibited है ठीक है, कर ही नहीं सकते है so accept as provided in section 54 section 54 deals with the sweat equity shares यह हमेशा ही discount पे issue होते है so 54 के अलावा a company shall not issue shares at discount और अगर ऐसा कुछ किया है तो it will be void फिर a company may issue shares at discount to its creditors when its debt is converted into shares with regulation of Reserve Bank of India अगर Reserve Bank of India ने बुला है कि creditors है उनको तुम पैसा नहीं दे पा रहे है तो तुम उनको shares discount पे दो discount पे so यहाँ पे फिर करना पड़ेगा order है Supreme Court का फिर करना पड़ेगा फिर issue किया जा सकते है इसके अलावा अगर contravention होता है तो एक लाग से पांच लाग की सजा बताए गई यह fine बताए गई है on the company और छे मैने की सजा एक लाग से पांच लाग की fine on the person जो point है contravention वाला यह कोई काम का नहीं बाकि यह जो है यह काम के बाकि bonus share वगरे भी काम का नहीं है पढ़ लिया आपन sweat equity भी कोई खास काम का नहीं है sweat equity shares जो है वो employees को दिये जाते हैं जो की बहुत जादा कुछ मेहनत करके हमारे लिए कुछ benefits करके create करके दिये हैं कोई assets create करके दिये हैं intellectual property create की हैं उन लोगों को हम as a gesture हम लोग sweat equity shares देते हैं जो के generally discount पे होते हैं या even free of cost होते हैं ठीक है sweat equity shares कैसे issue होंगे वो पूरा process आपको बताया है एक बार आप read कर लेंगे simple सा point है हाँ यह एक point जिसमें amendment था amendment मुझे अच्छे से पहले समझा दो तो मैंने बुला था अपन बाद में देखेंगे अब वक्त आ गया है बाद का वक्त आ चुका है कि अब हम देखें amendment क्या था 26% of the post issue shares so यहाँ पे अब इसमें 74% बोल दिया यह क्या है यह मैं बताता हूं तो यह क्या amendment है यहाँ एक छोटा सा amendment है बहुत जादा relevant नहीं है बट फिर भी मैं आपको बताता हूं जहां से सुनो तो shares with differential rights discriminating rights या तो DVR shares या non voting shares आप issue करना चाहते हैं तो आप issue कैसे कर सकते हैं so section 43 के इसाप से you can issue shares with differential rights equity shares with differential rights related to dividend voting और otherwise यह दो प्रकार के हो सकते हैं या तो non voting shares जिसमें voting ही नहीं है या फिर disproportionate voting right जिसमें voting तो है बट इसमें फरक दिया गया है conditions है पहली condition simple है authorized by AO ordinary resolution at general meeting ordinary resolution listed है तो special ballot से जाएगा postal ballot वागा फिर shall not exceed 74% of the total voting power including voting power in respect of equity shares with differential rights issued at any point of time इसको इन्होंने simple कर दिया पहले अलग चीज़ लिखी थी उसमें लिखा था post issue का 26% से जादा नहीं होना चीए वगरे वगरे ऐसा लिखा था अभी इन्होंने simple कर दिया लेकिन यह जो simple किया है यह क्या बुला है तो देखो क्या बुला है shall not exceed 74% of the total voting power total share नहीं बुला है total voting power तो देखो ध्यान से सुनो क्या बुला है so मैं इतना deep में जाना नहीं चाहता था but question आया था पिछले lecture में जो मेरा institute में हुआ था lecture उसमें question आया था उसके लिए मैं यह deep में थोड़ा जा रहो ठीक है वैसे ज़रुरत नहीं थी but सुन लो so क्या बुला है shall not exceeds 74% 74 क्यों क्योंकि यह नहीं चाहते कि DVR shares वाले differential voting right वाले लोग special resolution pass कर पाए इसलिए ordinary pass कर पाए वो चाहते हैं वो लेकिन special resolution नहीं पास कर पाएं और इसलिए क्या बोलती है अगर आपका at any point of time 100 रुपे का अगर share है total voting power आपके total 100 है आपके maximum DVR 74 हो सकते है at any point of time अगर आपने कल चलके इसको और बढ़ाया तो फिर आप यह बढ़ा सकते है आपने इसको 200 कर दिया तो फिर यह भी 144 हो जाएगा 144 तो आप उसको बढ़ा सकते है लेकिन it will never exceed the 74% यह simple language में अगर मैं आपको बताओ तो सरकार नहीं चाहती कि DVR वाले लोग special resolution पास कर ले क्योंकि special resolution को क्या लगता है special resolution को लगता है 75% voting equal to 75 more than नहीं लगती है equal to और more than और इसी लिए इन्होंने 74% यहाँ पर बताया पहले थोड़ा tricky था post issue के 26% तक के ऐसा सब बोला गया था अभी एकदम simple कर दिया सिधा सिधा बोल दिया DVR shares या non voting shares या shares with discriminating rights shall not exceed 74% 74 maximum हो गया of the total voting power voting power बोला है including the voting power in respect of equal to shares with differential rights including दोनों मिला के देखेंगे 100 उसमें से 74 तो दोनों मिला के 100 है 74 maximum हो सकते हैं आपके differential rights हो ले at any point of time ठीक है तो simple कर दिया है पहले जो tricky था ultra calculate करके निकालो total देखो उसका post issue का 26% maximum होना चाहिए यह बोला गया था तो post issue देखते थे अपन issue करने के बाद क्या आएगा जैसे अगर एक लाग है आपका normal shares पहले है एक लाग तो एक लाग का आप एक लाग को मान लेते थे 74 और फिर इसको multiply करते थे 26 से फिर निकल के आता था आपका DVR shares आप कितना issue कर सकते हैं तो ये पूरा जो process था ये process को हटा दिया कोई मतलब नहीं इसका सिधा सिधा बोल दिया आपके 100 के shares है ना 100 के voting है ना 74 तक क्या आप DVR issue करो हम ये नहीं चाते कि आप DVR के थूँ voting पूरा का पूरा special resolution पास करा पाओ तो उन्होंने सिर्फ इतना सा कर लिया कि special resolution पास ना कर सके बस DVR shares आप issue इतना करो कि special resolution तक नहीं जा सके that is sufficient तो simple सा point है तो बहुत आसान कर लिया है तो ये पिछले class में पूछा था किसी ने hope so doubt clear हो गया होगा तो मैंने इसलिए आपको clear करा है कि जो words है words बड़े simple कर दिये हैं भी पहले जो बुला गया था tricky था अभी simple कर दिया पर ध्यान रखो यह voting power word यूज किया equity share नहीं बुला है यहने total equity नहीं बुला है total voting power including voting in respect of equity with differential right यह voting power का आपको देखना है ठीक है so quantity से नहीं बुला है मैं quantity से नहीं बात कर रहा मैं voting power से बात कर रहा ठीक है हो सकता है कि आपके एक लाग के समझो normal shares है एक लाग रुपे के लेकिन DVR shares हो सकता है आपके 3 लाग के है क्योंकि यहाँ पे मैंने आपको बताया कि यहाँ पे आपको सिर्फ voting देखना है voting so DVR पे voting कितने मिल रही वो calculate करना पड़ेगा अगर 50% voting है तो वहाँ पे 2 share पे 1 vote माना जाएगा ठीक है so simple है बट फिर भी पहले से आसान कर दिया है voting देखना है आपको number of shares नहीं देखना है 100 shares से नहीं देखेंगे 100 voting से देखेंगे अपन ठीक है तो ऐसा है total voting समझ गया बार के simple से points है for the last three years कोई default नहीं होना चाहिए filing the financial statements or annual returns और finalize नहीं किया होना चाहिए through the court और tribunal for only four सिर्फ 4 चीज़ बुला है RBI, SEBI, FEMA और SCRA Companies Act नहीं बुला है Companies Act में penalize किया भी है तो भी आप ही issue कर सकते है but आपको RBI, SEBI, FEMA या SCRA Securities Contract Regulation Act के दौरा penalize नहीं किया गया होना चाहिए no subsistence default in payment of declared dividend और match out deposits वो भी पता है आपको simple है and no default in payment of dividend to preference shareholders or redemption share certificate simple सा topic है जादा deep में नहीं जाऊंगा मैं पहली चीस सिर्फ यह बुला है duplicate share certificate आप मांग सकते है अगर आपका certificate गुम गया है या destroy हो गया है तो अगर गुम गया है और destroy हो गया है तो आपको कुछ नहीं करना है सीधा certificate मांगना है या फिर कई बार ऐसा होता है कि उसका रंग खराब हो गया रखे रखे उसका रंग उड़ गया क्या लिखाता दिखी नहीं रहा ऐसे case में भी आप duplicate मांग सकते हो बट आपको यहाँ पर original submit करना पड़ेगा पिर company की जिम्मेदारी है company को duplicate certificate देना ही पड़ता है अगर जूटा certificate दिया है false certificate तो सीधा सीधा पेनल्टी है यहाँ पे 10 times of the amount हाँ company पे 5 times और person पे है एक सिधिन यहाँ पे है हाँ minimum है 5 times और maximum है 10 times और 10 crores whichever is higher and officer पे है 447 ऐसा है यह तो simple है कोई काम का नहीं है अब ही पढ़ने की ज़र्वत नहीं सिर्फ एक दो पेनल्टी मैंने आपको पूरी क्लास में याद रखने बोला था वो पेनल्टी अपने को याद रखना पड़ेगा जैसे 127 वगरे मैंने आपको बताया था 127 वगरे की penalty आपको ध्यान रखना है 127 डिविडेंट वाला तो वो वाला आपको ध्यान रखना है कि डिविडेंट अगर टाइम पे नहीं पे कर रही है कंपनी तो कंपनी पे क्या action होगा और वैसे अभी जैसे मैंने section 33 बताया वो याद रखना है आपको average prospectors का साथ में नहीं लगाया अगर आपने तो 50,000 रुपे की penalty तो ऐसी कुछ चीज़ें ही याद रखना है अपने को effect of share certificate अगर share certificate है मेरे पास तो क्या effect होगा उसका सिधा सिधा है मेरे पास अगर share certificate है तो company cannot deny my title company will be stopped from denying my title जैसे मेरे पास certificate है उसमें लिखा है कि मैं owner हूँ 5,000,000 shares के 5,000,000 shares of reliance मैं owner हूँ और यह real certificate है फेक नहीं है तो यहाँ पे company यह नहीं बोल सकती नहीं शर्मा जी owner नहीं है वली company ने गलती से दे दिया होगा बट फिर भी वो नहीं बोल सकती तो title का पहला stopल लगता है company के उपर दूसरा लगता है payment का समझो मैंने company को pay किया था पांच हजार रुपए as part payment 50% दस हजार के share है मैंने पांच हजार pay किया था company ने मेरे को जब certificate issue करी है उसमें लिख दी उसने fully paid है उसने गलती से लिख दी fully paid है पूरे दस हजार रुपए इसमें pay कर दी है अब it will be deemed कि यह fully paid है तो यह दो stopper लगते stopper as to title stopper as to payment तो यह लगता है खास तोर पे वो वेक्तियों के उपर जो वेक्ति को जानकारी नहीं थी good faith good faith लगता है यहां पर reduction of share capital important section section number 66 section 61 से मैं इसको compare करूंगा section 61 मैंने जान बुचकी नहीं पढ़ा है section 61 हमारा memorandum association में जो आखरी capital clause alteration का था वहां मैंने आपको यह जरूर बुला कि यह section 61 में होता है बट मैंने यह नहीं बुला वहां हो क्या रहा है capital change हो रहा है capital change कर सकते बट 61 के हिसाब से but ordinary resolution लगता है इतना बुला बस बाकी नहीं बुला क्योंकि मैं यहां पर आपको बताने वाला हूँ section 61 और 66 में क्या फ़रखै बिस्टी के लिए 61 क्या बात करता है 61 बात करता है आपको अगर shares बढ़ाना है बढ़ा सकते हो आपको कम करना है कम कर सकते हो आपको जोड़ना है जोड़ सकते हो consolidate करना है split करना है यह सब कर सकते हो कम करना है जो बोलता है वो उसको हम बोलते cancellation या dimination of share capital यह कैसे किया जा सकता है अगर share capital कम करना है तो कैसे कर सकते हैं तो जो section 61 में था मैं वो पहले आपको बताता हूँ section 61 क्या बोलता है आप share capital को कम कर सकते है कौन से वाले अब शेर्स खरीदने वाले लोग थे हैं कुश्चन वैब होका सर अगर शेर्स फुल्ली पेड है और पार्टली पेड है सर्टिफिकेट पे लिखा है तो कंपनी को डिफॉल्ट में नहीं कंपनी नहीं मांग सकती वहां पैसे मांग नहीं सकती अपने अप्लिकेशन करेंगे हमाई पास प्रूफ है देखो हमने पेमिट किया है तो कंपनी पैसा और नहीं मांग सकती है चलो तो आगे बढ़ते हैं हाँ मैं बता रहा था आपको सेक्शन सिक्स्टिवन सो यहाँ पर बहुत सारे पब्लिक थे पब्लिक के सामने कंपनी आती है अपने पूरा बाजार ल खरीद लो लोगों ने लिए सिर्फ 95 करोर के यहने 5 करोड के जो है यह क्या हो गया यह अनसब्सक्राइब हो गया अनसब्सक्राइब शेयर से सो कंपनी 100 करोड लेना चाहती थी 100 करोड के शेयर बेचना जाती थी लोगों ने खरीद ही नहीं 5 करोड 5 करोड हो गया अनसब्स अब company क्या करती, company चाहती है कि मैं यह unsubscribed share को cancel कर दू, this is called as cancellation of capital, क्या इस से पैसे में कोई फरक पड़ रहा है, नहीं, company को 95,000, 95 crore रुपिज आ गए, यह 5 करोड तो ना आये थे, ना आने वाले हैं, सो पैसे में कोई फरक नहीं पड़ रहा, 100 करोड के लेके निकलेते लोगों ने नहीं लिया, तो ना उसका पैसा आया ना आने वाला है, और company ने वो अगर cancel किया, तो कोई बड़ी बात थोड़ी है, सो company ने वो 5 करोड cancel किया, इसको हम बोलते हैं, section 61 के हिसाब से cancellation या diminution हो गया फिर reduction क्या है, reduction यहने यह वाले जब आप कम करोगे, यह 95 करोड जो subscribe कर लिये थे, इससे फरक नहीं पड़ता, वो paid up थे या नहीं थे, बट यह subscribe वाले जो 95 करोड थे, अगर आप इनको कम कर रहे हो, company बोल रही है कि यह 95 करोड को हम कम कर रहे हैं, समझो 95 करोड जो थे वो partly paid है, उसमें सब में थोड़ा पैसा बचा हुआ था लेने का, अब company ने बुला चलो 5 करोड हम छोड़ रहे है, so this is reduction of share capital, यहने जो लेने का अधिकार था company के पास वो छोड़ रही है, this is reduction of capital, ठीक है, यह जो already ले चुकी थी, समझो 95 पूरा fully paid था, अब company वापस कर रहे है 5 करो this is called as reduction of capital, यहने ध्यान से अगर आप देखो तो जब unsubscribed को cancel करते हैं, तो यह reduction नहीं कहलाता है, यह section 61 में जाता है, यह diminution या cancellation कहलाता है, लेकिन जब आप subscribed को cancel करते हो, paid up हो या नहीं हो, इससे परक नहीं पड़ता, बट आप subscribed को अगर cancel करते हो, then it is called as the reduction of share capital and it is covered under section 66, यहाँ पे आपको permission लेनी पड़ती है from the tribunal, यह NCLT से permission लेनी पड़ती है, section 61 में ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है, simple, so यहाँ पे issued capital को आप cancel कर रहे हैं, which has been subscribed, यहाँ भी issued capital which has been subscribed, called up and paid up, but not called up, ठीक है, हाँ, गुंजन का यह question है, sir, cancellation में issued कम होता है, but unsubscribed, and reduction में subscribed, yes, सही है, cancellation में issued कम होता है, जो unsubscribed था, subscribe भी नहीं किया था, issued बट unsubscribed, और reduction में subscribed cancel होता है, भले paid हो या unpaid हो, उससे परक नहीं पड़ रहा, but subscribed था, ठीक है, so simple, इतना घुमाने के भी ज़रुरत नहीं, issued, issued तो दोनों है, सिधा-सिधा, एक जगे subscribed कम हो रहा है, एक जगे unsubscribed कम हो रहा है, simple, ठीक है, mechanism simple है, कैसे कैसे करते हैं, या तो जो पैसा unpaid था, वो मना कर दिया, हम नहीं लेंगे, समझो, 5 रुपे नहीं लिया, सब से छोड़ दिया, this is reduction, कुछ पैसा आ चुका था, वो पे ओफ कर दिया, वापस कर दिया, this is reduction, या फिर कुछ अपने कैंसल कर दिया, थुरूदी बैलेंशेट, बैलेंशेट में लॉस हो गया था, और आपने उसको कैंसल कर दिया, आपने internal reconstruction अप पढ़ लिया होगा, internal reconstruction is nothing but the reduction of share capital, तो internal reconstruction का आपने topic पढ़ा होगा, इन accounts, जहां तक मुझे याद है, आपको होना चाहिए, intermediate level पे, accounts 2 में, तो आपने ये पढ़ा होगा, तो internal reconstruction is nothing but the reduction of share capital, वहां पे and reduce लिखते थे balance sheet के पास, अब नहीं लिखना पढ़ता है, क्योंकि अब section 66 अप्लाई हो चुका है, पहले पुराने section लगता था section 100, so, पुराने section में लिखा था, अब नहीं लिखा है, तो अब आपको ये सब नहीं लिखना पढ़ता है, देखेंगे, but basically, जब loss में होते हैं, तो window dressing की जाती है, तो वो सब यह है, reduction of share capital, procedure simple सी है, AOA में बताया होना चाहिए, SR लगेगा, SR, SR, 61 में OR लग रहा था, 66 में SR लगेगा, no reduction if deposit or interest is unpaid, petition to NCLT, court जाना पढ़ता है, court नहीं बोलेंगे, NCLT बोलेंगे, court गया, खतम हो गया court, अब सिर्फ NCLT, tribunal, notice to central government, ROC, SEBI, creditors, जैसे ही NCLT गये, NCLT will send the notice, सबको notice भेजएगी, और पूछेगी, कि तुमको कोई तकलीफ है क्या, 3 मेने के अंदर बताओ, यह company reduce करना चारी capital, क्यों notice भेज रहे हैं, देखो यहाँ भी गडबढ हो सकती है, यहाँ पर क्या गडबढ हो सकती है, यहाँ पर ऐसा हो सकता है कि company ने पहले अपने लोगों को पैसा वापस कर दिया, इन लोगों ने subscribe किये थे, company को लग रहा है हम तो डूब रहे हैं, तो 5 करोड रुपए इनको वापस कर रहे हैं, तो यहाँ तो गडबढ कर सकती है company, पहले share holders को पैसा दे रहे हैं, बाद में creditor के लिए नहीं बचा तो, इसलिए इनसे permission लेना पड़ता है, तो इनसे permission लेने के लिए, जब हम NCLT गए तो ट्रिबिनल permission लेगा, ट्रिबिनल notice भिजेगा, Central Government को, ROC को, SEBI को और Creditors को कि भई तुमको कोई आपस्ती तो नहीं है, अगर कुछ गडबढ लग रही है तो तुम हमें बताओ, तीन मेने के अंदर, लंबा प्रोसेस है, Reduction, Section 61 आसान है, कुछ नहीं करना है, यहाँ पर थोड़ा लंबा प्रोसेस है, तीन मेना तो permission में जा रहा है, पिर, Reduction बाइबैक नहीं है, बाइबैक अलग चीज़ है, वो हम पढ़ेंगे, और Cancellation या Dimination भी नहीं है, वो भी अल लगें, पर document आफ फाइल कर दोगे, ROC के पास, Special Resolution, Order के Copy और Minute Book, ROC will issue a Certificate of Reduction, that will be the Conclusive Evidence, simple है, क्या क्या Reduction नहीं कहलाता, Preference Shares को Redeem करना, as per Section 55, क्यों Reduction नहीं कहला रहा है, अब देखो, Section 55 में हमने क्या पड़े, अगर आपने Profit से Redeem किया है, तो आपको क्या करना है, आपका Preference Share यहां खतम हो गया था, तो Preference Share के बदले, आप यहां CRR बनाते हैं, और इसी लिए यह Reduction नहीं कहलाता, क्योंकि Reduction में Capital कम हो रहा है, Capital Base कम होना चाहिए, यहां नहीं हुआ, Section 55 के हिसाफ से, अगर आप Redemption करते हैं, तो Capital Reduction नहीं होता है, क् आपने Equal Amount का CRR बना लिया, Capital Redemption Reserve, या तो CRR बनेगा, या तो Fresh Issue हो जाएगा, और इसी लिए, यहां पे Reduction नहीं कहलाता है, क्योंकि Section 55 बोलता है, आप या तो CRR बनाओ, CRR बनाओ, मिन्स फिर से Capital बढ़ गया, या फिर आप Further Issue करो, तो फिर से Capital बढ़ गया, दोनों में से एक चीज़ करो, अगर Further Issue कर रहे हैं, तो CRR नहीं लगता, Further Issue of Capital नहीं कर रहे है वाप, तो आपको Profit में से CRR बनाना पड़ेगा, Simple, ठीक है, तो ऐसा है, So, Preference Shares को Redeem करना is not Reduction, Forfeiture of Shares, या Surrender of Shares is not Reduction, because they are Reissued, अगर Reissue नहीं करेंगे, तो इन तो रहे हैं, तो रहे हैं, तो पिर Diminution of Capital does not amount to Reduction, जो Section 61 मैंने अभी जा इस पताया, जिसमें आप Unsubscribed portion को Cancel कर रहे, that is not a Reduction of Share Capital, Then, Buyback of Shares does not amount to Reduction of Share Capital, उसके अलग Section से Section No. 67, 68, 69, 70, 71, तो 71 नहीं, 70, तो अपन वो देखने वाले हैं, ठीक हैं, Difference between 66 and 61, 1E, तो Reduction में Extinguish हो जाती है, Shares की Liability खतम हो जाती है, Diminution में कोई Liability फ़रक नहीं पड़ता, क्योंकि वो किसी ने खरीदा ही नहीं था, Reduction में आपका जो Capital है वो Decrease हो जाएगा, Paid Up Capital या फिर Subscribe Capital विच इस Not Yet Paid Up, Diminution में कोई फ़रक नहीं पड़ेगा, इटे Only Inverse the Cancellation of the Unsubscribed Portion, Resolution, Special लगेगा, इधर Ordinary लगेगा, एक जगे 66 में आपको NCLT से Permission लेना है, 61 में NCLT की Permission नहीं लगती है, Return to be Filed with Registrar for Alteration of the Share Capital, किसी भी प्रकार का अगर Share Capital आपका कम होता है, जादा होता है, चेंज होता है, तो Section 64 बोलता है, You Will Have to File a Notice with the Registrar, बस Notice file करो within 30 days, बस इतना बोलता है, और कुछ नहीं बलाए, ठीक है, इसमें भी Penalty में Change हुआ है, बट यह Change आपको याद रखने की ज़रुरत नहीं है, ठीक है, यह Section भी कोई काम का नहीं है, अब हम आएंगे Section 39 के उबर, Section 39 बात करता है, Allotment of Securities की, हाँ, यहाँ तक के कोई doubt है, अगर आपके तो पूछ सकते हैं, होपसो सब समझ रहा है, मैं आपको पूरा 100% ही करा रहा हूँ, ऐसा भी नहीं कि कुछ, अपन स्किप कर रहे हैं, पूरा क्लियर हो रहा है, आपको फिर से जब ब्रेक लगेगा, तो आप एक बार मेरे को बता देंगे, तो मैं आपको ब्रेक देंगा, एक छोटा सा, बट अभी थोड़ा रुख जाते हैं, अभी ब्रेक नहीं लेते हैं, क्योंकि अपन थोड़ा स्लो चल रहे हैं, अभी अलाट्मेंट ही चाल हुए, बड़े-बड़े चैप्टर्स बच्चे हुए हैं, तो देखते हैं, चलो, तो यह एक चैप्टर कर लेते हैं, फिर लगे तो एक ब्रेक ले लेंगे अपन, आपको टी ब्रेक लगेगा, हाई टी लगेगा, तो ले लेंगे, अच्छा company deposits नहीं है कि इसमें है deposits है आगे कहीं आएगा फिर deposits का है topic अच्छा यह यह short notes में नहीं है बरोबर एक company deposit भी जूटा है मैंने आपको बताया था ना दो तीन चीज़ें इसमें नहीं है इसमें company deposit का topic भी इसमें skip किया हुआ है यह वाले short notes में company deposit नहीं है दूसरा मैंने जैसा बताया है CRR CRR नहीं अपना CSR CSR नहीं है और तीसरा है क्या गुंजन का बुलना है है मेरे को ध्यान नहीं company deposit मैंने डाला था पहले पुराने notes होंगे तो उनके पास नहीं होगा बट नए वाले में है शायद देखो हरशिद भी बोल रहे है है yes है है company deposit है unit 9 ठीक है है यह भी बनाया है सिर्फ वो दो topic चुटे हैं basically वो दो topic आप फूरी book से करेंगे ठीक है तो चलो अभी तो आगे बढ़ते हैं यह वाला chapter थोड़ा बड़ा है हां तो ब्रेक की जरुरत नहीं है फिलाल पक्का अगर किसी को लग रहा होगा तो खेर आप तो कभी भी ब्रेक ले सकते हैं घर पे या आप चायवाई पीते हुए भी ब्रेक ले लिया तो आपको तो जरुरत नहीं रहेगी बट मुझे ही रह सकती है तो मुझे रही तो मैं ले लूँगा ब्रेक्पित हाँ हिमान्शु का बोलना है पुराने वाले नोट्स में फिफ चैप्टर में है कंपनी डिपॉसिट्स तो वो स्किप हो गया होगा पुराने नोट्स है शायद हिमान्शु के पास तो वो आगे आ जाएगा फिर वो मैंने थोड़ा चैप्टर चेंज किया हूं तो वो आगे मिलेगा आपको तो नाइन चैप्टर जब पढ़ेंगे तब डिपॉसिट्स पर कवर हो जाएगा हाँ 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 चलो पढ़ते हैं आगे शायरी और बाद में करेंगा अभी कहा शायरी का भी समाना गया अभी पढ़ाई का समना है मैनत करो मैनत चलो अलाट मेंट simple allotment allotment means acceptance of offer तो जब prospectus आया that was an invitation to offer आपने application की that was offer company ने payment किया sorry allotment किया that is acceptance ठीक है तो होता है ऐसा कि अलॉट्मेंट वैलिड होने के लिए क्या के चीज़े होनी चीए सिंपल से पॉइंटे में पढ़के नहीं बता रहा हर वो चीज होनी चीए जो एक एक सेप्टेंस में होती है हाँ चलो ऐसे बुरा मत मान जाये को बुरा मान जाते है आप शायरी और हटा देते हैं ठीक है चलता है समझ में आ रहा है ना सब कोई दिक्कत तो नहीं जा रहे हैं कुछ भी प्रॉब्लम रहा तो आप पूछ सकते हैं क्या मैं वैसे भी छोटे भाही जाता हूं आपको हाँ चलो आगे बढ़ते हैं आगे आगे डिरेक्टली मैं आता हूं कंडिशन्स फॉर अलॉट्मेंट कंडिशन्स तु बी कंप्राइड विद बिफॉर अलॉट्मेंट सेक्शन नमबर 39 सेक्शन 39 बिसीकली बताता है आप शेर्स कैसे अलॉट कर सकते हैं पबलिक इशू में प्राइवेट प्लेस्मेंट में नहीं प्राइवेट प्लेस्मेंट का सेक्शन 42 है अल्रेडी हो चुका है 42 प्राइवेट प्लेस्मेंट वहाँ पे अमने देख लिए 39 बताता है पबलि किशु का allotment करने के लिए compulsory है पहले चीज पहली चीज prospectus issue होगा so prospectus issue होने के बाद subscription आना चाहिए कितना minimum subscription minimum कितना होता है जितना या तो prospectus में लिखा है या फिर 90% as specified by SEBI so minimum 90% subscription आना चाहिए दो चीज़े है application money आना चाहिए और subscription के लिए लोग तयार होना चाहिए तो आपकी company है company ने issue करना चाहा आप समझो 100 issue करना चाह रहे हैं तो कम से कम 90% लोगों ने subscribe करना चाहिए 90% subscription plus साथ में आपको आना चाहिए पैसा, application money application money of the 5% 5% as per this act इस act के इस आप से 5% 5% आना चाहिए और as per SEBI मेरे कहाल से 25% बताता है बट ये SEBI का मुझे exact idea नहीं बट application money मेरे कहाल से SEBI जो है, ये 25% जहां तक के बताता है तो ऐसा है so prohibition on allotment minimum अगर subscription नहीं आया तो आप allot नहीं कर सकते 100 shares लेके निकले थे खरीदने वाले सिर्फ 90 खरीदने को तयार हुए so आप वहाँ पे allotment नहीं कर सकते पहली चीज़ दूसरी चीज़ आपको application money नहीं आई हर किसी से आपने बुला था 5-5 रुपया हम मंगाएंगे 100 रुपय के share थे 5-5 रुपया मंगाएंगे सब ने 5 रुपया नहीं दिया आप allotment नहीं कर सकते हैं ठीक है application amount on every security every security फिर अगर आप नहीं कर पाए allotment दोनों में से एक भी condition पूरी नहीं हुई अगर कर दिया तो irregular कहलाएगा लेकिन नहीं कर पाए तो आपको क्या करना पड़ेगा आपको refund कर देना है refund the money refund कब तक करना है देखो 30 दिन तक के या तो allotment हो जाए पैसा आ जाए allotment हो जाए नहीं तो 15 दिन के अंदर refund करो यही चीज जब आप पढ़ रहते section number 42 private placement audit में भी है आपको यह audit में आप पढ़ते हैं section number 42 audit में भी है यहाँ पे भी है आपको confusion होता है सर वहाँ तो लिखा है 60 दिन में पैसा वापस करो audit में यहाँ लिखा है 30 दिन में भई दोनों अलग चीज है वो क्या है वो private placement है यह public issue है दोनों जागे हो रहा है allotment या refund बट दोनों अलग चीज है public issue में 30 दिन का टाइम है नहीं तो 15 दिन में पैसा वापस करो public का पैसा involved है ज़्यादा टाइम नहीं देंगे ठीक है public का पैसे को आपने अगर गलत इस्तेमाल किया तो करते हैं लोग पहले बहुत किया आपने देखा होगा हर्षद महता की सिरीज सो हर्षद महता की सिरीज में आपने देखा public का पैसा यूज करके उसने छाप लिया पैसे तो देखा होगा आपने सो इसलिए ये rules बाद में आये हैं ये पूरे कि आपको separate bank account में रखना है you cannot use the money ये सब rules बाद में आये हैं पहले fraud करते थे लोग और fraud नहीं कहलाता है क्योंकि fraud कब कहलाएगा जब उसके खिलाफ कानून है यहां तो कोई कानून ही नहीं था कि आपको separate bank account में रखना है अब लेकिन कानून है ठेक हैं आप 30 दिन के अंदर अगर पैसा नहीं आता है तो 15 दिन के अंदर वापस कर दो अगर नहीं करोगे तो सब लोग जिम्मेदार हो जाएंगे 15% के इंटरस्ट के साथ section 42 में private placement में 12% का इंटरस्ट है या 15% का इंटरस्ट है ठीक है और वहाँ सिर्फ company जिम्मेदार होती है यहां पर सब लोग जिम्मेदार हो जाते है फिर return of allotment फाइल कर दो फिर अगर default होता है तो 1000 रुपे की penalty और 1 लाख whichever is lower for each day यह कोई काम कर नहीं registration of prospectus अल्रेड़ी पढ़ चुके prospectus वाले chapter में आपको registration करना है उसके बाद ही आप file करने के बाद ही आप issue कर सकते हो minimum subscription जो है 90% है as per sebi guidelines और underwriting commission भी आपको disclose करना पड़ता है in the prospectus section 40 कोई काम का नहीं सिर्फ बोलता है कि आपके जो भी securities है आप अगर public issue कर रहे हैं तो आपको prior approval लेना है from stock exchanges और stock exchange जो है stock exchange से permission लेने के बाद ही आप issue कर सकते हैं तो section 40 यह extra चीज़ एक बताता है underwriting underwriting compulsory नहीं है आपको लगता है करना है तो करो नहीं लगता है मत करो it is just like an insurance आपको अगर लगता है कि नहीं हमारा subscription नहीं हुआ तो हमारा तो नुकसान हो जाएगा issue तो fail हो जाएगा पैसा तो वापस करना पड़ेगा तो आप underwriting करा के रख सकते जिसमें एक underwriter होता है वो बुलता है कि साब अगर आपके shares नहीं खरीदाना किसी ने तो मैं विका के दे दूँगा या तो मैं खरीद लूँगा और इसके बदले वो commission charge करता है this is called as underwriting commission important point है ये वाले इसके उपर question आएगे आपको underwriting commission maximum हो सकता है अगर shares की बात हो रही है तो 5% और prescribed by AOA whichever is less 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 अगर AOA समझो 10% prescribed करता है तो 5% ही दे सकोगे क्योंकि कानून 5% बुलता है अगर AOA 4% prescribed करता है तो आप 4% दे सकोगे 5 भी नहीं lower of lower lower ठीक है और debem debentures debentures है debentures M नहीं है N है होता है कभी-कभी debentures में lower of 2.5% और the AOA ध्यान रखो issue price issue price किसका issue price का तो issue price का देखा जाता है हाँ फिर underwriting commission profit से दे सकते हो आप या proceeds of the issue से भी दे सकते हो issue की भी spelling गलत है ये भी एक issue है rate should be disclosed in the prospectors rate disclose करना है register के पास फाइल होगा number of shares और debentures जो agree किये है by the underwriters वो बताना पड़ेगा और commission सिरफ उन shares पे दिया जाएगा जो की public को issue होने वाले थे या होने वाले हैं जो नहीं हुए issue private placement private placement में underwriting commission की बात नहीं आती section 52 an important section for your accounts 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 में important section आता है section number 52 सुर हमने तो नहीं पढ़ा आपने पढ़ा है section भले नहीं पढ़ा आपने पढ़ा है यह premium जब हम लेते हैं तो वो कहां-कहां use होता है कहां-कहां use होता है दो प्रकार की company prescribed और not prescribed prescribed company तीन जगे यूज़ कर सकती है not prescribed पाँ जगे यूज़ कर सकती है याद आ रहा है कुछ कि भुला-भुला लग रहा है सुना-सुना लगना चाहिए सुना-सुना नहीं सुना-सुना हाँ सुना-सुना तो लगना चाहिए तो यह कहीं याद आ रहा होगा आपको याद आ रहा है Prescribed के अलावा आप Securities Premium कहां-कहां यूज़ कर सकते हैं तो Towards Fully Paid Bonus Shares Bonus Shares इस्यू कर दो Securities Premium के आगे या जा सकता है Writing of the Preliminary Expenses ये भी कर सकते हो Writing of the Expenses of Commission Paid or Discount Allowed on the Issue of Shares or Deventures premium payable on the Redemption of Preference Shares or Deventures and for the Purchase of its Own Shares under Section 68 ये Section 68 येने क्या Buyback Buyback का शच्चन है Buyback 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 यासा है और Prescribed Company में फरक क्या है ये तो है सेम Fully Paid Up Bonus Shares तूसरी चीज़ Preliminary Expenses गायव हो गया यहाँ पे Equity Shares यहाँ Shares और Deventures है यहाँ Equity Shares तीसरी चीज़ Buyback याने यह भी गया यह अपने अगर आप याद करो तो Section 55 से यह मैच होता है Redemption of Preferences वहाँ भी यही दिया है Prescribed Company सिर्फ Profit यूज़ कर सकती है Securities Premium नहीं पर Prescribed नहीं है तो दोनों यूज़ कर सकती है तो Prescribed Company यूज़ नहीं कर सकती क्या तो Securities Premium अकाउंट यहाँ अगला Section Important Section बहुत Important अथी Important खूब Important बहुत Important हाँ Prescribed Company means Indies वाली Yes Section No. 132 वाली ठीक है 132, 133 In fact, 133 वाली 132 तो NFRA के बारे में बताता है 133 वाली ठीक है तो वही Prescribed Company is 133 वाली Indies वाली ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा Restrictions on Purchase by a Company or Giving Loan by it for the Purchase of a Shares Shares तो देखो आपन अच्छी स्पीड में चल रहे है मेरे खाल से क्या चल रहा है अभी अपना 22 नंबर page नंबर 22 so अपन कर लेंगे अभी साड़े चार हुए है try करते हैं अपन जैसे टाइम था उस टाइम में ले ले हैं अपन खतम कर लें ऐसे मैंने थोड़ा speed up किया हूँ but time तो लग रहा है ठीक है but फाइदा होना इंपोर्टेंट है चलो section 67 section 67 बोलता है कोई भी company कोई भी company खुद के शेर्स नहीं खरीच सकती no company can purchase its own shares कौन खरीच सकता है no company खुद के शेर्स खरीच सकती है no company can purchase its own shares याने कोई भी company अपनी शेर्स नहीं खरीच सकती है खुद के शेर्स नहीं खरीच सकती है तो पहले बोला है no company फिर बोला है कोई भी public company तो public company या private company which is a subsidiary of public company याने deemed public company shall not give any loan or provide any financial assistance to any person to buy shares in its company, खुद की company या फिर in its holding company, subsidiary company, related company, simple simple holding की वर्ड यूस किया है बट related company so कोई भी public company या private subsidiary or public company cannot give loan or provide any financial assistance to any person to purchase or subscribe to company's own shares or the shares of the holding company the public company अपने shares खरीदने को लोन भी नहीं दे सकती private company दे सकती है, public company नहीं दे सकती है फिर public company लेकिन दे सकती है financial assistance तीन केस में important तीन केस में पहला केस पहला केस है lending of money by banking company bank है bank ने loan दिया मैंने loan ले लिया और मैंने जाके bank के share खरीज लिया तो यहाँ तो bank ने normal loan दिया था जैसे SBI है SBI से मैंने loan लिया personal loan एक कडोड रुपे का मैंने एक कडोड रुपे लिया और जाके मैंने खरीद लिया shares of SBI only SBI की खरीदा, एक कडोड के shares अब यहाँ पे वहीं से पैसा लिया और मैंने वहीं पे shares खरीद लिया उसी company में, तो यह चलेगा क्योंकि यह तो normal business किया ना उसने मेरे साथ SBI ने, कोई दिक्कत नहीं है दूसरी चीज़ जब employees के benefit के लिए एक scheme निकाले हमने क्योंकि विचारे employee हमारे गरीब है, वो लोग shares नहीं खरीद पाते हैं हम चाहते हमारे employee को भी shares से फाइदा हो, हम क्या करते हैं, हम एक scheme बनाते हैं, और वो scheme में बोल देते हैं, कि यह scheme में यह trusty रहेगा, यह shares रहेंगे, हम पैसा देंगे trusty को, देखो scheme में क्या हो रहा है हम है, हम यहने company, तो company बोल रही है, हम पैसा देंगे इस वेक्ति को, for the benefit of employees, यह वेक्ति इस पैसे से shares खरीद लेगा हमारे, हमको पैसा देगा और shares खरीद लेगा, so ultimately company ने पैसा दिया और उसी पैसे से shares खरीद लिएगा तो यह चलेगा अगर यह for the benefit of employee है, तो और important चीज़ है, fully paid up shares है, तो और special resolution pass हुआ था, तो दूसरी चीज़ जब चलेगा तीसरी चीज़ जब employee को loan दे रहे हो, अब directly यहाँ पे employee को directly नहीं दे रहे थे, आपने scheme बनाया है, और उसमें आप दे रहे थे बट यहाँ directly आप दे रहे, but he should not be a key manageral person, बहुत important अथी important, ध्यान रखो key manageral person नहीं होना चाहिए, डिरेक्टर नहीं होना चाहिए और fully paid up shares होना चाहिए, fully paid up, और उसकी salary के 6 मेहने की salary, तनखा से ज़ादा का loan नहीं होना चाहिए, तो आप shares पे loan दे सकते हैं shares खरीदने के लिए loan दे सकते है to the employee directly but fully paid up question आता है, आपको वहाँ word लिखा होता है partly paid up, पर आपको लिखना पूरा है, आपको लिखना पड़ेगा कि ये void है, इसी लिए दो चीज़ों के कारण, एक तो maximum 6 मेहने की salary के हिसाब से loan दे सकते हैं, दूसरी चीज़ फुली paid up के लिए दे सकते हैं, आपको दोनों पार्ट पूरे लिखना पड़ता है, ठीक है ऐसा है, सिंपल, और अगर contravention हुआ तो एक लाग पच्चिस लाग, एक लाग पच्चिस लाग, तीन साल, सिंपल जतिन का बोलना है, सबसिडरी company के share purchase करने के लिए certifications है, जिसमें बुला है, सबसिडरी के लिए भी नहीं दे सकते हैं, ठीक हैं? चलो, आगे बढ़ते हैं, इसके पीछे का reason भी है, मैं आपको बतात देता हूँ, चलो सुन लो, क्या होता है न, सबसिडरी के लिए actual में आप देखो तो company खुद ही loan देती है, जैसे समझोगे, एक company है, ये company एक सबसिडरी बनाना चाहती है, तो ये company एक दूसरी company फॉर्म करेगी, लेकिन ये दूसरी company में पूरा का पूरा पैसा जो है, ये खुद लगाना चाहती है, holy owned company बनाना चाहती है, बट इसको बनाना है public company अब public company बनाना है तो इसको कम से कम साथ लोग तो चाहिए साथ subscribers क्योंकि public company है पर यह holy one बनाना चाहती है तो कैसे बनाएगी तो यह क्या करती है कुछ shares तो directly लेती है और कुछ share के लिए पैसा देती है तूर डायरेक्टर और वो director फिर यह shares खरीद लेता है तो इसलिए यहां पर यह word नहीं दिखता आपको subsidiary क्योंकि subsidiary के लिए तो वो shares खरीदने को पैसा दे रही है अगर यहां लिख देता subsidiary तो यह भी नहीं किया जा सकता था तो यह reason होते हैं कुछ ना कुछ कानूम के पीछे मैं कुछ चीज़ें आपको नहीं बताता हूँ क्योंकि आपके level पे वो जरूरत नहीं है तो बट यह rule यह actual होता है holy on subsidy अपने नाम तो सुना है बट ultimately वहाँ दो जन तो चाहिए अगर private भी company है तो so दूसरा विक्ति जो रहता है वो बोलेगा मैं क्यों पैसा लगाओ तुम बना रहे ना company तुम मुझे पैसा दो मैं shares खरीद लेता तो इस प्रकार से खरीदा जाता है ठीक है तैसा है चलो हाँ तो section 67 बोलता है कि आप खुद के shares खरीदने को financial assistance नहीं दे सकते अगर आप एक public company है या अगर आप एक subsidiary है of a public company बट आगे बुला है buyback कर सकते हैं buyback कर सकते हैं so buyback of securities कर सकते हैं आप अगर आप ये पूरी condition पूरी rules follow करते हैं तो आप buyback कर सकते हैं and buyback is not reduction क्यों same चीज है buyback भी जब आप करते हो capital reduce नहीं होता है क्योंकि आप जब buyback करते हो तो या तो further issue of securities हो जाएगा या अगर profits में से किया है so you will create the capital redemption reserve और दोनों use किया है तो जितने का आपने नया issue किया उतने का issue कर दो उतने का securities create हो जाएगी बाकी के लिए आपको CRR बनाना पड़ते हैं buyback of securities section number 68 section number 68 बताता है कैसे क्या खरीदा जा सकता है खुद के securities को so कोई भी company अपने खुद के securities को खरीद सकती है या specified securities को buyback कर सकती है from the free reserves महाँ पे CRR बनाना पड़ेगा SPA वहाँ पे CRR बनाना पड़ेगा process of new issue कोई CRR की ज़रुरत नहीं but it should not be of the same kind जो आप buyback कर रहे है वोई issue कर रहे है ऐसा नहीं होगा कैसे कर सकते हैं पहली चीज़ है authorized by articles होना चीए simple है authorized by resolution होना चीए दो प्रकार के resolution अगर आप 25% तक के buyback करना चाते हैं 10% से ज़ादा maximum up to 25% 25 के उपर buyback नहीं किया जा सकता आपको account में ये question आता है ध्यान रखना 25 के उपर तो आप buyback करी नहीं सकते 25 के अंदर कर सकते हैं तो 10 से 25 तक है तो आपको special resolution लगता है और ध्यान से देखो अगर 10 तक है तो आपको सिर्फ board resolution लगता है ordinary resolution भी नहीं लगता है सिर्फ board resolution से काम हो जाता है फिर maximum amount वह ही है 25% of equity in the financial year and 25% of paid up capital plus free reserves including securities premium account फिर debt equity ratio post buyback post buyback, buyback के बाद 2 is to 1 का होना चाहिए उससे ये नहीं होना चाहिए उससे जादा नहीं होना चाहिए तो debt equity ये नहीं किया debt जादा नहीं होना चाहिए debt equity means debt upon equity अगर आपने 200 रुपे बाहर का लगा है तो खुद का 100 रुपया तो लगा होना चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने 200 रुपे बाहर का लगा है और खुद का सिर्फ आपका 50 रुपया लगा है ये नहीं हो सकता पूस्ट बाइबेक बाइबेक के बाद जैने ऐसा नहीं होना चाहिए आप बाहर वालों के पैसे पर पूरी company चला रहे हो फिर buyback of only fully paid up securities हो सकता है अगर listed होगी तो SEBI के rules follow करना है और अगर listed नहीं होगी तो company rules company rules means central government के rules अगर आपका buyback चालू है तो वो एक साल के अंदर complete होना चाहिए ये भी complete होने के बाद आप एक साल के अंदर तक दूसरा buyback नहीं कर सकते है ये दोनों भी है फ्रेश बाइबेक नहीं कर सकते है जब तक एक साल नहीं होता पुराने buyback से दूसरी चीज टाइम लिम बेचना है बेचे जिसको नहीं बेचना है मत बेचे या तो employees से वापस ले लो शेयर फाइल विद्धी रजिस्टारें से भी अगर लिस्टेड होंगा तो सेभी के पास दो चीज होती है देखो यहां पर क्यूंकि हम buyback कर रहे है बाइबेक कर रहे मिन्स क्या हो रहा है आप पहले शेयर होल्डर को पैसा दे दे रहे है कल चलके बाहर वालों को नहीं दिया तो और इसी लिए आपको एक declaration देना पड़ता है हम solvent है और आने वाले एक साल तक हमारे डूबने के आसार नहीं है यह एक चीज बताना पड़ता है जो कि signed by two directors रहेगा एक MD रहना चीए उसमें से and verified by an affidavit कि हम एक साल तक पूरे liabilities जैसे जैसे डिव होगी वैसे वैसे पे करने में हम सक्षम है ठीक है जैसे बाइबक complete होगे आपको साथ दिन के अंदर physically destroy कर देना है पूरे के पूरे securities को same kind of securities आप 6 मैने के अंदर नहीं issue कर सकते बढ़ हाँ अगर pre existing obligation होगा पह फिर company shall maintain register कितना पैसा लगा है बाइबक में कब तक के complete हो गया extinguisement कब हुआ यह सब चीज लिखी रहेगे और 30 दिन के अंदर आपको यह return file करना है with the register as well as sebi if listed अगर कोई contravention होता है तो same penalty एक लाग तीन लाग एक लाग तीन लाग और तीन साल ठीक है बाकी यह अलग section है वैसे section 70 है दोनो buyback नहीं कर सकते आप if default within 3 years from the default repayment of deposit, interest, redemption of debenture, preference shares या dividend और repayment of term loan और interest तो यह आपको याद रखना पड़ेगा section number 70 ठीक है और अगर fail हुए है to file annual returns, declaration of dividend, punishment to distribute dividend यह financial statement filing तो ऐसे case में आप buyback नहीं कर सकते हैं हाँ एक question है कि demet form में रहेंगे तो कैसे destroy करेंगे तो देखो physically destroy नहीं होंगे वहाँ तो physically high नहीं बट उतने demet में से खतम हो जाएंगे उतने account में से खतम हो जाएंगे जैसे हम बोलते हैं वैसे ही demet में shares है समझो पैसे हैं account में अगर मैं बोलूगा पैसे को physically destroy करना है तो अपन पैसे लाएंगे और जला डालेंगे this is physical destruction बट अगर हम बोलते हैं कि वह physical form में है यह नहीं वह bank में है तो bank में से उतने पैसे गायब कर देंगे अपने this is destruction तो destroy कर देना बाकि calls के उपर है calls के उपर ज्यादा कोई detail में पढ़ने की जरुरत नहीं है उपर उपर देख लेते हैं आपको पता है already पूरी चीज़ से आपने foundation level से पढ़ा है call as per AOA होना चाहिए board meeting में होगा general meeting में नहीं board meeting में board meeting uniform basis एक जन से 10 रुपे मंगा रहे हैं दूसरे से 15 ऐसा नहीं चलेगा जिस से 10 तो दूसरे से भी 10 ही मंगाया जाएगा 14 दिन का notice दिया जाता है दो call के बीच में 30 दिन का interval होना compulsory होता है minimum आपको 25% of the face value बाय करना पड़ता है यह सब simple से points है अगर advance में किसी ने payment करके र table F articles के format में ऐसा लिखा होता है इस पर voting right नहीं मिलती क्योंकि यह call ही नहीं किया गया था जब call किया जाएगा तब इसको माना जाएगा कि हाँ यह capital का हिस्सा है तब तक it is only deemed as a creditor और creditor मानते हुए इसको winding up में भी जगे दी जाती है इसको creditor माना जाता है और exercise in general interest of the company and for the benefit of the company, simple से points है, एकदम ही बकवास वाबस forfeiture surrender के बारे में accounts में, तो वैसे यहाँ पर forfeiture और surrender, forfeiture और surrender दोनों में क्या होता है, जो पैसा नहीं दे पा रहा, उससे हम जब्त कर लेते है shares को, या फिर वो खुद ही वापस कर देता है, खुद वापस किया तो surrender, हमने जब्त किया तो forfeiture, दोनों ही as per the articles होना च अगर यह तारीक तक नहीं दोगे तो हम इसको cancel कर देंगे और वापस ले रेंगे, resolution for forfeiture होना चाहिए, और bona fide in good paid होना चाहिए, जैसे ही forfeiture हो जाएगा, तो वो membership से बाहर हो जाएगा, और लेकिन वो past member करके liable होता है, for one year, इसको हम बोलते हैं, list be contributory, और liability for unpaid call remain करती है even after the forfeiture of the shares, reissue करना जरूरी है, अगर reissue नहीं करोगे तो reduction कहलाता है, ठीक है, हाँ, GDR, GDR का topic जो है, यह मैं आपको एक बर जल्दी जल्दी बता देता हूँ, किसी का question था, बीच में आया था मिरको कि sir, यह GDR अगर के topic जो आपने बताये थे कि यह नहीं रहेगा, वो न exam के लिए नहीं है, तो उसमें मैंने बोला था, उस exam के लिए नहीं है, बट फिर भी मैंने आपको 100% सब चीज़े पढ़ा दिया था, तो पिछली exam में नहीं था, बट अभी के लिए तो कुछ नहीं बोला, और अभी तो आपको time भी जादा मिल रहा है, तो अभी वो हटाए हैंगे, ऐसे chance नहीं है, और इसलिए जो GDR है, यह question आपके course में है, और यह आभी सकता है, एक बहुत ही, जल्दी जल्दी में आपको यह समझा देता हूँ, GDR कैसे issue होते हैं, बता देता हूँ, GDR issue करने में, जैसे हम हैं भारत में, हम चाहते हैं कि हमको भारत के बाहर, हमको US में securities issue करना है, तो US के laws के हिसाब से करना पड़ेगा, लेकिन हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं कि हम यहीं पे कम्तनी हैं, हमारी कम्तनी यहाँ पे हैं, GDR Global Deposit Reset तो हम क्या करेंगे है हम यहाँ पे जो NSDL या CDSL है जो Custodian है इसके पास Shares रखते है और यहाँ पे एक और Custodian हम Appoint करते है इसको बोलते है कि तुम यहाँ पे लोगों को GDR इसू करो यह कौन है Foreigners है Foreigners को GDR इसू करो और इन से पैसा लेगा Dollars में और जब यह पैसा आएगा यह Shares यहाँ से इधर भीजी जाएगे पैसा जो आएगा पैसा आएगा एक Separate Bank Account में यह Bank ऐसा होना चीए जिसकी एक Brunch भारत में मौझूद है या तो भारतिये Bank जिसकी एक Brunch बाहर है या तो बाहर का Bank जिसकी एक Brunch भारत में है फिर पैसा यहाँ पर आ जाएगा दो प्रकार के इशू हो सकते हैं एक इशू ऐसा जिसमें Company डिरेक्टली इशू कर रही है नए Shares to the Depository और Depository उसको आगे ट्रांस्फर कर रही दूसरे Sponsored इशू यहाँ पर जो व्यक्ति है इस से Company ने खरीद लिया Shares और फिर इसको इशू कर दिया to the other country तो ऐसे केसे में दो प्रकार के इशू होते हैं एक Sponsored इशू कहलाता है Sponsored यहने जब दूसरे व्यक्ति के Shares आपने ले लिए और वो इशू कर रहे है through GDR तो ऐसे केसे में आप उसको Sponsored इशू बोलते हैं और डिरेक्टली नया इशू कर रहे हैं तो Fresh इशू कहलाता है तो पैसा आता है में नेम होता है आपको पैसा रेस करना है in foreign country foreign currency और यहां पर आपकी पहचान बनती है दूसरे शहर में दूसरे देश में जैसे कि Tata Motors ने किया था GDR इशू जब उसने acquire किया था Land Rovers तो Jaguar Land Rover या acquire किया था उसने GDR भी इशू किया था DVR Shares भी इशू किया था ऐसे बहुत सारी चीज़े की थी और भी Infosys वगरे ऐसे शेर से हैं ऐसे कंपनी हैं जिनके GDR इशू है और वो बाहर पर काम करते हैं बाहर पर वो ट्रेड होते हैं तो GDR में आपको डॉलर्स में पैसा मिल जाता है यहां पर क्योंकि हम बाहर में US में अगर इशू कर रहे हैं तो इसको हम ADR भी बोलते हैं American Depository Reset अगर आप US में इशू कर रहे हो तो आपको डॉलर्स में मिलेगा दूसरे कंट्री में कर रहे हो तो वो रुपे उस कंट्री के करंसी में मिलेगा यहां पर क्योंकि बाहर इशू हो रहा है अकाउंट में यहां पर Securities जब तक के दो प्रकार के GDR होंगे या तो यह वापस हो जाएंगे यहने वापस करके उसको पैसा बाइबेक हो जाएंगे रिडीम हो जाएंगे तो रिडीम करने वाले भी हो सकते हैं या फिर Convertible भी हो सकते हैं तो रिडीम करने वाले अगर होंगे वो यहां पर Depend करेगा यहां पर क्या चलता है उसके उपर Depend करेगा अगर रिडीम करने वाले होंगे तो यहां पर क्या होगा Company फिर से वो जो Share से वो रिडीम कर लेगी GDRs रिडीम कर लेगी और जो पैसे वो वापस कर देगी, ठीक है, और अगर वो convert करने वाले होंगे, तो convert करने पर ये लोगों को shareholders के right मिल जाएंगे, और जब तक के इनको right नहीं मिलते हैं, तब तक के right रहेगा इस custodian को, तो इस पर अगर कोई भी voting वगरे करना है, तो ये सब voting वगरे का right रहेगा इस custodian को, ठीक है, तो इसा है, तो ये GDR का basically process है, एक बार देख लेते हैं, तो वही दिया है, GDR issue करना है तो foreign country में होता है, कैसे होता है, special resolution, approval of shareholders लगेगा, depository bank, overseas depository, जैसे अपने हाँ depository है, CDSL, NSDL वैसे वहाँ के, underlying shares को रखा जाता है, domestic custodian, अपने हाँ के custodian के पास पूरे compliance करना है, एक important चीज है कि CACS, CWA से एक letter लेना पड़ता है आपको, जिसमें लिखा रहता है, जिसमें हम लिखके देते हैं कि पूरे compliance हो चुके है, पूरे जो भी law थे, वो law का पूरा follow किया हुआ है, ठीक है, फिर manner of issue of GDS, depository receipts, दोनों प्रकार के हो सकते हैं, या त पे bank है और वहाँ brand है, तो foreign country में भी उसका presence होना चाहिए और भारत में भी होना चाहिए, और अगर sponsored issue था, तो sponsored issue का जो पैसा है वो, जो जिस वेक्ति से shares खरी देते हैं, उसको हम दे देते हैं, proceeds of the issue, वही, sponsored issue में, credited to shareholders bank account, right to vote, depository receipts में, depository का होगा, जब तक conversion नहीं होता है, into shares, और भारत के provisions नहीं लगेंगे, related to issue of shares या securities, offer document को prospectus नहीं माना जाएगा, जो वहाँ पी use किया जा रहा है, और notwithstanding anything contained in section 88, register of members, until the redemption of depository receipts, जो current depository है, that will be considered as member, तो ऐसा है, तो simple सा concept है, इसका पूरा वीडियो भी आपके पास available है, अगर आपको देखना होगा, तो आप दे देख सकते हैं, अगर पहले नहीं देखा होगा, तो वैसे मैंने तो आपको बोला था, पहले भी देखते जो, क्योंकि ये भी points आपको आने वाले हैं, हाँ, फिर अगला जो chapter है, ये चालू करने के पहले एक अपन हलका सा break ले ले लेते हैं, so transfer and transmission of securities, अगला chapter, एक break के बाद अपन देखते हैं, ठीक है, so जो break है, ये break अपन लेंगे, अभी 5 बज़े हैं, आदे घंटे का break बहुत हो जाएगा, 15 मिनिट का ले ले लेते हैं, चलो 20 मिनिट ले ले लेते हैं, 15-20 मिनिट, तो अभी 5 बज़े हैं, एक्जेक्ट, तो अपन फिर से मिलने आले हैं, 5, 20 को, ठीक है, तो 5, 20 को फिर से अपन मिलते हैं, चलो, शायरी वगरे बाद में देखेंगे, चलो, थेंक्यू, गूद इनिंग, आज फिर से आगे का जो topic बचा हुआ है, वो complete करते हैं अपन, और जो बचा रहेगा, अगर आज हुआ तो ठीक है, अगर नहीं होता है, आज के दिन का दिन है अपने पास, हाँ, अपने-अपने माइक्स बंद रखें, बाते बंद करो, बातेज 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 बाते, दरते भी नहीं, हाँ, सो, ऐसा है, हम लग देखेंगे, अब Transparent Transmission of Securities, बहुत ही छोटा सा चैप्टर है, ऐसे उठाएंगे, ऐसा करेंगे, खतम हो जाएगा, हाँ, चाय कॉफी बाद में पीना, पहले म्यूट कर लो अपने आपको, हाँ, चलो, तो, Transfer and Transmission of Securities, तो, Transfer, ट्रांसफर का मतलब है, Simple, Change in Ownership, एक सेकंड, हाँ, तो, ट्रांसफर का मतलब है, Change in Ownership, एक वेक्ती अपने शेर्स दूसरे वेक्ती को बेज़ देगा, एक सेकंड, तो, एक सेक्जन फिफटे बताएं, इस शेर्स पहले के बताएं, यह बतादू यह प्रोसिजर पर कुषिएर्स आने के अब चांस लोगे बराबर हो चुके हैं, क्योंकि यह प्रोसिजर अब रिटेंट होते चली गई है, क्योंकि अब physical रूप में transfer होने की जो cases हैं वो बहुत कम होते हैं तो actually जो section 56 में procedure बताएगा है this is the procedure which is applicable in case when the transfer is taking place in physical form इसमें क्या होता है एक वेक्ति दूसरे वेक्ति को बेचता है जब securities दो चीज़ देता है एक तो share certificate देदेगा वो प्लस एक transfer deed बनाएगा हो ये deed में sign करते हैं दोने जन और फिर ये जो deed है ये दोनों में से कोई भी वेक्ति company के पास भेज देता है company देखती है transfer deed अगर proper है certificates proper है तो ये फिर transfer register कर देती है और shares दूसरे के नाम से transfer के नाम से transfer कर दिये जाते हैं this is the normal process simple सी process है वही process यहाँ पर बताई गई है कि आप एक form बनाओगे share transfer form deed वो deed को sign करोगे attach करोगे इस पर share certificate साथ में जो भी इस पर stamp duty अगरे भरना है उतना pay करोगे और deliver कर दोगे to the transfer और वो फिर जाएगा to the company company इसको transfer कर देगी अगर partly paid share से तो company पूछती है आगे वाली वेक्ति को कि यह partly paid share से क्या तुम खरीदना चाहते हो वो बोलता है जी हाँ तो फिर वो transfer कर दिया जाता है अगर कुछ नहीं बुला तो भी transfer कर दिया जाता है अगर नहीं खरीदना चाहता है तो he should inform फिर से बता दूँ यह process तब लगती है जब shares are in not in dimet form, they are in physical form तो यह process लगती है simple जी process है फिर section 58, section 58 बोलता है अगर refusal हो गया company ने मना कर दिया कि नहीं नहीं हम transfer नहीं करते जी है share so क्या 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 अधिकार है आपके पास तो सबसे पहले तो ध्यान रखो अधिकार होता है transferree के पास transferree के पास transferree के पास अधिकार है कि वो जा सकता है court में, court means tribunal यहाँ पे अब हम court जब भी बोलेंगे तो tribunal, so वो जा सकता है tribunal में और tribunal को बोलेगा कि भई यह देखो company हमको transfer नहीं करके देरी चलो तुरन transfer करा के दो दो case हो सकते हैं अगर private company का case है तो वहाँ पे time अलग मिलता है और public company का case है तो time अलग मिलता है दोनों में process बिल्कुल same है सिर्फ time का ही फरक पड़ता है so होता क्या है जब समझो company ने transfer करने से मना कर दिया यहाँ पे हमने document जमा किये थे और company ने transfer करने से मना किया तो company हमको या तो letter लिखके भेज़ेगी कि हम transfer नहीं करते या तो कोई action नहीं लेगी अगर कोई letter लिखके भेजा है तो वहाँ से आपको मिलते हैं total 30 days जैसे समझो company ने यहाँ पे letter लिखके भेजा बोला शर्मा जी हम transfer नहीं करते हैं तो यहाँ से मुझे time मिलेगा 30 days का 30 days के अंदर मैं appeal कर सकता हूँ to the criminal और अगर company ने कुछ नहीं किया company को मैंने यहाँ पे deposit कर दिया था documents 30 दिन यहाँ पे समाप्त हो गया और company ने कुछ भी नहीं किया तो यहाँ से फिर मुझे मिलेंगे 30 days in fact कानून में यह लिखा है कि यहाँ से मुझे मिलेंगे 60 days यह बात हो गई private company के case में बिल्कुल सेम चीज होगी public company में सिर्फ फरक इतना है कि यहाँ पे जहाँ 30 days है अगर public company है तो यहाँ 60 days का time मिलता है यहाँ 60 days का time मिलता है और जहाँ पे हमने लिखा था 60 days यहाँ पे उसको मिलता है 90 days का time यहने ultimately basic चीज यह है कि अगर refusal होता है तो private company में 30 दिन के अंदर आपको tribunal में जाना पड़ता है और अगर public company है तो आपको 60 दिन के अंदर tribunal में जाना पड़ता है बात खतम हो गई tribunal क्या करेगा tribunal इसके बाद फिर order pass करेगा या तो dismiss कर देगा अपील को खारिज कर देगा नहीं नहीं हलतु की बात है सही कर रही है company दूसरी चीज़ company को बोलेगा चलो चलो ट्रांसफर करो दस दिन के अंदर ट्रांसफर हो जाना चाहिए और register of members में बदलाओ कर लिया जाए तो ये भी बोला जा सकता है अगर नहीं करता है कोई भी वेक्ति इसका गडबड करता है company अगर proper काम नहीं करती है तो इसके case में penalty भी है imprisonment होगा एक से तीन साल तक के जो directors या officers in default है उनके उपर और fine लगेगी एक लाग से पांच लाग तक के simple सा point है अगर register में कुछ गडबड है तो गडबड को ठीक करना है तो section number 59 बोलता है ये किया जा सकता है rectification of register of members कौन-कौन rectify करवा सकता है तो और कौन-कौन से गलती हो सकती है पहली गलती होगी कि enter किया गया है नाम जबकि नाम होना नहीं चाहिए था in the register of members दूसरी गलती हो सकती है नाम हटा दिया गया जबकि होना चाहिए था in the register of members तीसरी चीज़ वो default कर रहे है register कर ही नहीं रहे या delay कर रहे हैं, register करने में late कर रहे हैं तो ऐसे चारो cases में जो agreed person है, जो भी दुखी आत्मा है यहां जान बुच के member word यूज नहीं किया दिखेगा आपको क्योंकि हो सकता है कि मेरा नाम नहीं लिखा है members के register में पर मेरे पास shares है, मैंने member होना चाहिए लेकिन मैं member तो हूँ नहीं, और इसलिए यहां पर अगर member word लिख देता तो मैं case नहीं कर सकता था, और इसलिए यहां member word लिखने के बदले उन्होंने पहले agreed person लिखा, फिर बोल दिया member और फिर बोल दिया company यह लोग appeal कर सकते, अब company कैसे appeal करें कि company के तो book में गड़बढ है, तो नहीं, जरूरी नहीं है, अगर depository के through deal कर रहे हैं, तो हो सकता है depository के books में गड़बढ है, और company को यह पता लगा है कि नहीं, यहां पर गडबढ है, तो company के informed depository के यह ठीक कर लो, और अगर नहीं किया जाएगा, तो ट्रिबिनल जाने के अधिकार भी company भी रखती है, तो ट्रिबिनल जाने के बाद, या अगर कोई बाहर की बात है, foreign register का case है, तो foreign का जो competent court होगा, वो दोनों पक्षों को सुनते हुए, या तो dismiss कर देगा appeal को, या फिर order pass करेगा, rectify करो 10 दिन के अंदर, बिल्क बिल्कुल सेम उतनी ही penalty यहाँ पे भी लगती है, एक साल से तीन साल और एक लाग से पाट लाग, बिल्कुल सेम टो सेम एकदम choppy pace, फिर forge transfer होता है, अगर forgery होती है, तो क्या होगा, इसका मैं case आपको अच्छे से समझा के बता देता हूँ, समझो एक वेक्ती है Mr. O, O was the original owner of the shares, अब O के जो shares के वो गुम गए और वो छपड़े Mr. X को, X को छपड़ते हैं, X क्या करते हैं, X करते हैं, X करते हैं forgery, X ने इसके document बनाए और जाली दस्तकत करके यहाँ पे forgery कर ली, forgery करके X ने ये document को जमा कर दिया with the company, company ने देखा, अरे transfer deed तो आ गई है, certificate भी है और company ने transfer कर दिया shares to Mr. X, अब Mr. X ने ये जो forge transfer था, इसके basis पे आगे ये किसी और व्यक्ति को बेज दिया, समझो Mr. B, अब यहाँ पे सवाल ये आता है, क्या B यहाँ पे claim कर सकता है, B यहाँ पे जमा करता है document, विद्धी company, company को ध्यान आता है फिर बाद में, इतने दिनों में O ने यहाँ पे appeal कर चुका है, और O बोलता है कि नहीं जी नहीं, यहाँ पे तुम कैसे क्या shares दे सकते हो, मैंने तो shares बेचा ही नहीं था, यहाँ पे तो गड़बड की गई है, so company को जबरदस्ती shares देना पड़ता है to Mr. O, यहाँ पे shares restore करके देना पड़ता है, वापस करना पड़ता है, पर क्योंकि अब X ने इसको certificate दिया है, और अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था, certificate है अगर B के पास, so company cannot deny B's title, stopless to title लगता है, और इसलिए company B को भी मना नहीं कर सकती, वो को भी मना नहीं कर सकती, क्योंकि वो तो original owner है, उसको तो shares देना ही पड़ तो ownership तो आगे transfer हुई नहीं क्योंकि यहाँ पर forgery थी और consent नहीं बनती, और इसलिए owner तो O है, उसको shares देना पड़ेगा, पर B को भी deny नहीं कर सकती company, पर B को तो वो shares नहीं दे सकती, तो company क्या करेगी, तो B को compensate करेगी, और compensate करने के बाद जो भी उसको नुकसान हुआ है, company will recover the नुकसान loss from Mr. X, loss recover करेगी, compensate करवाएगी, अब यहाँ पे तो ठीक है, X ने forgery किया था, समझो यहाँ पे अगर यह चपडते किसी और व्यक्ति को, समझो यह Mr. Y को चपड़े होते securities, और यह shares इसने X को बोला रहता कि मैं Mr. O हूँ, तो क्या यहाँ पे भी X के उपर penalty लग होता, भले उसने खुद ने अगर forgery नहीं किया होता, गड़बर नहीं किया होता, तो भी, ठीक है, तो वहाँ पे भी वो जिम्मेदार हुआ होता, ठीक है, तो ऐसा है, proper दिख रही है ना वीडियो, एक किसी का message है, सर ब्लर दिख रहा है, एक सिकेंड, हाँ, चलो, तो ऐसा है, तो यहाँ पर rule यह बोलता है कि जस वेक्ति ने company के पास deposit किया था documents, forged documents, forged documents, तो इसने deposit किया, तो company को वो compensate करके देगा, इसने forged नहीं deposit किया, forged तो यहाँ हुए थे, इसके पास तो normal documents है, इसने जो जम्मा किया, तो यह जिम्मेदार नहीं है, बट यह जिम्मेदार है, even if he has not committed any forgery, forgery अगर y ने भी किया था, तो भी x will be liable to compensate the company, ठीक है, this is the basic rule, simple, तो यही point उपर बताया गया है, तो cases भी बताया है, case याद रखना है, आपको important है, बेलकिस consolidated company versus Tampkinson and Sheffield Corporation versus Barth Slay, इसके अलावा blank transfer, blank transfer में without filling the name, आपने transfer कर दिया, इससे फायदा क्या होता है, tax नहीं लगता है, और stamp duty नहीं लगती है, तो यह एक फायदा हो जाता है, फिर difference between transfer and transmission act, transfer voluntary act है, इच्छा से करते हैं, transmission is an involuntary act, जब किसी की मृत्य हो जाती है, तो जब transfer होता है, that is actually called as transmission, transmission has an immediate effect, इसमें करना नहीं पड़ता है, कुछ यह अपने आप transmission हो जाता है, ठीक है, एक Margaret T. Desser का case था, जिसमें बोला था, transmission has an immediate effect, consideration transfer में रहता है, transmission में कोई consideration नहीं होता मृत्य के बाद अपने आप transmission हो जाता है, deed required होती है, transfer में यहाँ पर required नहीं होती है, stamp duty payable होती है, इनके सब transfer, transmission में कोई stamp duty का सवाल नहीं आता, lock-in period में possible होता है, क्या, so lock-in period में क्या transfer करना possible है, नहीं, अगर transmission है, तो क्या possible है, so yes, transmission किया जा सकता है, even during lock-in period, हाँ, अभी मेरे खाल से ठीक चलना चाहिए, चलो, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, membership, अगला point membership, अभी तो blur नहीं होना चाहिए, अगर आपको blur हो रही है screen, तो आप एक बाहर जाके वापस आके देखो, ठीक है, एक बाहर जाओ और वापस आओ, तो पता लगिया, चलो, अगला point membership, membership बहुती सिंपल सा टॉपिक है, member कैसे कैसे बन सकते हैं, या तो आप memorandum को subscribe कर लो, आप member बन जाओगे, या तो आप agreement कर लो in writing, और आपका नाम लिख दिया गया, register of members में तो आप member बन जाओगे, तीसरी चीज़, beneficial ownership में आपका नाम लिखा है अगर, तो आप member बन जाओगे, यह मैं अब फिर से नहीं बताओगा, beneficial owner क्या होता है, कैसे होता है, यह अब मैं फिर से नहीं बताओगा, ठीक है, फिर, modes of acquiring membership, same चीज़ वही बताओगाई है, कौन कोन member हो सकता है, minor हो सकता है, बट fully paid up shares है, और transmission है, तो हो सकता है, company हो सकती है, because company is a separate person, partnership firm, joint members हो सकते हैं, बट partnership firm, अपने नाम से membership नहीं ले सकती, foreigner members हो सकते हैं, अगर वो FEMA के rules follow करते हैं, तो H.E.F. member नहीं हो सकता है, H.E.F. का करता हो सकता है, in the name of H.E.F. pony, pony को member नहीं माना जाता, pony means जिसके पास चीज़े गिर भी रखी है, वो member थोड़ी है, फिर bankrupt वेक्ती, ये भी member है, जब तक कि इसका नाम हटाया नहीं जाता, from the register of members, इसके shares छीन लिए गए, तो वो shareholder नहीं है, but ultimately he is a member, and joint members, joint member का मतलब होता है, है, जब मिल के लोग membership ले रहे हैं, तो, so joint members भी हो सकते हैं, बट 200 लोगों की संख्या count करते time, इसको हम एक member ही मानेगे, हाँ, वैसे अभी तो होना नहीं चाहिए, क्योंकि मुझे ऐसा लिखके नहीं आ रहा है कि कोई, दिक्कत है, वो शायद fonts छोटे हैं, ये वाले chapter में उसके कारण हो सकता है, तो, और एक तो दूसरी चीज़ है कि, time जो है, time ये time पर थोड़ा जादा दिक्कत देता है, मेरी ये time जो भी class होती है, 11-12, तो उसमें थोड़ा problem होता है, अब मैं भी अगर blur दिख रहा हूं, तो ये internet की problem है, ये time internet problem देता है, वो तो मैं agree करता हूं, ठीक है, अभी आवाज ही सुन लो, फिलाल, क्योंकि फिलाल इसकी जरुरत नहीं है, फिलाल अपन ज्यादा रुख भी नहीं सकते हैं, और अभी जरुरत भी नहीं है, आप डिरेक्ट सिर्फ सुन सुन के भी आप अगर समझते हैं, तो that will be okay, आप समझ सकते हैं, तो क्योंकि अभी डाइग्राम की जरुरत नहीं है, अभी ये मेंबर्शिप अगरे में कोई डाइग्राम नहीं आएंगे, तो डिरेक्ट ली आपके पास भी बुक है, मेरे पास भी बुक है, तो अपन चालू रखते हैं, ठीक हैं, हाँ, चलो, so termination of membership, membership कैसे खतम होती है, या तो मैंने अगर shares बेज दिया, transfer कर दिया, तो मेरी membership खतम हो जाएगी, अगर किसी के shares जबत कर लिए गए, पारफीट कर लिए गए तो उसकी membership खतम हो जाएगी, redemption of share capital, अगर preference shares थे और preference share redeem हो गए, तो membership खतम हो जाएगी, सर क्या preference shareholder भी member होते हैं, येस, preference shareholders भी member कहलाते हैं, पिर legal representative, death के बाद, legal representative को transfer हो गए, membership खतम हो गए, official receiver के case में same rule है, liquidator के case में भी same rule है, और court ने अगर order पास कर दिया है, कि इसके share जबत कर लिए जाए या, forfeit कर लिए जाए या, garnish ही order पास किया है, तो that will also terminate the membership. Rights of a member, member को अधिकार होता है, dividend मांगने का, अगर declare किया जाएगा तो, he can inspect the register of members, audit report, he can share in the surplus of the assets, he can obtain copies of memorandum, articles और कोई भी, जो documents file करने पड़ते हैं, like minutes, P&L, balance sheet, and he can also appoint the auditors in AGM. Liabilities and duties of members simple है, उसको shares लेना है, shares के बदले पैसे देना है, और जब-जब call किया जाएगा उसको पैसा, pay करते जाना है, अगर आथरी टाइम पे पैसा नहीं ले पा रहे हैं, तो contribution करने की भी जिम्मेदारी उसकी होगी, और जो भी majority of the members बोलेंग है, वैसा उसको भी follow करना पड तो he is liable, then personally liable, ये कहां दिया है, section 3A, ठीक इतना लिख लो, then personally liable, variation of shareholders right पे आ जाते हैं, क्या shareholders के right बदले जा सकते हैं, तो yes, बदले जा सकते हैं, class rights बोलते हैं इसको, particular type of shares के rights अगर आपको change करना है, तो आपको उनकी particular meeting बुलाना पड़ता है, और उनसे resolution पास करवाना पड़ता है, 75% लोग अगर हां बोलते हैं, तो rights can be changed, so rights change करने में कोई दिक्कत नहीं है, आप उनके resolution पास करा के इनको बदल सकते हैं, अब लेकिन अगर मैं नहीं चाहता था कि मेरे rights बदले जाएं, मेरे shares के rights बदले जाएं, लेकिन 75% लोगों ने हाँ बोल दिया और ये बदल दिये गए, तो मैं क्या कर सकता हूँ, मुझे एक अधिकार मिलता है कि मैं 10% लोगों को इखटा करके, अकेला नहीं, मेरे को at least 10% लोग चाहिए, मैं 10% लोगों को इखटा करके court में जा सकता हूँ, court means यहाँ पे अब court के बदले आ जाएगा tribunal, so court में या NCLT में मैं जाऊंगा, और NCLT को बोलूँगा कि भई हमको ये नहीं करवाना था, इ service of document, यह actually पहले chapter का हिस्सा है, आपके book में अगर आप देखोगे, पूरी book में तो पहले chapter में आपको दिखेगा, अगर company को कोई document भेजना है to the member, तो वो कैसे भेजेगी, by courier, by post, या किसी भी प्रकारते, but delivering at the RO, वैसे किसी और को company को document भेजना है, या company के कोई officer के उपर document भे 28 hours में मान लिया जाता है, effective हो गया, notice के case में, other cases में reasonable time, simple सा point है, यह repeat हो गया है, शायद, मेरी book में, हाँ, company deposit, एक छोटा सा point है, company deposit, company deposit में यह एक बार आपको पढ़ना पड़ेगा, कि कौन-कौन सी चीज़ने deposit में नहीं cover होती, यह जो company deposits का topic है, इसमें आपको रटने की जरुरत नहीं है, कौन-कौन सी चीज़ने नहीं है, लेकिन आपको ऐसा होना चाहिए, कि आपने देख section 73 एक important section है, section 73 बोलता है कि आप कोई भी company अगर है, तो आप members से deposit ले सकते हैं, सिर्फ members से, और अगर 76 है, 76 बोलता है, अगर आप public company है तो public से deposit ले सकते हैं, दोनों ही similar है, 73 के उपर पहले चर्चा करते हैं, 73 पहले वो बोलता है कि कोई भी company, no company is allowed except as per this act और banking company है, तो वो कर स सकती है, but from members आप ले सकते हैं, members से लोग है तो general meeting में आपको resolution pass करना है, कौन सा resolution नहीं बोला है, तो उसका मतलब है ordinary resolution हो जाता है, फिर prescribed rules भी आपको follow करना है, इसके लिए आपको एक circular file करना पड़ता है पहले, जैसे company deposit लेना चाहती है members से, तो वो company circular देगी, circular यहने जैसा ए हमारी financial position यह है, हमारी यह credit rating है, और बाकी की भी details कितने deposits थे, कितने depositors outstanding है, यह सब किसे बताई जाती है, deposit repayment reserve account बनाना है, 38 day of April तक बनाना पड़ता है, यहाँ पे एक amendment है, only one time amendment है, मैं आपको बता देता हूँ, वैसे exam में पूछने के chance नह के बराबर है, पर फिर भी बता द चलते, यह जो इस साल के limit रखी गई थी, तो वैसे हर साल आपको कब बनाना पड़ता है, April में बना देना पड़ता है, बट जैसा कि आप जानते हैं कि April में पूरा lockdown था, फुल lockdown था, और इसलिए लोगों के employees तक नहीं आ रहे थे, तो यह बनाना एकदम असंभव type था, और यहाँ पर इन्होंने बोल दिया कि यह जो limit है, यह जो date है, यह date को हम 30 June कर देंगे, only for this particular year, तो 30 June हो चुकी है, बट फिर भी आपको नहीं आने के चांद जादा है, नहीं आए गए, बट फिर भी यह एक amendment है, यह आपको institute ने नहीं बता है, और institute generally यह जो one time amendments होते हैं, इनको cover नहीं करता है, इनको one time amendments बोलते हैं, only for particular session यह लगाया जाते हैं, कोई छोटी मोटी चीजों के लिए लगाया जाते हैं, तो यह amendments generally institute ignore करता है, बट फिर भी मैंने आपको बता दिया, यहाँ पे 30 April के जगे 30 June कर दिया गया था, बाकी certify करना है कि हमने पिछले 5 साल में default नही किया, जो भी पैसा लिया है, बरॉबर हमने वापस किया है, फिर security देना पड़ेगा, अगर security है तो, security का मतलब है, आपका secured deposit से तो secured होना चाहिए, उसके लिए assets हो अगरे रखना पड़ेगा आपको, फिर filing of circular, यह आप file करते हैं, और file करने के time पे आपको यह भी लिखना आप सिर्फ deposit यूज नहीं कर सकते, if it is not properly secured, फिर आपको unsecured deposit word यूज करना पड़ेगा, बिल्कुल सेम चीज़ अगर आप public से लेना चाहते हैं, deposit तो क्या कर सकते हैं, सिर्फ prescribed companies ही ले सकती है, prescribed companies की definition बताया है, नेट वर्थ जिसका 100 क्रोर है, और turnover जिसका 500 क्रोर है, तो वह रखा जाता है, ठीक है, तो कभी भी network कम रहेगा, और turnover ज्यादा रहेगा, पिर बिल्कुल सेम यहाँ पर भी वैसे होने वाला है, सिर्फ एक फरक यह होता है, कि यहाँ पर जैसे कि आपको credit rating लेना पड़ता है, एक बार, वैसे ही अगर आप public से deposit ले रहे तो आपको हर साल क credit rating कराना पड़ता है, बस यह एक difference आपको दिखता है, बाकी कि mutatis, mutandis वैसे के वैसे provisions apply होते हैं, कितना maximum deposit लिया जा सकता है, इसमें आपको नहीं दिखेगा, बट मैं आपको बता दू, कि maximum deposit जो है, वो आप ले सकते हैं, 25% plus 10% from the members and public, इसके अलावा private company को 100% की limit है, 100% ले सक है, जितना खुद का paid up capital reserve है, उतना वो deposit ले सकते हैं, ठीक है, from the members, फिर repayment of deposit, accepted before this act, यह कोई खास काम का नहीं है, इसको हम ignore करेंगे, अपने पास वक्त भी कम है, तो अपन इसको नहीं देखेंगे, section 74, default का है, यह भी कोई काम का नहीं, यह भी कोई काम का नहीं, और consequence of default भी काम का नहीं है, तो यह आप ignore कर सकते हैं, even for exams, directly हम borrowing debentures and charges पर आते हैं, इसमें भी थोड़ा बहुत changes हैं, वो changes को अपने को देखना है, सबसे पहले तो debentures यहने क्या है, debentures यहने एक loan है, सिधा-सिधा, it is the certificate of indebtedness, यहने एक certificate है, जो company ने दिया है, कि yes, we are indebted to you, हम आपक हैं, और private में 100%, ठीक हैं, तो ऐसा है, हाँ, debentures पर आ जाते हैं, debentures, debentures means debentures यहने एक प्रकार का certificate of indebtedness है, means एक certificate है that company is indebted to you, और आपको अधिकार है कि उसमें जो भी लिखा है, उस conditions के हिसाफ से आप पैसा claim करना, कर सकते हैं, जैसे उसमें लिखा है कि हर साल हम आपको repay करेंगे, तो करना पड़ेगा, अगर उसमें सिर्फ ब्याज के बारे में लिखा है, तो आपको ब्याज उतना pay करना पड़ेगा, यहने company will pay और आप receive कर सकते हैं, simple से points है, मैं इसमें सिर्फ important वाले जो points है, वो आपको बता देता हूँ, आपको क्या के ध्यान रखना है, secured, secured, unsecured सब हो सकते हैं, common seal वगरे, यह सब तो simple से points है, debenture trustees appoint करना पड़ता है, यह आपको पता है, कि जब भी मैं debenture holders को कुछ securities, कुछ पैसा लेना चारा हूँ, उनको मैं certificate दे रहा हूँ, तो मेरे को charge create करना है, अगर खास दौर पे secured debentures हैं तो, अब मैं एक-एक debenture holder के लि हम debenture trustee appoint करेंगे, trustee will act for the benefit of the debenture holders, और फिर जो भी trustee रहेगा, उसके favor में हम charge create कर देंगे, trustee की जिम्मेदारी होती है, कि अपनी debenture holders का ख्याल रखे, अगर कल चलके हमारे property की value कम हो रही है, और security की value कम हो रही है, तो उनका नुकसान हो सकता है, तो नुकसान से बचाने क काम भी किसका रहेगा, debenture trustee का, अगर debenture trustee कुछ गड़बढ करता है, तो वो बच नहीं सकता, अगर मैंने company ने debenture trustee के साथ agreement भी कर लिया, कि अगर गड़बढ होगी, तो तुम जिम्मेदार नहीं होगे, तो भी he will be held responsible, सिर्फ वो तब बच सकता है, जब debenture holders खुद ब company and the debenture holder, ठीक है, फिर, debenture trustee कौन को नहीं हो सकता है, ये एक point बताया गया है आपको, so beneficial holders of this, simple आपको याद रखना है, तो आप ये ध्यान रख सकते, he should not be connected, अगर वो connected होगा with the company, तो फिर वो नहीं हो सकता, ठीक है, अगर वो connected है company से, तो फिर वो ये नहीं हो सकता, debenture trustee नहीं हो सकता, he should not be connected, हाँ, ये एक important चीज़ जो change हुई है, थोड़ा blur दिख रहे होंगे आपको, मैंने आपको इसके अलग से notes दिया था, ये एक ही page है, जो मैंने आपको बीच में class में अलग से notes दिया हूँ, क्योंकि बाकी चीज़ें तो already मैं पहले से incorporate कर चुका था, ये एक page में दिख रहा है, simple सा rule ये है, कि आपको debenture redemption reserve कब बनाना पड़ता है, इसके ओपर ये पूरा topic है, खास तोर पे आपको ध्यान रखना है, accounts में पूछा जाएगा, यहाँ पे नहीं पूछा जाएगा ऐसा नहीं है, पूछ भी सकते हैं, बट basically जादा important है ये accounts के लिए, ये वैसे change पहले ही हो चुके थे, लेकिन institute ने अभी recently ये notify किया था, ठीक है, so debenture redemption reserve जो है, ये out of profits बनाना पड़ता है पहली चीज़, दूसरी चीज़ कितना बनाना है, अगर all India financial institutions है, AIFI, तो उनको कुछ भी बनाने की ज़रुरत नहीं है, फिर अब ये DRR और deposit से दोनों च दोनों चीज़ें यहाँ पर बताई गई है, debenture redemption reserve कितना बनाना है, और amount जो deposit करना पड़ता है in the bank वो कितना है, ये दोनों चीज़ें यहाँ पर बताई कीज़ें, फिर other financial institutions है, जैसे कि RBI ने जो notify किया है, तो उसको RBI के हिसाब से बनाना पड़ेगा, DRR, और उसको भी deposit क्योंकि already इन लोगों का AIFI और other financial institutions का already deposit होता है, तो इनको बहुत सारे deposit already RBI के हिसाब से करना पड़ता है, फिर listed companies है अगर public issue रहे या private placement रहे, दोनों cases में बताया है, उसमें भी NBFCs, non-banking financial companies और others, दोनों के case में DRR खतम कर दिया, और directly deposit बोल दिया 15-15% का, उसी प्रकार से un listed company है, so unlisted company में, listed में यह था और unlisted company में अब आपको बनाना पड़ेगा, कितना NBFC है, private placement है अगर तो कुछ नहीं, public issue है तो 10% DRR, 15% deposit, others में 10% DRR, 15% deposit, रटने की चीज़ है, जादा याद रखने की कुछ चीज़ है नहीं, पर आप इस हिसाब से पड़ोगे तो आपको याद रहेगी चीज़ें, यह जो diagram मैंने बना के दिया हूँ, diagram के हिसाब से पड़ो, आपको पूरा वो पढ़ने बैठोगे तो time ही नहीं मिलेगा, ठीक है, यहाँ पे भी deposits के लिए भी जो date है, जो March होती है, वैसे, so यहाँ पे भी जो date है, यह date भी इन्होंने change कर दिया था, 31 मा March in the next year, उसको जमा करना था, तो इसको भी इन्होंने June कर दिया है, 30 June, 30 June तक के deposit करना है, बट जैसा मैंने बताया है कि यह भी आपको कूचने के chance नहीं है, कहाँ deposit करना पड़ता है आपको यह पैसा, तो आप यह तो कोई scheduled bank में deposit करो, unincumbered securities of the government या UTI या Indian Trust Act के हिसाब से, उस में आप इसको जमा कर सकते हैं, ठीक है, बाकी एक बार यह read कर लेंगे आप, यह आपको exam में question आ सकता है, ध्यान रखो, यह important चीज़ है, खास तरपे accounts में, और इस पे बहुत सारे लोगों के question भी आया है, जबकि मैंने यह पूरा session जब लिया था आपका, तब मैंने आपको बता दिया था, ठीक है, तो आपके पास अभी hard copies भी है, आपको colored पूरे notes मिले हैं, short notes पूरे colored मिले हैं आपको, तो आप इससे भी पढ़ते हैं, तो that will be okay, आप उससे भी समझ सकते हैं, फिर charge, charge के बारे में चर्चा करते हैं, section number 77 से लेकि section number 87 तक के charge के बारे में बताया गया charge का क्या मतलब होता है, charge का मतलब होता है company के जो assets है, वो assets के उपर अधिकार रखना, यह अधिकार हम कब रखते हैं, तो कभी भी रख सकते हैं, या तो हम उनकी creditor से तब रख सकते हैं, हमने loan दिया है तब लग सकते हैं, debenture holders हैं, deposit holders हैं, तो ऐसे cases में हम charge रख सकते हैं, तो creation of the charge का एक document होता है, जैसे कि mortgage की हैं, तो mortgage की एक deed बनती है, वैसे ही अगर debenture trustees है, तो debenture trust deed बनती है, उस deed के हिसाब से यहाँ पर charge create होता है, अब यहाँ पर charge कैसे कैसे create हो सकते हैं, दो प्रकार के charge हो सकते हैं, fixed charge and floating charge, fixed charge का मतलब होता है, जो कि fixed assets पे होता है, ऐसे assets पे हो लेकिन दूसरा होता है floating charge जैसे कि आपने stock के उपर charge क्रियेट कर दिया, so ये change होते रहेंगे during the course of the business. Fixed charge जो होता है ये already fixed ही है, इसमें कोई दिक्कत ने है बड़ फ्लोटING charge में दिक्कत यह होती है कि वो asset जा रहा है और दूसरा asset उसके जगे आ रहा है तो fixed charge तो एक ही asset पर रहेगा लेकिन अगर आप floating charge की बात करो तो that is on the class of assets वो बहुत सारे assets पर होगा और जैसे जैसे assets अपने property का हिस्से से बाहर होते जाते हैं विग जाते हैं charge खतम होता है जैसे नए आते हैं charge create होते जाता है लेकिन यहाँ दिक्कत यह हो कि कल चलके अगर पूरा asset बेज दिया तो पूरा stock बेज दिया तो इसलिए अगर company कोई भी default करती है तो यह charge crystallize हो जाता है means it gets converted into fixed charge यहने अगर समझो company ने default कर दिया कोई payment करने में और हमने action ले लि company को अब stock में trade करने का deal करने का अधिकार खतम हो जाएगा अब यह stock बेज के पहले पैसा हम लोगों को मिलेगा so अगर हमारा charge है floating accept है और हमको पैसा नहीं दिया जारा default किया जारा है तो हम इस charge को crystallize करवा सकते है fixed charge crystallize नहीं होता है क्योंकि crystallization की जरुरत तभी पढ़ते है जो floating है अगर वो already fixed है तो फिर उसको तो fix करने की जरुरत ही नहीं but floating charge को fix करना पढ़ता है तो crystallization का मतलब है floating charge को सिरिफ fixed charge में convert करना in simple terms आप यह बोल सकते हैं कि in simple terms आप यह बोल सकते हैं कि in simple terms आप यह बोल सकते हैं कि the right of the company to deal in such asset ceases उसका right खत्म हो जाता है ठीक है तो ऐसे है कब कब fix हो जाता है वो आपको बताया है charge कैसे create होता है और कैसे उसको register किया जाता है create तो होता है through document जैसे एक simple सा example में आपको बताता हूँ एक company थी यह company ने जाके loan लिया एक bank से bank में जाती है और loan लेके आती है अब loan लिया लेकिन company के पास एक property थी यह property को company ने mortgage कर दिया to the bank जैसे ही mortgage करेगे यहाँ पे एक deed बनती है mortgage deed यह mortgage deed के through mortgage of the property होता है अब यह mortgage तो हो गया but company के जिम्मेदारी है इसको ROC को बताओ और ROC के पास इसको register करो तो register करने के लिए section number 77 बोलता है कि आपको हर प्रकार का charge whether fixed हो floating हो whether वो in इंडिया हो outside इंडिया हो पैसा बाहर का हो या अंदर का हो भारत का हो या भारत के बाहर का हो asset भारत का हो या भारत के बाहर का हो कोई परक नहीं पड़ता each and every charge should be registered and it is compulsory when should the charge be registered always compulsory है ठीक है आपको question आ सकता है it is optional to register a charge the answer is no it is compulsory to register a charge ठीक है फिर यहाँ पर जो वेक्ती company है वो तो ठीक है दूसरा वेक्ती है bank इसको हम charge holder बोलते है ठीक है he can be a charge holder can be a bank he can be a deposit holder he can be a debenture holder he can be a debenture trustee he can be a financial institution या कोई और creditor भी हो सकता है ठीक है अब charge कैसे register होता है तो charge register होने के लिए form है chg1 chg1 other than debentures अगर debentures का charge register करना है तो chg9 में create होता है और यह register होना चीए within 60 days of its creation तो creation के 60 दिन के अंदर amendment है ध्यान रखो 60 दिन के अंदर register extra time दे सकता है up to 60 days further 60 days दे सकता है new amendment के हिसाब से पूराना law क्या बुलता था पूराना law बुलता था अगर 60 दिन में आपने register नहीं किया तो 300 दिन मिलेंगे और 6 मेहना मिलेगा अभी यहाँ पे सिधा-सिधा 60 दिन और 60 दिन बोल दिया है ठीक है अब company अगर register नहीं करती थी तो extension मांग सकती है वो 300 प्लस दे से beyond 300 प्लस दे वो मांग सकती थी यह किस से मांगना पड़ेगा central गवर्मेंट से यह वाला जो extension है यहाँ पे जो मांग रहे है यह registrar से मांग रहे है ठीक है registrar से अपन extension मांग रहे है बट यह जो दूसरा वाला extension है यह किस से मांग रहे central गवर्मेंट से इसके पूरे diagrams मैंने आपको already बना के दिया हूँ फिर file order of the central government with ROC in form INC28 यह INC28 याद रखने के बिल्कुल ज़रुरत नहीं है यह CHG1 यहाँ त रखना CHG9 याद रखना CHG1 is creation of charge other than debenture holder CHG9 is creation of charge on debentures पिर punishment बताए गई है punishment भी कोई खास काम की नहीं है कंपनी मीटिंग्स के टॉपिक पर आ जाते हैं जैसा कि मैंने बुला था यह थोड़ा जल्दी हो जाएगा अपना कंपनी मीटिंग्स का टॉपिक चालू करते हैं अभी अपन मैं बुला था 45 मिनिट्स में हो जाएगा 45 मिनिट्स लगबग हो रहे हैं और complete हो गया कंपनी मीटिंग्स टोड़ा स्पीड अप करूँगा मैं कंपनी मीटिंग्स के टॉपिक को मीटिंग में एक मीटिंग को कोई भी मीटिंग को वैलिड होने के लिए तीन चीज़ों के आवशकता होती है इसमें और प्रापर अथरिटी होना चाहिए यह दोनों चीज रहेगी तो proper कन्वी हुई थी यह माना जाएगा properly constitute होने का क्या मतलब है there should be a chairman chairman होना चीए plus there should be the quorum इसका भी diagram आपके पास पूरा का पूरा बना हुआ है और properly conducted का क्या मतलब होना चीए it should be as per law law में जैसा बता है वैसा act में जैसा बुला है फिर secretarial standards होते हैं उसमें जैसा बुला है वैसा properly minutes बने होना चाहिए तो यह सब चीज़ें इसमें होना चाहिए अगर सब चीज़ें उसमें मौझूद है तो मान लिया जाएगा कि meeting proper हो चुकी है सब चीजों में से एक भी चीज़ अगर नहीं है तो हम मान लेंगे कि meeting proper नहीं थी तो meeting में तीन चीज़ें है convey proper हो, constitute proper हो, conduct proper हो, proper authority, proper notice, proper quorum, proper chairman, companies act, articles of association, law, minutes यह सब proper होना चाहिए authority कौन है, जब हम बूलते है proper authority, authority is board of directors, फिर shareholders, और कुछ cases में CG यह CLB, अब यह CLB की जगे हो गया है, NCLT NCLT भी बुला सकता है कभी-कभी, दूसरी चीज़, notice, notice कब valid है, notice valid होने के लिए it should be proper place, proper place मिन्स, RO, RO में होना चाहिए आपकी meeting, कौन से date को होना चाहिए आपकी meeting, working day को होना चाहिए, आप छुट्टी के दिन meeting नहीं कर सकते, time, EGM है तो business hours, EGM में कोई time की requirement नहीं है, तो EGM कभी भी हो सकते, business hours क्या है, तो business hours 9 बज़े से 6 बज़े तक के होते हैं, ठीक है, तो अब भी business hours खतम हो चुके, उसके बावजोद हम पढ़ रहे हैं, फिर agenda, agenda दो चीज़ होगी, या तो ordinary business या तो special business, ordinary business में सिर्फ 4 चीज़ें आती है, कौन कौन सी चीज़ है, पहली चीज़, वो 4 चीज़ जो EGM में होती है, पहली चीज़, जो EGM में होती है, that is appointment of auditors, दूसरा appointment of directors, तीसरा adoption of accounts, चौथा declaration of dividend, यह 4 चीज़ के अलावा जितने हैं, सब special business है, ordinary business, यहने यह AGM में होंगे, यह कभी आपको EGM में नहीं दिखेंगे, हाँ, और भी business हो सकते हैं AGM में, इनके अलावा, बट यह 4 चीज़ें शिर्फ यहीं दिखेंगे, आपको EGM में नहीं दिखेंगे, यह 4 चीज़ें सिर्फ AGM में होती है Annual General Meeting, साल खतम हने के बाद हम लोग रखते हैं, कि साल खतम हो गया, पिछले साल हमने क्या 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 किया, यह चीज की Meeting होती है, इसमें फिर appointment of auditors होता है, पुराने auditors को reappoint भी किया जाता है, directors का appointment या reappointment होता है, adoption of accounts होता है, कि accounts सही है, हम इसको adopt कर रहे हैं, और declaration of dividend होता है, यह चार चीज होती है, इसके अलावा और कुछ करना है, नाम चेंज करना था, आप उसमें वो भी करवा सकते हैं, तो AGM में आप और भी चीज़ें करा सकते हैं, EGM में यह चार चीज के अलावा ही रहेगी, वहां हमेशा सिर्फ special business रहेगे, ordinary business सिर्फ AGM में होते हैं, पिर documents क्या लगेंगे, वही ordinary business के लिए, financial statement, auditors report, audit report लगेगी, directors report रहेगी, यह सब रहेगा, special business जितने भी होते हैं, सबके साथ एक explanatory statement लगाना compulsory होता है, expert section number 102, explanatory statement as per section 102 रहता है, proxy क्या होती है, वो देखेंगे अपन, explanatory statement क्या है, explanatory statement हर special business के साथ रहेगा, इसमें हर material fact बताया जाएगा, कि हम क्या करने जा रहे हैं, देखो, चार चीज़ तो हमेशा होती है, वो चीज़ बताने की आवशक्ता नहीं, यह पता है हमको, auditor appoint होगा, director appoint होगा, इसके अलावा, अगर कुछ हो रहा है, तो क्यों हो रहा है, जैसे हम object change कर रहे है, क्यों कर क्या जरूरत थी, तो यह सब चीज़ें explain की जाती है, पूरी in the statement, that is called as an explanatory statement, इसमें पूरे material fact बताया जाते है, क्यों हमको यह change करना पड़ रहा है, इसमें interest of directors बताया जाता है, key manager person और उनके relative का interest बताया जाता है, कि हमारा इसमें क्या interest है, क्या अधिकार है, तो यह other than AGM वाले जितने भी business है, सब में आपको special business लगाना ही पड़ेगा, interest मान लिया जाता है, अगर 2% या उससे जाधा आपका control है, कहीं पे तो interest को मान ही लिया जाता है, फिर अगला point, किस-किस को notice भेजना चाहिए, person यह person entitled to notice, किस-किस को notice देना चाहिए, so all the members at Indian residential address, इंडिया में जो रहते हैं, फिर private company articles के साब सी किसी को भी दे सकती है, preference shareholders को दे सकते हैं, ज़रूरी नहीं होता, articles में कई बार हम लिखते है, preference shareholders को नहीं देंगे, legal representative in case of deceased member, official receiver in case of insolvent, financial institutions, auditors, directors, stock exchanges, semi, divinja trustee, सबको दिया जाता है, importance is, गलते से भूल गये किसी एक व्यक्ती को notice देना, तो that does not mean that meeting invalid हो गई, फिर, लेंग्त of notice, लेंग्द का मतलभ होता है, कितनी बड़ी notice होना चाहिए, नहीं, कितनी बड़ी नहीं, लेंग्त का मतलभ होता है, time gap, time gap कितना होना चाहिए, 21 clear days होना चाहिए, 21 clear days का क्या मतलFORE प्लस दो दिन ट्रांस्मिशन को आपको छोड़ना पड़ता है याने 21 क्लियर डेस जैसे ही मैं बोलू तो आपका 25 डेस निकल के आना चाहिए तो 25 डेस पहले आपको नोटिस भीजना पड़ता है क्या शॉटर नोटिस दिया जा सकता है हमारे पास इतना टाइम नहीं था 25 डे नोटिस में मीटिंग बुला सकते हैं अगर 95 परसेंट ऑफ दे मिम्बर्स कंसेंट करते हैं कि हाँ चलेगा शॉटर नोटिस भी रहा तो चलेगा तो 95 परसेंट इन केस ऑफ एग्यम एज एग्यम में दो आपको दिख रहे हैं बट अल्टिमेटल इससे कोई फरक नहीं पड इन शॉट 95 परसेंट ऑफ दे परसेंट इंटाइटल टू अटेंड वोट एट दे मीटिंग जितने लोग वोट करने के लिए अधिकार रखते हैं वो लोग अगर बोल दें ठीक है चलेगा तो फिर शॉटर नोटिस विल भी वैलेड गुंजन का एक क्वेशन है सर एक प्र का हिंट आई है इनका बोलना है कि एक प्रोविजन लिखा है कि all business in the EGM shall be deemed as special तो ऐसा क्यों क्योंकि मैंने बताया कि ये चार चीज़ छोड़के सब special है तो चार चीज़ सिर्फ EGM में होगी EGM में ये चार के अलावा ही चीज़े होने आदी है ठीक है ये जो चार चीज़ है तो ये special business है तो हमेशा इसमें लगे गई ठीक है तो हमेशा explanatory statement लगा रहेगा कि का exception यानि क्या exception में को समझा नहीं आप एक बार बताओ थोड़ा टाइप करके लिख हो तुम्हें बताते हम बोलो हां हां तो 2% वह यहां भी बताया ना मैंने 2% का क्या मतलब है यहने interest कब-कब माना जाएगा वह इसके लिए नहीं है 2% आपको बताना की नहीं बताना यह जो 2% है यह किसके लिए 2% यह नहीं यह इस से related point है interest of directors जो मैंने बता है आपको interest बताना है आपको अगर आपका interest है कोई particular transaction में तो समझो मैं एक company में और shareholder हूँ या मैं एक partnership firm में shareholder हूँ यह हूँ पार्टनर हूँ अब वहाँ पे मेरा 5% profit sharing ratio है so that is my interest तो यह 2% से ज्यादा होगा तो बताना है अगर 1% का profit होगा तो मेरे को नहीं बताना है 2% या उससे ज्यादा होगा तो मज़े बताना है यह मतलब है यह exception नहीं है आप इसको exception नहीं बोल सकते तो यह 2% का मतलब है कि आपको interest कब बताना है यहां बूला interest बताना है तो interest तब बताना है मैं related हूँ तब बताना है जब 2% या उससे ज़्यादा का आपका उसमें interest रहेगा तब उससे कम होगा तो आपको बताने की आवश्चक्ता नहीं है हाँ service of notice कैसे होगी personally भेज सकते हो आप registered post से भेज सकते है courier भी चलता है लेकिन courier ऐसा होना चाहिए जो की proof of delivery रखता है electronic way में भी आप भेज सकते हैं वो भी कैसे भेजते हैं देखेंगे हम newspaper में भी कभी-कभी आप publish करके notice दे सकते हैं जब it is not practicable की आप सबको notice भेजें तो आप paper में publish कर देंगे that will be considered as a sufficient notice अगर joint holder से तो सिर्फ first holder को आप देऊगे that will be sufficient ऐसा नहीं बोल सकता कोई की नहीं नहीं दोनों को भेजो हाँ अगर पहले ये बोलने का अधिकार है उनके पास की पहले मेरा नाम लिखो बट वो ये नहीं बोल सकते दोनों को भेजो या पहले वाले को क्यों भेजा मेरे को क्यों नहीं भेजा ये नहीं बोल सकते ठीक है तो first वाले को भेजेंगे advertisement के थुरू भी दिया जा सकता है अगर refuse कर लिया तो मान दिया जाएगा कि पहुत चुका है notice special notice ये opposite होता है special notice ये ऐसा notice है जिसमें हम notice देते हैं to the company हम यहने members members देते हैं notice company को कि हम ये करवाना चाहते हैं चार चीजों के लिए होता है special notice यह आपने पढ़ा होगा section number 142 काई में पढ़ा होगा या 142 के साथ में पढ़ा होगा आपने ठीक है तो ये read along with 142 ऐसा बुलना चे along with 142 142 आपने audit में पढ़ा होगा यहां भी पढ़े थे अपने याद होगा आपको लेकिन audit में appoint नहीं करना चाहरे या वो auditor के जगे कोई और को appoint करना चाहरे या वो director की जगे किसी और को appoint करना चाहरे तो ऐसे cases में आपको special notice देना पड़ता है to the company कि हम नहीं चाहते ये auditor appoint हो इसकी जगे हम शर्मा जी को appoint करना चाहते हैं तो ये आप बताते हो to the company और company will in turn inform the other members कि ऐसा ऐसा special notice आया है कि इनको appoint न करते हुए इनको appoint किया जाए तो ये notice जो होता है ये special होता है special क्यों होता है क्योंकि ये ऐसा नहीं है कि company नहीं notice दिया it is a notice by members to the company और इसलिए इसको हम special notice बोलते हैं तो ये है so special notice आपने जैसी दिया उसके बाद company will inform the other members कि ऐसा ऐसा special notice आया है दिन आपको याद रखना पड़ेगा so ये कब तक के दिया जा सकता है तो meeting के 14 days और 3 months before उसके पहले नहीं याने meeting आपकी यहाँ पे होने वाली है तो at least 14 days पहले आना चाहिए और not more than 3 months 3 months 14 days याने इस period में notice आना चाहिए तब ये valid रहेगा इसके बाद आएगा तो भी invalid हो गया इसके पहले आ गया तो भी invalid हो गया ठीक है तो ऐसा है यह आपने दो तीन बार पड़ा यहाँ भी पड़ा फिर से आगे आता है जब हम auditor वाला चैप्टर बढ़ते हैं और फिर से audit में यह फिर से आता है special notice वाला concept कोरम कोरम याने minimum कितने लोगों की आवशकता होती है एक company की meeting चालू करने के लिए यहाँ पे दो प्रकार की company हो गई private company है तो दो जन लगेंगे public company है तो public company में depending on the number of members लोग change होते हैं अगर 1000 लोग तक के members हैं तो 5 लोग 5000 तक हैं तो 15 5000 के ऊपर हैं तो 30 लोग कम से कम मौझूद होना चीए तब ही आप meeting चालू रख सकते हैं आपने meeting चालू किया था लेकिन लोग नहीं आये समझे चारी लोग आये थे आपको 5 लोग चीए था आपने सिर्फ चारी लोग थे तो आपने meeting को एडजर्ण कर दिया एडजर्ण करना पड़ता है अगले हफते चले जाएगी हो अगले हफते फिर से अगर देखा जाए और फिर से quorum मौजूद नहीं हुआ तो क्या होगा तो फिर जितने लोग आये थे उनको ही quorum मान दिया जाता है चार लोग आये थे तो चार लोग will be considered as quorum अगली meeting में फिर से उसको अपन एडजर्ण नहीं करते हैं तो ऐसा है proxy को count नहीं करते हो आप quorum के लिए लेकिन आप representatives को count करते हैं representatives of body corporate and representatives of president and governor फिर पूरे meeting में इनका होना अनिवार यह होता है अगर बीच में से चले जाए तो जहां तक के वो लोग थे quorum था तब तक के decisions valid है उनके जाने के बाद के decisions invalid हो जाएंगे chairman to wait for half an hour आदे घंटे तक के रुकना पड़ता है उसको जैसे meeting थी 10 बजे तो 10 बजे से वो साड़े दस तक के रुकेगा quorum आ रहा की नहीं आ रहा ऐसा नहीं तूरंत के तूरंत 10 बजे बंद कर दिये 10 बज के 2 मिनिट होए बंद कर दिये तो नहीं उसको आदे घंटे तक के रुकना पड़ता है फिर quorum नहीं होगा तो nullity कोई meeting नहीं हो सकती पर अगली meeting में नहीं है तो फिर चलेगा जितने लोग मौजूद है उतने लोग quorum होंगे फिर भी दो लोग तो लगेंगे हाँ लेकिन एक विक्ति क्या quorum हो सकता है दो case में हो सकता है पहला case जब एक विक खुद ही पूरे shares hold करता है for example preference shares है company के और पूरे preference shares मैं अकेला hold करता हूं तो I am myself one person can become a quorum वैसे ही अगर NCLT बोलती है तो प्रिबिनल बोलता है कि यहां पर एक विक्ति भी आया फिर वो proxy भी आया तो भी हम quorum है मान लेंगे ऐसे cases में quorum मौजूद है मान लिया जाएगा even if there is only a one person फिर voting voting तो normal है in proportion to the paid up share capital होती है preference share capital में preference shareholders को तभी voting मिलती है वैसे तो खुद के जो decisions है उन पे जैसे winding up पगर हो गया reduction of capital बड़े decisions पे वो voting कर सकते हैं पर अगर dividend नहीं दिया जाए उनको 2 साल तक तो उनको equity के बरौबर मान लिया जाता है और फिर इनको हम मानेंगे कि ये equity ही है और इनको पूरे के पूरे resolutions पर voting के अधिकार मिल जाएंगे ठीक है ध्यान रखने है ये वाले point को आप voting rights restrict कर सकते हैं articles के हिसाब से अगर उस पे कोई भी amount pay नहीं किया है calls वगर है तो calls या कोई और amount तभी आप रख सकते हैं अगर आप चाहें तो नहीं लिखा है तो automatically नहीं होता फिर हर एक vote आप अलग-अलग दे सकते हैं आपके पास 5000 शेर थे आपको लग रहा है तोड़ा अलग लगता है बट है यह कर सकते हो आप हाँ जनरली मीटिंग में वोटिंग कैसी होती है शो ओफ हैंड से होती है one person one vote दूसरा पूल से होती है या electronic voting होती है और declaration होता है बाई chairman electronic means से कैसे voting होती है मैंने आपको पूरा diagram बना के समझा है हूँ अगर listed company है या 1000 से ज़ादा shareholder है तो आपको compulsorily ये देना पड़ेगा कि आप electronic name से voting कर सकते हैं ये अधिकार आपको देना पड़ेगा electronic meeting में आपको पहले तो notice भेजना पड़ता है जैसे बाकी जगे भेजना पड़ता है notice में लिखा होता है आपका login ID क्या है और आपका login password क्या है password generate करने की facility देते हैं कि आप ऐसा ऐसा करो आपके mobile पर password आजाएगा फिर आप वो login ID और password डालके आप voting कर सकते हैं voting जो होती है ये डाय की company के पास वो एक secret ballot में record होगी और ये जो ballot रहेगा इसको scrutinize करने के लिए एक scrutinizer को appoint किया जाता है जो कि CACA CWA कोई भी हो सकता है जो भी scrutinizer रहेगा वो इस पूरे ballot को open करेगा in presence of two witness दो गवाहदार दो साक्षिदार के सामने ये लोग open करते हैं वो ballots और वो ballot में क्या voting हुई वो count करते हैं कितना positive था कितना negative था पूरा रिपोर्ट बनाते रिपोर्ट chairman को देते हैं chairman declare करता है the decision of the meeting और finally जो भी मिला के यहने जो online voting हुई थी electronic वो उसके अलावा जो बागी के physically present लोग थे वो लोग इन लोगों की voting मिला कि देखा जाता है क्या resolution पास हुआ या नहीं हुआ ठीक है तो वो दिया है हां तो वो बताया है पूरा आपको detail दिया है login ID पासवोर्ड यह सब बताया है फिर scrutinizer appoint होगा वो open करेगा यह दिन वगरे भी दिये उसमें दो दिन पीन दिन इतने दिन के अंदर होना चीए फिर आपको जिस दिन voting हुई उस दिन resolution पास नहीं हुआ जिस दिन meeting थे उस दिन पास हुआ यह माना जाए पोल डिमांड करना यह दो स्वो मोटर डिमांड किया जा सकता है जैसे chairman को लग रहा है कि चलो पोल डिमांड करते हैं तो chairman बूलेगा फोल लाए जाए फिर फोल लाएंगे लोग dance करेंगे नहीं वह पोल अलग हो गया पोल यह ने जहां पर देखो क्या हो रहा था वन परसं जार शेर्स है मेरे को एक ही वोट दे रहे हो आप तो मैं बोलता हूँ नहीं नहीं पोल डिमांड करता हूँ मैं तो मैं भी पोल डिमांड कर सकता हूँ एक पहला या तो चैर्में या तो हम लोग भी कर सकते हैं Memorial सीषक्षिट इसके पास है वो दिमांड कर सकता है तो या फिर पाँच लाग के कम से कम शेर्स अगर शेर कैपिटल है तो और शेर कैपिटल नहीं है तो 10 पर एंपskेंट आर्स के ले सकते हैं अभी पोल डिवांड किया, तो अभी के अभी उसका decision हो जरूरी नहीं, आप उसमें time ले सकते हैं, सबको ballot papers बाटे जाते हैं, उसमें वो लोग tick करते हैं कि हम कितने votes करना है, किसके favor में करना चाह रहे हैं, so this is called as poll, इसमें भी same प्रकार से scrutinizer होगा और scrutinizer पूरे process को scrutinize और कितने favor में आयते हैं, और कितने against आयते हैं, उसमें वोट के हिसाब के वो decision पास करेगा, और chairman फिर finally बताता है कि क्या हुआ था, Postal ballot, Postal ballot का मतलब होता है, जहाँ पे ballot papers घर पे भेजे जाते हैं, और घर से सब लोग voting करके वापस करते हैं, इसमें एक time दिया रहता है, 30 दिन के अंदर वो reply करके भेजते हैं, अगर उसके बाद में reply आएगा, तो मान लिया जाएगा कि reply कभी आया ही नहीं, यहाँ पे भी एक scrutinizer appoint किया जाता है, और वो scrutinizer जो रहता है, वो पूरे ballot process को check करता है, ultimately he will make a report and submit it to the chairman and chairman will declare the result, मान लिया जाएगा result उस दिन हुआ है, जस दिन meeting थी, circulation of members resolution यह कोई खास काम का है नहीं, वैसे मैं बता दिता हूँ, जब अगर मैं चाता हूँ कि कोई मेरे को particular resolution पास करवाना है, कोई भी resolution में पास करवाना चाता हूँ, और मैं कम से कम 10% shareholder रखता हूँ, sharehold करता हूँ, voting power hold करता हूँ, तो मैं company को बोल सकता हूँ, मुझे यह resolution पास करवाना है, अगर मैं ऐसा कुछ बोलता हूँ, तो मिरे को यह detail लिखके देना पड़ेगा, मैं resolution पास करवाना चाहरा हूँ, और company यह inform करेगी to the members, और फिर यह resolution पास होगा, यह resolution कब तक के पास होना चाहिए, मैंने कब तक के deposit क करना चाहिए, जो resolution मैं पास करवाना चाहता हूँ, यहाँ दो चीज हो सकती है, देखो एक तो मैं resolution पूरा का पूरा पास करवाना चाहरा हूँ, दूसरी चीज हो सकती है, resolution पास होने वाला था, बट मिरे को उससे related कोई एक statement circulate करवाना है, मिरे को उससे related कोई जानकारी circulate कर अगर मैं resolution pass करवाना चाता हूं तो कम से कम AGM के six weeks पहले deposit होना चाहिए यहाँ पे तभी वो circulate किया जाएगा, तभी वो बाकी लोगों को दिया जाएगा, अगर मैं resolution नहीं सिर्फ statement circulate करना चाहिए तो AGM के दो हफते पहले deposit होना चाहिए फिर वो circulate किया जाएगा, अगर इससे कम टाइम रहता है तो फिर मैं वो circulate नहीं करवा सकता, ठीक है, तो यह बताया है, फिर registration of resolution यह कोई काम का नहीं है, यह बखवास है, भले यह आपको amendment दिख रहा है बट कोई काम का नहीं है, resolution आप छोड़ सकते, class meeting भी काम का नहीं है, class meeting भी आप छोड़ सकते, particular class of shareholders के अगर आप write बदलना चाते हैं, तो class meeting लेना पड़ता है, ordinary resolution में क्या क्या आता है, तो दिया है आपको appointment of director, annual return, यह सब, यह ordinary resolution, देखो, ordinary business नहीं बोल रहा हूं है, ordinary resolution बोल रहा है, ordinary resolution से यह पास होता है, ordinary resolution का मतलब है, 50% से ज्यादा, और special resolution यहने, more than or equal to 75%, ठीक है, chairman, chairman का simple सा point है, आप एक बर पढ़ लिंगे, chairman के लिए क्या-क्या काम की चीज़ है, वो देख, एक बर आप read कर लोगे तो आपको समझ जाएगा, सिरिफ एक चीज़ मैं बताता हूं, कि chairman, signing of the minutes book करेगा, वो minutes में मिलेगा आपको, और एक चीज़ यहाँ यह भी ध्यान रखो है, कि अगर कोई भी चीज़ वो चाता है, कि minute book में न रखी जाए, तो it is his own discretion, it is his own absolute discretion, कोई director यह नहीं बोल सकता कि नहीं यह आपने minute book में लिखना चाहिए, it is the sole discretion of the chairman, यह एक ध्यान रखना, ठीक है, exam में chairman में सरिफ इतना important है, और दूसरा signing important है, बाकी chairman को आप ignore कर सकते है सो हमका एक question है, सर special notice वाले matters को ordinary resolution ही लगता है, न, yes, ordinary resolution लगते हैं, यह सब लगबग सभी चीज़ों को ordinary resolution लगते हैं, तो yes, सही है, ordinary resolution लगता है, उस सभी points को, directors वगरे, co-point करना वगरे, इसमें ordinary resolution, तो वैसे वो चारों ही जो ordinary business है, चारों को यह ordinary resolution लगता है, ठीक है, हाँ, AGM, AGM कौन-कौन hold करेगा, हर company, other than OPC, OPC को नहीं करना है, बाकी की जितने भी company वो सबको AGM hold करना ही है, AGM जो hold करेंगे, AGM कब होना चाहिए, तो इसके, बाकी points तो ठीक है, आपको सिर्फ ध्यान रखना है, कब तक होना चाहिए, तो आपका जो साल खतम होता है, समझो जो आपका यहाँ पर साल खतम हो रहा है, तो यहाँ से 6 months, first limit है 6 months, 6 मैने के अंदर हो जाना चाहिए, यहने अगर आपका 31 March को खतम हो रहा है, तो आपका 30 September तक के AGM हो जाना चाहिए, दूसरी चीज, आपकी पूरानी AGM से, यह AGM तक के जो difference है, that should not be more than 15 months, यह आपको दिया होना चाहिए, दिखने ही रख, ठीक है, चरू ठीक है, मैं बता देता हूँ आपको, और तीसरी चीज है, एक साल में 1 AGM होना चाहिए, 1 AGM आपकी, समझो 20-21 में हुई, दूसरी 21-22 में होना ही चाहिए, तो हर साल आपकी 1 AGM होना ही चाहिए, ठीक है, so AGM, पहली चीज, एक स 15 months, ठीक है, वो आपको ध्यान रखना है, 1 AGM के लिए, 1 AGM 6 months बोला है, 6 months from the end of the financial year, but it can be extended by 3 months, 3 मेने से और आप इसको बढ़ा सकते हैं, फिर ध्यान रखो, नहीं, एक सेकंद, यहां मैंने कुछ गडबड किया, 1st AGM 9 months है, बाकी की AGM को 3 months से आप बढ़ा सकते हैं, 1st AGM 9 months, 9 months from the end of the financial year, जैसे आपका 31 माज को खतम हो रहा है, तो आप 31 December तक के यह ले सकते हैं, AGM ले सकते हैं, ठीक हैं, तो 9 months from the end of the financial year, but यह वाली date नहीं बढ़ा ही जा सकते, it is already extended, but इसके अलावा बाकी की AGM है, तो वो AGM की date को बढ़ा के 3 महना extra दिया जा सकता है, report on AGM भी simple है, EOGM पर आ जाते हैं, extraordinary general meeting, extraordinary general meeting कैसे की जाती है, तो या तो खुद directors कर लेंगे, directors को लगता है, EOGM मंगाना है, बुलाना है, तो वो कर लेंगे, जब already AGM हुई थी, बट कुछ decisions लेना बचा था, तो extraordinary general meeting होगी, AGM के अलावा जितनी भी होती है, वो सब extraordinary होगी, फिर कभी members को कुछ करवाना है, तो members भी EGM बुला सकते हैं, यह requisition की जाती है, इसको requisitionist बुलते हैं, जैसे मैं हूँ, मेरे पास 10% of the share है, तो मैं यहाँ पर requisition कर सकता हूँ, कि मुझे EGM बुलाना है, तो EGM फिर बुलाई जाएगी, मेरे हिसाब से, इसके अलावा कभी-कभी NCLT भी बुलवा सकती है, requisitionist जब यह बुलवाना चाहते हैं, तो उनको कम से कम 110 होना चाहिए, 110 लोग ही बुला सकते हैं, इसे कम लोग नहीं बुल सकते हैं, चलो meeting बुलाओ, तो सिर्फ 110 के उससे जादा लोग होना चा चाहिए, और within 45 days, 45 days from this date, 45 days meeting हो भी जाना चाहिए, अगर नहीं होता है, company ने within 21 days meeting call नहीं किया, या within 45 days meeting held नहीं किया, hold नहीं किया, तो ऐसे case में फिर within 3 months, यहां से 3 months, directly ये लोग खुद meeting बुला सकते हैं, requisitionist खुद meeting बुला सकते हैं, अगर requisitionist meeting बुलाएंगे, तो requisitionist को भी detail लगेगी, so वो detail जो है, वो company को देना पड़ेगा, company के जिम्मेत आ रही है कि it will have to, it will have to send the details to the requisitionist, और requisitionist पूरा खर्चा जो है, वो भी recover कर देंगे, कर लेंगे from the company, ये पूरा आपको दिया है, 21 days notice होना चीए, ये सब तो रहे गई, बाकी सब चीजे, तो बाकी सब जो रोल रखते हों दहेंगे, बट ये धियान रखना है आपको, 21 days के अंदर meeting बुलाना पड़ता है, और 45 days के अंदर हो जाना चाहिए, ये दोनों चीज़ होना चाहिए, अगर नहीं बुलाया तो directly requisitionist ने 3 महने के अंदर पिर बुला सकते हैं, minute book, minute book में सिर्फ आपको ध्यान रखना है कि उसको sign कौन करेगा, बाकी सब तो बेकार है, हाँ ये book form में रखना है, loose leaf में नहीं रख सकता है, बट sign कौन करेगा, ये important point है इसका, board meeting, chairman sign करेगा, उस meeting का, अगर उस meeting का chairman अवेलेबल नहीं है, तो next meeting का chairman कर सकता है, बट general meeting में, general meeting में उस meeting का chairman या फिर कोई और व्यक्ति authorized by the directors, यहाँ पर अगले meeting का chairman नहीं, directors authorized by the chairman not able, अगर नहीं है, वो sign करने के योग गया, तो फिर दूसरा कोई director भी sign कर सकता है, inspection of minute books, यह आप एक बर पढ़ लोगे, inspection देना पड़ेगा, आपको हमेशा रखना है, यह at the registered office of the company, permanently, हर दिन कम से कम 2 घंटे तो रखना ही पड़ेगा, minimum 2 hours, और कोई भी वेक्ति अगर मांगता है, तो उसको 7 दिन के अंदर without any charge उसको भेजना पड़ता है, अगर नहीं भेज जाया है, तो तुरंत inspect करने को भी order दे सकता है, यह ध्यान रखो general meeting की, board meeting की जो minutes है, वो members नहीं मंगा सकते, वो सिर्फ auditors देख सकते, directors, ROC, और any agent appointed by the central government, officer appointed by the central government, हाँ, बाकी तो simple है, report on AGM भी simple है, proxy form, proxy, proxy दो चीज़ों को बोला जाता है, एक वो व्यक्ति जो proxy है, जो दूसरे के भी हाफ पे आया है, और एक वो instrument जिसके द्वारा वो appoint किया गया है, proxy, quorum के लिए count नहीं किया जाता है, पहली चीज़, यह बोल नहीं सकता, मुका होता है, सिर्फ यह poll demand कर सकता है, या तो खुद से या दूसरों के साथ मिलके, फिर वो decision ले पाएगा, बाकी वो बोल नहीं सकता, show of end से voting नहीं कर सकता, ठीक है, हाँ, adjun करने के लिए बोल सकता है, अगर member खुद आ जाता है, और proxy भी आता है, बट member ने भी vote किया और proxy ने भी vote किया, तो ऐसे cases में member का vote valid रहेगा, proxy का vote invalid रहेगा, proxy form आपको कम से कम 48 hours पहले deposit करना है, तो आपका यहाँ पर meeting है, तो इसके at least 48 hours पहले, यहाँ पर deposit हो जाना चाहिए, इसके बाद deposit होगा, तो it is void, फिर body corporate representative appoint करती है, और representative can again appoint a proxy, 48 hours वाला rule हो गया, it should be in MGT, 11, 11 में रहना चाहिए, 11 नहीं, एक सेकिंद, proxy form MGT 14 है शायद, एक सेकिंद, 14 है, 14, एक बर देख लेता हूँ मैं, 11 है क्या, हाँ, 11 है, ठीक है, होता है कभी कभी confusion हम लोग को भी हो जाता है, होता है, हाँ, तो MGT 11 में deposit होना चाहिए, कोई company यह नहीं बोल सकती कि नहीं, यह हमको नहीं चलेगा, अगर वो MGT 11 में है, company ने articles में कुछ और लिखा था, कोई special point लिखा था, वो उससे पूरा नहीं कर रहा है, जो special point पूरा नहीं कर रहा है, बट MGT 11 है, तो ऐसे cases में that will be valid, अगर MGT 11 है, तो यह valid है, company cannot question कि यह हमारी requirement के हिसाब से नहीं है, ठीक है, तो यह एक और point यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, अगर कोई व्यक्ति देखना चाता है, कोई member देखना चाता है कि कितने लोग proxy के थुरू आ रहे हैं, तो वो देख सकता है, meeting चालू होने से 24 घंटे तक के, विदिन 24 घंटे से meeting खतम होने तक के, ठीक है, एक सेगे, meeting खतम होने से, यहाँ पे खतम हो रही है, यहाँ से 24 वो notice देगा, कि मैं देखना चाता हूँ कि कौन-कौन proxy के थुरू आया, अगर वो notice देता है, तो उसको 24 घंटे पहले से यह अधिकार है, कि वो देख सकता है कि कौन-कौन proxy के थुरू आ रहा है, और meeting खतम होने तक के अधिकार है, ठीक है, जैसे meeting कल सुबे 11 बजे है, तो आ पिर, हाँ, गुंजन का एक question है, सर, representative को proxy के ही rules लगते हैं, क्या नहीं, representative को member के rules लगते हैं, representative is deemed as a member of the company and he can appoint a proxy, ठीक है, जैसे मेरे को president ने बोल दिया, कि भही जाओ, शशान, तुम ये company का meeting attend कर लो मेरे बहाफ पे, I am not a proxy, I am a member, ठीक है, मैं proxy appoint कर सकता हूँ, ऐसा है, हाँ चलो, आगे बढ़ते हैं, ये भी meeting का ही chapter है, complete होने का है, statutory returns and registers, एक बार देख लेते हैं, और कल के दिन बाकी अपन देखेंगे, वैसे अपन dividend भी देखी लेते हैं, या पूरे ही खतम कर देते हैं, अगर आप बोलो तो, थोड़ा speed जादे ही बढ़ा दिया मैंने, तो खतम क करते हैं, फिर देखेंगे खतम कैसे करना, समझ में आ रहा है तो, वैसे मैंने speed जादा बढ़ाया हूँ, बट फिर भी, चलो, देखते हैं, statutory registers and returns, so statutory registers and returns means क्या, so आपको कुछ registers maintain करने पड़ते हैं, register of members, register of foreign members, register of beneficial owners, register of substantial members, substantial beneficial owners, ये रखना पड़ता है, ऐसे करके बहुत सारे registers, वैसे ही कुछ returns आपको file करना पड़ता है, returns दो प्रकार के होते हैं, एक, periodical return, जैसे की annual return हो गया, दूसरे, return on happening of certain events, कोई particular car ये हुआ, जैसे आपने capital पड़ाया, तब आपको return file करना पड़ता है, तो दो प्रकार के return, एक बार देखते हैं, directly registers के बा सेक्शन 88 बोलता है, registers के बारे में, registers अलग-अलग maintain करना है, debenture holders के अलग, other security holders के अलग, उसमें भी equity के अलग, members के उपर दिया है, members में भी equity के अलग, preference के अलग, equity में दो class होगी, तो उनके भी अलग-अलग registers आपको maintain करना पड़ता है, index रखना पड़ता है, index की जरुरत नह owners maintained by depositor, depository is sufficient, यहने, जब depository में deal करते हैं, shares, तो ऐसे cases में क्या होगा, company will issue shares to depository, और depository will issue shares to public, so यहाँ पर depository एक register of beneficial owners बनाती है, इसमें जिन लोगों के नाम लिखें, it will also be deemed as register of members, तो यह register of members मान लिया जाएगा, फिर foreign register भारत के बाहर आप रख सकते हैं, अगर articles में लिखा है तो भी रख सकते हैं, आपको foreign security holders की details उसमें रखना allowed रहता है, फिर entries आपको करना है, कोई भी change होगा, तो 7 दिन के अंदर entry करना है, वो फिर appointment, allotment हो, या transfer हो, किसी भी प्रकार क change, 7 दिन के अंदर आपको यह कर देना पड़ता है, हाँ, other place, यह important point है, जो bold में दिया है, तो क्या other place पे आप रख सकते हैं, वैसे तो RO में रखना है, क्या other place पे रख सकते हैं, yes, other place में रख सकते हैं, जहाँ पे आपके one tenth of the total members रहते हैं, वहाँ पे आप registers maintain कर सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत नहीं है, list rate security में pledge वगर है, यह कोई काम का नहीं है, पर directly, foreign register, भारत के बाहर रहेगा, articles के द्वारा जैसा बताया है, वैसा रहेगा, आपने जैसे foreign register रखा, वैसे ही आपका main register से उतनी entry हटा दी जाती है, foreign register is a part of the Indian register, बट उसकी एक duplicate यहाँ पे आपको रख करना पड़ेगा, ठीक है, तो यह बताया है, 30 दिन के अंदर आपको register को बताना पड़ता है, opening के भी और discontinuous के भी पहले, it is a part of principal register जो मैंने बताया, same format में होना चाहिए, आप इसको भी close open कर सकते हैं, बट आपको advertisement देना पड़ता है कि यह register हम बंद रख रहे हैं इतने दिन क आपको rectification करवाना allowed है, भारत के अगर register में गड़बढ है, तो आप NCLT में जाते हैं, ट्रिबिनल में, लेकिन अगर बाहर के register में गडबढ है, foreign register में गडबढ है, तो foreign register के case में आपको वहां के competent code के पास जाना पड़ता है, फिर company shall transmit to the RO, इसकी entry अगर होती है वहां तो वह transmit करना है within 15 days of entry, जो भी entry वहां पर हो रही है, foreign में वह entry यहां पर बताना पड़ेगा, not recording any other register, एक बार foreign register रखा तो यहां फिर से नहीं रखना है, वो register sufficient है, फिर duplicate उसका यहां पर एक रखना पड़ेगा, अगर हां discontinue करते हैं, तो आपको पूरी entries foreign register की यह register में रखना पड़े member security holders, इसको निकाल सकते हैं by no fees, और अगर copy चाहिए तो 10 rupees per page, यह सब आपके काम का नहीं है, 10 rupees वगरे, बट फिर भी यहां दिया हुआ है, पर पढ़ने के आपको ज़रुरत नहीं है, तो यह आप छोड़ सकते हैं power to close, आप अगर register of members close करना चाहते हैं, तो maximum 45 days in a year close कर सकते हैं, at one time maximum 30 days आप कर सकते हैं, यह जब भी आप close कर रहे हैं, 7 दिन पहले notice देना पड़ता है, और अगर सेबी ने कुछ और rule बताया है, कम दिन का तो कम दिन लगेंगे आपको paper में publish करना पड़ता है, यह register of members इतने दिन के लिए close रहेगा, कोई inspection नहीं होगा, कोई transfer register नहीं किया जाएगा vernacular and English language, जहां पे भी आपका district है, जो district में आपका RO है, वहाँ के paper में आपको छापना पड़ेगा, website है तो website में भी देना पड़ेगा, private company में paper छापना नहीं पड़ता है, उसमें सिर्फ notice दे दिया members को तो sufficient है जितने भी register है, सब CS के पास या person authorized by board के पास रहेंगे, वो CS अपनी custody में रखेगा, इसको आपको permanently preserve करना है, और debenture holders का अगर register है, तो debenture pay होने के बाद 8 साल तक के आपको उसको preserve करना है Annual returns and copies of all certificate documents ये भी 8 साल तक के आपको preserve करके रखना पड़ता है अब आते हैं हम खास topic पे, annual return के मैंने contents नहीं include किया हूँ, इस particular slide में, तो आपको contents अगर पढ़ना है, तो आप contents के लिए फूरी book देख सकते हैं, बट ultimately contents पढ़ने की कोई आवशक्ता नहीं है, कि annual return में क्या होना, क्या नहीं होना, ऐसे पढ़ने की कोई आवशक्ता नहीं है In fact, significant beneficial owners और beneficial owners के भी बारे में आपको ज़्यादा पढ़ने की आवशक्ता नहीं है, थोड़ा बहुत पता होना चाहिए लेकिन, ठीक है, वो C category question है, बट फिर भी आ सकते हैं उस पर question, register of beneficial owners, तो beneficial owners है तो वो उनको inform करना पढ़ता है कि इसका registered holder मैं हूँ, beneficial owner वो है, beneficial owner को भी ब अधिकार नहीं प्राप्त होते, तो यह register of beneficial holder था, फिर significant beneficial holder था, तो यह सब जो है, तो section 90 अगर है, यह सब आपको वैसे बहुत ज़्यादा important नहीं है, ठीक है, बट एक बार आप उपर उपर जरूर देख लेना, अभी time है exam को, उस हिसाब से आपको देखना चाहिए, exam के time फ ठीक है, तो हर चीज, आपकी एक बार घुमाई हुई रहे हैं, तब ही लिख पाओगे, तो आपको वो, आप main book से एक बार ऐसी, बस page पलट लिए, that will be sufficient, ठीक है, ऐसा है, dividend, dividend एक और important topic, focus के mark है, बहुत ही आसान topic है, और free में आपको अच्छे marks देखे जाता है, तो 4 mark, 8 mark ज तो dividend, dividend कैसे pay किया जा सकता है, कैसे declare किया जा सकता है, out of the current years profit, पहले चीज, out of the profit of the previous financial year और years, पहले के financial year से भी, after setting of the losses और और depreciation, आप वो पे कर सकते हैं, और बोद दाबाव, या अगर government company और government ने बोला था कि हम इतना dividend तो देंगे ही, तो ऐसे cases में फिर, government की guarantee के हिसाब से, government जो पैसा देगी, money provided by government, उसके हिसाब से भी आप dividend पे कर सकते हैं, तो कौन-कौन से sources है, current years profits, previous years profits, बोथ मिला के, या फिर, money provided by government, depreciation आपको schedule 2 के हिसाब से कम करना है, और कोई income tax वगरे के हिसाब से नहीं करना है, फिर, आपको transfer करना है, तो आप transfer करो, reserves में, नहीं करना है, तो मत करो, interim dividend, interim dividend का मतलब होता है, जो final के पहले दिया जाएगा, यहने, चालू साल में दिया जा रहा है, जैसे आपका ये final, ये year है, ये year का dividend जनरल ही कब होता है, ये साल का dividend होगा, यहाँ पे ADM में, annual general meeting होई, वहाँ पे dividend बाठा गया, लेकिन इसके पहले अगर दिया जा रहा है, सम जो financial year, 20-21 का dividend है, 20-21 का आपने 20-21 में दे दिया, तो क्या ये कर सकते हैं, yes कर सकते हैं, this is called as interim dividend, अब आप यहाँ पे अगर dividend दे रहे, दे रहे कब हो आप, 21-22 में, लेकिन आप दे रहे यहाँ पे, AGM के पहले, अब ये भी interim dividend है, सवाल ये है कि ये interim dividend कौन से साल का है, क्या ये interim dividend इस साल का है, ये interim dividend इस साल का है, सो कौन से साल का है, सो ये depend करता है company के उपर, पहले बड़ा simple होता था, पहले ऐसा था, ये यहाँ दियाना, तो ये साल का होगा, पट अब ऐसा नहीं है, अब इन्होंने interim dividend की definition change कर दी, और बोल दिया, interim ये एक ऐसा dividend जो during the financial year दिया, means ये basic case का यहाँ दिया है, तो that will be an interim dividend, और at any time during the period from close of financial year, close of financial year, till the holding of AGM, so this is also an interim dividend of this year, this can also be, ये इस साल का भी हो सकता है, this will depend on the company, ठीक है, out of the surplus or profit, in the profit and loss account or out of the profits of the financial year, पिछले इसके quarter के, पिछले quarter के देखे जाते हैं, पिछले quarter के financial year इस से भी आप पे कर सकते है, जैसे यहाँ पे आप dividend दे रहे है, so this quarter का भी dividend आप पे कर सकते है, for this year, ठीक है, फिर company अगर loss कर रही है, तो भी interim dividend आप पे कर सकते है, but it should not exceed the average rate, rate higher than the average dividend rate, for the immediately three financial years, तो loss में आतो भी चलेगा, बट पिछले तीन साल के average rate से जाधा नहीं दे सकते है, amount of dividend including interim dividend shall be deposited in schedule bank, आपको अलग bank में रखना है, इन separate bank account within 5 days of the declaration, 5 दिन के अंदर, payment of dividend, आप payable in cash, check, warrant, electronic form, but not in kind, kind में नहीं पे कर सकते, payable to registered shareholder या उसके order पे, उसने बोला था, इसको पे करो, उसको देना पड़ेगा, or to his banker, पिर, निदी company, निदी company में तो dividend के अलगी rules है, वो लोग आपस में decide करके, dividend, क्योंकि आपस कही बात है उसमें, तो वहाँ पर ये basically ये वाले rules नहीं लगते है, तो यहाँ पर भी, if it is not claimed, within 30 days from the date of dividend, तो cash में भी paid by crediting the same in the account of the member, Unpaid Dividend Account, Unpaid Dividend Account का क्या मतलब है, जब आपने payment नहीं किया, क्यों नहीं किया, क्योंकि आगे वाला मिला ही नहीं, Unpaid या Unclaimed Dividend अगर है, तो dividend जो pay नहीं हुआ या claim नहीं किया, इसको आपको एक अलग account में डलना है, जिसको आप Unpaid Dividend Account बोलेंगे, आपको इसका पूरा statement बनाना है, और इसके उपर, अगर आपने नहीं डाला, तो आपको 12% का इस पर ब्याज देना पड़ेगा, आप अगर इसको business में यूज़ कर रहे हैं, तो, फिर entitled people can apply for payment, वो वापस मांग सकते हैं, इस account में से, transfer of unclaimed dividend ये transfer कर देते हो, आप जब तक के वो claim नहीं हो रहा है, अगर वो claim नहीं हुआ, तो आप 7 साल तक रुखते हो, 7 साल के बाद, आप इसको transfer कर दोगे तो, investor education and protection fund, 7 साल के बाद, along with the shares, पर continuous, बीच में एक बार वो कभी आ गया था, 7 साल है, लेकिन बीच में एक बार आके उसने dividend लेके गया, then you cannot transfer the shares, shares तभी transfer हो सकते है, जब पूरे continuous 7 साल अगर उसने dividend नहीं लिया है, तो, dividend तो transfer हो जाएगा, 7 साल पुराना, बट, shares तभी transfer होंगे, जब बीच में एक भी बार उसने claim नहीं किया है, तेक है, बाकी same है, similar है, ये दिये ही है, कि अगर 7 साल consecutive है, जब पूरे 7 साल, consecutive 7 साल उसने dividend नहीं लिया, ठीक है, यहां का dividend आपका transfer होगा ही, अगर नहीं claim किया है, तो, बट, shares तभ जाएंगे, जब बीच में कभी भी उसने claim नहीं किया था, ठीक है, हाँ, फिर एक अगला point, जो important है, section 127, जो मैंने आपको बताया था, और ये भी, ये penalty भी, ये important है, मैं generally penalties याद रखने नहीं बोलता, बट ये वाली मैंने बोला हूँ आपको, ठीक है, so, 127, dividend अगर आप pay नहीं कर पाए, could not be paid by reason, ये दोनों मिला की आएंगे, आपको question कभी भी, ये और ये, देक है, at least ये penalty तो आएगी, penalty और exception, exception बहुत important है, इस पे एक question आना लगभग पक्का है, आपको penalty नहीं लगेगी, अगर आप dividend नहीं पे कर पाए, due to operation of law, कानुन के करण कानुन बोलता है, नहीं, आप इसको pay नहीं कर सकते, तो नहीं किया, shareholder ने बोला था, कि payment मेरे ये account में डालो, और हम वो account में नहीं डाल पाए, लेकिन हमने inform किया कि हम नहीं डाल पा रहे हैं उस account में, inform करना भी ज़रूरी है, ठीक है, those directions cannot be complied and the same has been communicated to him, communicated to him, important, communicate करना important है, dispute है, किसका right है, वहाँ भी हमने नहीं दिया, क्योंकि जगड रहे हैं लोग, किसको दें, इसको दें उसको दें, दोनों जगडा कर रहे हैं, तो हमने नहीं दिया, फिर dividend has been lawfully adjusted, बहुत important, against the sum due, कुछ पैसा लेना था shareholder से, सम्झो, unpaid call, उसने pay नहीं किया, हमने dividend pay करना था, dividend से adjust कर लिया, उसका unpaid call, बचाओ, उसको pay कर दिया, तो यह भी चलेगा, for any other reason, like, the failure to pay post dividend warrant in prescribed time was not due to the fault of the company, हमारे गलती के कारण नहीं था, ऐसे cases में हमको यह penalty नहीं लगेगी, उपर जो penalty बताई, 5 लग, 25 लग, 1 लग, 5 लग, यह penalty नहीं लगेगी, पेनल्टी यहां पर ध्य का एक और ब्याज का भी point है, वो भी ध्यान रखना है, यहां मैंने लिखा नहीं हूँ, इसमें, आप पूरी book पड़ोगे तो इसमें 18% वाला भी एक point दिखेगा, तो 18% per annum का यहां पे penalty लगती है, कि उतना पैसा आपको जमा करना पड़ता है, थोड़ा speed up जादा हो गया तो accounts of the company भी देखी लेते हैं, छोटा सा ही है, क्योंकि मैंने इसमें बहुत सारी चीज़, TSR वगरे तो हटा ही दिया हूँ, और NFR हटा दिया हूँ, तो यह छोटा सा point है, अगर बचेगा अपना audit वाला topic जो है, वो अपन लगे तो कल कर लेंगे, तो आज अपन इसको complete कर लेते हैं, accounts वाले topic को, ठीक है, और audit वाला अगर बचता है, तो कल कर लेंगे, बहुत जादे स्पीड चला लिया, मैंने, शुरू में अपन स्लो चले, बट काफी स्पीड बाद में अपनने गेन किया, अच्छी बात है, लेकिन, accounts of the company, financial statements, financial statement का क्या मत्तब है, financial statement में आता है balance sheet, पहली चीज़ है, balance sheet, दूसरी चीज़ है, profit and loss account, तीसरी चीज़ है, cash flow statement, चौथी चीज़ है, statement of changes in equity, चौथी चीज़ है, explanatory notes to the account, पाच वी जीज़, तो ऐसे पाच चीज़ है, financial statement की definition में, definition का भी ऊची जा सकती है, balance sheet, P&L, cash flow statement, changes in equity का statement, and कोई भी explanatory notes जो लगे होते हैं with the accounts, financial year, uniform है सबके लिए, सिर्फ जो foreign company, subsidiaries हो गरे हैं, उन लोगों के लिए थोड़ा change करना allowed है, बाके सबके लिए uniform है, आपको 31 March को खतम होने वाला जो financial year है, वो चलेगा, एक case में आपका financial year more than one year भी हो सकता है, आपने अगर September के बाद company 1 March 2021 को, अब 1 March 2021 को मैंने company बनाया, तो क्या मैं एक महने का financial year बनाऊंगा, क्या 31 March 2021 तक के, तो नई, एक महने का क्यों बनाना, तो government ने सोचा यह तो जबरदस्ती हो जाएगी, तो government ने बोला कि ऐसी cases में आप financial year अगले साल की 31 March को खतम करो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, तो आपकी company September के बाद बनी है, so you can have the financial year for more than one year as well, so आप जो बचा हुआ period है, उसको include कर सकते हैं इन the next year, ठीक है, फिर books of accounts कैसे रखना है, आपको कहां रखना है, books of accounts ऐसे रखना है, जो कि true and fair भी हो रहे है, registered office में रखना है, फिर inspection के लिए open होना चाहिए during the business hours, 8 साल के लिए आपको रखना है, 8 साल के लिए रखना कमपल सरी है, अगर कभी company को बोला जाता है नहीं, आपको जादा रखना है, तो जादा भी रखना पड़ेगा, तो 8 साल minimum, और अगर नहीं रखा तो 50,000 से लेके 5 लाग तके penalty है, with an imprisonment of one year, प्रोविजो बोलता है, books of accounts and other relevant papers can be kept at a place in India as the board may decide, यहाँ ध्यान रखो, यह वाले ध्यान रखो, board may decide, यहाँ पे books of accounts के लिए ऐसा नहीं लिखा है कि जहाँ पर one-tenth लोग रहे वगरे वगरे, ऐसा कोई ज़रूरत नहीं है, बोर्ड खुद ही decide कर सकता है, गडबड कर सकते हैं पन, ध्यान रखो, register of members में लिखा है कि one-tenth of the members रहेंगे वहाँ रख सकते हैं, बट यहाँ पे नहीं लिखा है, यहाँ पे आप जहाँ रखना चाहों वहाँ रख सकते हैं, अगर बोर्ड ने decide किया है तो, ठीके हैं, तो भी able to be converted, जब आपको access चाहिए, तब access मिल जाए, अगर उसका server बाहर है, दूसरे शहर में, दूसरे देश में हैं, तो भी उसके copy यहाँ पे होना चाहिए, जो यहाँ पे accessible रहे, आप उसको access कर सके हैं, आप उसकी copies करा सके हैं, 129, 129 बोलता है basically financial statements के बारे में, financial statements जो है, व आपके holding subsidiary relationship आती है, तो consolidated financial statement भी बनाना है, in addition to the stand-alone financial statements, companies required to attach its financial statement, a separate statement, in form AOC1 containing a salient features of the financial statement of its subsidiary, Reopening, 130 और 131 भी है, यहाँ 131 मेरे से छूड गया है, यह मेरे को बाद में ध्याना है, साथ में 131 है, यह मैं दोनों साथ में पढ़ाता हूँ, So, 130 और 131, यह दोनों reopening से deal करते हैं, 130 क्या है, 130 है, reopening जब company को लगता है, company को नहीं, यह दूसरों को लगता है कि company के accounts proper नहीं है, fraudulent नहीं बनाये गए हैं, तो दूसरे इने कौन-कौन, इसमें cover होते हैं, एक सेकिन, यहाँ पर, यह दो सेक्शन हैं, 130 और 131, यहाँ पर गडबड हो गई है, मेरे से, यहाँ पूरी बुक से पढ़ लेना, मैं आपको उपर-उपर समझा देता हूँ, तो आप यह दोनों चीज़े, 130 और 131, यह पूरी बुक से पढ़ना, यहाँ से मत पढ़ो, यहाँ पर गडबड होगी, तो आप पूरी बुक से एक बार देख लेना, इसका मैंने एक डायग्राम भी बना के दिया था आपको, 130 और 131 में फरक क्या है, 130 यहने, जब compulsor लिए हमको बोला जा रहा है कि आपको बुकस को चेंज करना है, जब किसी को लग रहा है, किसी को यहने, या तो सेभी को लग रहा है, गौर्मेंट को लग रहा या फिर कोई statutory authorities को लग रहा है कि यह जो accounts है, accounts fraudulently बनाए गए हैं, तो ऐसे cases में यह लोग appeal करेंगे to the tribunal, और tribunal फिर बाकी लोगों को notice भेजेगा, जैसे समझो अगर income tax department ने अपील किया है कि इसके company के books को reopen करके इसको फिर से देखा जाए, तो ऐसे cases में अब tribunal के पास application आई तो tribunal बाकी लोगों को central government को, SEBI को, stock exchanges को अगरे को इनको भेजेगा, कि यह इसके books को reopen करने का notice आया है, फिर reopen किया जाएगा, और जो भी सही है वो उस हिसाब से उसको frame किया जाएगा, reopening की जा सकती है maximum up to 8 years, पर हाँ अगर किसी company को government ने बोला तो 10 साल की भी reopening की जा सकती है, ठीक है, this is 130, 131 क्या है, 131 तब है, जो यहाँ दिया है, वो actually 131 है, जब हम खुद ही revise कर सकते हैं, खुद के accounts, जब हमको लग रहा है हमारे financial statement as per law नहीं है, या हमको लग रहा है हमारी जो board report है, वो as per law नहीं है, तो हमको अधिकार है कि हम बोल स कर सकते हैं इसको, पिछले 3 साल तक के, 3 साल के आप reopen कर सकते हैं, maximum 3 साल तक, ठीक है, और इसमें भी ऐसा है, कि आपने समझो ये साल open कर लिया, फिर आप अगले साल फिर से इसको open कर सकते हैं या नहीं, ये साल को कर सकते हैं, ये साल को कर सकते हैं, तीन साल तक के आप reopening कर सकत तो यह 131 है 131 में basically reopening जब हम खुद कर रहे हैं तब है इसका मैं डाइग्राम बना के दिया हूं आपके पास होगा जो में बैच अपने किये थे उसमें डाइग्राम है यह भी आपको पूरी बुक से पढ़ना है वैसे 132 भी आपको पूरी बुक से पढ़ना है NFRA का constitution इसमें कितने लोग रहते हैं इसमें क्या-क्या पढ़ना है मैं बता देता एक auditor पर जो penalty लगने वाली है दूसरा constitution और तीसरा इसके bench होगर है कहां कहां पर है वो सब यह सब आप एक पर देख लेंगे 132 में ठीक है 133 सिंपल यहीं बोलता है कि कुछ prescribed companies है जिनको इंडेर्स फॉलो करना है तो यहां पर मैंने include नहीं किया signing of financial statement 134-1 financial statement कौन sign करेगा important है question आ सकता है chair person of the company या फिर और टू डिरेक्टर्स जिसमें से एक MD और CEO होना चाहिए important है यह और है यह द्यान रुको और है और इसके बाद के दोनों CFO and company secretary अगर होगा तो यह भी ठीक है तो यह important है ध्यान रुको और 136 यह बकवास है right of members यह आप नहीं भी पड़े तो चलता है तो members को अधिकार है कि वह audited financial statement की copy मंगा सकते हैं कोई काम का नहीं 138 important है यहाँ पे गड़बड भी है यह ठीक कर लो filing of financial statements and internal audit under section 138 so actually internal audit है under 138 यह filing of financial statement गड़बड हो गया यहाँ पे किस किस को internal audit compulsory है listed company को compulsory है पहली चीज़ दूसरी चीज़ पब्लिक company having paid up share capital 50 करोड turnover 200 करोड और borrowings 100 करोड actually एक limit यहाँ छूट गई लिख लो यह याद रखने को मैं हमेशा बताता हूँ कैसे याद रखना 25 पचास 100 200 आपको खुद को समझ जाएगा 25 क्या है deposits की limit है 50 क्या है paid up capital की limit है सव क्या है सव है आपकी एक्विटी की limit होगी ने एक्विटी तो यह हो गया paid up capital यह हो गया और 200 जो है यह turnover हो गया तो इस हिसाब से आपको यह याद रखना है 25 500 200 एक और section इसमें जो छूटा है 135 इसमें आपको क्या क्या याद रखना है इसमें एक amendment में बताना चाहूंगा बाकी तो 135 में आपको ध्यान रखना है किसको रखना है 135 के हिसाब से किसको CSR कमिटी यह गरे बनाना है तो 1505 तो इसमें 1505 यह भी आपको पता है 5 का profit है net profit 500 के net worth है और 1000 का turnover है ठीक है यह ध्यान रखना है और कहां-कहां आप expense कर सकते हैं और कहां नहीं कर सकते हैं इसमें एक important amendment यह आया है अगर आप COVID के लिए कोई खर्चा करते हैं तो वो भी cover करते हैं हम लोग 135 में COVID के लिए अगर खर्चा हुआ है COVID-19 के लिए company ने खर्चा किया है that is also covered under 135 expenditure under 135 ठीक है तो वो आपको ध्यान रखना है दूसरी चीज़ आपको 135 में एक जो important amendment है PM cares fund जो है उसमें भी अगर आप पैसा डालते हैं तो वो भी इसमें cover होगा ठीक है तो PM cares fund का भी इसमें आ जाएगा बाकी as such छोटे मोटे amendments है वो कोई बहुत काम के नहीं है बट यह COVID वाला ध्यान रख रहा और PM cares ध्यान रखो एक और कंपनी है तो 25-50-100-200 प्राइवेट कंपनी है तो सिर्फ 100-200 सिर्फ इतना लगता है उसको 100-200 ठीक है उनको internal audit रखना है internal auditor कोई भी हो सकता है CA हो employee हो CWA हो कोई भी हो सकता है तो internal ज्यादा speed up करा हूँ मैंने बट फिर भी ठीक है जरूरी था क्योंकि अपन बहुत ज्यादा slow थे यह वाला chapter मैं अगले class में लेना चाहूंगा कल की class में अपन पहले चालू करेंगे audit and auditors of the company से और इसके बाद के जो भी topics है यह भी अपन अगले class में करेंगे यह बहुत डीप में क्योंकि मैंने cover किया हूँ तो मैं अगर आज अभी चालू करूंगा भी तो इसको टाइम लग जाएगा यह अभी cover नहीं हो पाएगा पूरा इसलिए मैंने audit and auditor वाला chapter काफी deep में लखाऊं आप देख भी सकते हैं बहुत दीप में दिख रहा है बहुत सारे pages और फिर डिरेक्टली अपन अधर लॉस पर जंप करेंगे तो आज मैं यहां पर conclude करना चाहूंगा हाँ जतिन का एक बड़ा interesting case आया है कुश्चन आया है तर वो जो special notice वाला case है वहां पांच लाइक वाले point में पांच लाइक से कम है या ज़्यादा है तो कौन सा case बोल रहे है special notice का तो special notice में आपको वहां दिखता है कि पांच एक एक तो है एक परसेंट दूसरा है पांच लाइक अब आप खुद सोचके देखो वहां पर meaning गलत निकल रहा था वह मैंने आपको वैसे class में समझा है वह बट वहां सोच के देखो आप क्या meaning आना चाहिए अगर मेरे पास पांच लाग या उससे ज्यादा के शेर्स हैं तो मैं notice देके auditor या director को change कर सकता हूँ ऐसा आना चाहिए तो basically वह पांच लाग से जादा आना चाहिए ठीक है वहां पर words क्या use किया है prescribed पांच लाग से जादा नहीं होना चाहिए और उन्होंने exact पांच लाग बोल दिया कि पांच लाग जो है इस तक के चलेगा पांच लाग के उपर रहना चाहिए अगर पांच लाग से कम है तो वो special notice नहीं दे सकता तो वो logic से ध्यान रखो यह point को यहाँ पे in fact गडबड है कानून में proper नहीं लिखा गया है और यह गडबड को ठीक करने को इन्होंने amend किया था और वो गडबड और बढ़ गई और फिर से इन्होंने बोला जैसा पहले था वैसा रहन दे तो अभी भी वो थोड़ा miscommunication है पर फिर भी logic से ध्यान रखो तो आपको समझेगा ऐसा बोल इस दे सकते हैं ठीक है अच्छा question आपका वह actual में interpretation skills वहाँ पर test होती है यह दो section में ज्यादा interpretation skills टेस्ट होती है 111 में और 114 में 111 circulation of members resolution 114 स्पेशल notice 114 सो हमका एक question है सर company generosity के बाद incorporate हुई है तो financial statement की date next year March रहेंगी ना की September है नहीं नहीं September नहीं है date date March ही है मैंने यह बोला September के बाद बनी है अगर company जैसे आपके case में कब बनी है आप बोल रहे हैं कि company बनी जन्वरी में तो जन्वरी में बनी है तो अच्छा इनका यह बोलना है कि वो September के बाद उसमें गिना जाएंगा गया तो आप जब September की बात करते हैं आप कब से देखते हैं April से देखते हैं तो मेरे को समझ गया आपका question तो September के बाद वो जैन तो पहले आ गया ऐसा question है इनका तो वैसा नहीं देखा जाएगा यहां पर September के बाद यहने क्या September के बाद यहने October, November, December, January, February, March यह September के बाद है Financial year से देखते न आपर तो January, February, March September के बाद है तो इसमें next year का financial year तक क्या आप रख सकते हैं तो ऐसा है समझ गया है मेरे को आपका question नहीं September के बाद हो, जैन के बाद नहीं है September के बाद ही है वो ठीक है जैन के बाद बुला है क्या, एक सेकिंद रुख जाओ फिर एक सेकिंद, एक सेकिंद एक सेकिंद, अगर जैन लिखा है तो जैन होना अगर चीए फिर देखो क्या दिया है जी कैसा होता ना हम लोग तीन चार कानून एक साथ पढ़ते रहते हैं इसका उसमें उसका इसमें खिचड़ी होती कभी कभी होता है हाँ, सेक्शन 2 क्लॉस 41 हाँ, हाँ, जैन्वरी है, मेरी गलती थी, तो सॉरी, आप ठीक कर लो उसको जैन्वरी है मैं जैन सेप्टेम्बर बता है, वो जैन्वरी है, ठीक है, तो जैन्वरी है हाँ, जैन्वरी के बाद है, ठीक है, अपन कल करते हैं बाकी की क्लास, अपन 9 वजे कल भी चालू कर देंगे, कल शायद लाइट जाने का कुछ नहीं है आज कल actually रात को मेंसे जाया कि कल आपके यहाँ पे सुबह साड़े आठ बज़े से साड़े ग्यारा तक के लाइड जाएगी तो रात को मेंसे जाया तो मैं कुछ नहीं कर पाया तो इसलिए गड़ बढ़ होगी बढ़ ठीक है अब कल तो नहीं है समय से जबी तक आया नहीं तो कल अपन क्लास बरॉबर 9 वज़े से चालू करेंगे और अपना हो जाएगा कल बरॉबर टाइम पर हो जाएगा जल्दी हो जाएगा मिलिंद का बोलना है शॉर्ट नोट की PDF मिलेगी क्या तो PDF तो पॉसिबल नहीं है PDF में कॉपिराइट इशू आ जाएंगे अभी कि कॉपिराइट कराए हैं हमने ये भी तो PDF पॉसिबल नहीं है बट आपको ये जरूर मिल जाएगा बुक जो है वो आपको जरूर मिल जाएगे आपको कैप्स में बार पूछ लो होगी तो आपको मिल जाएगी ठीक है बहुत हद तक कॉंप्रिहेंसिव है वैसे बुक्स थोड़ा बहुत कुछ-कुछ चीज़ें ऐसी है जो मैंने बोला हूं आपको अलग से पढ़ना पड़ेगा ठीक है तो आखरी के खास तोर पर सेकेंड लास चैप्टर में ऐसा है कुछ-कुछ ठीक है आज की क्लास यहां कंक्लूड करते हैं होप सो समझ गया होगा आपको काफी कुछ थोड़ा स्पीड मैंने ज्यादा किया था बट फिर भी मेरेको पूरी उमीद है आपको अच्छे से समझा होगा अगली क्लास में अपन मिलते हैं और अगली क्लास में और आगे के बाकी की जो चर्चा है अगला एक चलो थेंग्यों अगरे के गुद्मारिंग फ्रेंज सो ऐसा है दो तीन मीटिंग चालू है सब इदर उदर हैं बच्चे लोग तो एक बार आने देते हैं पहले असेंबल होने देते हैं फिर हम चालू करते हैं आज की चर्चा तो जो कैंसल्ड मीटिंग है अल्र को पोस्ट किया हूँ तो मेभी सब लोग जॉइन होंगे अभी एक सिकेर अगरे को अगरे कि अधर आज करते हैं क्लास आ रहे हैं बाकि भी बच्चे लोग जॉइन हो रहे हैं तो हमने पिछले class में लगबग सब चीज देख ली थी मैंने आपको बताया था यह जो accounts वाला chapter है इसमें खास दौर पर आपको section number 132 जो है यह आपको पूरी book से देखना पड़ेगा साथ ही में आपको मैंने बताया था section 130 और 131 में error हो गई है तो वो आप एक बार पूरी book से देख लेंगे और 135 जो कि CSR से deal करता है वो आपको पूरी book से देखना पड़ेगा बाकी लगबग सब चीज़े मैंने आपको बताया था कुछ-कुछ चीज़ें हैं जैसे directors report वगर है वो सब चीज़ें उतनी important नहीं है उसमें क्या contents होते हैं क्या नहीं होते हैं वो सब चीज़ आपको exam time पे देखके नहीं जाना है क्योंकि उतना time भी नहीं होता directly हम आ जाते हैं अब जो important chapter है audit and auditors of the company का जिसका आपको दोनों जगे फायदा मिलता है आपको company law में भी इसका फायदा मिलेगा याने law में law के paper में paper number two में और उधर आप अगर second group की बात करने तो second group में भी आपको इसका benefit मिलेगा audit में आपको same चीज company audit बोलके पढ़ाया जाता है so company audit is nothing but the company law जितना audit का portion है that is called as company audit so company audit जो है वो और audit and auditors of the company ये दोनों एक ही चीज़ है मैं आपको audit and auditors को पहले तो एक बार जल्दी जल्दी revise कराऊंगा और मैं ये भी साथ-साथ बताते जाऊंगा ये भी ध्यान रखना ये भी साथ-साथ बताते जाऊंगा कि कौन-कौन सी चीज़ जादा important है for the exams जैसे कि section 141, section 139 ऐसे कुछ-कुछ sections रहेंगे जो जादा important है कुछ-कुछ sections रहेंगे जो बहुत जादा important नहीं है तो मैं आपको वो भी बताते जाऊंगा साथ-साथ में और short notes में लेकिन सिर्फ एक जो chapter है वह आपने पूरे इससे देखना चाहिए वैसे भी छोटा साई chapter है वह general clauses act तो वह मैं भी revise जब कराऊंगा तो मैं आपको वह पूरे वीडियो जो है पूरा book जो रहेंगी उससे वह वीडियो अपन cover करेंगे सो चालू करते हैं लोग join हो चुके हैं और बाकी जो इधर उदर हैं वो भी आई जाएंगे अब और तीन meeting चालू हो गई अब पहले दो थी अब तीन हो गई ठीक है आएंगे बच्छे लोग अपने आप इधर शिफ्ट हो जाएंगे सो चालू करते हैं अपन सो corporate and other laws का जो आखरी topic है corporate law का जो आखरी topic है audit and auditors एक बहुत ही important topic है आपके exam के हिसाब से सो audit and auditors वाला जो chapter है इसमें हमको क्या क्या पढ़ना है पहली चीज़ तो audit बनने के लिए आपको क्या क्या चीज़ों के आवश्यक्ता होती है यहने eligibility qualification and disqualification section 141 ठीक है one of the most important chapter of your topic so 141 में क्या बताया है 141 में सबसे पहले तो बताया eligibility किसकी है कौन वेक्ति eligible है कि उसको हम auditor बना सकते है so eligible कौन है सबसे पहले तो chartered accountant होना चीज़े सीजी से बात है CA है तो वो audit कर सकता है ध्यान रखो हम कौन से audit की बात कर रहे है हम बात कर रहे है अब statutory audit की पिछले chapter में जो जो internal audit जिनको जरूरी है वो ही लोग करेंगे बट यह जो audit अभी हम पढ़ रहे है statutory audit यह सबको जरूरी है internal audit जो होता है management के लिए होता है जैसा कि आपको पता है और जो statutory audit है यह shareholders के लिए होता है members के लिए होता है उनको पता होना चाहिए हमारी company में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है तो यहां पर हम बात कर रहे हैं statutory audit की statutory auditor appoint होने के लिए पहली चीज़ है कि chartered accountant होना चाहिए CA होना चाहिए CA है तो he can be appointed as an auditor यह किसकी बात हो गई अगर एक person को आप appoint कर रहे है individual को appoint कर रहे है तब अगर आप एक firm को appoint करना चाहते हैं partnership firm को तो क्या उसको appoint कर सकते हैं येस आप उनको भी सकती क्योंकि वह separate Legal entity और वो सब्फीर नहीं यह eligible होना चाहिए eligible means वो लोग CA होना चाहिए तो आप उस firm को भी appoint कर सकते हैं अब वैसे तो जो body corporate है वो नहीं appoint की जा सकती except one exception है LLP LLP बन सकती है auditor of the company so LLP को appoint किया जा सकता है वहाँ पे भी वही point है कि उसके जो auditor है वो हमेशे chartered accountant ही रहेंगे तो भले LLP को appoint कर रहे हैं लेकिन chartered accountant जो है वही sign कर सकता है उस particular company की audit को इसी के साथ section 141 में एक बहुत important चीज है जिसको हम बोलते है disqualifications of auditor disqualification means कब-कब एक company का auditor वो व्यक्ति नहीं बन सकता वो eligible था उसको हमने बोला था कि हां यह chartered accountant है तो यह बनाया जा सकता है बट फिर भी उसको यहां नहीं बनाया जा सकता है disqualified क्यों disqualify कर दिया उसको हमने क्योंकि कुछ particular reasons है जैसे कि पहली चीज है body corporate body corporate को disqualify किया है क्यों क्योंकि it is a separate legal entity और वो CA थोड़ी है एक company है वो अलग व्यक्ति बन गई तो उसको आप appoint नहीं कर सकते LLP है LLP is an exceptions वैसे LLP भी क्या है LLP is also separate legal entity बट LLP exception में आती है और LLP को आप appoint कर सकते है as the auditor of the company उसके अलावा officer या employee नहीं होना चीए यह independence का एक clause होता है जो कि आपने पढ़ा होगा कि एक auditor का independent होना बहुत जादा जरूरी होता है क्योंकि वो अपनी duty जो है वो पूरी तरह से तभी निभा पाएगा जब वो independent है अगर वो independent है यहने उसका company से relation नहीं है तभी वो बिना किसी भेदभाव के अपनी report दे पाएगा अगर समझो मैं company का employee हूँ या मैं company का officer हूँ director हूँ और मैं खुद audit करूँगा तो मैं तो सब अच्छा अच्छा ही बताऊंगा अपनी company के बारे में और इसलिए एक व्यक्ति का independent होना जरूरी होता है अगर उसको आप auditor appoint करने जा रहे हैं तो यह basic principle है audit का जो आपको already पता होगा जो आपने अब audit में पढ़ चुका है जब हमने first time यह वाले chapter पढ़ा था तब आपका audit नहीं पढ़ा हुआ था बट जब उसके बाद आपने audit पढ़ चुका है तो अब यह आपको और थोड़ा आसान लगने लगेगा वैसे आसान लगा होगा आपको क्योंकि वैसे ही simple से points थे पूरे बट यह audit में आपका फिर से revise हो चुका है तो officer और employee of the company नहीं हो सकता because he is not independent फिर दूसरी चीज कौर नहीं हो सकता a person who is a partner or in employment of the officer or employee of the company यहने company है यह company का एक director है और यह director का कोई या तो partner यह भी नहीं बन सकता जैसे मैं director हूँ caps learning private limited में तो मैं तो नहीं बन सकता बट मेरा एक और partner मेरी एक partnership firm है जहाँ पे मेरा एक और partner है क्या वो partner बन सकता है auditor नहीं क्योंकि वो मेरे से जुड़ा हुआ है और मैं company से जुड़ा हुआ तो indirectly हम लोग related है he is not independent वो तो मेरे हिसाब से काम करेगा मेरा partner है तो यह नहीं बन सकता वैसे ही मेरा employee समझो मेरे यह employee भी है मैं director हूँ company का caps learning private limited और मेरे हाँ पे एक employee है मैं खुद नहीं बनता लेकिन employee खुद भी ही है तो मैं बोलता हूँ तू audit कर ले अब employee तो मेरे control में तो ऐसे cases में भी इंडिपेंडनेस जो यह खतम हो जाएगी और इसलिए ऐसा वेक्ति भी नहीं सकता हूँ is a partner or in employment of the officer or employee of the company so वो भी वेक्ति cover नहीं होता वो भी वेक्ति disqualified रहेगा then a person who or whose relative or partner is बहुत important point यह वाला ध्यान रखने आपको यह question आएगा आपको तो a person who or whose relative or partner is पहली चीज़ holding यानि security और interest of the company और a subsidiary और holding और associate company of such subsidiary और holding यानि simple रूप में अगर आप उन group of companies को अगर मैं एकदम आसान शब्दों में बता दू तो आप उन group of companies के securities hold करते हैं अगर आप securities hold करते हैं या आपका partner या relative securities hold करता है तो आप auditor नहीं बन सकते हैं ठीक हैं तो पहली चीज़ है securities और interest अगर hold करना हैं तो वो नहीं बन सकता है auditor पहला point ध्यान रखना है दूसरा point he is indebted to the company और its subsidiary तो is indebted का मतलब होता है वो उधारी में है to the company और its subsidiary holding याने सीधा का सीधा group companies in excess of 5 lakh रुपीज 5 lakh रुपीज तक के 5 lakh रुपीज के उपर indebted है indebted का मतलब क्या हो गया indebted means वो उधारी में है company से उसने उधारी लेके रखाया वैसे ही he has given any guarantee or given any security in connection with the indebtedness of a third person वोई group companies में in excess of 1 lakh रुपीज यह आपको ध्यान रखना पड़ेगा ठीक है तो यह यह तीन चीज है यह तीन चीज आपको ध्यान रखना इसके उपर बहुत सारे questions दिखेंगे आपको question bank में so question bank भी इसके साथ में आपको solve करना है आप वैसे तो मैंने आपको बता हूँ कि आपने एक बार short notes पढ़ लिये और question bank कर लिया तो that will be sufficient बट हाँ सिर्फ आपको एक दो topic इसमें से करना पड़ेगा पूरी book में से उसमें भी एने फारे वाला एक basic topic रहेगा जो आपको पूरी book में से एक बार पढ़ना है उसके लिए question bank is not enough वो मैंने आपको already बता दिया था और वैसे CSR का topic वैसे CSR का topic question bank में cover हो जाता है तो आप देखो तो सिर्फ एक topic ऐसा रहेगा जिसको आपको सिर्फ पूरी book से करना पड़ेगा बाकी के जो topics हैं आप उसको short notes और question bank से करोगे तो that will be covered including MCQs ऐसा भी नहीं होगा कि आपको MCQ नहीं जम रहे क्योंकि वह comprehensive है आप question bank देखोगे वैसे है भी बहुत बहुत सारे questions है उसमें भर-भर के questions दिये गए हैं तो यह जो question bank है अगर आप वो कर लेते हैं तो भी आपके बहुत अच्छे marks लाने की संभावना पूरी पूरी है 100% ठीक है तो आप उसमें आराम से 50 के उपर तो लाई लोगे और ज्यादा अच्छे से आपने पूरा cover कर लिया है तो फिर आपको 60 65 70 75 80 तक लाने की भी संभावना है और उसके उपर फिर आपकी महनत रहेगी तो उसके उपर भी आ सकत तो आराम से मिल जाएंगे सिर्फ question bank के भरोसे पर तो ऐसा है तो question bank जरूर करो बहुत प्रकार के उसमें questions दिये हुए है और with पूरे answers दिये हुए है फिर relative का क्या मतलब है relative है बहुत ज्यादा important नहीं है definition for the purpose of exam बट आपको सिर्फ उपर उपर पता होना चाहिए relative में कौन आ brother and sister यह लोग सब cover होंगे अब यह step वगर यह सब अभी ध्यान रखने की जरूरत नहीं है हाँ full batch अगर आप करते हैं उस time पर मैं आपको जरूर बोलता हूँ यह ध्यान रखो यह ऐसा है वैसा है बट अभी उतना उतना परक नहीं पड़ता है उससे क्योंकि उतना deep में यहा एक company के साथ regular business करता हूँ मैं company को हमेशा एक गुर्च भेशता हूँ और वो मुझे पैसा दे देती है यानि मैं supplier हूँ for the company business relation है so ऐसे cases में भी मैं company का auditor नहीं हो सकता क्योंकि independence खतम हो जाएगा कल चलके अगर मैंने audit report में कुछ गढ़बर लिख दिया तो ऐसे case में हो सकता है कि मुझे auditor करके हटा दिया जाए auditor के post से हटा दिया जाए और इसलिए यहाँ पर भी independence खतम हो जाता है यह सब points basically independence के उपर ही dependent है क्योंकि आपका important point है कि an auditor should be independent ठीक है so business relationship का क्या मतलब है so business relation यानि किसी भी प्रकार के transaction जो commercial nature के वो सब business relationship में cover होते है except क्या cover नहीं होगा कुछ asset transactions छोड़ दिये गए हैं जो कि permitted है जैसे कि commercial transactions जो permitted है under the act or the Chartered Accountants Act and the rules and regulations made there under so कुछ ऐसी professional services हैं जो कि permit की गई है जैसे कुछ certification की service हो गई मैं CA हूँ auditor हूँ but साथ में कुछ तो भी foreign exchange का एक certificate चाहिए था company को अब company मेरे पास आती है कि शर्मा जी आप हमारे statutory auditor है तो हमको यह certificate बना के देदो अब क्या मैं यह भी नहीं दे सकता तो दे सकता हूँ it is permitted तो कुछ ऐसी चीज़ें जो की permit की गई है वो चीज़ें मैं कर सकता हूँ then again commercial transaction in ordinary course of business की जा सकती है which is at arm's length price arm's length price का क्या मतलब होता है normal market price जितने भाव में दूसरों के साथ transaction कर रहे उतनी भाव में इनके साथ भी transaction किया जा रहा है बट ध्यान रखो यह सिर्फ गिंती के business के लिए काम क्या है हर business में आप transactions नहीं कर सकते यह सिर्फ तब चलेगा जब आप telecommunication कर रहे है telecommunication company का मैं auditor हूँ समझो मैं reliance communication का auditor हूँ या मैं समझो airtel का auditor हूँ अब airtel के लिए मैं audit करता हूँ तो क्या मैं airtel का mobile use नहीं कर पाऊंगा business relation आजाएगा तो नहीं वहाँ पर बुलाया आप use कर सकते हैं और यहाँ पर भी आप use कर सकते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है क्यो प्रकार airlines समझो अगर मैं indigo से travel करता हूँ तो क्या मैं inter globe aviation का audit नहीं कर सकता हूँ लेकिन वही है कि मुझे ऐसा नहीं होना चाहिए कि अरे शर्मा जी हमारे auditor है आपको पूरा free जितनी flight आप लेना चाहो ले सकते हो पूरे तो ऐसा नहीं होना चाहिए arms length price arms length price का मतलब है जो price दूसरों को लगता है वही price अगर मैं भी दे रहा हूँ then it is an arms length price there should not be any favor by the company और by the auditor कोई भी favor नहीं होना चाहिए अगर favor होगा तो independence खतम हो जाएगा तो normal मैं जो पैसा देता हूँ जो सब दे रहा है वो मैं दे रहा हूँ तो कोई दिक्कत नहीं बट हाँ अगर मुझे company बोलती है आपको पूरी flights free रहेगी तो फिर यहाँ पर मैं तो जान मुझके फिर उनके report में कुछ गड़बड नहीं लिखूंगा तो यहाँ पर भी गड़बड हो सकती है क्योंकि अगर मैं independent नहीं रहूंगा तो मैं proper reporting नहीं कर पाऊंगा तो वही चीज तो क्या मैं उस hospital में नहीं जाओंगा रहे मैं auditor हूँ आका महामत ले जाओ मुझे तो नहीं ऐसा नहीं चलता तो auditor हूँ तो भी मैं उस hospital में इलाज करवा सकता हूँ arms length price पे arms length का मतलब है जो normal लोगों से पैसा लिया जाता है वही पैसा मुझसे लिया जा रहा है देन hotels के case मे अगर मैं hotel का audit करता हूँ तो मैं उस hotel में रह नहीं सकता गया मैं अगर hotel का audit कर रहा हूँ और मैं दूसरे hotel में रहूंगा ऐसा थोड़ी चलेगा तो मैं वही होटल में रखा जाता है लेकिन हाँ जो भी पैसा है वो मैं proper दे रहा हूँ उसी प्रकार से और कोई ऐसे similar business similar business ही cover होंगे यहां ध्यान रगों हर business cover नहीं होता है सिर्फ यह गिंती के जो business है चार business बताए गए है यह चार ही व्यवसाय यहां पर cover होते है ठीक है तो ऐसा है फिर और कौन वेक्ती डाइरेक्टर और कौन वेक्ती ऑडिटर नहीं हो सकता so a person whose relative is a director or is an employment of the company as a director और की managerial person यहने simple बात यह है कि मेरा जो relative है वो अगर वहां पर director है so मैं audit नहीं हो सकता simple point है person who is in full time employment दो प्रकार के chartered accountants पाए जाते हैं दुनिया में एक जो employment में है दूसरा जो practice में है जैसे कि आप देखते हैं कि कोई वेक्ती CA बना और वो job करने चला गया इसको membership तो मिल जाती है he is a member of the institute of chartered accountants of India but he is not holding a certificate of practice he is in employment elsewhere कहीं पर वो job कर रहा है so he cannot be appointed as an auditor लेकिन अगर वो job नहीं कर रहा है वो अगर full time practice में है practice करता है वो practice करता है में उसके पास COP है certificate of practice लेना पड़ता है आपको institute से अगर वो COP hold करता है certificate of practice hold करता है then only he can be appointed as an auditor अगर he is in employment elsewhere then he cannot be appointed as an auditor उसी प्रकार से a person or a partner of a firm holding appointment in its as its auditor if such a person or partner is at the date of such appointment or reappointment holding appointment as auditor of more than 20 companies याने maximum 20 companies के आप audit कर सकते हैं 20 companies से ज्यादा कि अगर आप audit ले लोगे तो फिर वो नहीं चलेगा यह इसलिए बनाये गए rules क्यूंकि ऐसा नहीं होना चीव बहुत सारे audit ले लिया मैंने और फिर मैं काम नहीं पूरे कर पा रहूँ क्यूंकि इसमें due date होती है deadline होती है और इसलिए यहाँ पर बताया गया 20 companies maximum यह मैं आपको तो यह 20 करने के लिए आपको क्या क्या चीज exclude कर दी जाएगी तो OPC नहीं cover होती OPC के आप कितने भी audit करो dormant companies नहीं cover होती क्यूंकि कामी नहीं कर रहे है small companies नहीं cover होती यह भी एक प्रकार के private company होती है जिसका turnover और paid up share capital prescribed limit से कम है and private companies जिसका paid up share capital 100 करोट से कम है वो भी cover नहीं होती even if they are not small companies उनका turnover बहुत है बट फिर भी अगर उनका यह कम हो गया private companies जिनका paid up share capital कम है तो वो इसमें cover नहीं होगी means उनको आप कितनी भी ऐसी companies का audit कर सकते हैं उनको यह 20 companies वाली limit नहीं लगती 20 companies यह Companies Act की बात बताई गई है और overall ICI अलग limit भी लगाता है वो आपको पता ह है वो आपने अब audit में पढ़ा होगा कि overall limit भी होती है कि ICI बताएगा maximum आप 30 companies के audit कर सकते हैं 30 entities के audit कर सकते हैं including companies tax audit वो सब वो बताते हैं तो यहाँ पर सिरफ companies act के बात हो रही है यहाँ पर tax audit वगरे की coverage नहीं है फिर एक person जिसको convict किया गया है गुनेगार साबित हो गया ह ROP नहीं बुला है accused नहीं बुला है यहाँ पर क्या word यूज किया है convict convict का मतलब है उसके उपर गुना साबित हो चुका है तो अगर उसके उपर गुना साबित हो चुका है for an offense involving fraud and a period of 10 years has not elapsed यहने वो 10 साल तक के फिर auditor नहीं हो सकता आज अगर पकड़ा गया तो वो 10 साल तक के auditor करके appointment नहीं किया जा सकता वैसे उसी प्रकार से any person who's subsidiary और associate और any other entity is engaged on the date of appointment in consulting the specialized services as provided in 144 यहने अगर आप यह services दे रहे है 144 वाली तो फिर आप audit की services नहीं दे सकते कौन कौन सी services इसमें cover होती है अगर आप खुद accounts यह bookkeeping कर रहे हैं यहने मैं खुदी books of accounts लिखता हूं और मैं खुदी check कर रहा हूं तो यहाँ पे तो गलती पकड़ी नहीं जाएगी और शायद पकड़ी जाए भी तो मैं बताओ नहीं क्योंकि मेरी खुद की गलती थी मैं कैसे क्या बता दूंगा तो यह एक दिक्कत जा सकती है और इसलिए bookkeeping और accounting service अगर आप दे रहे हैं तो ऐसे cases में you cannot be appointed as an auditor. Actual services means आप कोई estimates का काम करते हों उनको ग्रैचुटी वगरे के calculations करके देते हों आप उनके कोई भी risk calculations करके देते हों तो ऐसे cases में आप उनके auditor नहीं बन सकते हैं. Investment advisory services, investments related या investment banking services इन से related आप कोई services दे रहे हैं तो आप auditor नहीं हो सकते हैं. Rendering of outsource financial services और कोई financial services बाहर से उन्होंने बाहर outsource कर दिया और हम वोग करके दे रहे हैं उनको तो वो नहीं चलेगा. Management services and where the अगला point है जब यह disqualification हो जाएगा बाद में 141 का अगर disqualification इवन बाद में होता है तो मान लिया जाएगा he has vacuated the office and it will be deemed as a casual vacancy यह ध्यान रखना इसको भी casual vacancy मानते हैं. Means अगर यह पूरी जो disqualification है 141, 144 वगर की अगर यह बाद में भी हो गई यहने पहले तो नहीं थी बट बाद में वो क्या हो गया बाद में वो employee बन गया यह बाद में वो कहीं पर partner बन गया और इसलिए disqualify हो गया. तो मान लिया जाएगा he has vacuated the office यहने simple बात यह है कि पहले वो appoint कर दिया गया था auditor और बाद में अगर disqualify होता है तो यहाँ पे भी मान लिया जाता है कि उसने office छोड़ दिया और यह casual vacancy मानी जाएगी. Casual vacancy का क्या मतलब है? Casual vacancy का मतलब है 10 और पूरा होने के पहले जब vacancy हो जाती है that is called a casual vacancy. फिर compulsory है हर company को appoint करना यह आपको पता है और auditor opinion देगा. 141 के बाद important एक section जो है 139 बहुत important section appointment of auditors किस प्रकार से होता है? दो प्रकार के auditor होंगे first auditor and subsequent auditor. Section 139 बताता है deals with the appointment of subsequent auditor. वो बोलता है कि subsequent auditor जो है यह AGM में appoint होगा. यह तब की बात हो रही है जब हम non-government company की बात कर रहे हैं. सो पहले क्या बताया गया है? पहले बताया गया है subsequent auditor non-government company का appoint होता है in the AGM by the members. members उसको appoint करते हैं और यह कब तक के office hold करता है? यह first AGM खतम होने के बाद 6th AGM तक के office hold करेगा. इसका मतलब है कि यह auditor रहेगा for total 5 years. 5 years का period तक के यह auditor रह सकता है. ठीक है? मैं eximum. So 5 years तक के यह रहेगा subject to ratification at every general meeting. ठीक है? यह वाला जो point है वैसे इस पे अभी कुछ changes भी आये हैं बट आपको applicable नहीं है फिलान. फिर government company का अगर auditor है तो वो कैसे appoint होंगे? ध्यान रखो मैं subsequent auditor की बात कर रहा हूँ, first auditor की बात नहीं कर रहा हूँ. Subsequent auditor of a government company कैसे appoint होगा? तो यह appoint किया जाता है C&AG, Comptroller and Auditor General of India. तो C&AG appoint करता है within 180 days from the commencement of the year, यहने जब चालू हुआ है साल, वहाँ से 180 days. जैसे यहाँ पे भी हमने AGM में बोला, वैसे ही लगबग वही date आती है, लगबग उसके आसपास ही आता है. ठीक है? क्योंकि AGM होने की date रहती ही maximum 6 months, तो पहले भी हो सकती है, और पहले होगे तो वह हाँ appoint होगा, वैसे ही government company में 180 days बोला है, जो कि near about वही 6 मेने के आसपास आता है, बट आपको ध्यान रखना है, जो हम law की बात करते हैं, तो 180 days अलग चीज होती है, 6 मेना अलग चीज होती है, तो इसलिए आपको 180 days ही ध्यान रखना है, और यह office तब तक hold करेगा, जब तक कि वो अगली AGM खतम नहीं हो जाती, ठीक है, अगली यहने, यहाँ पे 6th AGM हर जगे रहेगा, यहने 5 साल का tenure रहता है, कोई भी auditor का, पिर अगर first auditor है, तो first auditor कैसे appoint होते हैं, अगर government company नहीं है, तो board of directors 30 days के अंदर appoint करते हैं first auditor को, ठीक है, अगर board of directors नहीं appoint करते हैं, तो 90 days का time है यहाँ लिखके नहीं दिया है, बट 90 days का time है, 90 days में appoint किया जाता है by the members, यहाँ पे फिर shareholders या members appoint करेंगे, अगर board fail हो जाता है to appoint the auditor within 30 days, तो यहाँ पे appointment होगा within 90 days by the members, फिर government company है, तो government company में CNAG 60 दिन के अंदर appointment करती है, अगर CNAG नहीं किया within 60 days, तो board of directors appoint करेगे 30 days के अंदर, अगर board of directors ने भी appoint नहीं किया, then next 60 days में EGM में appoint किया जाता है, यहाँ पे भी EGM में appoint होगा, member जब appoint करेगा, तो EGM में करेगा, क्योंकि EGM में नहीं कर सकते हैं, EGM में होगा, EGM में appoint करेंगे तो वो वाले साल का audit कौन करेगा, जो EGM में आपको प्रस्तुत करना है, और अब भी किसी भी वेक्ति को appoint करना चाते हैं, as auditor उसका आपको qualification वगरे तो देखना ही है, साथ में यह देखना है कि क्या वो 20 company के audit hold करता है, यह important point है, उससे आपको certificate लेना पड़ता है, उससे consent और साथ में certificate, certificate पर question कभी आ सकता है आपको, कि क्या certificate देना पड़ता है, तो उसक disqualified नहीं हूँ, 141 में, जो अभी मैंने आपको बता है, 141 disqualification से deal करता है, यह भी मुझे बताना पड़ेगा, I am not disqualified in the section 141, और company को फिर यह file करना पड़ेगा within 15 days of the appointment of the auditor in general meeting in form ADT-1, ठीक है, फिर retiring auditor को आप reappoint कर सकते हो, अगर वो disqualified नहीं है, या ineligible नहीं है, तो उसको आप अपउइंट कर सकते हो, फिर से, यह तो simple है, casual vacancy, casual vacancy का मतलब होता है, जैसे कि death हो गई, अगर कोई auditor था, वो auditor करके, auditor करके appointment किया गया था company में, बट उसकी death हो जाती है, तो essay cases में क्या होगा, अब essay cases में casual vacancy कहलाती है, so death में हो जाती है casual vacancy, disqualification हो गया, जैसा अभी मैंने अगर 141 का disqualification हो गया, तो essay cases में भी it will be deemed as a casual vacancy, resignation of the auditor हो गया, resignation, छोड के चला गया वो, तो वो छोड के भी जा सकता है assignment, dissolution of the firm, dissolution अगर हो गया है, तो वो भी जैसे firm ही खतम हो गई, जो firm appoint की गई थी, फिर his appointment is not ratified by the members, तो essay cases में भी मान लिया जाएगा casual vacancy है, अगर casual vacancy है तो casual vacancy में क्या होगा, other than government company है, तो casual vacancy fill कर सकता है board of directors, board of directors को time मिलेगा, 30 days का, 30 दिन का, 30 दिन के अंदर वो appoint कर सकते हैं, एक नए auditor को, बट अगर resignation के कारण हुई थी ये vacancy, so जब भी casual vacancy हुई, 30 days के अंदर appoint तो कर दिया जाएगा, लेकिन ये board of directors करेंगे, ध्यान रखो board of directors जब word है, तो board of directors ही होगा, अगर यहाँ पे कभी आपको ऐसा question आता है कि, एक managing director appoint कर रहा है, directors को, sorry, auditors को, तो यहाँ पे क्या ये valid है, नहीं, board of directors बोला है नहीं, board of directors, managing director नहीं चलेगा, भले हो MDA है, बट वो नहीं चलेगा, board बोला मिन्स board, collectively सब लोगोंने meeting करके appoint करना यहाँ board बोला है, वहाँ board of directors ही रहेगा, आप वहाँ पे ऐसा नहीं मान सकते हैं, कि एक individual managing director को power दे दिया, तो वो appoint कर लेगा, वैसा नहीं चलेगा, यहाँ पे board बोला है नहीं, collectively सबको मिलके ही करना पड़ेगा, managing director cannot appoint, धान रखना आपको case study अगर है, या कैसे भी MCQ बना के भी यह पूछा जा सकता है, फिर casual vacancy अगर लेकिन resignation के कारण हुई है, तो साथ में आपको general meeting बुलाके, तीन मेहने के अंदर इसको approval करवाना पड़ता है from the members, क्यों क्योंकि resignation था, उसने छोड़ के गया है, तो ऐसे cases में directors अपने पसंद से किसी को भी appoint तो कर सकते हैं, पर खिलमती देना पड़ता है, अगर resignation के कारण नहीं है, तो यह वाला point नहीं लगता, अगर resignation के कारण है, तभी यह लगेगा, resignation नहीं है, तो यह वाला point नहीं लगेगा, ठीक है, फिर government company के case में अगर casual vacancy होती है, तो CAG within 30 days, और CAG नहीं करता है, तो board of directors within next 30 days, ठीक है, तो 30 days का basically time है, बाकि resign करते हैं, तो resign करने के time, जो resign कर रहा है, auditor उसको ADT3 एक form होता है, यह सब forms मैंने आपको पूरी पैच में बताया हूँ, यह याद रहे तो बढ़िया, नहीं रहे तो मतलिको, गलत मतलिकना लेकिन, so ADT3 में यह file करना पड़ता है with the company, ROC और government company है, तो CAG को बतान पड़ता है कि मैं withdraw कर रहा हूँ from the assignment, मैं यह audit छोड रहा हूँ, so यह आपको बताना पड़ता है, rotation of auditors, rotation का मतलब होता है कि auditor को change करना, आपको change करना compulsory है, क्योंकि जो auditor से auditors का term fix किया गया है, अगर एक individual auditor है, तो उसको 5 साल का एक term होगा, 5 years, अगर एक firm of auditors है, तो ऐसे 5 सा साल अपॉइंट कर लिया था, so उसको आप फिर बाद में 5 साल नहीं कर सकते हैं, अगर आपने एक firm को 5 साल और 5 साल करके ऐसे 2 term के लिए अपॉइंट कर लिया था, तो उसके बाद के आप term में अपॉइंट नहीं कर सकते हैं, ठीक है, so इसको ही हम बोलते है, rotation क्या हर company को करन नहीं है, all unlisted public companies जिसका जो paid up share capital है, 10 crore या उससे जादा है, इसको भी करना ही है, ठीक है, तो भले unlisted है, बट 10 crore के उपर capital हो गया ना, तो आपको यह करना पड़ेगा, all private limited companies जिसका paid up share capital, यह गलत है यहाँ, 20 crore की जगे, 50 crore कर दो इसको, 50 crore से जादा है, 50 crore या उससे जा लगते हैं, उसी company को लगेंगे जो इस prescribed 4 प्रकार में cover होगी, यह 4 ही प्रकार की cases है, पहला case, listed company, दूसरा case, unlisted public company, बट 10 crore का paid up share capital, तीसरा case, all private companies जिनका 50 crore के उपर या 50 crore तक के paid up share capital है, and all other companies, यह कोई भी हो, public हो, private हो, कोई भी हो, इनको भी rotation का period लगेगा, rotation वाला rule लग अगेगा, अगर इनका deposits वगर है, या borrowings वगर है, या कोई भी bank से पैसा लिया गया है, जो की 50 crore के उपर जा रहा है, so total यहाँ पर कितना आता है, तो 110 आता है, 10, आपका unlisted public company, 50, आपके private companies, और 50, कोई भी company अगर उसकी borrowings, बाहर वालों का पैसा आपने 50 crore के उपर लिया है तो आपको करना ही पड़ेगा rotation, ठीक है, फिर it does not apply to OPC and small companies, तो small company अगरे को भी नहीं लगेगा, OPC को नहीं लगेगा, फिर companies covered above shall not appoint और reappoint, वो ही है, rotation, अगर वो rotation में आ रहे हैं, तो वो appoint करेंगे, अगर individual है, तो only for one term of 5 years, 5 साल के लिए, एक audit firm है, तो आप two terms of 5 years, यहने 5 plus 5 ऐसा करके आप 10 साल तक कि आप appoint कर सकते हैं maximum, और individual auditor who has completed his term under A, shall not be reappointed for 5 years, यहने इसके बाद 5 साल का cooling रहेगा, और यहाँ पे भी firm के case में 5 साल का cooling रहेगा, एक point उपर जो बताना में भूल गया, यह जो 20 की limit है, 20 maximum audit आप hold कर सकते हैं, जो limit है, यह individual के हिसाब से है, अगर आप partnership firm में 3 partners है, तो 3ों की 20, 20, 20 करके 60 की limit हो जाती है, ठिक है, so partnership firm है, तो उनकी limit, जो है वो limit, उस हिसाब से double होगी, अगर 2 partner है, 3 है, तो 3 times हो जाएगी, 10 partner है, तो 10 times हो जाएगी, ठिक है, तो 20 की जगे 200 हो जाएगी, फिर, यह भी cooling की बात कर रहा है, यह भी cooling की, यह बात कर र नहीं कर सकते आप दूसरे को एक करो पीति को इसको rotation बोला गया यह ने पहले गुपता जी को-पांड़ेशन है यह रोटेट हो रहा है तो रोटेशन का जो कंसेप्ट है, रोटेशन का मतलबी है कि वो घूम रहे हैं, तो आप उसी ओडिटर को फिर से 5 साल बाद कर सकते हैं पॉइंट, और इसलिए इसको हम रोटेशन बोलते हैं, जनरली कंसेप्ट ऐसा ही करती हैं, एक बार एक को अपॉइंट कियें, फिर उसको न करते हैं ये लोग, और इसलिए रोटेशन बोलते हैं हम इसको, फिर बाकी ये सिंपल है, ट्रांदिशनल प्रोविशन है, ये कोई काम का नहीं है, तो वो मैं आपको नहीं बता रहा हूँ, और ये सिंपल है कि अगर मैं एक जगे से रिटायर हो गया हूँ, मेरा 5 साल का टे हूँ, पार्टनर हूँ, तो मैं एक कंपनी का अगर ऑडिट छोड़ रहा हूँ, मैं यहां से रिजाइन कर रहा हूँ, रिजाइन यहने मैं समझो मेरा टेन्योर खतम हो गया, तो अब मैं तो अपॉइंट करें नहीं जा सकता, इसके अलावा मेरी जो फर्म है वो भी क्योंकि जो आडिट कमिटी का कंसेप्ट है, हाँ, मुझे एक्चुली कोश्चन्स आपके दिख नहीं रहे हैं, कोश्चन्स आया में जो मोबाइल पर दिखा, वन सिकेंड, हाँ, होल्डिंग सबसेडरी कंपनी में रोटेशन, हाँ, ऐसे कोई एक्सेप्शन नहीं है, हाँ, ratification of appointment of last auditor in AGM का कौन सा rule exam में applicable है, तो law में तो ऐसा कोई rule नहीं आया, मेरे खेल से audit में institute ने बताया है ऐसा कुछ, कि आपको हर साल ratify करने की जरुरत नहीं है, तो audit के एक बार मेरे को देखना पड़ेगा, law में अभी तक के इन्होंने बताया है नहीं, जैसे आ जाना च पर दिया हुआ है, ठीक है, तो audit के, अगर RTP में, audit के amendments में आया होगा, तो आप उसके हिसाब से फिर वो भी मान सकते, कई बार ऐसा होता है, institute एक जगे amendment दे देता है, दूसरे जगे नहीं देता है, ऐसा पहले भी हो चुका है, even law में amendment आ गया था, but accounts में नहीं आया, या accounts में आ गया, और law में नहीं आया, तो ऐसा होते रहता है, तो ऐसे cases में क्या करना चाहिए, तो आपने दोनों clarify कर देना चाहिए, कि ये है, साथ में ये भी rule है, ठीक है, तो ये amended rule है, और ये पुराना rule है, तो दोनों चीज़ लिग दो, that will be better, ठीक है, चलो, audit committee, audit committee वैसे क्योंकि section 177 में आता है, तो ये आपके course में वैसे नहीं होना चाहिए, बट फिर भी ये आपको दिया हुआ है, तो हम ये पढ़ेंगे, वैसे आपको सिरिफ section number 148 तक के है, तो वैसे basically इसके उपर question आना नहीं चाहिए, 177 पे, बट फिर भी अगर आ जाता है, तो आपको पता होना च committee, अगर company listed company है, तो उसको audit committee रखना है, public company with paid up capital 10 crore है, तो रखना है, public company 100 crore के उपर का turnover है, तो रखना है, all public companies, अगर आप देखो तो सब public companies है, चारों companies सिर्फ public companies है, तो पहली चीज़ तो होता है, कि जो 177 है, ये सिर्फ public company को लगता है, बाकी कोई company को नहीं लगता, ठीक है तो public companies में लगेगा, अगर उसके outstanding loans, deposits वगर है, ये 50 crore, यहां 50 crore है, यहां लिखा नहीं है, गायब हो गया, तो यहां कहीं कहीं ऐसा हुआ है, due to editing, कहीं कहीं पे कोई-कोई चीज़ गायब हो गयी, तो यह 50 crore की limit है, लिख के रख लोज, ठीक है, तो यहां पे 150 और 10 ऐसा ह है, तो सब लेकिन public companies है, अगर उसका paid-up share capital 10 crore के उपर है, turnover 100 के उपर है, या उसका borrowings वोगर है, वो 50 crore के उपर जा रही है, वैसे तो यहां पर यह भी words पर question आ सकता है आपको कि कौन-कौन सी borrowings, तो aggregate, outstanding loans and borrowings और debentures और deposit यहां पर सब cover हो गया, कहीं-कहीं word लिखा होता है, सिर्फ borrowing from the financial institutions and banks, तो फिर सिर्फ उतना ही cover होगा, ठीक है, तो जहां जैसा लिखा है, उतना ही cover होता है, अगर audit committee आपको required है, तो required है तो यहां पर auditor को directly board of directors recommend नहीं कर सकते, it will be recommended by the audit committee, audit committee इसका नाम बताएगी कि इस वेक्ति को हम auditor appoint करना चाते हैं और उसका experience और बाकी भी उस का recommendation किया जता है, board उसको agree करता है अगर तो board इस वेक्ति का नाम रखेगा in the AGM और उसका appointment होगा, अगर board disagree करता है कि नहीं नहीं हम को इस वेक्ति का appointment नहीं करना है as the auditor, so board will send back the recommendation to the audit committee and audit committee will consider the reasons, उसमें reasons भी लिखा होगा along with reasons होता है, वो reasons देखेगा और उसके बाद पिर audit committee या तो चाहे तो दूसरा auditor को रखे या फिर उसी auditor को वो फिर से recommend कर सकता है, फिर अगर audit committee के requirement नहीं है तो simple है, यहाँ पर board will recommend the name of the individual or the firm to the members और members will appoint the auditor, अगर audit committee नहीं है तो 140, 140 जो मैंने पिछले बार बताया था, पिछली class में, कल के class में, जिसमें मैंने आपको बताया था, special notice के बारे में, special notice कब देना पड़ता है, तो दो-चार cases आपको बताया था, चार cases बताया था, दो cases auditor से related थे, दो cases director से related थे, director वाले cases आपको नहीं है, बट auditor वाले cases आपको ह तो हमने जब पढ़ा था तो हमने देखा था कि 140 जो है 140 मैंने आपको बुला था साथ में पढ़ना है आपको along with 115 115 और 140 यह साथ में पढ़ना है आपको 140 यह क्या बताता है removal या resignation of auditor and giving of special notice यह दोनों से deal करता है removal as well as resignation resignation के बारे में already मैंने बताया कि अगर resignation होता है तो फिर वो auditor will have to inform the company and the register कि मैं resign कर रहा हूँ और अगर government company है तो CAG को भी बताना पड़ता है कि मैं resign कर रहा हूँ उसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि किसी भी auditor को आप remove करें before the expiry of his term तो यह किया जा सकता है only by special resolution देखा appointment होता है ordinary resolution से बट removal करना है अगर आपको 140 के हिसाब से तो it will be always by special resolution removal special resolution appointment ordinary resolution फिर हां after obtaining the previous approval of central government central government से approval लेना पड़ता है अब application shall be made to central government within 30 days of the resolution passed by the board board resolution के बाद board resolution पहले पास होगा कि इसको हम हटाना चाहते हैं और उसके बाद फिर आप application करोगे government को government permission देगे फिर special resolution पास होगा तो यह process कैसी चल रही पहले board resolution फिर permission लेंगे आप permission from central government फिर special resolution पास होगा इस प्रकार से यह पुरा process चलेगा फिर 60 days के अंदर company should hold the general meeting after the receipt of the approval from central government फिर आपको filing करना है mgt14 में कल मैंने गलती से mgt14 बताया था mgt11 फिर बाद में अपने correct कर लिये थे mgt11 proxy form mgt14 क्या है तो mgt14 actually filing of resolutions है यह भी पिछले chapter में आता है 117 section जो है इसमें बहुत सारे resolutions बताएगा है कि यह resolutions आपको file करना पड़ता है with the register कोई काम के नहीं है आपको रटने के बिलकुल आवशक्ता नहीं है you can ignore 117 ठीक है बट आपको उन में से एक resolution यह भी है यह आपको file करना पड़ता है कि हम इसको हटाना चाह रहे हैं फिर appointment of another auditor than the retiring auditor section 140 बताता है कि अगर आप tenure खतम होने के पहले पात साल या दस साल का जो भी tenure है वो खतम होने के पहले अगर दूसरे विक्ति को appointment करना चाहते हैं तो आपको पहले special notice देना पड़ता है special notice क्या था तो मैंने आपको बताया था कि special notice यहने जो members है members देंगे यह company को और company फिर इसको intern देगी बाकी के जितने भी members है यह सब लोगों को notice देगी कि ऐसा ऐसा special notice आया है कि इस विक्ति को appointment न किया जाए इसमें कितन ऐसा कहीं कहीं हो गया है कि यह आगे छूड़ गया है पूरा नहीं दिख रहा है तो आप वो पूरी बुक में से देखके लिख सकते हैं वैसे मैं पढ़ाते पढ़ाते जितना ध्यान आ रहा है उतना मैं बता रहा हूँ पिर जैसे ही notice आएगा on receipt of the notice of the resolution the company shall forthwith send the copy to the retiring auditor की भही देखो आपको appoint न किया जाए इसके लिए एक लेटर आया है इसके बाद auditor को एक opportunity होगी कि वो अपना कुछ representation दे कि भही मुझे क्यों निकाला जा रहा है मैंने तो कुछ गलत काम नहीं किया लेकिन it should not be for defamatory purpose वो अगर representation देना चाता है तो वो दे सकता है वो बोलेगा company को ठीक है मेरा ये representation है ये भी circulate कराओ members को क्योंकि कुछ लोग आरोप लगा रहे हैं इसको appoint मत करो तो इसको भी सफाई में कुछ बोलने का अधिकार है तो वो अपने सफाई में बोलेगा कि मैं दिन में तीन बार नहाता हू नहीं वो सफाई अलग चीज हो गई यहां पर वो सफाई देगा कि देखो मैंने कुछ गलत नहीं किया हूं फिर भी यह लोग मुझे निकालना चाह रहे हैं फिर यह भी भी भेजना पड़ता है तो it will be circulated along with the notice भेजना पड़ेगा it will send the copy of representation to every member और अगर वो नहीं दे पा र चले यह पूरा पढ़ा जाए ठीक है बट यहां पर अगर auditor गलत काम कर रहा है हाँ एक और चीज है opportunity of being hurt देना चाहिए और साथ में यह जो point है अगर ट्रिबिनल को लग रहा है कि auditor गलत काम कर रहा है जान बुझ कि वो representation ऐसा बोल रहा है ऐसा दे रहा है जिससे abuse करना चाहता न इसको पढ़ा जाएगा तो वो भीजने और पढ़ने को मना कर सकते हैं कि section 169 अगेन आपको नहीं है बट यह डिरेक्टर से डिल करता है यह डिरेक्टर वाला case भी जैसे 140 है बिल्कुल सिमिलर एक section आपको दिखेगा 169 अगले साल final level पर डिरेक्टर को अगर आप उसके 10 और पूरा होने के पहले अगर निकालना चाते हैं तो फिर आपको same process follow करना पड़ता है 115 का आपको notice देना पड़ता है और आपको उसको remove करने के लिए फिर पूरा वो यह representations हो गए उस टाइप की बिल्कुल similar process आपको डिरेक्टर की chapter में अगले साल देखने को मिलेगी फिर liabilities है liabilities में वैसे तो आपको नॉर्मल यह बता है if an auditor contravence the provision वैसे तो मैंने आपको बूला हो कि penalties याद मत रखना बट आपको यह ध्यान रखना चाहिए क्यों ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि यह जो है यह आपको खुद के उपर लगने वाली penalties है तो यह आपको पता होना च बाकी liabilities same cost auditor को भी लगती है 148 148 वही है cost auditor के बारे में 148 बताता है आखरी section है इस particular chapter का वैसे तो यहने पूरे topic का आपके course का बट यहाँ पर क्या बताता है 148 बताता है कि government अगर चाहे तो किसी भी company को या class of companies को बोल सकती है कि आपको cost audit भी कराना है जिनको cost के items maintain करना होता ह उनको यह बोला जा सकता है ठीक है उसमें भी prescribed companies के classes होगरे बताया जा सकते हैं बाकी किसे सब जो भी provisions है उसके appointment, reappointment यह सब से related जो provisions है वो लगबग similar है जैसे कि एक normal auditor को लगते है तो 139 वाला जो है वैसा का वैसा रहेगा पिर again penalty clause दिये हैं आपको और यह बताया है cost auditor किस-किस को लगता है यह आपको याद रखने की ज़रुरत नहीं है नहीं भी याद रहा तो चलता है ठीक है तो यह नहीं पढ़ेंगे तो चलेगा remuneration of auditor कोई काम का नहीं है, remuneration कैसा होगा तो remuneration generally वैसे तो meeting में fix करना चाहिए AGM में लेकिन अगर AGM में fix नहीं कर रहा है तो board of directors के उपर भी कई बार हम छोड़ देते हैं कि remuneration जो है वो board of directors ध्यान रखेगा ठीक है तो यह भी कोई ऐसा बहुत ज़्यादा काम का नहीं है auditor ने sign करना चाहिए यह भी बखवास से कोई काम का नहीं है, auditor ने खुद sign करना चाहिए अगर एक partnership firm है तो वो auditor ने sign करना चाहिए जो CA होना चाहिए वो important है तो auditor की sign होना जरूरी है in the audit report बाकी फिर हाँ, अगर कोई qualification दिया है, जैसे auditor ने कुछ गलत बताया है कि यहाँ पर company गडबड कर रही है, यहाँ पर गलती हो रही है company से, तो ऐसे cases में auditor के जो comments है, उसके उपर board फिर अपना खुद का एक यह देगा, एक remark देगा, यह तो खेर auditor remark हो गया, बोर्ड जो है, बोर्ड भी यह बताएगा कि यह हमारे पास, auditor ने यह qualification यह adverse remark दिया था, opinion दिया था, तो इसमें हमारी क्या सफाई है, तो यह board report में लिखता है, auditor को general meeting attend करना है, यह भी simple सा point है, कोई खास बात नहीं है, so auditor should attend the general meeting either through himself or through duly authorized representative, लेकिन वो व्यक्ती भी होना चाहिए, जो auditor बनने के काबिल है, तो उसको आप भेज सकते हैं, बाकि यह आप एक बार देख लेंगे, कोई काम का नहीं है, और punishment for contravention, यह अपको ध्यान रखना है, फिर से, so liabilities for the officers and its company and its officers, so अगर यह कोई भी sections का contravention होता है, तो company और उसके officers पे penalty बताएगे 25,005,001,001,001 और एक साल तकी सिसा, powers and duties of auditors and auditing standards, यह मैं आपको read करके नहीं बताता हूँ, यह आपको पूरा पढ़ना पढ़ेगा, इसके mnemonics बगरे मैंने बताया था, a, b, c, d, e, बगरे बनते हैं इसमें, so आपको यह एक बार खुद पढ़ लेना पढ़ेगा, so powers of auditors में इसको क्या बताना है, क्या-क्या अधिकार है, यह कोई भी premises enter कर सकता है, check कर सकता है, यह सब चीज़े बताई गई है, तो उसमें बहुत कुछ समझाने का नहीं है, तो आप यह एक बार पढ़ लेंगे, तो यह सब चीज़े आपको बताना पड़ता है, जो जो information आपने मंगे थे, क्या वो information आपको मिली है, क्या जो भी आप report दे रहे हैं, वो सही है, is it true and fair to the best of your knowledge and belief, यह सब चीज़े उसमें बताई जाती है, तो यह आप एक बार read कर लेंगे, यह मैं इतना detail में अभी नहीं जाना चाहता, क्योंकि कोई खास काम का नहीं है, फिर यहाँ पर अपना एक chapter और complete होता है, आपको सिर्व यह sections घर पर पढ़नेना पड़ेगा, 143, बहुत बड़ा section है, तो वो उसमें अगर time देंगे, तो और आदा पॉन घंटा जबरदस्ति का waste हो जाएगा, तो अपन उसमें time नहीं देंगे, वो एक बार से पढ़ने का है, कि आपको क्या report करना है, क्या नहीं करना है, तो वो नया कारो मेरी ख्याल से लेकिन आपको apply नहीं होगा, वो भी आपको audit वाले सर ने बताया चूंगे, यह नया कारो आपको apply हो रहा है या नहीं हो रहा है, वैसे होने वाला था, बट अल्टिमेटली उसको postpone किया गया था, कोरोना के चलते हैं, तो मेरी ख्याल से नया कारो भी जो है, वो आपको apply नहीं होगा, ठीक है, बट फिर भी audit वाले सर से आप confirm कर लेना, हाँ, अब हम आते हैं, other laws के उपर, other laws का topic अपन देखते हैं, पहले हम Indian contract act देखेंगे, contract act के बाद negotiable instruments act, पूरा line से चलेंगे हम, फिर general clauses act, general clauses act जो है, यह मैं आपको बताऊंगा, from the full book, full book में से मैं आपको कौन से point important है, कौन से important नहीं है, वो मैं आपको साथ साथ में मात कराते जाओंगा, इसके अलावा, अपना जो last chapter है, interpretation of statute, वो भी मैं आपको बताऊंगा, और आपको अगर लगता है कि इसके पूरे videos देखना है, तो मुझे आप बता सकते हैं, मैं आपको full videos भी available करा दूँगा, ठीक है, वैसे अभी उतना time नहीं है, तो अभी आपने उतना time नहीं देना चाहिए, आखरी time पे जितना आपने पढ़ा है, सिर्फ उतना ही पढ़ना चाहिए, ठीक है, बट वैसे तो मैं बोलता हूँ, आप छोड़ो मत, कई लोग पूछते हैं, sir, general clauses छोड़ दिये तो चलता क्या, तो वो ऐसे लोग हैं, जिन्होंने class नहीं किया होगा, क्योंकि अगर आपने class किया है, तो फिर आपको पता है कि general clauses act में कुछ नहीं है, बहुत ही आसान सा act है, so class proper अगर करते हैं, तो अपने को कोई दिक्कत नहीं आती है, चलो, contract of indemnity, indemnity guarantee वा So contract of indemnity में, सबसे पहले तो एक वेक्ति होता है, जिसको हम बोलते है, indemnity fire, जैसे कि insurance company, दूसरा वेक्ति होता है, जो indemnity fight कहलाता है, या indemnity holder कहलाता है, और वो promise करता है, promises to save from loss, तो नुकसान से बचाना, loss जा फिर even कई बार compromise, या suit वगरे, cost of suit, ये चीज़ों से भी बचाने के वो वादा करता है, so यहाँ पर क्या के चीज़ों की indemnity होती है, सबसे पहले तो ये contract है, तो क्योंकि ये contract है, तो contract के हर एक essential element मौझूद होना चीए, यहाँ पर loss होगा, तभी आपको पैसा मिलेगा, अगर loss होता ही नहीं है, तो कोई पैसा नहीं मिलेगा, so ये indemnity है, indemnity का मत सकता है, जैसे act of nature, act of God, आग लग गई, भूकम पा गया, तो ऐसे cases में भी जो नुकसान होगा, वो नुकसान की भी भरपाई करने का वादा किया जता है, discharge of liability, holder को रुकने की जरुरत नहीं है, कि पहले आगे वाला, जैसे समझो, एक वेक्ति है, उसका loss होगया, उसकी car का accident होगया, तो ऐसा जरूरी नहीं है, कि पहले ये वो car code ठीक कराएगा, repair कराएगा, और उसके बाद वो reimbursement claim करेगा, वो directly बोल सकता है, indemnity fire को, कि भाई, भी बोला जा सकता है, cashless, directly तुम ही पैसा दो, ये भी बोला जा सकता है, rights of indemnity holder, तीन प्रकार की चीजों से indemnity मिलती है, पहला तो damages, नुकसान हो गया, अगर तो नुकसान की indemnity उसकी भरपाई की जाएगी, दूसरा all cost, cost का मतलब है cost of suit, so cost of suits के लिए indemnity होती है, cost of suits means case file करने क खर्चा, but prudent होना चीए, कि मुझे पता है कि यार यहां तो पैसा मिली जाएगा, तो मैं जान बुच के बहुत जादा खर्चा कर रहा हूँ, ऐसा नहीं होना चीए, उसी प्रकार से cost of all the sums, जो कि compromise of suit में लगा है, जब हमने समझाता किया, तो समझाता करने में हमारा नुकस नुकसान हुआ, तो यह नुकसान की भरपाई करने के बात की जाती है, बट अगेन ये भी जो है, ये भी एक prudent calculation होना चीए, ऐसा नहीं कि भाई मिझे पता है कि नुकसान की तो भरपाई होई जाएगी, तो जान बुच के कम में compromise कर लो, ऐसा नहीं चलेगा, तो यह तीन च के topic पे आपको question नहीं आएंगे, guarantee के topic पे आपको question आ सकते हैं, हाँ, दर्शना का question है, there is no specific penalty mentioned for auditor in 146, 147, हाँ, वहाँ पे specific कोई penalty नहीं है, ठीक है, तो जितनी penalties आपको common बताई गई है, उतनी ही penalties आपको लगेगी, चलो, आगे बढ़ते हैं, Contract of Guarantee, guarantee में क्या होता है?, तीन parties होती है, तीन contract होते हैं, एक वेक्ति होता है, जिसको पैसे की जरुरत है, वो पैसा मांगने जाता है विक्ति के पास जो अमीर आदनी है, और तीसरा वेक्ति उसको surety देता है, यने, जैसे एक वेक्ति था उसको पैसा चाये था, लेकिन उसक पैसा मिल नहीं रहा था क्योंकि उसके पास कोई property नहीं थी रखने को तो ऐसे cases में वो अपने दोस्त के पास जाता है और दोस्त को बोलता है भाई तुम चलो और इसको बोलो कि मैं पैसा वापस कर दूँगा और अगर मैंने पैसा वापस नहीं किया तो तुम पैसा दे दोग जो तीसरा विक्ति है जिसने वादा किया था कि हाँ ये पैसा दे देगा अगर उसने नहीं दिया तो मुझसे ले लेना तो इसका हम बोलते हैं शॉरिटी इसकी सेकेंडरी लायाबिलिटी होती है अब ये जो contract of guarantee है contract of guarantee में जो debt है वो debt एक बार अगर इसने ही repay कर दिया तो इस अधिकार प्राप्त हो जाएंगे against the principal debtor इसको हम बोलते है right of indemnity और यहां से आता है right of subrogation subrogation का मतलब होता है कि surety steps into the shoes of the creditor इसको पूरे वो अधिकार मिलेंगे जो की creditor को थे जैसे कि समझो यहां पे कोई goods भी रखा गया था कभी हो सकता है कि extra security करके goods भी रखे गए थे तो यह जो goods रखे गए थे यह goods पे भी अब इसका अधिकार खतम हो जाएगा क्योंकि surety has already paid the creditor और surety can claim the goods वो goods भी ले जा सकता है ठेक हैं contract of guarantee में important चीज़ क्या है तो सबसे पहले तो यह भी एक contract है तो इसमें भी essential elements of valid contract should be present फिर यह जो contract है इसमें सिर्फ एक exception है कि यहाँ पे consideration की आवशकता नहीं होती consideration नहीं रहा तो भी चलता है in fact consideration है तो अलग से surety को कुछ और नहीं मिलता है और दूसरा है principle data अगर incompetent भी रहा तो चलता है surety का competent होना जरूरी है यहाँ पे ध्यान रखो ऐसा हम नहीं बोल सकते वैसे कि surety को कुछ नहीं मिल रहा है surety को एक वादा मिल रहा है surety ने creditor को बोला कि मैं guarantee देता हूँ तुम इसको पैसा दे दो और तुम अगर इसको उधारी देते हो तो मैं वादा करता हूँ कि अगर पैसा नहीं वापस आएगा तो मैं पैसा दे दूँगा कर इसके बोलने पे यह कारिय किया गया है principle debt create किया गया means यह जो कारिय किया है goods देना this is the consideration for the surety क्योंकि surety के बोलने पे किया गया है so उसको क्या मिला उसको एक promise मिला है एक performance मिला है तो यहाँ पर consideration नहीं है, ऐसा बुलना गलत होता है, consideration है, बट यह जो consideration है, यह अलग से कुछ नहीं मिल रहा है, the act done by the creditor is a sufficient consideration for surety as well, फिर form, यह return oral दोनों प्रकार के हो सकते हैं, parties, creditor, principal debtor, surety, सब parties का साथ में join होना जरूरी है, existence of principal debt, अगर principal debt ही नहीं होगा, तो कोई contract of guarantee ही न हो सकती है, होती है, indemnity, एक बार surety ने pay off कर दिया है, तो principal debtor से वो recover कर सकता है, this is what is called as indemnity, consideration, जैसा कि मैंने बताया कि यहाँ पर principal debtor को जो चीज मिली है, तो वही चीज sufficient consideration है for the surety as well, guarantee invalid हो जाएगी अगर miss representation से या concealment से ली गई है, तो कुछ चीज नहीं बताया, या कुछ ची चुपाना भी fraud हो जाता है और इसलिए it will become voidable, क्यों कुछ चीज चुपाना यहाँ पर fraud हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर contracts of utmost good faith है, यह बहुत जादा भरोसी के उपर dependent contract होते हैं, co-sherities अगर है, तो co-sherity अगर join नहीं होती, तो contract of guarantee invalid हो जाता है, जैसे कि यहाँ पर दो surety थ और directly उधारी दे दिया, तो यहाँ पर पांडे जी तो जिम्मेदार ही नहीं, साथ में गुपता जी भी जिम्मेदारी से मुफत हो जाते हैं, because the co-sherity has not joined in the contract, फिर classification, classification कैसा कैसा हो सकता है, यहाँ पर ध्यान रखना है, consideration वाला point important है, एक बार और बताई देता हूं में, consideration है आप यह नहीं बूल सकते का consideration नहीं है, क्योंकि surety को यह जो कार्य करके मिला है, that is a sufficient consideration, अगर समझो, यहाँ पर ऐसा होता, कि पहले इसने loan लेकर आ गया, और बाद में दो दिन बाद जाके यह बुलता है, कि हाँ, हाँ, ठीक है, मैं पैसा दे दूंगा, अगर इसने पैसा नहीं दिया, तो मुझसे पैसा ले लेना, so यहाँ पर अगर surety बाद में आके बूलता है, तो it is not a valid contract of guarantee, क्योंकि यह जो कार्य किया गया, यह इसके बूलने पर नहीं किया गया, and hence the contract will be void, ठीक है, बट यहीं पर अगर ऐसा होता है, कि यह surety ने पैसा नहीं दिया था, और cred इसके उपर case file करने जा रहा है, फिर अगर surety बोलता है, कि नहीं नहीं case file मत करो, मैं वादा करता हूं, यह पैसा देगा और नहीं दिया, तो मुझसे ले लेना, so ऐसे cases में, it is again a valid contract of guarantee, क्योंकि यहाँ पर इसके बोलने पर यह promise कर रहा है, not to sue, मैं case file नहीं करूंगा, so वो rate के लिए, पैसे के लिए, पैसा दिया था, उसके बदले guarantee दिया था, दूसरा, goods के बदले, goods दिया था उधारी पे, उसके बदले guarantee दिया था, और तीसरी चीज़, conduct की या fidelity guarantee, fidelity guarantee का मतलब होता है, जिसमें हम किसी वेक्ति के particular conduct की guarantee देते हैं, जैसे मैंने किसी को appoint करके दिया, और मैंने बुला कि ये अगर कुछ भी गडबर करेगा, तो मैं जिम्मेदार रहूंगा, इसकी मैंने guarantee दिया हूँ, उसको ये दूसरे प्रकार से classify कर सकते है, simple guarantee and continuing guarantee, simple guarantee का मतलब होता है, एक ऐसी guarantee जो कि एक particular single transaction के लिए थी, और continuing guarantee एक ऐसी guarantee होती है, जो कि एक series of transaction के लिए थ ये कई बार एक limit place की जाती है कि ये साल भर में जितने भी goods दोगे, एक लाग तक के मैं guarantee देता हूँ, तो अगर उसमें guarantee में limit fix कर दी गई है, तो उस हिसाब से फिर वो काम करेगी, limit तक के ही recover किया जा सकता है, continuing guarantee कैसे revoke हो सकती है, एक important point है, आपको exam में पूछा जा सकता है, revocation of continuing guarantee, कैसे कैसे revoke हो सकती है, तो सबसे पहली चीज, notice of revocation दे के आप revoke कर सकते हैं, मैंने guarantee दिया था, कि हाँ भई, इसको तुम goods दे दो, बात में मैं बोलता हूँ कि नहीं नहीं, अब इसको आगे से goods मत दे तो it can be revoked only for future transactions, फिर और भी कुछ cases हैं जहां पर एक guarantee खतम हो जाती है, वो कौन-कौन से cases से अपन आगे देखेंगे, points of differences simple से है, contract of indemnity में दो parties होते हैं, एक contract होता है, contract of guarantee में थ्री parties होते हैं और थ्री contracts होते हैं, ability to contract, contract of indemnity में सबका capable होना जरूरी है, contract of guarantee में principal data minor रहा तो चल होता है, फिर indemnity में loss की भरपाई करना ये aim होता है, और guarantee में security provide करना ये aim होता है, यहां एक contract है, यहां पर तीन contract है, एक सोहम का question है, sir, can draw in case of need and acceptance for honor be considered as a guarantee, yes, वो भी एक प्रकार से guarantee है, ठीक है, so, दोनों ही contract, वैसे draw in case of need तब तक के guarantor नहीं माना जाएगा, जब तक वो accept नहीं करेगा, ठीक है, but acceptor for honor ये guarantee में cover होगा, वो surety है, ठीक है, हाँ, nature of liability, primary liability होती है, indemnifier की, यहां पर secondary liability होती है, surety की, liability arises on happening of certain contingencies on default by the principal data, indemnity में एक बार आपने पैसा दे दिया, insurance company ने पैसा दे दिया, तो insurance company cannot recover it from any other person, but contract of guarantee में जैसे surety पैसा देता है, he gets right against the principal data, वो principal data से पूरा पैस वापस मांग सकता है, surety is liability, कैसी होती है, surety is liability co-extensive होती है, जितनी liability principal data की होगी, maximum उतनी ही liability एक surety की हो सकती, उससे जादा नहीं हो सकती, हाँ, उससे कम जरूर हो सकती, अगर उसने कम liability लगाया था तो, अगर वो restrictions place करता है, तो restrictions apply होंगे, ठीक है, तो यह वही चीज़ बताया, बट अगर principal data के उपर case file न करते हुए, directly case file किया जा रहा है on the surety, तो surety has no right कि वो यह बोले कि नहीं पहले principal data को claim करो, he does not have any right to say कि principal data से recover करो, मैं बाज में दूँगा, ठीक है, एक बार default हो गया, उसके बाद directly creditor can see the surety, without making the principal data a party to the suit, वो case file करेगा, सिर्फ surety पे तो भी चलेगा, अगर surety जो है, अगर principal data minor है, तो surety के क्या जिम्मेदारिया होती है, अब यहाँ दो rule निकल के आते हैं, पहला rule यह है, कि अगर principal data minor है, तो surety liable नहीं होता, क्योंकि surety की liability तो co-extensive है, और co-extensive है, इसका मतलब है, अगर principal data ही नहीं है liable, तो कभी surety liable हो ही नहीं सकता, यह पहला rule निकल के आता है, बट इसके अलावा, दूसरा भी rule निकला, court ने दूसरा decision दिया, court ने बुला, अगर principal data minor भी होता है, तो contract of guarantee valid है, और जो surety है, he becomes primarily liable, तो दो rule आ गए, तो यहाँ पे फिर सवाल यहाँ है, कौन सा rule सही है, दोनों जगे अलग-अलग rule है, एक जगे बोल रहे है, surety is not liable, because principal data minor है, दूसरी जगे बोल रहे है, surety is liable, क्योंकि contract separate होते हैं, तो यहाँ पे कौन सा rule माना जाएगा, तो rule यह है, अगर surety को पता था, कि principal data minor है, फिर भी वो accept करता है, कि यह minor है, फिर भी मैं pay करूँगा, तो फिर it is a valid contract of guarantee, अगर उसको नहीं पता था, या उसको पता था, बट उसमें ऐसा accept नहीं किया, तो ऐसे case में he can claim that he will have no liability, since principal data is minor, ठीक है, तो अगर उसने specifically बोला है, कि यह minor है, तो भी मैं pay करूँगा, तो liable रहेगा, नहीं तो liable नहीं रहता, because the liabilities are co-extensive, and if principal data cannot be made liable, then the surety cannot be made liable, because his liability is secondary, तो यह cases याद रखना है, आपको कशिबा वर्सेश श्रीपात, मंजु महादेव वर्सेश शिवप्पा मंजु, पेस्टो जी मुदी वर्सेश महर भाई, और एडवन नामबेर वर्सेश मूला की रमन, तो कोई भी, दो case law आप याद रखेंगे, तो that will be sufficient, discharge of surety, कैसे कैसे surety discharge हो जाते हैं, important topic है, exam में पूछा जाता है, surety discharge हो जाता है, पहला तो notice of revocation के द्वारा, मैंने notice दे दिया, जानकारी दे दिया, कि मैं अपनी guarantee revoke कर रहा हूं, तो that is revocation, खतम हो गई, आगे के लिए liability खतम हो जाएगी, इसके पहले तक के जो चीज़ कर दिया है, उसके लिए में liable रहूंगा, दूसरी चीज़, death of surety, death of surety से भी खतम हो जाता है, surety के अगर death हो गई है, तो ऐसे cases में, जो transaction हो खतम हो जाएगा, क्योंकि ये contract of utmost good faith है, और अगर death हो गई है, तो भरोसा खतम हो गया, उसके legal representative पर ये devolve नहीं होते हैं, फिर variations of contract, अगर contract में किसी भी प्रकार का variation किया गया, without the knowledge of the surety, याने principal debtor और creditor ने कोई भी प्रकार का agreement किया, change किया contract में, जिसके बारे में surety को नहीं बताया था, ये surety से consent नहीं ली थी, तो ऐसे cases में surety बोलेगा, तुमने तो contract बदल लिया, मैं जिम्मेदार अब नहीं रहता, तो यहाँ पर surety मुक्त हो जाएगा जिम्मेदारी से, release of principal debtor, principal debtor अगर चाहे तो वो discharge कर सकता है, release कर सकता है, sorry, release, creditor अगर चाहे तो वो release कर सकता है principal debtor को, अगर principal debtor को release कर दिया, तो surety भी release हो जाता है, फिर arrangement with the principal debtor, किसी भी प्रकार का arrangement किया, जैसे कि principal debtor insolvent हो रहा था, पैसा नहीं दे पा रहा था, तो creditor ने arrangement कर लिया, कि एक काम करो, तुम पैसा नहीं दे पा रहे हो, तो मैं आगे जो goods भेजूँगा, उसमें तुम 5% जादा देते जाना, तो अपन पु contract कर रहे हैं, और उसमें कुछ terms पुराने contract से related डाले जा रही है, तो यहाँ पे अगर आपने arrangement किया है with the principal debtor, creditor ने अगर principal debtor के साथ arrangement किया है, extra time दे रहा है, या ऐसा कोई भी arrangement किया है, तो ऐसे cases में surety gets discharged, loss of security, कभी कभी security रखी जाती है साथ में, जैसे मैं loan लेने गया था, तो मैंने एक guarantee तो दिया, आपने guarantee दिये कि हाँ, शर्मा जी बरॉबर पैसा चुकाएंगे, साथ में मैंने एक gold की ring भी रख दिया था, कि भई ये gold की ring भी गिर भी रखो, और अगर मैं नहीं चुकाया तो ये भी बेच सकते हो, अब मैंने पैसा नहीं दिया, आप से पैसा recover किया गया, तो ये security आपको मांगने का अधिकार है, लेकिन समझो, creditor ने security गुमा दिया, उसने gold ring गुमा चुका है, तो ऐसे cases में आप gold ring तो है ही नहीं, तो आपका तो उतना loss हो जाएगा, इसलिए to the extent of the loss of security, आप वहाँ पे पैसा कम करके दे सकते हैं, ठीक हैं, तो ये security should exist at the time of entering into contract, जब contract किया था, जब guarantee दी गई थी, उस time पर security होना चाहिए, बाद में security दी थी और वो वापस कर देगा, या वो गुम जाएगी, तो फिर ये rule नहीं लगता, ठीक है, बाद में मैंने उसको जाके एक अंगुटी दिया था, अपना contract हो गया, guarantee का, बाद म में आप वो अंगुटी गुमाएगा, तो यहाँ पर फिर आपको कोई अधिकार प्राप्त नहीं होता, फिर invalidation of contract, अगर concealment वगरे होता है, या कोई material circumstances नहीं बताया जाता है, misrepresentation होता है, या co-surity नहीं जोइन करता है, तो contract of guarantee जोई या invalid हो जाएगा, rights of surety, क्या के rights से इसको, right against the principal debtor, right of subrogation, subrogation का मतलब है, कि surety steps into the shoes of creditor, यानि surety को वो स्थिती मिल जाती है, जो एक creditor की थी, creditor को जो अधिकार थे, वो पूरे अधिकार मिल जाएंगे to the surety, फिर right of indemnity, indemnity का मतलब है, नुकसान की भरपाई करना, क्योंकि, जो surety है, उसने pay off कर चुका है पैसा, तो he can claim the indemnity from the principal debtor, ठीक है, तो diagram imagine करते जाओ, principal debtor है, creditor है, surety है, surety ने payment कर दिया, तो surety can recover the amount from the principal debtor, ठीक है, फिर special damages वगरे लिए जा सकते है, according satisfaction, according satisfaction का मतलब है, अगर principal debtor ने already यहाँ पे कुछ पैसा दे चुका था, तो उतना पैसा कम हो जाएगा, और surety उतना कम देगा, ultimately surety can recover only that amount, जो actually liable था, फिर time बाट debt है, तो भी recovery की जा सकती है, फिर सिर्फ promissory note execute करने से नहीं होता, simple से point है, right against the creditor, creditor के against कौन से अधिकार है, तो जैसे principle debtor, surety और creditor है, जैसे surety ने creditor को payment कर दिया, तो इसको अधिकार हो जाता है, right to securities, जो भी security रखी गई थी, समझो, gold ring थी, तो ये gold ring मांगने का अधिकार हो जाता है, surety को, उसी प्रकार right to sue, ये actually rule ऐसा है, right to require the creditor to sue the principle debtor, जब मुझे लग रहा है कि ये default करेगा और भाग जाएगा, तो मैं पहले ही creditor को बोल सकता हूँ, इसको पकड़ लो, इससे recovery कर लो, तो ये भी मेरा एक अधिकार है, right to claim no liability, अगर principle debtor minor है, तो मैं बोल सकता हूँ, since he is not liable, तो मैं भी liable नहीं रहूँगा, फिर right to claim set off, set off यहने वही, कुछ पैसा लेना था और देना भी था, तो आप उतना set off करके दे दोगे, right to dismiss, यह होता है fidelity guarantee में, जब मैंने किसी का job लगा के दिया था, अब वो job पे proper काम नहीं कर रहा है, उसको मैंने job लगा के दिया था, लेकिन उसने दो बार गड़बड किया, अब दो बार हो गया, तीन बार हो गया, अब मैं बोल सकता हूँ कि इसको निकाल दो, अब मैं जिम्मेदार नहीं This is called as the right of, right to dismiss. So actually, ये right भी कैसा है? Right to require the creditor to dismiss the debtor. So, co-sherities. Co-sherities के against क्या right है? Equal contribution का right होता है. ध्यान रखो equal contribution. ठीक है? So, जब तक equal दे सकते हैं, तब तक equal. जैसे समझो, A, B और C ने मिलके guarantee दिये थे. तीनों ने guarantee अलग अलग दिया था. A ने 10,000 की, B ने 20,000 की, और C ने 40,000 की. और default होता है, समझो, 30,000 का, तो कितनी liability होगी? तो तीनों की 10, 10, 10 liability हो जाएगी. यानि जब तक equal दे सकते हैं, तब तक equal रहेगा. अगर 40 का loss हो जाता है, तो 40 में इसकी तो 10 पे limit हो गई. और ये दोनों की 15 और 15 की liability रहेगी. This is called as the right of equal contribution. तो ये simple सा एक topic था. अगला topic complete कर लेते हैं, अपन पूरा contract act करेंगे, फिर लगे तो एक छोटा सा break ले लेंगे अपन. तो contract act एक बार पूरा हो जाता है, फिर एक break लेंगे, फिर अपन negotiable instruments लेंगे, उसमें थोड़ा सा दाधा time लगेगा, वो थोड़ा सा बड़ा act है. तो उसको थोड़ा अच्छा time देना पड़ेगा अपने को. और फिर general clauses act और interpretation of statute ये एक simple से topic है, छोटे-छोटे से. तो ये अपन जल्दी complete कर लेंगे, फिर तो दो बज़े तक का अपने deadline है, वैसे मैं थोड़ा speed up जान बुचके किया हूँ, क्योंकि नहीं तो दो बज़े तक के complete नहीं होगा, तो इसलिए मैंने थोड़ा बढ़ा लिया हूँ time, तो थोड़ा speed में ही चलेंगे अपन, मैं इ time जाता है, तो आपको अगर क्योंकि personal level के कोई doubt है, जो सिर्फ आपको आ रहे हैं, तो ऐसे doubts आप मेरे से पूछ सकते हैं लग से, चलो आगे बढ़ते हैं, contract of bailment and pledge, so bailment of pledge ये कैसे contract होते है, so contract of bailment का मतलब होता है, जहां पर मैंने आपको चीज दे दिया हूँ, use करने को, और use होने के बाद आप मुझे वो वापस करते हैं, so मैं owner हूँ, मैंने आपको goods दिया, बट मैंने ownership नहीं दिया, मैंने आपको सिर्फ position transfer किया, this is called as a contract of bailment, contract of bailment में, जब मैं position transfer करता हूँ, तो एक जिम्मेदारी होती है, आपने उसका बरॉबर care करना चीए, और बाद में मुझ that is a gratisious bailment, so दोनों प्रकार की bailment हो सकते हैं, for money and not for money, इसके characteristics क्या-क्या होते हैं, characteristics होते हैं, contract जरूरी है, express हो या implied हो, but there should be a contract, एक purpose होता है, जैसे कि अगर मैं आपको car दे रहा हूँ, तो car आप use करोगे, वापस लाके दोगे, अगर मैं एक watch दे रहा हूँ, किसी को repair करने, तो repair is the purpose, अगर मैं एक धोबी को कपड़े दे रहा हूँ, press करने के लिए, तो press करना is the purpose, तो कोई ना कोई एक specific purpose होता है, वो purpose पूरा होने के बाद, goods वापस कर देना पड़ता है, सिर्फ movable goods में bailment हो सकता है, immowable goods में bailment नहीं होता, delivery, delivery of goods जो है, यह जाना जरूरी है, delivery का म study गई है, तो ऐसे cases में bailment नहीं होता, इसमें एक case था, कालिया पेरूमल वर्सिस विसालक्षमी, मैं यह discuss करना चाहूंगा, क्योंकि एक important case है, आपको exam में आ सकता है, कालिया पेरूमल वर्सिस विसालक्षमी में क्या हुआ था, कालिया पेरूमल वर्सिस विसालक्षमी में एक महिला होती है, उसके पास पूरानी Jwellries होती है, वो Jwellery को वो नए pattern में करवाना चाती है, चेंज करवाना चाती है, उसके नए pattern की Jwellery बनाना चाती है, बट उसको भरोसा नहीं होता है सुनार पे, और इसलिए वो क्या करती है, वो सुनार को बोलती है कि मैं ये जो ज्वेल सा ये लेके आऊंगे मेरे आखों के सामने पुरा काम होगा फिर एक डबबा है वो डबबे में मैं इसको भरूंगे इसको लॉक लगाऊंगे फिर तुमारे घर में एक कोने में एक रूम है वो रूम में मैं ले जाके इसको रख बूंगे और वो रूम्प को भी लाख लगा दिया जाएगा, कोई वेक्टिवा जाएगा आएगा नहीं और चाबी पूरी मेरे पास रहेगे जो दुकान वाला होताय हो बोलताय ठीक है गुर्ड-smith बोलताय ठीक है एक दिन ऐसे ही regular काम होता है एक दिन चोरी हो जाती है और चोरी में वो पूरे jewels जो थे गायव हो जाते है अब यहाँ पे महिला बुलती है कि यह तो इनकी दुकान थी इनकी चोरी हुई है इन क्या हुई है तो इन्होंने loss बेर करना चाहिए और मेरे को मेरा पैसा दे देना च हुआ बेल्मेंट होने के लिए control जाना चाहिए delivery होना चाहिए position जाना चाहिए सिर्फ custody जाने से control नहीं होता है ठीक है सो control जाना important होता है control अगर transfer होता है तब ही जाके हम बोलते है बेल्मेंट है अगर control नहीं होता है तो ऐसे किसमें इस नौट अफ बेल्मेंट फिर ownership ट्रां constructive delivery पर अब हम और चर्चा नहीं करेंगे आपको अल्रेडी पता है दो प्रकार के बेल्मेंट अल्रेडी बता दिया ग्रेटिशेस और नौन ग्रेटिशेस बेलर जो owner of the goods है बेली जो goods का position लेके आ रहा है या तो समझो car का position लेके गया है या तो एक गाय है या तो कुछ होगरे हैं यह समझने के लिए अलग-अलग types of payment आपको पता होना चाहिए जैसे समझो आपने मेरे से car लेके गए आपको benefit मिल रहा है मेरेको कोई benefit नहीं है मैंने थोड़ी पैसा अगरे लिया तो ऐसे cases में it is for the benefit of the daily बेली के benefit के लिए दूसरा बेल्मेंट जो बेलर के benefit के ल और तीसरा जो है for the benefit of both the parties जैसे मैंने टेलर को कपड़े ले जाके दिया वो कपड़े सिलेगा और मुझे वापस कर देगा इसमें दोनों को benefit है मुझे कपड़े मिलेंगे उसको पैसा मिलेगा तीन प्रकार के बेल्मेंट होंगे for the benefit of बेलर, for the benefit of बेली and for the mutual benefit of both the parties तो तीनों प्रकार से हो सकते है राइट्स and duties राइट्स of बेलर पहले चीज़ है enforcement of बेली's duty बेली की जो ड्यूटी है वो बेलर पूरी करवा सकता है मैं जल्दी जल्दी बता जता हूँ right to claim damages for the loss to the goods due to बेली's negligence बेली की जिम्मेदारी है आपने अगर कार लेके गए तो आपकी जिम्मेदारी होती है कि आपने उस कार का बरौबर ख्याल रखना चाहिए ऐसा ख्याल रखना चाहिए जैसे आप खुद की कार का रखते हैं अगर आप यह नहीं करते हैं तो ऐसे cases में मैं एक सेकेंड हाँ ऐसे cases में मैं क्लेम कर सकता हूं कि यह कार का ख्याल नहीं रख रहे है तो जो भी नुकसान होगा वो नुकसान की मैं भर पाई लूँगा ठीक है तो यह loss मैं क्लेम कर सकता हूं फिर दूसरा आपकी जिम्मेदारी होती है बेली की जिम्मेदारी होती है unauthorized use नहीं होना चाहिए, जितना बताया गया उतना काम होना चाहिए, अगर unauthorized use किया जाता है, जैसे मैंने बोला था, कार आपको market area में नहीं ले जाना है, आप highway पे चला सकते हैं, main road पे चलाओ, लेकिन गली-गुली में या market में मत ले जाओ, लेकिन आप अगर market में ले जात है, आपने एक particular lane में गाड़ी लेके गए, अब हुकम पा गया और गाड़ी स्वाहा हो गए, तो यहाँ पर इससे कोई फरक नहीं पड़ेगा, आपकी गलती से नहीं हुआ, unauthorized use हुआना तो जिम्मेदारी हो गई, भले फिर गलती थी या नहीं थी, उससे कोई फरक नहीं पड़ता, फिर right to claim compensation for the loss caused by the unauthorized mixing of goods, mix नहीं करना यह जिम्मेदारी होती है, इस पर question दिखेगा आपको recent RTP में, so recent RTP या MTP, MTP में है मेरे ख्याल से, तो MTP में इसके उपर question है, तो unauthorized mixing नहीं होना चाहिए, mix अगर कर रहे हैं, तो with the consent किया जा सकता है, so अगर आपने goods लेके तो दो चीज़ हो सकती है, या तो separate किये जा सकते हैं, या तो नहीं किये जा सकते हैं, जैसे समझो पूरे बूरे में भरे हुए goods हैं, तो फिर ये separate किये जा सकते हैं, बट अगर ऐसे goods हैं, जैसे समझो तेल दिया था मैंने, आपने वो अपने तेल में mix कर लिया, so ऐसे cases में separate नहीं किया जा सकता अगर separate किया जा सकता है तो separate करने के जिम्मेदारी रहेगी बेली की और उसका जो भी नुकसान होगा जो भी charges लगेंगे वो बेली बेयर करेगा अगर separate नहीं किया जा सकता है तो पूरे के पूरे goods का जो loss है वो बेयर करेगा बेली और goods जो है of course, वो रख सकता है. ईए सकोई फ़रक नहीं पड़ता कि वो किसके benefit के लिए था. जब आप तो Gotta aç आप वहां पर आपकी जिम्मेदारी हो जाती है ऑपले non gratisus रहा हो लेकिन ऐसी कोई गलती कर रह रहे हो जिसके कारण खतम हो गई यह चीजह तो फिर वहां तो जैसे अब मैंने car δे के गया समझा आपको, मैं बाहर गाउं जा रहा था तो मैंने आपके घर के समने car रखे गया और मैंने आपको चावी दे दिया, मैंने बुला car आप कहना रहने दो, अब आपने कार रखे थे, मेरे benefit के लिए, आपको कोई काम की नहीं थी, बस रखी आपके, अब यहाँ पर अगर आपकी गलती से कुछ होता है, आपने उपर से कुछ गमला उमला फेक दिये, कच्रा वच्रा फेक दिये, और कार कांच फुट गया, तो ऐसे cases में मैं तो claim क बचा है, right to demand the return of goods, आपकी जिम्मेदारी है, वापस करना मेरी जिम्मेदारी है, मेरा अधिकार है, मैं वापस मांग सकता हूं goods को, right to claim natural accretions, उसमें कुछ अगर बढ़त हो जाती है, जैसे मैंने गाय रखके गया था, उसमें बच्छडा हो गया, तो बच्छडा किसका है, तो मेरा रहेगा, मिरको मिलेगा वापस, ठेक हैं, termination of bailment, बेली अगर कुछ भी गलत काम करता है, तो bailment बंद किया जा सकता है, cancel किया जा सकता है, it is voidable at the option of the bailer, demand return of goods, only in case of gratuitous bailment, अब यह एक है, यहाँ पे at the time, at any time in the gratuitous bailment, कभी भी आप terminate कर सकते हैं, तो termination का अधिकार है gratitude share में कभी भी, भले आपने कुछ गडबर नहीं किये तो भी, लेकिन अगर premature termination है और कोई नुकसान हो रहा है आपका, तो मैं भरके दूँगा, एक simple example, जैसे आपकी शादी थी, आपको car की जरुरत थी, आपने मेरे से car लेके गए, मैंने आपको car दिया, आप car लेके जाते लेकिन मैंने बोला कि, अरे मेरी car ले जाओ, कहाँ किराए की car लेते हैं, तो आपको किराया अप zero लगेगा, बट मैंने दूसरे ही दिन cancel कर दिया, एक दिन आपने use किये car, दूसरे दिन मैंने cancel कर दिया, अब मैंने cancel किया, तो एक दिन तो आपको benefit मिला, लेकिन बाकी के 6 द के 1200 के हिसाब से आपको लगए 7200 रुपए जहां पर आपको 7000 रुपए लगना था वहां पर मेरी गलती के वज़े से आपको 7200 रुपए लग रहे क्योंकि मैंने बेल्मेंट को टर्मिनेट किया भले ग्रैटिशस था बट मैंने टर्मिनेट किया मेरी गलती के कारण आपको 200 रुपे जादा लगा तो आप तो यहीं बोलोगे सर इस से अच्छा तो नहीं देते मेरे को कार मेरे को साथ हजार ही लगता था 200 रुपे आपके करण लगे so you can claim this 200 रुपेs for me मेरे साब claim कर सकते हैं ठीक है so यह तब होता है लेकिन जब premature termination से loss होगा तब यह भी सिर्फ gratisious बेल्मेंट में है जहां पर मैंने आपको खुद होके चीज दिया था और मैं premature terminate कर रहा हूँ I have a right in fact अगर आप इस rule को देखो तो premature termination कब किया जा सकता है अगर terminate करना है तो termination में अगर gratisious बेल्मेंट है तो anytime terminate किया जा सकता है और non gratisious था तो यह terminate किया जा सकता है only अगर कुछ गडबड करता है बेली तब बेली's fault रहती है तब तब ही cancel किया जा सकता है ठीक है तो यह तो simple है कि non gratisious में बेली ने गडबड किया आप cancel कर रहे है यहाँ बिना गडबड किया आप cancel कर सकते हो बट cancel करने से आगे वाले को नुकसान हो सकता है तो नुकसान की भरपाई करो तो वो पॉइंट यहाँ पे लिखके दिया है ठीक है suit against wrongdoors किसी ने गलत काम किया है तो इससे आप recovery कर सकते है duties of bailer duties of bailer क्या के duty है duty to disclose the faults अगर कोई गलती है गडबड है कार में तो मेरे को बताना चाहिए अगर मैं पैसे के लिए काम करता हूँ तो मैं हर केस में liable रहूँगा भले मुझे गलती के बारे में पता था या नहीं पता था जैसे कार के ब्रेक फेल थे मुझे नहीं पता था बट मैंने पैसे के लिए काम किया हूँ तो ऐसे केस में मैं liable हो जाओंगा ठीक है फिर दूसरा केस अगर ग्रेटिशियस बेलमेंट है जब मैंने पैसे के लिए काम नहीं किया था मैंने ऐसे आपको कार यूज करने दिया था तो मैं सिर्फ तब लाइबल रहूंगा जब मुझे पता था कि इसमें कुछ गड़ बढ़ है तो अगर नहीं पता था तो मैं liable नहीं होता तो ग्रेटि गिए करता है अगर प्रिमेश टर्मिनेशन अभी जो ऊपर बता है सेम रूल है अगर प्रीमेश टर्मिनेट करता हूं मैं और नुकसान होता है तो recovery की जा सकती है indemnify belief or defective title अगर मेरा ownership नहीं थी फिर भी मैंने आपको goods use करने दिया और true owner आपके उपर action लेता है तो you can claim from me फिर receive back the goods तो goods वापस लेना ये जिम्मेदारी भी है ये अधिकार तो है बट ये जिम्मेदारी भी रहेगी बाकी duties of Bailey अब मैं फिर से repeat नहीं करना, same चीज़ है reasonable care unauthorized use नहीं होना, mix नहीं करना mix करेगा तो दो चीज़ हो सकती है या तो separable है या तो not separable है, return of goods करना and deliver the accretions वही same points जो मैंने उपर अभी बताया फिर Bailey के case में right of Bailey, enforcement of Bailey's duties, right to deliver the goods to one of several joint owner joint owner है, किसी एक को भी वो goods ले जाके दे रहा है that is sufficient बाकी simple है, एक ये right upon पढ़ते है, lean lean का अधिकार मिलता है, जब goods के उपर कुछ काम किया गया था जैसे कि एक tailor के पास मैंने कपड़े लेके गया सिलने के लिए, उसने वो सिल के रख दिया उसने पूरा suit वगरे बनाया court suit बनाया और रख दिया लेकिन मैं उसको पैसे नहीं दे रहा हूँ तो यहाँ पे वो बोल सकता है, शर्मा जी आप जब तक पैसे नहीं दोगे, मैं आपको goods ले जाने नहीं दूँगा this is called as the right of lean lean का मतलब होता है, retain the possession of the goods lean सिर्फ price के लिए रखी जा सकती है और कोई charges के लिए नहीं रखी जा सकती है lean वो जब तक possession में है तब तक रख सकता है once the possession is lost, lean is lost एक बार उसके हाँ से goods गए, lean खतम हो गई अगर पहले से agree किया था, credit sale था मैंने बुला था, पैसा मैं बाद में दूँगा goods लेके जाओंगा, then he cannot claim the lean lean उसी product पर रखा जा सकता है जिस product पर कुछ काम किया गया है work of labor और skill किया गया है उसी पर रखा जाता है ये सब चीजों को हम बोलते है particular lean particular उसी goods पर lean मिल रहा है जिस goods पर उसने कार्य किया है तेक है, so this is called as particular lean ये implied होती है, ये बोलना नहीं पड़ता automatic होती है बोलना नहीं पड़ता, अपने आप हर contract में जो भी bailment के contract उसमें lean है अगर मैंने घड़ी सुधार नहीं दिया था उसने सुधारा है, और मैं उसको पैसा नहीं दे रहा तो वो घड़ी नहीं देगा जब तक मैंने पैसा नहीं दिया, तब तक वो घड़ी देने से मना सर सकता है, so this is called as the particular lean, दूसरी भी lean होती है वैसे bailment में particular lean arise होती है, कुछ cases में general lean होती है, बहुत special cases में जैसे bankers हो गए, warfingers हो गए attorneys of high court हो गए, policy brokers हो गए, agents हो गए इन लोगों के case में, general lean में क्या होता है, कोई भी goods के लिए, कोई भी payment के लिए, कोई भी goods के उपर lean exercise की जा सकती है, जैसे मैंने आज payment नहीं किया कोई पुराने goods का, वो लेके चला गया था मैं, बट मैं अभी goods दे के आ रहा हूँ, तो उस पे भी lean exercise कर सकते हैं अगर मेरे चार लोन चल रहा है, एक कार का लोन था और personal लोन थे तीन, अब मैंने कार का लोन रिपे कर दिया हूँ, तो भी वो मेरी कार रख सकते हैं, जब तक कि मेरा personal लोन रिपे नहीं होता, क्योंकि उनको मिलती है general lean, तो पूरे loans के उपर exercise किया जा सकता है, वो, so this is called as general lean, action against third party वो simple है, दोनों का difference दिया है, general lean and particular lean, general lean means कोई भी goods आप उठा सकते हैं, that is for general balance of the account, particular lean वही goods रख सकते हैं, जिस पे charges due थे, यह automatic नहीं होती है, आपको बोलना पड़ता है, करना पड़ता है, लेकिन यह automatic होती है, general lean, कोई भी goods पे रख सकते हैं, जिस पे आपने work of labor और skill नहीं क्या उन पे भी, और particular lean सिर्फ उन goods पे रख सकते हैं, जिसमें कोई labor या skills involved थे, यह किसको मिलती है, bankers, factors, warfingers, policy brokers, attorneys of high courts, etc., और यह किनको मिलती है, bailey, finder of lost goods, pledgy, unpaid seller, agent, partner, इन लोगों को, ठीक है, factors, जतिन का question है, sir, what are factors, factors का मतलब होता है, simple agents, आपने costing पड़ा होगा, costing FM में, FM अलग हो गया है अब तो, costing या FM में आपको एक topic आता है, factor, factor का वैसे मतलब होता है, factor का मतलब है, एक ऐसा वेक्ति, जो दूसरे की उधारी खरीचता है, agent, तो कहीं लोग होते हैं, जो लोग क्या करते हैं, जैसे एक वेक्ति है, बिजनस मेंने, वो उधारी पे goods बेचता है, लेकिन वो बिजनस करना जानता है, वो उधारी recover करने में, जहमेले में नहीं पढ़ना चाता, तो वो क्या करता है, वो एक factor को appoint कर लेता है, जैसे मैं, मेरे को appoint कर लिया, मेरे को बोला, शर्मा जी, देखो, मेरी इतनी उधारी है, यह उधारी समझो, पांच करोड के उधारी है, यह अगले मैंने मेरे को वापस मिलेगी, आप एक काम करो, अभी यह पैसा मेरे को दे दो, और आप recover कर लेना, तो इसको हम बोलते है, factor, factor क्या करता है, हाँ, वसूली भाई, तो वसूली भाई type, तो वो क्या करता है, वो commission लेता है, इसके बदले, पूरा पैसा अभी के अभी दे देगा है, इसको हम बोलते है, factor, वैसे basically इसको factor बोला जाता है, factoring, पर general rule में आप factor even किसी भी agent को बोल सकते हैं, ठीक है, तो generally आप किसी भी agent को बोल सकते हैं, पर अगर आप specific definition बोलो, तो factor means एक ऐसा वेक्ती, जो दूसरे की उधारी खरीदता है, और बाद में उसको recovery करता है, that is, that person is called as a factor, हाँ, termination of bailment कैसे कैसे होता है, already बताया है मैंने, efflux of time वक्त के बीच जाने पर, तो जो भी वक्त बताया था, वो वक्त पूरा हो गया, bailment खतम हो गया, आपको बोला था, चार बजे कार लाके दे देना वापस, आपने ला दिए, bailment खतम हो गया, fulfillment of purpose, जो purpose था, वो purpose पूरा हो गया, फिर, गलत काम किया जा रहा है अगर bailie के द्वारा तो, gratisious bailment में तो कभी भी terminate किया जा सकता है, death में खतम हो जाएगा, destruction of subject matter में खतम हो जाएगा, rights and duties of finder of goods, ये भी simple है, आपने अल्रेडी पढ़ा हुआ है, foundation में तो अपन इसको cover नहीं करते हैं, अब यहाँ तक कोई doubt है तो आप पूछ लो, फिर अपन आगे बढ़ते हैं, एक और topic complete करी लेंगे, एजनसी होना चाहिए था, अच्छा pledge है, pledge अभी चालू होने कही है, फिर agency है, तो कोई doubt है तो पूछ लो, मैं आगे बढ़ता हूँ तब तक आप doubt टाइप कर सकते, pledge, pledge एक special type का बेल्मेंट होता है, जिसमें हम गुच रखते हैं, गुच किसी और व्यक्ति के पास रखते हैं, और उससे लेके आते हैं कुछ पैसा, उधारी, यहाँ पे जब तक के वो पैसा refund नहीं करता है, return नहीं करता है, तब तक के वो गुच पे अधिकार रखा जाता है, it is a special type of बेल्मेंट जिसमें आप पैसा लेके आते हैं, उधारी के रूप में, तो pledge यहने गिर्वी रखना, simple terms में गिर्वी रखना, अब pledge और बेल्मेंट में क्या फरक है, objective, बेल्मेंट में बहुत सारे objective हो सकते हैं, pledge में एक ही objective हो security, nature, बेल्मेंट एक major, एक wider term है, genus है, pledge is a species, right to sell, बेल्मेंट में generally right to resell नहीं होता है, अगर पैसा नहीं दिये या कुछ नहीं, तो right sell कर दो, ऐसा नहीं होता, pledge में generally right to resell होता है, after giving the notice, type, generally bailment दोनों हो सकते हैं, gratisious और non gratisious, but pledge हमेशा non gratisious ही रहेगा, usage right, goods को use करने का right दिया जाता है, in the bailment, but pledge में generally ऐसा कोई right नहीं दिलता, consideration, हो भी सकता हैं, नहीं भी हो सकता हैं, यहां हमेशा रहेगा, discharge of contract calm हो गया, goods वापस कर दो, debt वापस कर दिया, goods वापस कर दो, pledge non owner भी कर सकता हैं क्या, yes, agent के case में, समझो मैं हूँ, मैंने goods भेजा था, एक agent को, agent ने इसको कहीं और pledge कर दिया, तो ये भी एक valid pledge create हो जाता है, अब यहां पर true owner को पता लगता है, कि उसकी चीज कहीं गिरवी रखी है, तो वो claim कर सकता है क्या, yes, बट उसको पैसा देना पड़ेगा, 200 रुपे, 1000 रुपे पूरा नहीं, 200 रुपे, तो limited interest, जितना interest था, उतना interest खतम कर दो, और फिर goods लेके आ सकते हैं, pledge by a co-owner in possession, मैंने और मेरे friend ने मिलके car खरीदे थे, एक वेक्ती नहीं जाके pledge कर दिया, तो भी ownership, sorry, pledge create हो जाता है, in favor of third party, फिर seller who is in possession after sale, sale होने के बाद भी, और buyer who is in possession before sale, दोनों case मैं आपको समझा देता हूँ, जैसे एक seller है, seller ने goods sell कर दिया इसको, लेकिन अभी भी goods रखे, seller की दुकान में ही है, so seller इन goods को जाके, अगर pledge create कर देता है, तो ये भी valid contract of pledge हो जाता है, उसी प्रकार से इसका opposite contract हो सकता है, जिसमें, समझो जो seller है, seller ने goods already दे चुका है to the buyer, लेकिन ownership अभी seller की चाहिए, जैसे goods sent on approval basis, approval पे है, तो ownership अभी seller की है, valid pledge create हो जाता है, भली ownership किसकी थी, seller की, तो ये वही है, कि sale by, sorry, pledge by buyer, buyer in possession of goods, before sale, before sale का मतलब है, ownership है seller की, ठीक है, और उपर वाला opposite है, इसके पहले वाला जो example, seller who is in possession of goods, even after sale, sale हो चुका है, यान्हें owner, buyer हो चुका है, फिर भी seller can create a valid pledge, even if he is not the owner, तो ये foundation वाला ही topic है आपके, ये आपको पता होगे अच्छे से, contract of agency, agency एक simple सा contract होता है, जिसमें एक वेक्ती principle, दूसरे का appoint करता है, कि तुम मेरे भिहाब पे goods बेचो, तुदा third party, so this is called as a contract of agency, ultimately agent is only a connecting link, he drops out of the contract, as soon as the contract is made, जैसे उसने goods बेच दिया, तो वो बाहर हो जाता है, और ultimately contract बन जाता है, between the principal and the third party, so हम यहाँ पे possession देते हैं agent को, agent जो भी goods बेच के पैसा आता है, वो पैसा वापस बेचता है to the principal, इसका हम बुलते है net remittance, so ये पैसा दिया जाता है to the principal, simple से points है, जल्दी जल्दी देखते हैं, so पहली चीज़, agent कोन है, एक person जिसको appoint किया गया है, कि तुम मेरे भीहाब पे काम करो, principal कोन है, जिसने दूसरे को appoint किया है वो, agency, agency is the relation between principal and agent, agency contract को कहीं define नहीं किया गया है, तो इसलिए जहां पे भी एक व्यक्ति, दूसरे व्यक्ति को कुछ कार्य करने को allow करता है, तो हम उस हर contract को agency contract बोल सकते हैं, rules of agency, हर व्यक्ति जो खुद कुछ कार्य कर सकता है, वो दूसरे व्यक्ति को भी, वो कार्य करने को appoint कर सकता है, this is the basic rule, दूसरा rule, अगर मैंने दूसरे के थूरू कुछ कार्य कराया हूँ, तो मान लिया जाएगा मैंने वो स्वयम किया हूँ, यह दूसरा rule, कौन agent employee कर सकता है, तो any person competent to contract, principle कभी भी competent to contract होना चाहिए, agent कौन हो सकता है, agent कोई भी हो सकता है, any person, वो अगर minor भी होगा तो चलेगा, agent की liability, towards principle होती है, लेकिन अगर वो minor होगा, तो liability नहीं रहेगी, consideration की जरुवत नहीं होती, जब मैं agent को appoint करता हूँ, of course बाद में जब वो कार्य कर देगा, तो उसको उसका commission मिल जाएगा, लेकिन जब मैंने appoint किया, मैंने किसी को बोला, ये मकान विका के दो, उस time मुझे कोई पैसा नहीं देना है, लेकिन हाँ वो विका देगा, तो फिर उसका commission का अधिकार बन जाएगा, principles liability for the acts of agent, agent अगर कुछ गलत भी काम करता है, सस्ते में कुछ भेज़ देता है, fraud करता है, तो भी principle will be liable, तो simple से points है, कैसे कैसे create हो सकता है agency, पहला चीज़ बाइ, express agreement बोल के किया गया, लिख के किया गया, दूसरा implied agreement, बोला नहीं, लिखा नहीं, बट फिर भी relations ऐसे create हो गया, जैसे कि एक agency में हुआ करते हैं, stopple या holding out, जब आप, मैं हूँ, आप है, और हम जाते हैं एक दुकान में, आप बोलते हैं कि भाई, मैं agent हूँ, शर्मा जी का, मैं सामने खड़ा हूँ, और मैं मना नहीं करता हूँ, अब ये सुनते हुए कि आप agent है, ये दुकान दार आपको goods दे देता है, यहाँ पर agency create हो गई, मान लिया जाएगा by stoppile, means I will be stopped from denying the previous conduct, अब मैं मुकर नहीं सकता, कि भाई मैं तो principal नहीं हूँ, उस time मुकर ना चाहिए था मैंने, जब ये contract हो रहा था, अगर मैं उस time नहीं मुकरता हूँ, तो मैं आगे मुकर नहीं सकता, पिर agency by necessity, necessity में क्या होता है, इसमें आपको याद होगा, गुपता जी वाला example, agency by necessity में, मेरे बिहाफ पे किसी और ने कोई काम किया है, और वो काम ऐसा किया है, जो कि एक reasonably prudent विक्ति करता है, जैसे समझो आपके घर पे light चली गई, आपके घर पे कोई था नहीं, आप मेरे पास आते हैं, और मुझे बोलते हैं, सर वो light चली गई, थोड़ा देखो ना, तो मैं बोलता हूँ, चलो देखते हैं, मैं जाके पता करता हूँ, कि आपके याँ का बिल नहीं भरा था, अब आपके पापा, क्यों, क्योंकि यहाँ पे, मैंने उनके बिहाँ पे ये कारिये किये हूँ, तो यहाँ पे agency by necessity create होगी, नहीं तो आप कैसे रहते, तो इसलिए यहाँ पे agency by necessity create होगी, ratification, ratification का मतलब होता है, बाद में approval दे देना, पहले contract किया, बाद में बुला ठीक है, existence at the time of contract, यह एक important point इसलिए है, क्योंकि आपको पता है, principle का existence में होना जरूरी है, यह हमने कल भी पढ़ा था, जब हमने contract, यह पढ़ा था, कि pre-incorporation contract को, क्या ratify कर सकते हैं, तो नहीं कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते हैं, reason यही है, कि principle existence में नहीं है, ratification is subject to a third person to damages, यहने simple rule है, ऐसा ratification नहीं कर सकते हैं, जिससे third party का नुकसान हो रहा है, ठीक है, जैसे समझो, मैंने contract किया था आपके साथ, और बोला था कि आपको मैं जमीन देता हूँ, किराय से आपने बोले ठीक है, और मैंने बोला था, अगर मेरे को terminate करना आई है, तो मैं तीन मेहने का notice देके terminate कर सकता हूँ, अब मैंने तो कुछ किया नहीं, एक मेरा friend है, उसने आपको notice दे दिया, बोला कि चलो चलो जगे खाली करो, अब यहाँ पे, इसने ये जो कार ये किया है, क्या मैं इसको ratify कर सकता हूँ, the answer is no, क्योंकि अगर मैं ये ratify करूँगा, तो इससे आपको शायद time कम मिले, आपको time मिलना चीए था, जब मैंने बोला वहाँ से तीन मेहना, इसने समझो एक मेहना पहले बोला है, और मैं बाद में जाके आज बोल रहा हूँ, कि चलो ठीक है, इसका जो act है, मैं इसको ratify करता हूँ, तो यहाँ आपको तो दो महना ही मिलेगा, क्योंकि मेरे बोलने के बाद दो ही महना मिल रहा है, तो आपका right कम होता है, और अगर आपका right कम हो रहा है, तो ऐसे cases में this ratification will not be valid, तो ऐसा ratification नहीं कर सकते, जिससे third party को नुकसान हो, ठीक है, extent of agents authority, कितने हद तक क्यों bind कर सकता है, दो प्रकार की authority होती है, express और implied, express यहने बोला गया, implied यहने बोला नहीं, बट फिर भी सबको पता है, कि अगर यह agent है, तो इतनी अधिकार तो होते हैं, this is also called as ostensible or apparent authority, तो अगर ऐसा कुछ कारिय करता है agent, जो कि उसको express authority के beyond था, जैसे मैंने बोला था agent को, कि बेचना नहीं मेरे से पूछे बिना, उसने फिर भी बेच दिया, तो क्या मैं bind हो जाओंगा, yes, because it is within the implied authority, authority, भले मैंने उसको बोला था मत कर, बट फिर भी दूसरे को थोड़ी पता है, third party को थोड़ी पता है, third party को तो लग रहा है यह agent है, और अगर agent है, तो यहाँ पर यह कारिय कर सकता है, ठीक हैं, फिर authority in an emergency, emergency में अगर कोई काम किया है, जैसा अभी उपर बताया था मैंने, same example, अगर agent exceed करता है authority, तो क्या किया जाएगा, यह ध्यान रखो, यह rule किसके लिए है, principle और agent के बीच के relation के लिए, third party को तो ultimately पूरा पैसा मिलना ही है, so what happens when the agent exceeds the authority, दो चीज हो सकती है, या तो authority is separable, या cannot be separated, तो या तो separate किया जा सकता है, या separate नहीं किया जा सकता है, अगर separate किया जा सकता है, तो फिर separate किया जाएगा, और जितना within authority था, उससे bind होंगे, जितना outside authority था, उससे principle बाइंड नहीं होगा, जैसे समझो, principle ने agent को बोला था, कि जाओ, मेरे लिए गाये खरीद के लाओ, 10 गाये खरीद के लाओ, तो 10 गाये खरीद ने बोला था, अब agent जाता है, वो 10 गाये खरीदता है, और 5 भेड खरीद लेता है, और ये total amount इसका देता है, समझो, 50,000 रुपे, तो ये separable नहीं है, किसका कितना रुप्या है नहीं बताया जा सकता है, तो मैं यहाँ पर बोल दूँगा, मैं ये contract को नहीं मानता, क्योंकि मुझे पता ही नहीं, separable नहीं है, तो पूरा का पूरा मैं इसको recognize करने से मना कर दूँगा, दूसरा case, मैंने बोला तो दस गाये खरीद के लाओ, आप जाते हैं, आप दस गाये खरीदते हैं, और पाँच भेड़ खरीदते हैं, दस गाये की कीमत हुई समझो 30,000 रुपे, और पाँच भेड़ की कीमत हुई 20,000 रुपे, यहाँ पर इट इस separable, मैं बोल सकता हूँ, मैं इस से bind होँगा, बट यह चीज के लिए मैं recognize नहीं करूँगा, ठीक है, इट इस separable, तो यह चीज यहाँ पर बताईए, सब एजेंट और सब्सिट्यूटेड एजेंट, सब एजेंट, सब एजेंट का मतलब होता है, कि एक एजेंट का एजेंट, यह सब एजेंट हो गया, और सब्सिट्यूटेड एजेंट, यहने एजेंट के बदले दूसरा एजेंट अपॉइंट किया, जैसे मैंने बोला था एक विक्ति को कि ये मकान विका के दो और उसको बोलाओ इसके लिए एक auction के थुरू बिखाओ तो मैंने agent को अपोइंट किया और उसको बोला दूसरे को अपोइंट कर ये substituted agent है ये दोनों co-agent है दोनों मेरे ही agent है बट वही मैंने अगर एक को बोला था ये मकान विका के दो और कुछ नहीं बोला उसने आगे अले को बोल दिया तो दिस इस ड़ंवशंट सब्वशंट is not my agent it is the agent of agent बट सब्सट्टिटेट इजटेड या co-agent is my agent ठीक है तो वहीं दिया है तो यह एक बार आप read कर लेंगे, आपको समझ जाएगा duties and rights of agent, simple है यह भी एक simple से point है, एक बार बता जिता हूँ so conduct business as per directions and customs जैसा बताया था, वैसा काम करना है agent ने अगर नुकसान होता है, वो काम proper नहीं कर रहा है तो वो भरपाई करके देगा skillfully काम करना है, जितने skill से वो पूरे properly display करना है, जैसे अगर मैं एक वकील के पास जाता हूँ, तो उसने properly काम करना चाहिए, पूरे sections उसको पता होने चाहिए, accounting proper करें, ताकि पैसा कितना आ रहा है, पता लगें, पैसा वापस दे जब भी मांगा जाये तब, और communicate करें, अगर कोई difficulty होती है, तो, और rights of agent में, right of retainer, he can retain the advances, expenses और remuneration, आपको पता है, net remittance में वो तीन चीज़ माइनस कर लेता है, advances, expenses और remuneration, remuneration का अधिकार है उसका, पर अगर गडबड करेगा, तो यह अधिकार खतम हो जाता, lean है, जब तक उसको remuneration नहीं दूँगा, मैं, तो वो बोलेगा कि मैं आपके goods वापस नहीं करता, यह उसका अधिकार है, अगर कोई नुकसान होता है, तो नुकसान की भरपाई करवाना, यह तीनों ही indemnity है, तो वो मेरे से नुकसान की भरपाई करवा सकता है, अगर मेरे कारण उसका कोई नुकसान होता है, तो Rights and Duties of Principle Principle के Rights क्या है, Principle Secret Profit मांग सकता है, इसके उपर आपको बहुत ज़्यादा questions देखने को मिलते हैं कि यह एक व्यक्ती है, Principle Principle ने बोला था, अपने एक agent को कि मुझे एक property खरीद के दो, agent ने खरीदा पहले यह property अपने nominee के नाम से, और nominee के नाम से खरीद के फिर खुद ने खरीदा, और फिर खुद खरीद के इसको बेचा, और इस बीच उसने यहाँ पर समझो 2 लाख रुपे कमा लिए, यहां पर समझो 4 लाख रुपे कमा लिए यहने उसने समझो 40 लाख में प्रॉपर्टी खरीदा और नॉमीनी के नाम 40 लाख की प्रॉपर्टी पहले समझो 42 में खरीदा और फिर खुद ने 44 में बेज दिया इसको to the other person तो टोटल उसको 2 लाख का यहां प्रॉपिट हुआ चार लाख का यहां प्रॉपिट हुआ यह उसने बताय भी ना खरीदा बताय भी ना किया प्रिंसिपल को नहीं बताया था तो this is a secret profit प्रिंसिपल पूरा जो 6 लाख रुपे यह क्लेम कर सकता है from the agent यह already आपको पता है इस पर भी बहुत सारे questions है question bank जरूर करो question bank में बहुत अच्छे से पूरे चीज़ कवर होती है ठीक है बाकी simple से points है यह एक point यहां पर important है तो responsibility of principle towards third parties अगर principle का नाम बताया गया था agent ने बोला था कि शर्मा जी मेरे principle है तो यहां normal rule लगता है कि मेरे और third party की बीच contract हो गया और agent बाहर हो गया agent के अब कोई जिम्मेदारी नहीं बची दूसरा अगर उसने नाम नहीं बताया था उसने ये बताया था मैं agent हूँ बट उसने नाम नहीं बताया था मेरा तो यहां पर क्या होगा same rule सिर्फ एक फरक है third party मेरे उपर case file नहीं कर सकता क्योंकि उसको पता ही नहीं मैं कौन हूँ तो वो किस पे case file करेगा तो वो agent पे case file करेगा फिर तीसरा case undisclosed principle जब उसने बताया ही नहीं कि यहां पर कोई agent भी है कोई principle भी है तो ऐसे cases में he is personally liable और अगर वो जूट बोलता है गलत काम करता है तो ऐसे cases में he is himself liable unauthorized और pretended agent का मतलब होता है एक ऐसा वेक्ति जो agent है ही नहीं बट वो सिर्फ दर्शा रहा है तो ऐसे cases में कोई अधिकार प्राप्त नहीं होते agent वोगरे नहीं बनता हाँ बाकि personal liability of agent आप पढ़ लेंगे simple से points है termination of agency में बता देता हूँ और यहाँ पे आपका यह contract है complete हो जाएगा फिर अच्छा यह भी irrevocable termination का हिस्सा है और फिर negotiable instruments पे हम चर्चा चालू करेंगे so termination of agency agency दो प्रकार से terminate की जा सकती एक तो by act of the parties parties की कोई कारिय के थुरू और दूसरा by operation of law act of the parties में दूछ चीज़ें हो सकती है या तो agent अपनी agency खतम कर रहा है इसको हम बोलते है renunciation दूसरा principal agency खतम कर रहा है इसको हम बोलते है revocation so revocation and renunciation यह दोनों ही cases में जो भी cancel कर रहा है अगर उसके कारण आगे वाले को नुकसान हो रहा है तो नुकसान की भरपाई की जाएगी याने principal cancel कर रहा है तो agent को compensate कर के देगा agent cancel कर रहा है तो principal को compensate कर के देगा ठीक है so जब principal cancel करता है तो revoke कर रहा है हो जब agent cancel करता है तो renounce करता है छोड़ दे रहा हूँ तो ऐसा है Termination by operation of law वक्त के बीच जाने पे agency खतम हो जाती जैसे एक साल के लिए agent appoint किया था एक साल हो गया agency खतम performance of the object मकान बेचने के लिए appoint किया था मकान बिग गया agency खतम destruction of subject matter car बेचने के लिए किया था car destroy हो गई agency खतम death or insanity of the principal or agent किसी के भी death हो जाती है खतम agent के installment होने से फरक नहीं पड़ता principle becoming alien enemy agent के alien enemy बनने से फरक नहीं पड़ता और sub agent के authority खतम हो जाती है जैसे main agent के authority खतम हो गई principal था principal ने agent का उपाइंट क्या था agent ने sub agent का उपाइंट क्या था अगर यहीं पर agency खतम हो गई, तो आगे की agency भी खतम हो जाती है, irrevocable agency, ऐसी agency जिसको आप revoke नहीं कर सकते, वापस नहीं ले सकते, that is called as irrevocable agency, कौनसी agency को आप वापस नहीं ले सकते, when the agency is coupled with interest, coupled with interest का क्या मतलब है, coupled with interest का मतलब है, ऐसी agency जिसमें agent का खुद का interest है, जैसे कि मैंने किसी को पैसा दिया था उधारी, उसने मेरे को बोला कि शर्मा जी मैं आपको पैसा तो नहीं दे पारा हूँ, एक काम करो, यह मेरी एक property है, यह property बिकवा दो, property बेचके जो भी पैसा आएग का इसमें अधिकार है, interest है, यह BK यह तो मेरे को पैसा मिल जाएगा, अब यहाँ पर it cannot be revoked by the principle, this is called as irrevocable agency, when the agency is coupled with interest, it is irrevocable, और दूसरा, जो काम already कर चुके है, that is irrevocable, जो already कर चुका है उसने, पहले मैंने उसको appoint किया था, उसने कुछ काम कर चुका है, अब मैं revoke करूंग तो पुराना काम revoke नहीं होगा, सिर्फ आगे का काम revoke किया जा सकता है, ठीक है, तो यह हो गया, irrevocable agency के बारे में, अगली class में हम थोड़ा break के बाद अपन negotiable instruments के बारे में चर्चा करते हैं, negotiable instruments थोड़ा सा बड़ा topic है, तो पूरा का पूरा topic अपन इससे ही complete करेंगे, इस पिर इसके बाद negotiable instruments complete हो गया, तो अपन फिर general clauses act के लिए पूरी book में shift हो जाओंगा, उससे अपन देखेंगे, और उसके बाद फिर अपन जो फिर से short notes के हिसाब से अपन आगे का देखेंगे, ठीक है, interpretation of statute जो है, इससे देखेंगे, तो ठीक है, अभी एक break लेते हैं, अप अपन break लेते हैं, लगबग half an hour का break ले लेते हैं, 30 minutes, उससे कम break तो समझते ही नहीं, कब चालूगा, कब खतम हुआ, जिससे कल 20 minutes का लिया था तो पता ही नहीं लगा, तो अपन अब फिर से मिलते हैं, 11 बचके 30 minutes पे, ठीक है, तो 11.30 को अपन फिर से मिलेंगे, ठीक है, तो 11.30 के 30 minutes पे अपन फिर से मिलते हैं, चलो, तो तब तक के लिए, thank you Good morning friends, so ऐसा है, negotiable instruments के बारे में अब हम discussion करेंगे, एक quick revision हो जाएगा, तो लगभख सब complete होई चुका है, बस negotiable instrument, interpretation of statute और general clauses ही बचा है, hope so आपको benefit हो रहा होगा, हो नहीं है, 100%, हाँ, of course, थोड़ा speed जाधा रहेगी, मेरे बोलने की speed भी जाधा रहेगी, यहाँ पर अपन उसको कम नहीं कर सकते, but बाकी benefit तो हो गई, 100%, तो चलो, आगे बढ़ते हैं, negotiable instruments, मतलब क्या है इसका, negotiable का मतलब है transferable, instrument means एक written document, तो negotiable instrument एक ऐसा written document होता है, which can be transferred either by delivery, mere delivery, और by endorsement and delivery, endorsement का मतलब होता है, sign करना और deliver कर देना, तो इसको भी पूरे अधिकार प्राप्थ हो जाते हैं, इस particular instrument है, यहने उसको पैसा लेने का अधिकार मिल जाता है, तो वैसे तो negotiable instruments बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन negotiable instruments act सिर्फ तीन प्रकार के negotiable instruments को recognize करता है, it can be either a check, और a bill of exchange, और a promissory note, negotiable instruments act में characteristics जो बताए गए है, characteristics के पहले मैं आपको एक example के थुरू बता देता हूँ, negotiable instruments होता क्या है, पहले हम promissory note देखते हैं, फिर bill of exchange देखते हैं, और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा इसके characteristics, सबसे पहले तो promissory note में क्या होता है, promissory note में एक व्यक्ति है, जिसको goods खरीदना है, इसको goods होना था, लेकिन इसके पास अभी फिलाल एकदम पैसा नहीं देना है, पैसा है नहीं उसके पास, या वो अभी नहीं देना चाहता, क्योंकि goods जब आएंगे तब वो पैसा देगा, इसलिए वो आगे वाले को बोलता है, कि भी आप मुझे goods भेज तो, लेकिन जो आगे वाला वेक्ति है, जो seller है, जो creditor है, वो बोलता है, भी ऐसे कैसे goods भेज दो मैं, कल चलके तुमने पैसा नहीं दिया तो, तो इसलिए वो बोलता है, ठीक है, है, मैं एक काम करता हूँ, मैं एक legal document लिखके देता हूँ, एक promise करता हूँ, कि मैं पैसा दूँगा, आने वाले जो भी तारिक है, समझो, 20 तारिक, 20 तारिक को मैं तुमको पैसा दूँगा, सो वो यहाँ पे agree करता है, फिर इसको एक security मिल जाती है, और इसलिए यह goods भेज देता है, अब यह जो negotiable instrument है, इसको हम बोलते है, प्रामिसरी note, क्योंकि यहाँ पे जो data था, इसने promise करके दिया है, promise किया, कि हाँ मैं पैसा दूँगा, और इसकी legal validity कहां से आती है, तो negotiable instruments है जो व्यक्ति लिख के दे रहा है, उसको हम maker बोलते है, maker of a note, जिसको प्राविसरी note प्राप्त हो रहा है, उसको हम बोलते है, उसको हम बोलते है, यहाँ पर यह drawer नहीं होना चाहिए, यह drawer गलत लिखाए है, ठीक है, तो creditor, holder, holder in due course, pay, यह सब इसी के नाम है, ठीक है, तो यह व्यक्ति, और वोई उसको दूसरे व्यक्ति को बाद में, transfer भी कर सकता है, endorsement and delivery और मेर delivery, यह जब transfer कर देता है to another person, तो यहाँ पर यह व्यक्ति, holder in due course, holder, endorseee, endorser, यह सब इसको भी नाम मिल जाते हैं, अब यहाँ पर simple बात देखें, तो यह है क्या, यहाँ पर एक unconditional promise है, कि मैं पैसा दूँगा, unconditional undertaking to pay a money, pay a sum of money, इसको हम बोलते हैं, प्रामिसरी नोड, वही अगर आप bill of exchange की बात करते हैं, तो bill of exchange में क्या होता है, bill of exchange में पर similar चीज़ है, यहाँ पर एक order होता है, यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर जो वेक्ति को goods चाहिए, वो दूसरे को बोलता है, seller को बोलता है goods भेजड़ो, यह जब goods भेज़ता है, goods के साथ ही यह खुद ही एक document लिखके भेज़ता है, और इसलिए इसको हम बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं एक्सेट करना वो accept करता है और इसलिए इसको हम एक्सेटर या ड्रॉय या डेटर बोलते है डेटर तो है वो क्योंकि पैसा देने के लिए जिम्मेदार है जब यह instrument आगे वाले के पास आगे आ वापस अब ये एक अधिकार मिल जाए इसको कि पैसा दिकबर किया जा सकता है फरक क्या है यहाँ पर यह order है it is the order by the person who is selling the goods वो बोल रहा है कि तुम मुझे pay करो so it is an order unconditional order promissory note में promise था वो मैं खुद कर रहा हूं यहाँ पर order है वो मैं नहीं कर रहा order आगे वाला दे रहा है मैं accept कर रहा हूं ठीक है I will pay so this is the main difference between the bill of exchange and a promissory note फिर यहाँ पर अगर आगे वाला वेक्ति इसको चाहता है आगे वाला वेक्ति कुछ बेचना जाता है तो यहाँ पर आगे वाला वेक्ति इसको गुच्च दे देगा और बदले में यह instrument प्राप्त कर सकता है अगर यहाँ instrument चोरी भी हो जाता है खराब भी हो जाता है समझो किसी ने चोरी किया और इसको दूसरे को दे दिया आगे वाले को पहुचा दिया तो भी ऐसे cases में आगे वाले के rights पर कोई असर नहीं पड़ता जिसने चोरी किया है अपकोस उसको कोई अधिकार प्राप्त नहीं होंगे पर उसके बाद वाले वेक्ति को पूरे अधिकार प्राप्त होते हैं और इसलिए उसको भी हम holder in due course बोलते है much hold in due course का मतलब क्या होता है Holder in due course का मतलब होता है एक ऐसा वेक्ति जिसने कुछ value देके good इंस्ट्रूमेंट ख्रीद आए before maturity लिया धृक्ट ।य यहां पे यह व्यक्ति भी hud in due course है यह व्यक्ति भी holder in due course है लेकिन यह holding ड्यों कोर्स को दिया था और इसको पता था तो he will become the holder but he will not become the holder in due course देखें तो यहां पर एक खास बात यह होती है कि जो व्यक्ति है directly claim कर सकता है यहां पर जैसे समझें इसका नाम है Y Mr. Y यह X था यह Y है so Y can sue in his own name so Y directly case file कर सकता है कि भाई payment तुमने नहीं किया तो मैं तुम्हारे उपर case file करूंगा even if there is no privity of contract between Mr. Y and Mr. B प्रिविटर ना होने के बाउजुद यहां पर claim किया जा सकता है ठीक है एक सेगन हाँ एक सेगन तो यहां पर प्रिविटर ना होने के बाउजुद भी claim किया जा सकता है और इसलिए इसलिए एक special type of negotiation होता है यहां पर आप एक वेक्ति के उपर case file कर सकते है even if there is no privity of contract B और Y के बीच में कोई contract नहीं था फिर भी यहां पर claim किया जा सकता है तो basically इसमें क्या-क्या फायदे हैं अब यहां से हम आते है characteristics पे characteristics में पहली चीज़ वही है negotiable negotiable का मतलब है it is freely transferable एक वेक्ति दूसरे वेक्ति को यह transfer कर सकता है आगे वाला अगर holder in due course है तो he will get the title better from all the previous persons, previous parties, transferries, sorry transferer transferer से better title मिलता है इसमें कोई defect नहीं मिलता अगर defect था भी तो defect will be eliminated holder can see in his own name जो अभी जसमें ने बताया transfer कितने भी बार किया जा सकता है पैसे में बनाया गया होना चीए और कुछ presumptions होते हैं कौन-कौन से presumptions मान लिया जाता है हर instrument consideration के बदले में बनाया गया कुछ बदले में मिला इसलिए बनाया गया फिर जो date बनी थी उस लिखे थी उस date को बनाया गया इसमें proper stamp duty पे की गई है stamp duty भरना पड़ता है इसके उपर और जिन व्यक्तियों के नाम है उन लोगों ने बरॉबर उसको बनाया है before maturity इसने endorse किया या जो भी negotiate हुआ है और हर एक holder जो है holder in due course माना जाएगा writing और signature होना चाहिए promissory note में फरक सिर्फ यह है कि it is a promise और वहीं अगर आप bill of exchange की बात करेंगे तो it is an order तो फरक सिर्फ इतना ही है essential elements of a promissory note writing में होना चाहिए पता है आपको signed होना चाहिए by the maker express होना चाहिए सिर्फ यह बोल देता है हां हां मैं पैसा देने के लिए जिम्मेदार हूँ this is not a promise पैसा देने के लिए जिम्मेदार हूँ तो देना भी चाहिए so promise तभी होती है जब वह देने को तयार है unconditional होना चाहिए अगर कोई condition है तो वो फिर valid promissory note नहीं होता आप बना नहीं सकते conditional conditional delivery हो सकती है conditional endorsement हो सकता है बड़ conditional making नहीं हो सकती कि उसमें आपने कोई condition लिख दिये कि आप यहां आँगे तभी मैं पैसा दूँगा ऐसी कोई condition नहीं चलेगी it should be unconditional या a b से जब शादी करेगा तभी मैं पैसा दूँगा ये conditional हो गया it is invalid तो conditional नहीं होना चाहिए अब यहां ध्यान से देखो conditional नहीं होना चाहिए रेकिन death जो है अगर death पे पैसा देने की बात हो रही तो क्या ये condition है the answer is no इसको condition नहीं मानते क्योंकि जो condition है वो certain है certain and definite होना ही है तो मृत्य तो अटल है वो तो होना ही है so conditional है पर ये condition को आप invalid नहीं मानोगे because it is certain कि ये होना ही है तो जब होना ही है चीज तो उसको आप uncertain नहीं मानते है भले time is uncertain कब होगी death ये नहीं पता है बट अगर death के उपर पैसा देने की बात कर रहे हैं तो ऐसे case में इट विल भी या वैलिड प्रॉमिसरी नोट stamped होना चाहिए पैसे में denote किया गया होना चाहिए RBI कहता है कि प्रॉमिसरी नोट आप नहीं बना सकते पेबल टू बेरर ऑप नोट भले वो time instrument हो या basically conditions होगर है इस type के valid है नहीं है तो इसके उपर questions आएंगे bills of exchange में acceptance पर question आने के जाधा चांस है अब ये भी एक अलग type को bill of exchange है उपर जो बताया है मैंने वो भी bill of exchange था ये भी एक bill of exchange है जिसमें एक वेक्ति goods दे रहा है दूसरे वेक्ति को और दूसरा वेक्ति order दे रहा है किसी अन्य वेक्ति को तीसरे वेक्ति को जिसको order दिया गया इसको हम बोलते है ड्रॉई ड्रॉई को order दिया गया है और ड्रॉई को order लिखके भेज़के लिखके दिया बट ultimately ये जो documented document has been sent to Mr. A Mr. A इसको present करेगा ड्रॉई के पास और ड्रॉई को बोलेगा मुझे payment चाहिए ड्रॉई उसपे acceptance करके इसको वापस देता है तो acceptance करके वापस देगा जब acceptance आ गया इसके बाद ये पूरी तरह से ड्रॉई की liability हो गए इसको ही हम बोलेंगे फिर acceptor जब तक वो accept नहीं करता तब तक he is only the drawee he is not the acceptor acceptor होने के बाद he is primarily liable means अब A पहले जाएगा इसके पास payment लेने के लिए अगर इससे पैसा नहीं मिलता है then he can claim from B all the prior parties are liable फिर अगर A ये चाहता है किसी और को दे दे तो he can endorse it to Mr. X वो X को ये transfer कर सकता है essentials क्या क्या होते है acceptance होना चाहिए acceptance लिखा हुआ होना चाहिए अब acceptance लिखा होना चाहिए इसका ये मतलब नहीं कि यहाँ पर लिख के भेजे कि accept कर रहा हूँ accept कर रहा हूँ ये लिखना ज़रूरी नहीं होता accepted word लिखना ज़रूरी नहीं होता signature is important वो sign करतेगा, that is important, but लिखेत रूप में होना चाहिए, oral acceptance is not a valid acceptance in the eyes of law, important है, acceptance must be signed, it would not be an acceptance जब तक के sign नहीं होता, सिर्फ accepted लिखा बट sign नहीं किया, तो it is not a valid acceptance, must be on the bill, bill पे होना चाहिए, ऐसा कहीं नहीं लिखा, it should be on the face of the bill, कहीं भी हो सकता है, but it should be on the bill, भले आप पीछे के side लिखो या कहीं भी लिखो, but it should be on the bill, bill पे होना चाहिए, acceptance, acceptance delivery के बाद ही complete होता है, अगर accept किया, draw में रखा और मर गया, तो acceptance is not complete, acceptance complete होने के लिए, it should be delivered as well, तो sign किया, accept किया, and it should be delivered to the other person, तब ही जाके acceptance complete होगा, acceptance general भी हो सकता है, qualified भी हो सकता है, देखो making में qualification नहीं हो सकते qualify means condition, so making पे आप condition नहीं लगा सकते है, it should be unconditional, but आप acceptance पे, delivery पे condition लगा सकते हैं, अगर acceptance में इसने condition लगा दिया, कि मैं तभी पे करूँगा, इसने अगर समझो condition लगा दिया, कि मैं तभी पे करूँगा जब मुझे पैसा मिलेगा from Mr. B, तो फिर that condition will become effective, वो valid हो जाएगी, जैस इसे भी condition है, वो condition लगाई जा सकती है, जैसे समझो उपर वाले case में, इसने accept तो किया, लेकिन accept करते टाइम इसने बुला मैं तभी payment करूँगा जब मेरे goods बिक जाएगे, तो this is a valid acceptance, so an acceptance can be conditional as well as non-conditional, unconditional, अगर वो conditional है, तो जब तक condition पूरी नहीं होती, पैसा नहीं recover किया जा सकता, अब समझो कभी ऐसा हो सकता है कि इसने जाके acceptance करा है, इस विक्तिने जाके acceptance करा है, इन लोगों ने कराया ही नहीं था, क्या ऐसा हो सकता है, yes, without acceptance भी एक बिल को आप negotiate कर सकते हैं, समझो नेगोशीट किया Mr. Y के पास था, अब Mr. Y जाता है और B को बोलता है कि accept करो, B accept क कर रहा है कि जब मेरे goods भीकेंगे तब मैं पैसा दूँगा, तो क्या ऐसे cases में acceptance valid है, इसके उपर depend करता है, इसको अधिकार है, यह बोल सकता है, नहीं नहीं, आप मिरको absolute unqualified acceptance दो, तो यह इसका अधिकार है, बट यह चाहे तो यह qualified acceptance भी ले सकता है, conditional acceptance भी accept कर सकता है, पर अ already आपको पता था, एक बर मैंने revise करा दिया, तो यह चीज़ें बताई गई है, पिर draw in case of need और acceptor for honor कौन होता है, so draw in case of need, कई बार ऐसा होता है कि हम लोग बोल देते हैं कि अगर एक विक्ति ने accept नहीं किया तो आप दूसरे के पास जा सकते हैं, जैसे यहाँ पे Mr. A है, Mr. A ने Mr. B को goods बेचा, Mr. B ने इसको एक order लिखके बेजा, एक bill of exchange लिखके बेजा, जो कि draw किया गया था, C के उपर, अब Mr. A बोलता है, अरे यार, ये C तो पैसा देगा नहीं, मिरको पक्का पता है, वो accept ही नहीं करेगा, अब यहाँ पे इसको पता है, कि C accept नहीं करेगा, so य C से जाके आप acceptance ले लेना, इसको हम क्या बोलते है, draw in case of need, अगर जरुवत होगी तब उसके पास जाएंगे, अगर इसी ने accept कर लिया, तो फिर आपको D के पास जाने की जरुवत नहीं है, यहाँ पर ध्यान रखने आली बात यहाँ कि build dishonor नहीं हुआ, जब तक कि, यहाँ दोनों जन मना नहीं करते, अगर यहाँ इसने भी मना कर दिया और इसने भी मना किया, तब जाके build dishonor होगा, अगर C ने accept नहीं किया है, तो ऐसे case में it is not dishonored, it is dishonored only when D also refuses to accept it, बट जब हम बात करते हैं, acceptor for honor की, तो यहाँ पर क्या होता है, same प्रकार से A ने B को goods बेचा, B ने A को एक bill लिखके भेजा, bill was drawn on C, जब A, C के पास जाता है, तो C मना कर देता है payment करने से, या फिर समझा, accept किया और बाद में, दोनों हो सकता है, यहाँ पे payment को मना कर रहा है, या acceptance को मना कर रहा है, दोनों चीज़े हो सकती है, so या तो उसने accept ही नहीं किया, या तो उसने payment न करने के तयारी कर रहा है, A ने इसके against पूरा legal action लेने का ठान लिया, इसने noting और protest करा लिया, noting protest अब आपको आराम से पता है, क्या होता है, so noting और protest इसने करा लिया, कि यह dishonor हो चुका है, जैसे noting protest करा है, तो D को समझ गया, कि अब Mr. A will take action on Mr. C, अब यहाँ पे Mr. D समझो, इसक D के उपर action हो, so D बीच में आता है और बोलता है, कि साहब एक काम करो, आप रुख जाओ, मैं आपको guarantee देता हो, payment हो जाएगा, अगर नहीं होता है, तो मुझ से ले लेना, इसको हम बोलते है, acceptor for honor, acceptor for honor में क्या होता है, कि यह बाद में आ रहा है, after the dishonor of the bill, bill एक बार dishonor हो हो चुका है by Mr. C, but फिर भी बाद में accept किया जा रहा है D के द्वारा, यहाँ पर A को refuse कर सकता है, it is not necessary to get the acceptance from the acceptor for honor, but यहाँ पर जब तक यह D के पास जाएगा नहीं, तब तक के bill dishonor होता ही नहीं, यहाँ पर already dishonor हो चुका है by C, अब यह जाएगा D के पास, तो यह फिर से dishonor बाद में हो सकता है, ultimately यहाँ पर दो बार dishonor हो सकता है एक bill, और यहाँ एक ही case है जहाँ पर दो बार noting protest हो सकती है, पूरे negotiable instruments act में एक ही case है, जहाँ दो बार noting protest होते हुए आपको दिखेगी, बिल यहाँ already dishonor हो चुका है, जैसे C ने मना किया, noting और protest कर दिया A ने, D accept करता है for honor, बिल अगर फिर से dishonor होता है by C, फिर noting protest होती है, और A can recover the amount from D as well, अब acceptor for honor भी liable हो गया, एकसेप्टर for honor की conditional liability है, तभी liable होगा जब main जो acceptor था वो पैसा नहीं देता है, essential elements of a bill of exchange, पता है आपको, writing में होना चाहिए, signed by the drawer होना चाहिए, इसमें order होना चाहिए, it should be an order to pay, unconditional, expressed, फिर drawer, drawee, pay certain or definite person होना चाहिए, फिर amount भी certain होना चाहिए, legal tender money में होना चाहिए, फिर payable to a definite person और his order होना चाहिए, bill must be properly stamped, stamp duty भरी होना चाहिए, bill of exchange cannot be made payable to bearer on demand, though it can be made payable to bearer after a specified time, ये भी RBI कहता है, ठीक है, check, check कुछ नहीं है, check is also type of bill of exchange, drawn on a specified banker, उसमें फरक सिरिफ इतना है, कि ये जो रहेगा, ये वेक्ति, ये वेक्ति बैंक रहेगा, बस और कुछ नहीं है, इसने अपने बैंक को order दिया, और order इसको भेज़ दिया, बस इसमें acceptance की जरुरत नहीं होती, और it is always payable on demand, so check की definition है, check is a bill of exchange, drawn on a specified banker and always payable on demand, electronic check और truncated check, electronic check शुरवात से electronic form में होता है, paper में कभी होता ही नहीं, इसमें original writing ही electronic form में है, और original signature, digital signature होती है, truncated check में initially paper में होता है, बड़ बाद में इसको convert किया जाता है, into electronic image, and इसमें signature जो होती है, ink से की जाती है, truncated check की जरुरत तब पढ़ती है, जब आप clearing cycle में check को डालते हैं, समझें, Mr. A ने Mr. B को goods भेजा था, Mr. B ने एक check लिखके दिया था Mr. A को, check was drawn on his own bank, so check लिखके भेजा इसने, the check was drawn on his bank, अब क्या होगा, अगर ये check में crossing थी, तो crossing थी तो इसको bank के थुरू clear करवाना पड़ेगा, it is the instruction to the banker to pay the check only to a bank, तो crossing का मतलब सिर्फ इतना होता है, कि वो ये bank को instruction है, कि तुम जब payment करोगे, तो सिर्फ एक bank को करोगे, और इसलिए यहाँ A cannot claim payment from bank, A अगर जाएगा, तो bank मना कर देगा, ड्रॉई bank बोलते हैं इसको, ड्रॉई bank मना कर देगा, कि हम payment नहीं करते हैं, और इसलिए A जाएगा फिर अपने bank के पास presenting bank या collecting bank को, presenting bank या collecting bank इस जो check की image है, check है, check को scan करेगा, उस पर digital signature लगाएगा, और उसको collection के लिए भेज़ देगा, ड्रॉई bank के पास through an intermediary, intermediary के through उसको भेज़ेंगे, जिसको हम बोलते है clearing house, अब यहाँ पे, ड्रॉई bank के पास check आया, ड्रॉई bank उसको देखेगा, हाँ यह proper है, signature होगर यह proper है, तो वो क्या करेगा, वो payment कर देगा, payment will be made to the presenting bank, और the collecting bank, तो collecting bank को payment आएगा, और collecting bank will deposit the amount in his account, यहाँ पे यह जो image है, यह image सही है या नहीं, यह कैसे पता लगेगा, तो इस पे जो digital signature किया है bank ने, तो वो digital signature को verify कराया जाता है from a certifying authority, और वो verify होने के बाद समझ जाता है bank को की borrower signature है, जब यह payment करता है, तो साथ में certificate भी लिखता है, certify करता है कि मैंने यह यह तारिक को इतने इतने बज़े आपको payment किया, ठीक है, तो यह पूरी process है truncation की, so truncation क्या होता है, truncation का मतलब है to cut short, यह bank उसको truncate कर रहा है actually, यह जो actual check है, physical check उसको यहां तक के जबा किया, और इसके बाद bank क्या करता है, physical check के बदले, अब electronic image of the check को transfer करता है आगे, ठीक है, this is called as the truncation process, so truncation करना, यह जो उसको image में convert कर रहे हैं, उसको हम बोलते हैं truncate करना, ठीक है, तो मैं read कर करके नहीं बता रहा है, इसके difference between भी मैं पूरे पढ़के नहीं बताऊंगा, आप एक बार इसको देख लेंगे, फिर types of check कैसे कैसे check होते हैं, cross check, इसको आप bearer check बोल जो सीधा, mark check है बट bearer check बोलो इसको, और फिर cross में भी general crossing और special crossing, crossing का क्या मतलब होता है, crossing का मतलब होता है कि आप उसको side में दो parallel line खीच देते, that is called as crossing, general crossing का मतलब है, it is the instruction to the paying banker, to pay the amount of check only to a banker, अगर इसमें दो parallel line रिखी है, खिची है, तो उसका मतलब है, ये bank को बोला जा रहा है, तुम जब payment करोगे, तो सिर्फ एक bank को करोगे, वहीं समझो ऐसा है कि अगर इसमें bank के नाम लिख दिये, ऐसे दो line खीचे, और उसमें लिख दिया bank को बढ़ोदा, तो उसमें bank को बढ़ोदा लिख दिया, तो उसका मतलब क्या हो गया, उसका मतलब हो गया, ये special crossing हो गई, special crossing में ये जो drawy bank है, drawy bank अब तभी payment करेगा, जब आगे वाला bank, bank को बढ़ोदा है, ठीक है, तो जो crossing है, अगर general crossing है या special crossing है, इससे फरक क्या पड़ता है, फरक पड़ता है, it is the instruction to the paying banker, drawy bank, to pay the amount only to the banker, तो ये उसका मतलब होता है, तो वही दिया है general crossing और special crossing, crossing after issue किया जा सकता है क्या, yes, after issue भी मैंने check लिखके दे दिया, आपको थोड़ा risk लग रहा है, तो आप उस पर crossing कर लो, तो आप secure हो जाओगे, means crossing कर लिया, means अब सिर्फ bank के थूँ ही वो recover किया जा सकता है, direct जाके लोगे तो फिर दिक्कत हो सकती थी, क्योंकि पता नहीं मैं कौन हूँ, मेरे को payment मिल गया, मेरे अलावा आपने payment ले लिया, bearer check तो कोई भी payment ले सकता है, तो आपके पास check आगया गलती से, आपको अधिकार नहीं था, बर check ले लिया, पैसा ले लिया, फिर गड़बड हो सकती है, payment of check cross generally और specially यह already मैंने बता दिया, वो कैसे clear होता है, payment in due course of a cross check, अधर cross check का payment प्रापरली कर दिया गया है, in due course कर दिया गया है, तो ऐसे cases में दोनों ही bank discharge हो जाते हैं, और गलती किसी की भी नहीं होती, भली हो सकता है कि बीच में कई fraud हुआ होगा, इसको forgery होगी, बट दोनों ही bankers को protection मिलता है, under section 128 and under section 85, so दोनों ही bankers protected होते हैं, अब check अगर payment in due course का क्या मतलब है, payment in due course का मतलब है, जो वेक्ति आपके सामने आया है, उसको आपने properly without being negligent, अगर उसको payment दे दिया है, तो that is called as a payment in due course, चेक अगर not negotiable crossing के द्वारा cross किया गया है, यानि उसमें लिखा है not negotiable, इससे क्या फरक पड़ता है, not negotiable का मतलब ये नहीं होता कि चेक को आप आगे transfer नहीं कर सकते हैं, जनरली अपने मन में ध्यान आता है कि not negotiable means it is not transferable, the answer is no, not negotiable is still transferable, अभी भी आप उसको transfer कर सकते हैं, फिर क्या transfer नहीं हो सकता, तो better title transfer नहीं हो सकता, means अगर not negotiable crossing है, तो आपका जो general rule है, कि हर एक holder जो है, holder in due course बनता है, वो यहाँ पर fail हो जाएगा, अब यहाँ पर holder will not become the holder in due course, जैसे समझो यहाँ पर, A के पास एक check था, A से B ने चोरी करके लाया, और यह फिर C के पास आ गया, C ने without being negligent, बरवर good faith में अगरे लिया है, तो भी अगर इसमें not negotiable crossing है, तो ऐसे cases में C will not get the better title, C को उतना ही अधिकार मिलेगा जितना B को था, ठीक हैं, So B ने अगर चोरी करके लाया था, तो B का अधिकार नहीं था, और इसलिए C को भी अधिकार नहीं मिलेगा, So यहीं फरक पड़ता है not negotiable crossing से, So जो basic rule है, कि holder will get the better title than the transferer, यह rule यहाँ पर fail हो जाता है, यहाँ better title अब transfer नहीं हो सकता, अगर not negotiable crossing थी, तो जो holder रहेगा, He will also be affected by the defect in the title, अगर account pay लिखा है, तो फिर वो banker को instruction है, कि वो सिर्फ account of the pay में ही जमा होना चाहिए, आप और किसी के account में उसको जमा नहीं कर सकते, It should be deposited only in the account of the pay, and not in any other person's account, Protection in respect of uncross check, अगर uncross check है, तो यहाँ तो कोई दिक्कत ही नहीं है, अगर bank ने payment करी दिया है, लेकिन bearer check था, तो फिर bank की कोई जिम्मेदारी नहीं होती, कि इसको अधिकार है या नहीं है, bank वहाँ पे कुछ भी नहीं पुछेगा, समझो मैंने एक check लिखके दिया था आपको, bearer check था, आपने उसको drawer में रखे, किसी ने drawer से चोरी कर लिया, और जाके bank से payment ले लेता है, तो bank को आप नहीं चिला सकते, कि ऐसे कैसे payment कर दिया, so bank payment तो कर देगा, अगर किसी के पास bearer check है तो, and hence the paying banker will be protected against the, any such forgery और कुछ भी गडबड होती है, fraud होता है, तो वहाँ पे paying banker will not be responsible, this is called as protection of, protection in case of uncross check, bearer check, और वैसे एक cross check है, तो cross check में भी दोनों ही bankers को protection मिलता है, cross check में, दो banker हैं, हर जगे दो banker रहेंगे, अगर cross check है तो bearer banker में, bearer check में एक ही banker रहेगा, paying banker, but cross check में दो bank रहेंगे, और ये दोनों ही banker को protection है, जो paying banker है, paying banker को protection दिया गया है, अगर वो payment कर देता है in due course, so paying banker discharge हो जाता है, अगर उसने properly इसको payment कर दिया है, फिर हो सकता है कि कहीं आगे कहीं forgery हुई थी, तो भी कोई फरक नहीं पड़ेगा, जिम्मेदारी तब आएगी paying banker की, जब वो इसकी signature नहीं पहचान पाएगा, अगर paying banker fails to recognize the signature of the drawer, तो ऐसी cases में paying banker can be held responsible, बट बाकी किसी की अगर वो signature नहीं पहचान पाता है, तो ऐसी cases में he will not be held responsible, तो एक ही case में paying banker liable हो सकता है, जब वो अपने customer की signature, यानि की drawer की signature पहचान नहीं पाता है, और presenting banker या collecting banker कब liable होता है, सिर्फ एक case में liable होता है, presenting banker या collecting banker, जब यह जो check था, यह check था not negotiable crossing वाला, और इसने payment कर दिया है in cash, उसने account में नहीं डाला, cash में payment किया, तो ऐसे cases में ही यह liable हो सकता है, ठीक है, तो यह already आपको पता है, मैं short में एक एक लाइन में आपको यह सब चीजे समझा दे रहा हूँ, so not negotiable important है ध्यान रखना, protection to the banker भी important है, draft, bank draft भी same है, bank draft में सिर्फ ऐसा फरक इतना सा होता है, बनाने वाला भी drawer भी bank होता है, और drawee भी bank होता है, that is called as a bank draft, so bank draft में मैं बना रहा हूँ, मैं अगर bank हो, क्या होता है generally, आपको समझो draft बनाना था, आप क्या करोगे, आप जाओगे bank के पस, bank को बोलोगे draft बनाना है, bank क्या करता है, bank draft बनाता है, तो order देता है to another bank, अपने branch को, कि pay to this person, यानि ये एक check ही है, बट इसमें draw करने वाला भी bank है, और जिसके उपर draw किया, वो भी bank है, आप जाके समझो, 10,000 रुपे इसको cash दे देते हैं bank को, bank ये 10,000 रुपे का एक draft बनाता है, order देता है इस bank को, कि मेरे को 10,000 मिल चुके हैं, अब तुम payment कर दो, जिसका भी नाम आपने बता है, समझो, आपने बता है था, ICAI का नाम, Institute of Chartered Accountants of India, तो ICAI के नाम से बना लिया draft, आप ये draft इसको भेज दोगे, ये जाके bank में जमा करेगा, और bank will pay the draft to ICAI, ठेक हैं, so it is the check, which is drawn by a banker, on another banker, so यहां drawer भी bank होता है, drawer भी bank होता है, that is a bank draft, essentials of valid acceptance, अल्रेडी बता चुका हूँ मैंने, और qualified acceptance भी, अल्रेडी मैंने अभी जस्त बता है, कि qualified acceptance, वैसे valid होती है, लेकिन अगर खुद वेक्ति बोलता है, holder बोलता है, नहीं नहीं मिर को यह नहीं चलेगा, 100% absolute acceptance दो, तो he has a right to demand an absolute acceptance, privileges of holder in due course, क्या के benefit मिल जाते हैं, holder in due course को, पहले चीज़, incomplete instrument को अगर fill किया गया है, जादा amount से भी, तो भी holder in due course को, पूरे के पूरे अधिकार मिलते हैं, जैसे A ने B को goods भेजा था, समझो 2000 रुपे के, और एक blank, check लिख के भेज दिया है, B ने A को, अब इस check में, इसने लिख दिया 5000 का amount, और इसने transfer कर दिया C को, अगर C holder in due course है, तो C can claim the whole 5000 रुपी, पूरे 5000 रुपे वो claim कर सकता है, तो यहाँ पे, C is not affected by the defect in the title, ठीक है, अगर यही check का case हगा, तो check में, stamp duty की कोई आवशक्ता नहीं होती है, पर यहाँ bill का case है, अगर, bill में अगर इसने गलत amount डाला है, जानबुच के जादा डाला है, तो क्या claim कर सकते हैं, subject to, जो bill पे stamp duty भरी है, वो stamp duty sufficient होना चीए, to cover the amount filled, 5000, so इतने stamp duty अगर भरी है, कि 5000 को cover करती है, then, C can claim the whole 5000 रुटी from B, फिर in case of fictitious bill, fictitious bill का मतलब है, जहाँ पे, जो drawer है, वो fictitious है, fictitious bill की बात हो रही, तो उसमें क्या benefit मिलेगा, समझो, एक व्यक्ती है, इसने, इसका नाम है Mr. A, Mr. A ने Mr. B को एक bill लिखके भेजा, और bill accept कर दिया, ये bill draw किया गया था Mr. X के नाम से, X is a fictitious person, so ऐसे cases में A तो claim नहीं कर पाएगा, but A ने समझो, जो इसको transfer कर दिया है to Mr. C, अब C ने ये ले लिया है bill, अगर इसमें writing match हो जाती है, drawer की writing, येने A की writing, और endorser की writing, येने A की ही writing, तो match होना ही है, अगर it is in same writing, drawing and endorsement is in the same writing, then C can claim the whole amount from B, even if the bill is fictitious, B ये नहीं बोल सकता है, ये non-existent person है, इससे फरक नहीं पड़ता, if the handwriting matches, तो SAKS में C has a right to recover the payment from B, ठीक है, it should be in the same writing, escrow, conditional delivery होती है, जब तो उसको हम escrow बोलते हैं, escrow का मतलब है, conditional delivery of a negotiable instrument, पिर अगर unlawful consideration, ये unlawful means से लिया गया है, तो SAKS में भी holder in due course चो रहता है, in case original validity of instrument is denied, तो SAKS में भी holder in due course can claim the amount, so holder in due course is protected, फिर in case the payee's capacity to endorse is denied, तो यहाँ पे भी कोई फरक नहीं पड़ता है, हर case में जो holder in due course हो protected है, except जैसे गिंती की cases, जैसा मैंने भी बताया है, not negotiable crossing, अगला point है, difference between negotiation and assignment, negotiation और assignment, actually assignment याने transfer of rights, negotiation is also type of assignment, थोड़ा सा फरक होता है, जब आप assignment करते हैं, तो आपको एक return document बनाना पड़ता है, negotiation में कोई return document की आवश्यक्ता नहीं होती, assignment में आपको compulsorily consideration प्रूव करना पड़ता है, लेकिन negotiation में consideration मान लिया जाता है, क्योंकि हमने अभी देखा कि consideration is presume, तो पहला वो यह consideration presume किया, यहाँ पर प्रूव करना पड़ता है, यहाँ पर presume नहीं किया जाता, दूसरा, title of transferry will be better than the transfer, बट यहाँ पर जितना title transferr का था, उतना ही title transferry को transfer होगा, notice of transfer नहीं देना पड़ता है, कि मैंने यह bill आगे दे दिया हूँ, बट यहाँ पर बताना पड़ता है, मैंने यह अधिकार आगे वाले को दे दिया हूँ, फिर bearer instrument में, mere delivery से transfer हो जाता है, order instrument में delivery और endorsement दोनों लगता है, यहाँ पर एक proper deed लगती है, ट्रांसफरी अक्वायर्स आल दे राइट्स अफोल्डर इंड्यू को रासाइनी, ड़स नॉट गेट आल दे राइट्स, वो उतने ही राइट्स प्राप्ट करता है जितने की आगे वाले वेक्ति को थे, transferer को थे, delivery of negotiable instrument, delivery important होती है, या आपने सिर्फ साइन कर लिया और रख दिया, तो that is not a valid negotiation, आपको deliver करना भी important है, तो delivery तब होती है, जब आपने आगे वाले को उसका position transfer कर दिया, कैसे deliver किया जा सकता है, तो normal आप उसको hand over करके deliver कर सकते हैं, या by endorsement and delivery कर सकते हैं, conditional and unconditional delivery, delivery जब conditional या unconditional होती है, उसको escrow बोलते हैं, अगर conditional delivery है, तो escrow कहलाता है, तब तक के पैसा नहीं recover कर सकते हैं, जब तक के condition पूरी नहीं होगी, but holder in due course है, तो he can recover even if the condition is not fulfilled, negotiation by delivery वही point है, कि जब तक के negotiation, जब तक delivery नहीं होगी, negotiation complete नहीं होगा, तो अगर अपने लिख दिया और रख दिया ड्रॉर में, तो ऐसे cases में negotiate नहीं हुआ है, negotiation by endorsement, अगर एक order instrument है, तो आप उसको endorse करके deliver करते हैं, तभी इसमें transfer होता है, सिर्फ ऐसे deliver कर दिया तो transfer नहीं होगा, endorsement is compulsory, types of endorsement, कैसे किसे endorsement होते हैं, blank endorsement और general endorsement, blank endorsement का मतलब होता है, जब आपने instrument transfer कर दिया, और उस पे कुछ नाम नहीं लिखा, that is a blank endorsement, जैसे मैंने सिर्फ sign किया, और नाम खाली छोड़ के आपको दे दिया, now the instrument has been converted into a bearer instrument, हो सकता है कि पहले वो order instrument था, मेरे नाम से बनाया गया था, फिर special या full endorsement means, मैंने नाम लिखा आपका और फिर मैंने sign किया, this is a special endorsement, और the endorsement in full, restrictive endorsement यहने हमने further right of negotiation, जिसमें restrict कर जाया, that is called as a restrictive endorsement, conditional or qualified endorsement, same प्रकार से आपने जब condition लगाई endorsement के time, that is a conditional endorsement, sense recourse, sense recourse का मतलब होता है, आप मेरे पास नहीं आएंगे, जब sense recourse endorsement किया जाता है, समझो A ने B को endorsement किया था, B ने C को endorsement किया, और इसमें लिख दिया, उसने sense recourse, so उसका मतलब है, कि अगर कल चलके dishonor होगा, तो मेरे पास नहीं आओगे, तुम directly A के पास जा सकते हो, means, इसने खुद के जो जिम्मेदारियां थी, वो बीच से हटा दिया, this is called as a sense recourse endorsement, that I will not be liable on the bill, same phrase का मतलब होता है, जहां पे, हमने बिल पे सिर्फ खर्चा देने से मना किया है, बाकी हम principal amount पे कर देंगे, बट हम इस पे कोई भी जो expenses होंगे, वो पे नहीं करेंगे, उसी प्रकार से faculty, faculty में हम अपने अधिकार छोड़ रहे हैं, जैसे sense recourse में हम अपनी जिम्मेदारियां छोड़ रहे हैं, उसी प्रकार से faculty में हम अपने अधिकार त्याग रहे हैं, endorsement का मतलब already मैंने बता दिया, signing, payment in due course, payment in due course कब होता है, जब it is as per the apparent tenor of the instrument, आपने instrument की copy देखके payment किया है, तो it is a payment in due course, साथ में सब चीज होना चाहिए, the person who is in possession, उसको अपने payment किया है, it is in good faith, without being negligent, and payment is made in the legal tender money, classification of instrument, order instrument, जिसमें हमने नाम लिखा है, जिसमें हमने कुछ नहीं लिखा है, सिधा सिधा हमने लिख दिया, pay to the bearer, so that is a bearer instrument, वैसी अगर एक instrument था, जो instrument में लिखा हुआ था, pay to, S, but S ने जब यह transfer किया, X को तो उसने सिर्फ sign कर दिया, उसने blank छोड़ा और sign कर दिया, now it is also a bearer instrument, यह bearer हो गया, क्योंकि यहाँ पर उसने नाम नहीं लिखा, सिर्फ sign करके दे दिया, now it is converted into a bearer instrument, since the endorsement is in blank, blank endorsement है, फिर instrument payable on demand, यह भी एक classification है, on demand यहने, आप जब जाओगे पैसा मांगोगे, तब आपको पैसा मिलेगा, इसमें कोई grace period की बात नहीं होती, आप जिस दिन जाओगे, उस दिन पैसा लेने का अधिकार आपको मिल जाएगा, दूसरा होता है, time instrument और payable at site instrument, time instrument में एक time दिया होता है, उस time पे जाके आप payment claim कर सकते हैं, plus three days grace, तीम दिन का आपको extra time मिलता है, अब payable at site होता है, at site का मतलब होता है, it is payable on demand, दूसरा होता है, payable after site, after site is a time instrument, फरक सिर्फ इतना है, कि generally मैंने जैसे आज अगर instrument बनाया हूं, तो आज से मेरी liability चालू होती है, बट अगर after site है, तो जब मुझे दिखाया जाएगा acceptance के लिए, सब से मेरी liability चालू होगी, so this is called as the after site instrument, ठीक है तो after site है इसमें जो period of maturity होती है, यह चालू होती है from the date when it was presented for the acceptance, inland instrument, inland instrument यहने एक ऐसा instrument, which is drawn or made in India and payable in India, और drawn or a person resident in India, यहाँ पे and है और यहाँ पे और है, यहने भारत में बनना यह एक compulsory condition है, फिर भारत में payable हो तो भी वो inland instrument होगा, यह भारत के person के द्वारा payable हो तो भी वो inland instrument ही होगा, फिर foreign instrument, जो inland नहीं है वो foreign instrument है, negotiation back, negotiation back का क्या मतलब है, कभी-कभी ऐसा होता है, A ने B को instrument दिया, B ने C को दिया, C ने D को दिया, D ने E को दिया, E ने F को दिया, और F ने फिर से C को दिया, इसको हम बोलते है, negotiation back, जैसे negotiation back होता है, तो यह जितनी भी बीच की party है, यह सब discharge हो जाएगी, अब C अगर claim करना चाहता है, तो C F के पास नहीं जाएगा, E के पास नहीं जाएगा, C can directly go to B, ठीक है, सो इसको हम बोलते है, negotiation back और circuit of action, सो यहाँ पे यह सब parties discharge हो जाती है, अब यहाँ पे समझो, C ने sense recourse endorsement किया था, means C liable नहीं है, सो ऐसे cases में क्या होगा, ऐसे cases में अब बीच की parties discharge नहीं होती, इसने sense recourse किया था, और D को दे दिया था, कि तुम मेरे पास नहीं आओगे, D ने E को दे दिया, E ने F को दे दिया, F ने फिर से C को दे दिया, अब C अगर dishonor होता है बिल, तो F के पास जा सकता है, F E के पास जा सकता है, E D के पास जा सकता है, D B के साथ पास जा सकता है, और B, A के पास जा सकता है तो इस प्रकार से यहाँ पर action लिया जा सकता है, फिर यहाँ की parties discharge नहीं होती, because it was a sensory course endorsement, ठीक है तो यह बताया गया है फिर directly dishonor of check पर हम आ जाते है dishonor of check check कैसे dishonor होगा तो check dishonor हो सकता है सिर्फ by, वैसे तो और भी instrument dishonor हो सकते हैं, बट वो मैं cover नहीं कर रहा हूँ, वो चीज़ा आपको अगर पढ़ना है तो आप देख सकते हैं, पूरी book में आपको दिया हुआ है, इसमें मैंने जान बुचकी नहीं किया क्योंकि वो आपको already पता है dishonor by non-acceptance, dishonor by non-payment, हम जा रहे हैं, वो दुकान बंद करते रहा है, यह सब एकदम जर्नल points है, तो वो points में यहाँ पर cover नहीं करूंगा, हाँ यहाँ पर आपको यह ज़रूर बताया है, कि अगर bill of exchange, सॉरी, एक check अगर dishonor होता है, तो क्या किया जा सकता है, सबसे पहले important चीज़ें क्या क्या है, एक व्यक्ति था, उसने goods भेजा तू another person, इसने check लिख के भेज दिया to the holder, important चीज़े goods भेजा होना चीए, there should be consideration, consideration के बिना नहीं होना चीए, consideration है, इसके बाद consideration था और इसके बदले check दिया गया, check present किया है within the period of validity, तीन महने के अंदर present किया है, अब bank इसको dishonor कर देता है due to insufficiency of funds, important point है insufficiency of funds, तो insufficiency के कारण dishonor हो रहा है, अब insufficiency का क्या मतलब है, means इसके account में पैसा नहीं था, drawer के account में पैसा नहीं है, that is called as insufficiency, दूसरा case, या तो पहला money not available, या तो money है, बट पैसा freely allow नहीं किया जा सकता है, use करने के लिए, जैसे कि lean है, bank ने lean रखाया उसके हैं, तो ये भी insufficiency माना जाता है, या मैंने accounts close करके भग गया, तो ऐसे cases में insufficiency माना जाएगा, मैंने stop payment के instructions दिया हूँ, important है, तो payment countermand किया हूँ, ये भी insufficiency माना जाता है, और कभी-कभी लिखा जाता है, refer drawer, that also means that it is dishonored due to insufficiency of funds, ये कैसे पता लगेगा कि ये reason है या नहीं, तो ये bank का एक slip आता है, उसमें लिखा होता है, कि क्या reason से dishonor हुआ था, फिर जैसे dishonor होता है, dishonor होने के बाद, जो भी holder रहेगा, holder will send the notice to the drawer, notice 30 दिन के अंदर रहेगा, 30 दिन का notice रहेगा, उसमें बोला जाएगा कि मुझे पैसा दो within 15 days, 15 दिन के अंदर मुझे पैसा दे दो, अब 15 दिन के अंदर अगर drawer ने पैसा दे दिया, तो कोई अपराध नहीं हुआ, लेकिन अगर 15 दिन के अंदर वो पैसा नहीं देता है, अब अपराध हुआ है, अब यहाँ पे holder can file a case, holder अब चला जाएगा to the court, holder को एक मेने का time है कि वो court जा सकता है, court जाएगा तो court will issue the summons to the drawer, summons भेजा जाएगा, उसको बुलाया जाएगा, दो प्रकार से case हो सकती है, या तो summary trial या तो regular trial, अगर summary trial हो रही है, तो summary trial में 5000 के उपर तक भी penalty दे सकते हैं, एक साल का imprisonment या दोनों हो सकता है, अगर regular trial हो रहा है, तो वहाँ पे दो गुना, check के amount के दो गुना तक के penalty हो सकती है, और imprisonment दो साल तक का हो सकता है, या फिर दोनों भी हो सकता है, अब यहाँ पे कुछ छोटे-छोटे points पर question आता है कि consideration नहीं था तो क्या होगा, तो case file नहीं किया जा सकता under section 138, stop payment के instruction दिया है, या account close किया तो क्या होगा, तो case file किया जा सकता है under section 138, फिर अगर deposit नहीं किया था check, या deposit किया था और यह 30 दिन का time निकल चुका है, तो क्या होगा, फिर से आप deposit कर सकते हैं, फिर से 30 दिन का आपको time मिल जाएगा, ठीक हैं, फिर court को क्या power रहेंगे या, court तोने या, court है GMFC, Judicial Magistrate of First Class, और Metro City है तो Metropolitan Magistrate, इसको कितने power है, वही power है जो एक civil court में होते हैं, जो एक court को power होते हैं, वो पूरे powers इस court को भी रहेंगे, ये पूरा का पूरा hearing सुनेगा, और as far as possible 6 मैने के इसको निप्ता देना पड़ता है, 6 मैने का maximum time रहता है, बट फिर भी अगर नहीं हो पाया, तो और ज्यादा भी time ले सकता है, court, पर फिर भी 6 मैने तक निप्ताओ ऐसा बोला गया है, ठीक हैं, so ये simple से points है, आगे बताया है, 143A, power to direct interim compensation, ये amendment है, interim compensation बोला जा सकता है, and 148, power to appellate tribunal, ये दो amendments है, तो देखो, यहाँ पे holder था, holder, drawer के उपर, case file करता है, तो तुरंत compensation मांग सकता है, court को बोल सकता है, इतने दिन कहा रुकूम है, तुरंत मुझे पैसा दिला के दो, so court वहाँ पे 20% interim compensation दे सकता है, maximum 20%, so interim compensation means, court decide करने का अभी case, but उसके पहले ही वो compensation दे रहा है, so interim compensation दिया जा सकता है, अब, drawer ने 60 दिन के अंदर ये पूरा पैसा दे देना चाहिए, जो भी 20% amount हो, pay कर देना चाहिए, plus extra 30 दिन दिया जा सकता है, अगर court को लगता है, तो, अब, इसके बाद, जो final decision होगा, तो final decision दो चीज़ का हो सकता है, या तो, drawer को बोल दिया, कि हाँ, उसकी गल्पी नहीं थी, so, ऐसे cases में, अब, holder will return the compensation to the drawer, so, वो भी 60 दिन, plus 30 दिन का time है, और वैसे ही, अगर, drawer guilty पाया गया, तो, फिर कोई दिक्कत नहीं, फिर ये जो payment है, payment कर देगा, तो, holder, बट, यहाँ पे, साथ में, जितना पहले दे चुका था, 20%, उतना minus करके, वो payment करेगा, इसके बाद, फिर एक और case हो सकता है, या तो, आप appeal पे जा रहे हैं, appellate court पे, इसके उपर वाले court है, अगर appeal पे जा रहे हैं, तो, appellate court, फिर से 20% of the compensation, यह जमा करने बोलेगा, और अगर appeal पे नहीं जा रहे हैं, तो final compensation हो गया, बात खतम हो गई, appeal पे जा रहे हैं, तो, फिर से वही 60 दिन और 30 दिन extra, अगर late हो रहे हैं, और court को लगता extra time देना, तो extra time दे सकता है, appellate court जो होता है, यह amount deposit करने बोलेगा, कभी भी बोल सकता है, appeal के बीच में, अगर बाद में यह acquittal हो जाता है, बाइज़द बरी हो जाता है, तो, उसको repay कर दिया जाएगा, the amount, within 60 days, on end 30 days, तो ऐसा है, तो यह amendment है पूरा, यह वाला page, तो आपको वैसे पता है, आपके book में यह covered है, तो यहाँ पर अपना negotiable instruments act भी complete होता है, general clauses act देखते हैं भी, इस पर कोई doubt होगा तो पूछ लो पहले, negotiable instrument के कोई भी topic पर कोई doubt होगा particular तो आप पूछ सकते हैं, मैंने क्योंकि बह basic regular class में करते हैं, तो मैंने आपको बहुत speed up किया हूँ, बट फिर भी within one hour यह complete करना मेरा aim था, उसमें complete हुआ है, तो फिर भी अगदर कोई आपके और doubt होगे, specific doubt होगे, कोई particular topic से related तो आप में पूछ सकते हैं, पिर अगर नहीं होगे तो हम general clauses act पे चर्चा चालू करेंगे, general clauses act में इससे नहीं पढ़ाऊंगा, इसमें मैंने बहुत short cover किया हूँ, बाकि general points है, बट मैं आपको यह general clauses act पूरी book से बताऊंगा, तो उस पे अपन shift हो जाते हैं, उसमें क्या पढ़ना और क्या नहीं पढ़ना यह भी मैं आपको बताते जाऊंगा, चलो, आगे बढ़ते हैं, general clauses act, सबसे पहले यह सब तो नहीं पढ़ना है, importance में, shorten the language of the act यह पता है आपको, और to provide uniformity यह पता है, बाकि यह सब नहीं पढ़ना है, laws of all the laws यह सब पढ़ने की जरुरत नहीं है, applicability इसका territorial extent नहीं है, जहां जहां भारत के कानून लगते हैं, वहां वहां यह भी लगे including the state of Jammu and Kashmir, basic understanding में, preamble आपको ध्यान रखना है, preamble important point है, preamble का मतलब होता है, preamble जो scope बताता है, scope, extent, object, purpose of the act, यह preamble कहलाता है, तो हर act में एक preamble होता है, जो scope बताएगा कि यह कहां तक के लगता है, इसका main aim क्या है, ultimately preamble का मतलब है, यह क्यों बनाया गया, कानून क् बताया जाता है, main source of understanding the intention of the lawmaker, lawmaker ने क्यों बनाया था है, यह बताया जाता है, क्या आप preamble को use कर सकते हैं, जब आपको कोई भी interpretation करना है, तो the answer is yes, आप use कर सकते हैं, पर यह तभी use करोगे जब ambiguities है, अगर clear words है, clear text है, कोई एक particular act में, so आप clear text को override नहीं कर सकते हैं by using the preamble So, अगर preamble है, तो भी हमेशा use करोगे ऐसा नहीं है, सिर्फ जब ambiguity है, तब आप उसको use करोगे, but बाकी की case में, preamble will never override the provisions of the act, but if the wordings of the statute gives rise to the doubts, कि क्या इसका proper construction होना चाहिए, तब आप preamble को use कर सकते हो, और आपको use करना चाहिए, ठीक है, तो यह चीज़ यहाँ पर बता होती है, तो यह अलग-अलग प्रकार की definition होती है, जैसे means और includes यह आपको पढ़ना है, तो definition means यहने, exhaustive definition, वो खतम हो जाती है, जितनी चीज़ बताई, उतनी चीज़ उसमें cover होगी, जैसे company means a company incorporated under this act, और any previous company law, उतना ही होगा, includes बोला है, तो includes में फिर बहुत सारी चीज़े cover हो सकती है, it is an extensive definition, it does not exhaust, तो इसमें और भी चीज़े cover हो सकती है, जैसे supply includes, फिर शैल और में, शैल जब word यूज करा है, तो शैल का मतलब होता है, compulsion है, और में word यूज किया है, तो में का मतलब होता है, it is the discretion, पर कभी-कभी, वैसे generally, शैल को आप शैल पढ़ते हैं, में को में पढ़ते हैं, में शैल का मतलब compulsion, में का मतलब description, पर कभी-कभी, आप शैल को में या में को शैल पढ़ते हैं, यहने कभी-कभी, शैल आप यूज कर रहे हैं, बट हम मान ल railroadेंगे कि यह the discretionary है, और में यूज कर रहा है, बट कर आप मान लेंगे यहाँ पे pengu है बट सिर्फ क्योंकि government को बोला जा रहा है या court को बोला जा रहा है इसलिए may word use किया है out of courtesy so ऐसा भी हो सकता है वैसे कभी shall word use किया है but ultimately वहाँ पे बोलने का मतलब शायद may था ऐसा भी हो सकता है जैसे a company shall be formed for any lawful purpose so company may be formed for any lawful purpose ऐसा word आपको देखने को मिलता है so यह may word use किया है that does not mean कि वो unlawful के लिए भी बना सकते है that means it shall be formed only for a lawful purpose and not for any unlawful purpose फिर preliminary sections preliminary में short title है short title कोई खास काम का नहीं short title applicability यह सब काम का नहीं definitions definition में कौन कोन सी definition देखो गया आफ एफडेविट affidavit का मतलब होता है affidavit shall include any affirmation or declaration in case of person allowed by law to affirm or declare instead of swearing so यह definition है definition आपको ध्यान रखना है important है central act कोई काम का नहीं central government कोई काम का नहीं वैसे आप समझने के लिए पढ़ सकते हैं बट ultimately कोई काम का नहीं commencement भी कोई काम की नहीं है definition commencement का मतलब होता है the coming into operation of the particular act or regulation document एक important definition है आपको पढ़ना है document shall include any matter written expressed or described upon any substance पहली चीज़ आती है matter दूसरी चीज़ आती है substance by means of any letters, figures, marks or by more than one of these means which is intended to be used or which may be used for the purpose of recording that matter तो चार चीज़ आती है matter substance के उपर लिखा गया in the form of means वगरे and recording the matter ये चार चीज़े आपको याद रखना है इस chapter में भी आएगी अगले chapter में भी आएगी enactment कोई काम की नहीं है financial year financial year यने जो साल एक एप्रिज से लेके 31 माज तक चलता है that is called as a financial year calendar year यने या year सिरिफ year बोला तो that will also be called as a calendar year अगर सिरिफ year बोला है तो it should be British calendar year ठीक है तो British calendar year का मतलब है जो एक जनवरी से लेके 31 December तक चलता है good faith good faith का मतलब है कि आपने जो काम किया है वो सही तरीके से किया है आप उसमें कुछ गलत करने के इच्छा नहीं रखते थे whether done negligently or not but it was done honestly so honestly whether done negligently or not but यहाँ पे good faith का definition अलग-अलग जगे अलग-अलग भी लग सकती है जैसे कि contract act में एक case हुआ था mong-ong-poo versus mong-si-mong जिसमें बताया गया था कि good faith का मतलब हम यहाँ पे जब contract act को हम refer करते हैं तो good faith का मतलब होता है जो आपने किया है without being negligent proper inquiries से किया है अगर आप negligent होते हुए कुछ कार्य करते हैं तो good faith नहीं माना जाएगा बट उपर में जो definition है यहाँ पे अगर आप negligent भी होते हैं तो good faith माना गया और इसलिए court ने बोला कि यह good faith हर act के हिसाब से हर जगे के हिसाब से अलग-अलग प्रकार से interpret किया जा सकता है फिर government कोई मतलब नहीं government securities कोई मतलब नहीं immowable property important definition है immowable property shall include land benefits to arise out of land जैसे कि कोई जाड़ वगरे हो गये पेड हो गये घास हो गई यह सब and things attached to the earth जैसे कि एक building हो गई और permanently fast into earth जैसे कि heavy machinery हो गई और इसके अलावा जितनी भी चीज़े हैं वो सब movable में जाएगी तो immowable property includes सिर्फ यह चार चीज़े movable property includes other than immowable property तो आपको यह case law अगरे आ सकता है immowable assets है immowable property के उपर cases पूछे जा सकते imprisonment कोई काम का नी Indian law काम का नी month कोई काम का नी movable property कोई काम का नी movable means जो भी immowable नहीं है सब movable oath important है again oath की definition same है oath shall include an affirmation and declaration in case of persons by law allowed to affirm or declare instead of swearing same copy paste affidavit की definition same है offense कोई काम का नी गुनह official gazet काम का नी person काम का नी registered काम का नी rule नहीं schedule नहीं section नहीं subsection नहीं swear काम का है same definition copy paste swear means with it grammatical variations and cognitive expressions shall include affirming and declaring by any person by law which is allowed to affirm or declare instead of swearing so यह उसकी definition है तीनों की definition same है affidavit oath और swear writing कोई काम का नी यह भी कोई काम का नी कौनसे definition कब से लगने वाली है कब के बाद नहीं लगने वाली कोई काम का नी हाँ फिर यह भी भारत के कानून वगरे यह काम का नी है coming into operation एक act कब चालू होता है जब इस पे ascent मिल जाती है बाइदी president president के ascent किता है तब से वो operate होना चालू होता है अगर उसमें कोई date लिखे है तो तब से operate होगा तो यह president की ascent से operate नहीं होगा कोई date of operation नहीं है तो president की ascent से चालू होगा effect of repeal बहुत important ध्यान रखना है आपको repeal का क्या मतलब है repeal का मतलब हटा देना हटा दिया मेंस इसको निस्तनाबूत ही कर दिया यहाँ पे वो कभी था ही नहीं यह मान लिया गया जैसे पुराना companies act अगर repeal हो गया है that means मान लिया जाएगा वो कभी था ही नहीं यानि पुराने companies act के हिसाब से किसी ने अगर पहले fraud किया होगा तो आज उसको अगर हम punishment देंगे तो वो किस हिसाब से देंगे आज के act के हिसाब से देंगे भले ही पुराने act में उसने fraud किया था पर अगर आज पता लगा है तो हम मान लेंगे पुराना act कभी था ही नहीं, नए act के हिसाब से उसको penalties और fraud लगेगी, fraud के penalties लगेगी, ठीक है, तो ये चीज़ बता है, but ये कुछ चीज़ नहीं कर सकता, shall not, ये भी important है, ये ध्यान रखना है, पुरानी चीज़ को वो enforce नहीं करेगा, जैसे पुराने case में CSR की बात नहीं की गई थी companies act में, तो नए act में CSR की बात की गई है, तो हम ये नहीं बोल सकते पुराने वालों के तुमने CSR क्यों नहीं follow किया, उस time था ही नहीं, तो it should not revive anything, it should not affect the prior management of anything, जो भी चीज़ पहले जैसी होती थी, पहले जैसे court ने कोई order दिया है, अब court को order देने का अधिकार ही अब tribunal आ गया है, तो क्या पुराने order वेस्ट हो गया, नहीं, वो चीज़ जो थी वो वैसी रहेगा, prior management वैसी रहेगा, prior decisions वैसी होंगे, claims, privileges, ये सब को फरक नहीं पड़ता, punishment, forfeiture, ये सब भी जो पुराने act में हो चुका है, वो हो चुका, और कोई भी inquiry या litigation या कोई भी remedy पुराने act में हो चुकी, वो हो चुकी, अब आप उसको भी change नहीं करोगे, सिर्फ इस वज़े से कि पुराना act हट गया, और नया act आ गया, फिर ये कोई काम का नहीं है, repeal of textual amendment, revival of enacted, repealed enactment, आप revive करना चाहते हैं, तो फिर से आप revive कर सकते हैं, सिर्फ आपको reason बताना है कि revive क्यों किया जा रहा, जैसे कि section 11 हटा दिया था companies act में, फिर से आपको 10A लाना था, so you can revive it, फिर construction of references to repealed enactment, कभी-कभी ऐसा होता है कि पुराना act हट चुका है, बट अभी भी act में, कानून में, पुराने act का reference है, so क्या वो reference काम आएगा, तो अगर नया act आ चुका है, त tax, उसमें लिखा हुआ है कि company को book profit बनाना है as per companies act 1956, तो क्या 1956 के हिसाब से अभी भी बनाते रहेगी, तो नहीं, अब वहाँ हम अपने आप मान लेंगे कि नहीं, 2013 के act के हिसाब से अब उसको book profit निकालना पड़ेगा, तो अपने आप हम मान लेंगे कि 1956 की जगे 2013 लग चुका बठा कभी कभी हम जान बूझ कर अगर लिखते हैं, जैसे कि investor education and protection fund में हमने अगर लिखा है, पुराने act का 1956 act का investor education protection fund यहाँ पे ला लिया जाएगा वहाँ का पैसा, तो यहाँ पे तो हमारा aim वही है कि हम उसका ही reference देना चाते हैं, तो फिर वहाँ पे उसी को माना जाएगा ठीक है, commencement and termination of time, तो वक्त कब से चालू होता है, जैसे आज बोला गया था, तो आज अगर एक तारीख है और बोला गया है, तीस दिन के अंदर आपको काम करना है, तो एक तारीख से दूसरे दिन से यह चालू होगा, तो वो ही बताया है कि it should exclude the first in the series and include the last, include the last, तो एक तारीख से बोला है तीस दिन, तो एक तारीख छोड़के दो तारीख को पहला दिन माना जाएगा और तीस तारीख को 30th day माना जाएगा, ठीक है, तो यह बताया गया, example दिया ही है आपको, important है, यह धिहान रखना है आपको, फिर competition of time, time कैसे निकालते हैं, तो time जब कोई कानून में बताया गया है, लेकिन कभी छुट्टी है, जैसे 4 दिन की छुट्टी आ गई लाइन से, मिरको notice आया था कि आपको Friday को आना है, आप Friday को छुट्टी निकली, Saturday, Sunday भी छुट्टी निकली, so automatically Monday को आना है, यह मान लिया जाएगा, so मिरको date दी गई थी Friday की, बट Friday, Saturday, Sunday, तीन दिन छुट्टी है, तो direct Monday की date है, यह मान लिया जाएगा, तो यह उसकी बात है, यह भी ध्यान रखना है, measurement of distance, जब आप distance मेजर करते हैं, तो it should be aerial distance होना चाहिए, linear line में होना चाहिए, फिर duty जो है, that should be in pro rata basis, यहने proportionate basis पे होना चाहिए, जैसे उसमें लि जाएगा, 500 रुपे पे कितना लगेगा, तो 5 रुपे लगेगा, ठीक है, तो it will be on proportionate basis, unless otherwise specified, gender और नमबर, जब भी masculine gender बूला जाएगा, तो it will include the feminine gender, जैसे अगर बूला गया है, कि director ने अगर कुछी गलत किया, तो he will be liable, तो सिर्फ he will not be liable, also she will be liable, so it will include she, उसके अलावा, singular word अगर use किया है, तो plural भी use, plural, plural भी माना जाएगा, और plural use किया है, तो singular माना जाएगा, जैसे बोला गया है, कि एक वेक्ति, अगर एक जगे पे managing director है, या whole time director है, तो वो दूसरी जगे managing या whole time director नहीं हो सकता, सिर्फ एक subsidiary में हो सकता है, तो अगर A limited थी, A limited में एक वेक्ति whole time director है, तो क्या वो दूसरी company में हो सकता है, नहीं हो सकता, बट बोला गया, वो subsidiary में हो सकता है, अगर B limited इसकी subsidiary है, तो उसमें हो सकता है, तो क्या सिर्फ एक ही subsidiary में हो सकता है, या अगर दो subsidiary होगी, तो उसमें भी हो सकता है, या अगर तीन subsidiary होगी, तो उसमें भी हो स यह बहुत ज़्यादा काम का नहीं है कभी लेकिन question आ सकता है C category में आ जाएगा बट फिर भी आपने एक बार पढ़ लेना चाहिए इसको ठीक है तो powers comfort to be exerciseable from time to time तो वक्त बेवक्त कभी भी आप powers exercise करोगे ऐसा नहीं है जब जरुरत होगी तब करोगे जैसे लिखा है कि government ऐसा कर सकती है government NFRA का गठन कर सकती है जब जरुरत होगी तब करेगी तो ऐसा नहीं कि उठे सुठे कभी भी कर रहे है तो जब जरुरत नहसुस होगी तब किया जाएगा power to appoint shall include power to appoint an ex-officio ex-officio का मतलब है due to उसकी virtue of position के कारण हम उसको appoint कर रहे है जब लिखा होगा कि आपको chairman appoint करना है तो chairman कौन होना चाहिए तो वो देखा जाएगा उसकी qualifications वगरे देख के उसको appoint करोगे तो जब भी कुछ ऐसा appointment लिखा है तो appointment should be ex-officio due to his position due to his ranking आप उसको appoint करोगे ऐसी किसी को भी आप appointment नहीं करोगे जैसे आपको minister of finance बनाना है और आपने एक chemical engineer को minister of finance का पूरा officer appoint कर लिया तो ये नहीं चलेगा ठीक है तो it should be ex-officio power to appoint shall include a power to dismiss अगर मेरे को अधिकार दिया है कि I can appoint this person that means I can also remove that person भले ही वहाँ remove करने के बारे में नहीं लिखा है सिर्फ लिखा you can appoint that means I can also remove that person substitution of functionaries title से जाना जाता है मैंने income tax officer के सामने case प्रस्तुत किया था कल उसका transfer हो गया income tax officer जो पांडे जी थे पांडे जी हट गए और तिवारी जी उनके जगए आ गए तो क्या यहां मेरे को फिर पांडे जी के पास जाना पड़ेगा नहीं अब मैं तिवारी जी के पास जाओंगा this is called a substitution of functionaries so मैं functionary के पास जाओंगा मैं उस post के पास जाता हूं मैं उस व्यक्ति के पास नहीं जाता हूं पांडे जी चले गए ट्रांसपर हो गया तो मैं अब पांडे जी के पास case लेके नहीं जाओंगा मैं जाओंगा तिवारी जी के पास case लेके ठीक है successors similar चीज जो काम officials कर सकते हैं chief कर सकते हैं वो आपको अगर लगता है फिर भी पढ़ना चाहिए तो मेरे वीडियोस है अविलेबल आपको लगता है तो मैं आपको वो वीडियोस की लिंक अविलेबल करा दूंगा कि बाकि यह कुछ points है यह पढ़ना है आपको recovery of fines यह तो simple है कि fine कैसे recover की जाएगी जैसा IPC और CRPC में बताया उस प्रकार से सब fines recover की जाएगी यह important है अगर एक गुना किया हूँ मैंने जो दो कानून में punishable है तो मैं दोनों कानून में अलग-अलग punishment नहीं जहिलूँगा मैं एक जगे जो punishment जहल चुका हूँ जो अपरात की वही अपरात के लिए मैं दूसरी जगे पर punishment नहीं ले सकता एक ही जगे punishment मिलेगी तो एक अपरात की दो जगे सजा नहीं मिलेगी तीक है कोई भी एक कानून में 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 को सजा मिलेगी पिर meaning of service of post, service of post का मतलब है आपने अगर भेज दिया है post से कोई चीज, लेकिन अगर रास्ते में कुछ गड़बढ होने के कारण वो नहीं पहुचिया आगे वाले के पास, तो ऐसे cases में भी मान लिया जाएगा कि आगे वाले को मिल चुका है within a reasonable time, ठीक है, so reasonable time में, मिल गया मान लिया जाता है अगर आपने proper address लिखा था, पहले से उस पे ticket वगरे चुपाया था and registered post से भेजा था तो, पिर citation of enactments, आपको कोई citation देना है तो आप कैसे देते हो citation, तो आप उसके particular section का नाम code करके cite कर सकते हैं, यह कोई काम का नहीं है, saving of previous enactment और application of acts and ordinance यह भ आखरी point पर आते हैं, interpretation of statute, बहुत छोटे से point में मैं इसको cover कर दूँगा, ज्यादा deep में नहीं जाएंगे अपन, तीन page में दिया है और इसमें ही अपन इसको cover कर लेंगे, बाकि आप इसको यह दो topic को आप पूरे book से भी पढ़ सकते, पूरे book से भी पढ़ोगे तो गिंती के pages हैं, तो आप चाहें तो पूरे book भी refer कर सकते हैं, तो interpretation of statute, तो interpretation of statute and other documents, इसमें आप कोई भी कानून को कैसे interpret करते हैं, वो बताया गया, this is not an act, बाकि जो भी हमने पढ़ा हो, यह सब एक act था, यह कानून था, यह कानून नहीं है, these are only rules for interpretation, आप कोई भी चीज अगर interpret करना चाहते हैं, तो कैसे interpret कर सकते हैं, तो उसके अलग-अलग प्रकार के rules बनाएगे, जब एकदम plain meaning होता है, plain text होता है, तो ऐसे cases में कोई दिक्कत ही नहीं आती, अगर plain text है, तो आप normal rule लगाते हैं, literal यह grammatical interpretation का, यहने जैसे words हैं, वैसे के वैसे आप उसका meaning निकालोगे, फिर इसमें बहुत सारे example से आपको मैंने regular batch में फूरा बताया हूँ, अगर ambiguous नहीं है, तब यह use किया जाता है, जब ambiguity नहीं है, कानून में plain text है, तो आप यह word, यह वाला rule यूज करते हैं, फिर भले हो सकता है कि इससे आपके जो कुछ गडबर हो रही है, कुछ कानून में proper पर नहीं लिखा है, थोड़ा आपको लग रहा है कि गलत है, फिर भी वो मानना पड़ेगा, क्योंकि court cannot change the wordings of the law, law में जो लिखा है, वो सिर्फ interpret करना यह जिम्मेदारी होती है, court की, court कानून बदल नहीं सकता, बना नहीं सकता, तो बनाना या कानून को बदलना यह होता है in the hands of parliament, so इसलिए अगर कुछ चीज clear लिखी है, तो वो चीज़ को वैसे के वैसे मानना पड़ेगा, भली वो absurd लग रही है, गलत लग रही है, फिर भी आपको मानना पड़ेगा, this is the literal rule of interpretation, so literal interpretation, functional, reasonable या logical, या logical construction क्या होता है, जिसमें दो meaning possible है, यह तब use किया जाएगा, when there is an ambiguity, so जब ambiguity है, एक से जादा meaning हो रहे हैं, तो फिर आप reasonable interpretation ध्यान रखोगे, फिर आप देखोगे यार इसका मतलब क्यों ऐसा लिखा होगा, फिर आप उसके reason के पीछे जाओगे, so reasonable interpretation, so reasonable interpretation या logical interpretation में आप उसका अगर exact वैसा meaning लेते हैं, तो absurd निकलता है, तो ऐसे cases में आप reasonable य let's hang out, तो उसका ये मतलब नहीं, आप बाहर जाके लटकेंगे, उसमें आप reasonable interpretation लेगे, hang out येने, आप बाहर जाओगे, कहाना वाना खाओगे, मस्त गूमगे, फिर ओगे, ये हो गया, so this is called as the reasonable interpretation, जब उसका absurd meaning निकल रहा है, तब आप ये use करते हैं, फिर harmonious construction, harmonious construction तब लगा बात बोल रहे है, एक provision कुछ और बोल रहा है, दूसरा provision इसका opposite बोल रहा है, तो आपको ऐसा interpretation लेना है, कि दोनों को आप proper meaning दे सको, this is called as rule of harmonious construction, so harmonious construction में, आपको दोनों का meaning देना है, ऐसा नहीं होना चाहिए, एक का meaning दे रहे है, दूसरा defeat हो रहा है, दूसरी का meaning दे रहे ह क्योंकि जब भी कानून बनाया गया था, ये part-part में नहीं बनाया था, पूरा कानून एक साथ बनाया था, तो यहाँ पर पूरे कानून का एक साथ interpretation होना चाहिए, अगर लेकिन आप दे ही नहीं पा रहे हो, तो क्या होगा, अगर आप नहीं दे पा रहे हैं, दोनों clause को meaning, तो फिर क्या होगा, तो फिर आपको वो वाला part मानना पड़ेगा जो बाद में आया है, तो बाद वाले part को मानेंगे पर, जैसे मैं बोलता हूँ कि आज अपन छुट्टी कर देंगे, जिल्दी छोड़ दूँगा मैं, फिर मैं बोलता हूँ थोड़ी देर बाद, कि आज म एक गंटा ज्यादा पड़ाऊंगा, तो कौन सा मानोंगे आप, जो बाद में बोला था, तो बाद में मेरा मन बदल क्या होगा और मैंने बाद में ये बोल दिया, तो बाद वाला मानना जाएगा, मिस्चिफ रूल और हिड़न्स रूल, important rule है, मिस्चिफ रूल या हिड़न rule में क्या होता है, आपको चार चीज़े ध्यान रखना है, ये एक्ट बनने के पहले law क्या था, कानून क्या था before making this act, फिर what was the mischief or defect which the law do not provide, पुराने कानून में क्या गड़बड थी, फिर नया जो act बनाया है, वो क्या वो mischief को ठीक करने को बनाया है या वैसे ही रहने देन था, ये सब देखने के बाद, आप ऐसा इसका interpretation लोगें, which will suppress the mischief, mischief को कम करेगा, suppress the mischief and advance the remedy, remedy को बढ़ाएगा, ऐसा आपको interpretation इसका लेना चाहिए, this is the mischief rule or hidden rule or beneficial construction इसका मतलब है, of the same kinds of species, तो जो words आ रहे हैं, जैसे कि मैं बोल रहा हूँ कि कल आप अपने घर से, आप जो पालतू जानवर है वो ला सकते हैं, या मैं बोल रहा हूँ आप कल अपने घर से गाय, बैल, मुर्गी वगरे ला सकते हैं, इसका मतलब क्या है, जो पालतू जानव पर है वो आप ला सकते हैं, आप शेर लेके नहीं आओगे, तेक हैं, तो of the same kinds of, और species, बाकी जानवर बुला अगर मैं नहीं, other animals, so other animals will take color from the prior words, तो इसके पहले जो words यूज किया हैं, उन में से वो color लेगा, this is called as the adjustim generis rule, so जब general words आते हैं, before the, after the specific words, so the general words will take color from the specific words, so this is called as the adjustim generates, rule of adjustim generates, इसका ये बड़ा भाई है, एक नॉस्किटर असोसेस, तो वो एक है, वो बाद में देखते हैं, पर चलो, आगे बढ़ते हैं, various internal aids to interpretation, internal aids, ये अभी जो हमने पढ़े, ये क्या थे हैं, ये primary rules थे, इसके बाद अभी ये जो आ रहे हैं, ये secondary rules है, इसमें internal aid to interpretation, पहल the answer is yes, short title, long title, दोनों का आप interpret कर सकते हैं, but again, it will not override the plain text of the act, preamble, use कर सकते हैं, it will also not override the plain text of the act, heading of the title, chapter, yes, same rule, it can be used, जब कोई ambiguity होती है, but it will not override the plain text of the act, marginal notes, side में जो रिखे होते हैं, अब इस पर दोनों पक्ष है, कुछ लोग बोलते हैं, use कर सकते हैं, कुछ लोग बोलते हैं, नहीं कर सकते हैं, पर जब plain text होगा, तब तो आप नहीं कर सकते हैं, हाँ, लेकिन जब constitution पढ़ते हैं, तो उसमें marginal notes आपने पढ़ना चाहिए, definitional clauses, अब मैं यह पूरा फिर से नहीं समझाओंगा, marginal notes क्या है, और यह सब क्या है, वो आपको read करना पढ़ेगा, definitional clauses, यह तो करना ही है, आपको अगर act में definition दिये हैं, तो आपको वही definition use करना है, अगर act में नहीं दिये हैं, तो फिर आप उसके बाहर की definition उठा सकते हैं, illustrations, illustration भी use कर सकते हैं, बट it will never expand the ambit of the section, वो सिर्फ जो चीज दिये है, उसको clarify कर सकता है, बट it will not expand, वो जितनी चीज है, उतने को clarify करेगा, उतने को अच्छे से समझाएगा, बट वो उस section का डायरा बढ़ा नहीं सकता, कम नहीं कर सकता, provision, provision generally exceptions निकालने के लिए बताया जाता है, provided debt, अगर ऐसा होगा तो यह rule नहीं लगेगा, this is called as a provision, अब आपने already पढ़ चुके आपको पता है, explanation, explanation कोई चीज़ को include करने के लिए या कोई चीज़ बताने के लिए किया जाता है, जैसे कि explanation बोलता है, कि information memorandum along with the shelf prospectus will be deemed as prospectus, यह यह दोनों को मिला के prospectus मान लेंगे, तो explanation, यह explanation बोलता है, कि arrayed hearing prospectus is a prospectus which does not contain the details of price और quantity और both, फिक schedules, schedules आप use कर सकते हैं, yes, schedule भी यूज कर सकते हैं, जब ambiguities है, तो आप schedule में कुछ दिया है, तो आप उसको भी interpretation के लिए help में ला सकते हैं, हाँ, other terms, यह मैंने आपको ऐसी पढ़ाते पढ़ाया बताया था, notwithstanding anything contained in this act, इसको non-obstentic clause बोलते हैं, that will override the other provisions, subject to, subject to का मतलब होता है, effect of non-obstentic clause is opposite of provision which includes the term subject to, subject to यहने इसको ध्यान में रखते हुए, non-obstent उसको override कर देता है, subject to opposite है, non-obstentic secondary rules में, और कुछ basic rules है, जैसे optima legum interprets consent to do, that is custom is the best interpreter of law, आपको यह ध्यान रहना चाहिए, भली यह words ध्यान रखो, custom is the best interpreter of law, बेट यह ध्यान रखना पड़ेगा, फिर contemporania expisito, optimia at fortism in leg, that means, the best way to interpret a law is to interpret as it would have been interpreted when it was made, एक कानून को सबसे अच्छी तरह से समझने का एक जर्या यही है, आप उस वक्त में जाके उसको समझो, जब वो बनाया गया होगा, ठेक है, तो यह माना जाता है, फिर noscator associates, तो spelling गलत है यहापे, तो वैसे उसको अलग-अलग word बोले जाते हैं, तो associates दिखेगा कहीं-कहीं, associates दिखेगा, तो अलग-अलग words दिखते हैं आपको, it is known by its associates, means जिस word के साथ वो word आ रहा है, उससे वो color लेगा, यह एजुस्देम जेनरिस का बड़ा भाई है, बड़ा भाई क्यों, क्योंकि एजुस्देम जेनरिस क्या बोलता है, जब special words पहले आ रहे हैं, और बाद में general words आ रहे हैं, so general words will take color from special word, but noscator associates का मतलब यह होता है, कि अगर general words पहले भी आएंगे, तो general words will take color from the specific words, so यह general word कहीं भी आए, it will always take the color from the associated words, so this is the wider rule, then adjust them generous, फिर external rates में और क्या क्या आएगा, historical setting, historical setting means पहले क्या चलता था, वो चीज़े, consolidating statute in previous laws, consolidating statutes, तो अगर आप consolidate करने को दो कानून को जोडने को बनाए हो, तो उसका भी आप use कर सकते हैं, for the purpose of interpretation, usage और customs और trade, यह भी आप use कर सकते हैं, यह सबब मैं बहुट detail में नहीं बता रहा हूँ आपको, earlier acts भी यूज़ कर सकते आप, बट अगर कुछ clear होगा तो फिर आप earlier act यूज़ नहीं करोगे, बट अगर यह act में कुछ नहीं दिया है, then you can refer the previous act as well, reference to repealed or deleted part of act, depend करेगा, आप कितना उसको महत्व देते हैं, dictionary meaning, बहुत कम cases में यूज़ करते हैं, जब उस act में defined नहीं किया है, या related acts में defined नहीं किया है, foreign definitions, यूज़ कर सकते हैं, अगर foreign वाले भी वही वाला legislature follow करते हैं, वही jurisprudence follow करते हैं, जो आपका देश करता है तब, various rules of interpretation of deeds and documents, आखरी topic, एक बज़े अपना complete हो रहा है, interpretation from point of view of a reasonable man, simple, वाकिए सब rule वही है, सिर्फ एक rule यहाँ change होता है, जब आप deeds or document में करते हैं, rules of interpretation, पहले मैंने आपको बताया था, जब आप कोई भी, जगे ambiguity देखते हैं, harmonious construction में, तो आप वो answer दोगे, पहले तो harmony बनाना try करोगे, बाद में अगर नहीं हो पा रहा, तो first वाले को आप भूल जाओगे, second वाले को आप याद रखोगे, पर वही चीज़ जब आप deeds और documents पढ़ते हैं, सो वहाँ पे आप क्या करोगे, सो वहाँ पे अगर same चीज़ होती है, तो आप first वाले को याद रखोगे, और second वाले को भूल जाओगे, ठीक हैं, क्योंकि deeds में opposite माना जाता है, deeds में हम ये मानते हैं, कि जो चीज़ पहले दिमाग में आई, वो आपके लिए important थी, जो बाद में आई, वो उतने important नहीं रही होगी, तो इसलिए deeds and documents में opposite rule लगता है, कि पहले जो बताई, और बाद में जो बताई, जहां तक हो सकता है, दोनों को harmonize करोगे, अगर आप harmonize नहीं कर पा रहे हैं, तो पहले वाली को आप मानोगे, दूसरी वाली को नहीं मानोगे, तो deeds and documents में बस इतना सा एक फरक है, बाकी सब चीज़ वैसी की वैसी है, तो बहुत ज़्यादा speed में तो किये हैं, बट अपना aim यहाँ पे यह नहीं होता है, कि आपको एकदम पूरा एकदम जैसा अपन पूरी class में पढ़ते हैं, वैसा पढ़ना aim नहीं होता है, यह वाली patch का aim यह होता है, कि आपको passing mark score करने में मदग करें, तो यहाँ पे basically aim यह होता है, कि passing mark at least score करने के लायक अपन पढ़ाई कर लें, तो उस हिसाब से मेरा ऐसा मानना है कि अपने बहुत अच्छा से किया है, लगबग 100% किया है, कुछ-कुछ चीज़ा छोड़ दिये, तो वो आप एक बार देख लेंगे, और उससे related कोई doubts अगर आपको आते हैं, तो आप doubts जरूर मेरे से पूछ सकते हैं, आप सब के पास मेरा number है ही, और अगर नहीं होगा तो मैं बता दिता हूँ, मेरा number लिख लो, तो मुझे आप message कर सकते हैं, और कोई अगर doubt रहा तो पूछ सकते हैं, इसके अलावा अभी आखरी समय के लिए कुछ चीज़े बताना चाहूँगा, कुछ चीज़ें, अल्रेडी मैंने institute में जो हुआ था, वो मैंने अल्रेडी बता दिया था, institute में जो lecture हुआ था, उसमें बता दिया था कि paper को कैसे क्या proceed करना है, तो इसलिए मैंने उसके उपर अभी चर्चा नहीं किया, फिर भी अब यहाँ पर कुछ लोग नए हैं, जो पिछली क्लास में, वो वाली क्लास में नहीं था, institute वाले में, तो इसलिए मैं यहाँ पर बता देता हूँ, कि आपको MCQ आजकल जो आ रहे हैं, जैसे case study based हैं, तो पहले MCQ का आप question पढ़लो, जैसे बहुत बड़ा एक MCQ आता है, पहले case दे दिया है, बहुत बड़ा, और फिर आखिर में उसमें आपको options दिया हैं, questions दिया हैं, पहले questions पढ़लो, जैसे आपको paper मिलता है 15 मिनिट पहले, questions पढ़ना चालू करो, बाद में फिर उसकी case study पढ़ना, क्योंकि question पढ़ लिया, means आपको समझ गया, क्या के चीज़ें पूछने वाले हैं, तो irrelevant point अपने already, जो case पढ़ते हैं, तब इच गायब हो जाएंगे, तो पहली ये चीज, दूसरी चीज अपने mic बंद रखना चाहिए अपने, तो mic चालो नहीं रहना चाहिए, बीच-बीच में disturbance होता है, हाँ, तो दूसरी चीज, concept पे ध्यान दो, वो मैंने आपको बहुत बार चिलाया हूँ, बोला हूँ, बहुत सारे लोग बोलते नहीं, सब MCQ, MCQ मैंने बोला, रहने दो, तो उतना ट्रस्ट करना चाहिए, आपने यहां रहने दो, यहने रहने दो, MCQ मत करो, ठीक हैं, MCQ के पीछे भागने वाले, सब फालतो ही भाग रहे हैं, सिर्फ आपको concept ध्यान रखना है, that is more important, concept समझो, उसके पूरी reasoning समझो, तो आपको सब चीज़ आराम से समझ जाएगे, तीसरी चीज़ पेपर 100% सॉल करना, is utmost important, 100% सॉल होना ही चाहिए, तभी पास होने के चांस होते हैं, आप अगर 100% सॉल नहीं करोगे, और समझो, 80 मार्क का सॉल किया आपने, और आप 50% मार्क्स लाओगे, तो 40 मिलेंगे, अगर 100 मार्क का सॉल किया, और 50% लाओगे, तो 50 मिलेंगे, टाइम नहीं पूरता है, प्रैक्टिस करना चाहिए था, नहीं किया है, अब आपको यहाँ पे, सिर्फ आप directly questions लिखोगे, तो provisions लिखो, applicability लिखो, आपको facts of the case, repeat करने की ज़रुरत नहीं है, directly आप analysis करके, conclusion लिख सकते हैं, और जो भी important points से underline करते जाओ, important words वगरे को underline करो, बहुत फरक पड़ता है, diagrams जहाँ जहाँ हो सकता है, बनाओ, diagram से बहुत फरक पड़ता है, और, जो भी points लिखोगे आप, उसमें provisions पूरे होना चाहिए, जैसे कि, मैं एक बाद और बताता हूँ, कि जैसे आपके पस time कम है, आखरी में सिर्फ आपके पस 10 minute बचे हैं, और आपके पस 2 question है, आपको पता है, मैं दोनों में से एक ही लिख पाऊंगा, तो आपने एक नहीं लिखना है, आपने दोनों question try करना है, भले आध्याधे लिखो, सिर्फ provision और conclusion लिख के आओ, बट ये दोनों solve करो, इससे फरक ये पड़ेगा, अगर आप एक question पूरा करोगे, और पांच-पांच mark के question थे, तो आपको maximum 5 mark मिलेंगे, पूरा हो, time कम है, तो भी कैसे भी करके 100% पूरा हो, लगे तो provision और conclusion लिखके, आप पूरा करो, लेकिन पूरा करो, तो आपको पूरा करना है paper, और आपको ऐसा लग रहा होगा, तो time बहुत बच्चता होगा, 30 mark तो MCQ में मिल जाते हैं, तो वो तो बहुत आसान होते हैं, तो नहीं होते हैं, अगर आपकी concept clear है, तो आसान होते हैं, बट ultimately आपको case पढ़ने में time जरूर जाता है, case study वाले जो question से 2 mark के आएंगे, direct questions जो है वो एक mark के आएंगे, MCQ में, ठीक हैं, बाकी आपको पूरा case study भर के question आने वाला है, कोई ऐसा process वगरे, कभी एकाद बर पूछा तो पूछेगा, procedure वगरे, बाकी पूरा जो आएगा, case study के basis पे question आएगा, इसके अलावा, maximum जो marks आएंगे, मेरा जो अंदाज है, 7 mark के उपर का question नहीं आएगा, 7 mark maximum हो गया, वो भी एकाद आएगा, बाकी सब 4 mark, 5 mark, 4 mark, 5 mark के questions रहेंगे, कुछ 2-3 के भी रहेंगे, बड़े questions नहीं आएंगे, बहुत ऐसे हैं, कि आपको बहुत चारा लिखना पड़ रहा है, तो ऐसे questions नहीं आएंगे, उसमें से कोई points पूछे जा सकते हैं आपको, ठेक हैं, फिर बस आखरी चीज़ भरोसा रोखो खुद पे, कर्म अच्छे करो, ऐसा बोलते हैं, कि कर्म अच्छे होना चीज़, नियत अच्छे होना चीज़, तो सब चीज़ अच्छे होती है, तो बोलते हैं ऐसा, कि कर्म तेरे अच्छे हैं, तो किस्मत तेरी दास्थी है, नियत तेरी अच्छी है, तो घर ही मधुरा काशी हो जाता है, तो ऐसा है, तो आपको कर्म और नियत दोनों अच्छी रखना है, बुराबर सब चीज अपने आप होगी, कभी-कभी वक्त बुरा होता है, बट हम अच्छे से महनत करते जाएं, that is sufficient, आपको कर्म करना है, फल आपके हाथ में नहीं है, और कर्म करोगे तो फल ज़रूर मिलेगा, लोग बोलते ना कर्म करो फल की चिंता मत करो, चिंता मत करो, that does not mean फल नहीं मिलता, बट उसकी आशा करके आप फल मत मांगो, फल मिलेगा ज़रूर, क्योंकि बोला गया है, आप गीता अगर पढ़ोगे, उसमें लिखा है, स्पेसिफिकली, क्रिष्ण भगवान ने खुद बोला है, कि अगर तुमने कुछ कार्य किया है, उसका इफेक्ट हमेशा पढ़ना ही है, अगर मैं खुद भी चाहूं, तो मैं खुद भी तुम्हारे कर्म और कर्म फल के बीच में नहीं आ सकता, तो ये खुद बोला हुआ है, तो कर्म और कर्म से बड़ा कुछ नहीं है, तो बाकिस सब पूजा पाट आप करते होंगे, वह बात और है, पर कर्म अच्छे करो, सब चिस प्रॉपर होते जाएगी, तो इसके हैसाब से, आगे, आपको करना है जो भी बचे-कुचे दिन है, कोई भी डाउट जाएंगे, तो आप मेरे से पूछ सकते हैं, और डरने की जरुरत नहीं है, डर लगता ज़रूर है, तो डर मुझे भी लगा था, पासला देखकर, पर मैं चलता गया, रास्ता देखकर, खुद बखुद मेरे करीब आती गई, मेरी मंजिल, मेरा होसला देखकर, तो आपको भी वैसे ही करना है, चलते जाना है, चलते जाना है, और अपने आप आप destination पर पहुँच जाओगे, So with this, I would like to conclude the session, and all the best, अब आगे जो भी है आपके हाथ में है, बट अच्छे से करो, जितना पढ़ा है अच्छे से करो, नई चीज अब मत उठाओ, जितना पढ़ा है उतना ही करो, और बहुत अच्छे से करो, ठीक है, और कोई भी help लगी तो आप पूछ सकते हैं, ठीक है, So all the best, अच्छे से exam भी clear करना है, इसके अलावा, आगे भी आपको अच्छे से बढ़ते जाना है, यह आखरी exam नहीं है, ध्यान रखना, और यह अंत नहीं होता, यह सिर्फ शुरुबात है, चलो, Thank you, अब जब भी मिलेंगे, direct final में मिलते हैं, All the best,